हेलो गाइस, व्हाट्स अप, क्या हाल चाल है सबके? एक बार फटाफट चैट में बता देना। यस, आज का जो One Shot है that is matrices. काफी लेट हो गया आज एक्चुअली, ठीक है। एनीवेज बट स्टार्ट करते हैं आज का One Shot matrices आज हम करने वाले हैं। इसके बाद हम डिटर्मिनेंट्स भी करेंगे, बट आज की क्लास में matrices को पूरी तरह से हम खत्म करेंगे, ठीक है। तो एक बार चैट में फटाफट से बता दो, है ना, एक बार हल्ला मचा दो एंड जल्दी से इस लेक्चर को शेयर भी कर दो with the hashtag of bounce back. अगर आप bounceback series को फॉलो कर रहे हो तो डेफिनेटली इसको शेयर करना बनता है, ठीक है। बट डेफिनेटली आज हम सब कुछ कवर करेंगे। Matrices में complete theory will be there, बहुत सारे हम पीवाईक्यूज प्रैक्टिस करने वाले हैं jee main और जेई एडवांस के, है ना। तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे फुल कॉन्फिडेंस आ जाएगा अगर आप ये एक लेक्चर देख लोगे, that is my guarantee. In fact bounce back series का हर एक One Shot हमने इस तरह से बनाया है कि उसमें complete theory will be covered. हम जो भी रिसेंट ईयर क्वेश्चंस होते हैं 2021 के, 2020 के, जो भी रिसेंट ईयर क्वेश्चंस है उसकी प्रैक्टिस भी हम यहाँ पे खूब भर भर के करते हैं, ठीक है। इनफैक्ट हम यहाँ पे काफी सारे जेई एडवांस के पीवाईक्यूज भी कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो definitely welcome to Unacademy Atoms. Bounce back series आपका चल रहा है। अगर आपने bounceback series को एक्सप्लोर नहीं किया तो डेफिनेटली आप इसको एक्सप्लोर करना। हर एक चैप्टर का One Shot आपको इसमें मिल जाएगा, है ना। तो bounceback series को फॉलो करो, I can guarantee you कि आपका सिलेक्शन बहुत अच्छी परसेंटाइल के साथ होगा एंड जेई एडवांस में भी आप एकदम मचा दोगे, ठीक है। तो डेफिनेटली स्टार्ट करते हैं। एक बार फटाफट बता दो मुझे, सब लोग आगे क्या? गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। और बताओ क्या हालचाल? All of you are fine? Yes, क्या हालचाल है सबके? All good, good afternoon. मेरे ख्याल से matrices एक ऐसा चैप्टर है जिसका काफी दिनों से बहुत सारे बच्चे इंतजार कर रहे थे, है ना। बहुत सारे इनफैक्ट कमेंट्स में पढ़ता रहता हूँ तो हर जगह यही था कि सर matrices एंड डिटर्मिनेंट्स कब होगा, matrices एंड डिटर्मिनेंट्स कब होगा, ठीक है। तो फाइनली मतलब वो दिन आ गया है। <laughs> तो आज के बाद ये सारे कमेंट्स आने बंद हो जाएंगे, <laughs> ठीक है। Matrices हम करेंगे और फिर अगले थर्सडे को हम करेंगे डिटर्मिनेंट्स। इसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया क्योंकि बहुत लंबे लंबे चैप्टर्स है, कुछ भी स्किप करने का मतलब बनता नहीं है, सब कुछ हमें कवर करना है, ठीक है। तो matrices में सब कुछ करेंगे, डिटर्मिनेंट्स में सब कुछ करेंगे, ठीक है, along with so many PYQs and complete theory will be there. तो सब कुछ इनफैक्ट हम यहाँ पे डिटेल में कवर करेंगे, ठीक है। तो ये जो आपका One Shot है, ये One Shot तो है लेकिन इसमें हम काफी सारी चीजें डिटेल में कवर करते हैं, है ना। तो अगर आप ये वन शॉट्स देखते हो तो definitely I can guarantee you कि मतलब आपका पूरा चैप्टर प्रिपेयर हो जाएगा। आपको इनफैक्ट यहाँ पे डिटेल लेक्चर भी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना। अगर इनफैक्ट अगर कोई भी बच्चा ऐसा है जिसने डिटेल Lectures नहीं देखे हैं तो भी आप इसको फॉलो कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, कोई आपत्ति विपत्ति संपत्ति <laughs> नहीं है, ठीक है। यस, I hope कि मतलब ये क्लियर है। अब आगे बढ़ते हैं। यस, अच्छा, बिफोर we start एक बार यहाँ पे आप, uh, मेरे बारे में देख लो, है ना। So this is about myself. I have done BTech from IIT Patna, 7 plus years of teaching experience. ये एक्चुअली अभी 8-9 साल हो गया है, बट, uh, ये चेंज किया नहीं है यहाँ पे, <laughs> ठीक है। ऑलरेडी बहुत सारे बच्चों को मेंटर किया है। इनफैक्ट लास्ट ईयर अगर आप देखोगे तो 100 परसेंटाइल, है ना, प्रज्ञा अग्रवाल और भी बहुत सारे बच्चे थे जिनकी यहाँ पे मैथ्स में या ओवरऑल 100 परसेंटाइल भी आई है, ठीक है। तो डेफिनेटली मतलब आप यहाँ पे भरोसा कर सकते हो कि जो भी टीचर्स आपको आपके साथ यहाँ पे कनेक्टेड है, bounceback series में पढ़ा रहे, काफ़ी बेस्ट ऑफ द बेस्ट, काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस रखते हैं एंड डेफिनेटली मतलब एक एक One Shot जो है वो काफ़ी मेहनत से बनाया है, तो आप इसको अच्छे से यूटिलाइज करना, bounceback series को फॉलो करना एंड अल्टीमेटली एग्जाम में मचा देना, सबको दिखा देना कि भाई ये जो bounceback series है ना, ultimately this is the ultimate series जिसमें आपका सब कुछ है एंड अगर आपने इसको अच्छे से फॉलो कर लिया तो डेफिनेटली रिजल्ट की गारंटी है, ठीक है। यस, तो स्टार्ट करते हैं। बिफोर we start, अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो डेफिनेटली आप यहाँ पे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, सो that in future जितने भी आपके वीडियोस आते हैं उसका भी आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। एंड साथ ही साथ आप यहाँ पे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो, है ना। ये ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल है, T dot M E slash Unacademy Atoms, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही साथ bounceback series के Complete NOTES और Lectures आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, live daily dot me slash atoms, ठीक है। तो ये एक सिंगल लिंक है जहां पे आपको सारे रिसोर्सेज मिल जाएंगे, ठीक है। यूट्यूब की जितनी भी क्लासेस है वो सारी की सारी क्लासेस आपको एक लिंक पे इनफैक्ट मिल जाएगी। अच्छा, ये ओपन भी हो गया क्या? <laughs> ओके, तो एक लिंक पे है ना, आप इसको जैसे ही क्लिक करोगे तो आपका ओपन भी हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हो, मतलब मैथ्स के सारे वन शॉट्स है, केमिस्ट्री के वन शॉट्स, फिजिक्स के वन शॉट्स, ठीक है, eleventh twelfth already I think काफी सारे चैप्टर तो कवर भी हो गए, ठीक है। बट uh, आप यहाँ पे इसको आराम से फॉलो कर सकते हो। अगर किसी का बैकलॉग हो गया है, चार पांच चैप्टर का अगर आपका बैकलॉग है तो डेफिनेटली आप इसको क्लिक करके भी ओपन कर सकते हो, है ना। अभी गलती से क्लिक हो गया था तो ओपन हो गया। <laughs> यस, चलो और आगे बढ़ते हैं। एंड डेफिनेटली अगर आप अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म पे आते हो तो यहाँ पे आप किसी भी एक सिंगल बैच को सब्सक्राइब नहीं करते हो। अनअकैडमी में सबसे अच्छी बात यही है कि आप मल्टीपल एजुकेटर्स को फॉलो कर सकते हो। मल्टीपल बैचेज are there, जो कोटा वाले एजुकेटर्स है वो भी यहाँ पे पढ़ा रहे हैं and best of the best educators का आपको यहाँ पे एक्सेस मिल जाएगा। In fact vibrant classes, Bansal classes, Nucleus, even आपका चाइना बैच स्टार्ट हो गया जिसमें चैतन्य और नारायणा के एजुकेटर्स है, ठीक है। तो साउथ इंडिया का नंबर वन बैच वो भी आपको अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगा, ठीक ठीक है। तो डेफिनेटली आप यहाँ पे मल्टीपल एजुकेटर्स को फॉलो कर सकते हो। इनफैक्ट रिसेंटली हमने एक नया बैच भी स्टार्ट किया है जिसका नाम है मंजिल बैच, है ना। मंजिल बैच में हम इलेवेंथ का कंप्लीट रिवीजन कर रहे हैं तीन महीने के अंदर अंदर। तो अगर आपको इलेवेंथ के सारे टॉपिक्स रिवाइज करने हैं तो मंजिल बैच को ज्वाइन कर लो। ट्वेल्थ के सारे टॉपिक्स को भी आप पैरेलली रिवाइज कर सकते हो, उसके लिए जो बैच का नाम है that is rapid revision batch. तो जो ट्वेल्थ और ड्रॉपर वाले बच्चे हैं वो दोनों बैचेस को पैरेलली फॉलो करें, और जो इलेवेंथ वाले बच्चे हैं जो 2023 एस्पिरेंट है वो केवल मंजिल बैच को फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। मल्टीपल एजुकेटर्स है तो इसमें आपका फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स सब कुछ आपका डिटेल में कवर होगा, अलॉन्ग विद क्वेश्चंस की प्रैक्टिस, पीवाईक्यूज, डिटेल में थ्योरी भी है, सब कुछ है, ठीक है। तो थ्योरी भी हम कवर करेंगे, क्वेश्चंस भी है, डीपीपीज आपको मिल जाएगी सेल्फ प्रैक्टिस के लिए। इनफैक्ट आपको इसकी पहली डीपीपी मैंने दे भी दी है, ठीक है। तो आप इसको फॉलो कर सकते हो मंजिल बैच, जो कि अनअकैडमी के प्लस और आइकॉनिक प्लेटफॉर्म्स पे है। अगर आपको मंजिल बैच में आना है तो आपको यहाँ पे एक सब्सक्रिप्शन लेना पड़ेगा। आपके पास जो भी ड्यूरेशन बचा है उसके हिसाब से आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। मल्टीपल ऑप्शंस आर अवेलेबल, आप प्लस का ले सकते हो, आइकॉनिक का ले सकते हो, है ना। उसमें भी अलग अलग ऑप्शन है कि आपको ड्यूरेशन कितना सिलेक्ट करना है। बट आप NVLIVE यूज कर लोगे, है ना, ये कोड यूज कर लोगे तो डेफिनेटली आपको यहाँ पे।
Maximum possible discount मिल जाएगा and plus you will get maximum benefits also on the Unacademy's platform. आपकी स्कॉलरशिप जितनी भी टेस्ट होती है वो सारी अनलॉक कर सकते हो, Special Classes में आप फ्री एंट्री ले सकते हो, ठीक है। तो NVLIVE use कर लेना जब भी आप अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे आते हो, है ना, चाहे वो फ्री रिसोर्सेज है या पेड वाले रिसोर्सेज है, वो सब कुछ आपके लिए अनलॉक हो जाएगा बाय यूजिंग दिस कोड, ठीक है। यस, jee main 2022 कब होगा सर? अरे एक्सपेक्टेड तो यही है कि मार्च में होगा, है ना, बट अभी तक कुछ फाइनल डेट आया नहीं है, तो अभी थोड़ा वेट करो, मेरे ख्याल से बहुत जल्दी डेट्स वगैरह आ जाएगी। अभी तो सिचुएशन भी थोड़ी ख़राब होती हुई नजर आ रही है, तो हो सकता है आपका थोड़ा और पोस्टपोन भी हो जाए, ठीक है। तो कुछ कह नहीं सकते, बट अप्रोक्सीमेटली मार्च में आप मान के चलो कि आपके एग्जाम एक्सपेक्टेड है। चलो अब स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो फाइनली Matrices, एकदम बेसिक डेफिनेशन से स्टार्ट करते हैं। तो Matrices का बेसिक डेफिनेशन क्या होता है? बेसिक डेफिनेशन होता है it is nothing but arrangement of numbers in rows and columns, है ना। तो आप नंबर्स को अरेंज कर लो बस, लेट से बहुत सारे ऐसे एलिमेंट, इनको बोलते हैं एलिमेंट्स। ये 15 क्या है? एक एलिमेंट है, ये भी एक एलिमेंट है, ठीक है, ठीक है। तो basic definition is it is rectangular array of number. Array मतलब अरेंजमेंट, ठीक है, this is nothing but arrangement. तो rectangular arrangement of numbers, numbers को आप रोज और कॉलम्स में अरेंज कर दो। इसमें भी I think काफी सारे बच्चों को ये दिक्कत होती है कि सर हमें याद नहीं होता कि ये जो हॉरिजॉन्टल वाली होती है रो होती है कि कॉलम होती है, ये जो वर्टिकल है वो रो है कि कॉलम है। तो इसको याद करने का एक ट्रिक मैंने आपको बताया था, बहुत ही मतलब छोटा सा ट्रिक है बट काफी अच्छा ट्रिक है। तो रो ऐसा होता है ना, आर, तो रो का मतलब हॉरिजॉन्टल, आप आर को लिख दो ना, और कॉलम, कॉलम का मतलब सी है ना, तो कॉलम का मतलब वर्टिकल, ऐसा होता है ना, सी, ये सी लिखा हुआ है, अगर ये सी लिखा हुआ है तो कॉलम इज ऑलवेज, तो ये फर्स्ट कॉलम है आपका, है ना, ये कॉलम है। वर्टिकल वाले जो होते हैं ना वो कॉलम होते हैं, ये सेकंड कॉलम है, और सिमिलरली जो हॉरिजॉन्टल वाले हैं वो रो है, तो ये फर्स्ट रो है, ये सेकंड रो है और ये थर्ड रो है, ठीक है। तो how many rows are there? Total 3 rows are there and 2 columns are there. तो आप इस तरह से याद कर सकते हो अगर किसी को कोई कंफ्यूजन है तो, है ना। ये, ये सॉलिड तरीका है इसको याद करने का, बेस्ट ट्रिक है जिससे आपको याद हो जाएगा और कभी मिस्टेक नहीं होगा, कभी गलती नहीं होगी, ठीक है। तो रेक्टेंगुलर अरेंजमेंट ऑफ नंबर्स, इसकी कोई वैल्यू नहीं होती है। जैसे डिटर्मिनेंट के कॉरस्पॉन्डिंग एक वैल्यू होती है ना, डिटर्मिनेंट की आप वैल्यू निकाल सकते हो, उसको ओपन कर सकते हो, उसको एक्सपैंड कर सकते हो, बट Matrices की कोई वैल्यू नहीं होती है। It is just an arrangement, बस अरेंजमेंट ऑफ नंबर्स है। रोज और कॉलम्स में आप नंबर्स को अरेंज कर दो, ये जो नंबर्स होते हैं इन्हीं को हम बोलते हैं एलिमेंट्स। तो how many elements are there, यहाँ पे टोटल कितने एलिमेंट है आप काउंट कर सकते हो, 1 2 3 4 5 6, टोटल 6 एलिमेंट है, ठीक है। अच्छा एक और चीज हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं जिसको बोलते हैं ऑर्डर। तो ऑर्डर होता है number of rows cross the number of columns, है ना, number of rows cross the number of columns. Number of rows कितनी है यहाँ पे, how many rows are there, एक दो तीन, तो number of rows are three. Cross, ये क्रॉस है, मल्टीप्लीकेशन नहीं है, तो मल्टीप्लाई मत कर देना, है ना। तो थ्री क्रॉस कितना आ जाएगा, थ्री क्रॉस टू आ जाएगा। तो दिस इज द ऑर्डर, इसको हम बोलते हैं ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, या इसको हम बोलते हैं साइज ऑफ द मैट्रिक्स। तो ऑर्डर या साइज, समझ गए ना, इसको बोलते हैं ऑर्डर। और अगर आपसे कोई पूछेगा नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं, तो मल्टीप्लाई कर लो, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर लो, three into two, three into two six, तो how many elements are there, total six elements are there, समझ गए ना। तो आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो नंबर ऑफ एलिमेंट्स आ जाएगा। बट ऑर्डर इसको बोलते हैं रोज क्रॉस कॉलम्स, हमेशा जो रोज होती है उसको आगे लिखते हैं, कॉलम्स को बाद में लिखते हैं, ठीक है। यस, ये चमक गया होगा। अब एक जनरल मैट्रिक्स जो होता है ना, उसका नामकरण हम इस तरह से करते हैं। अगर कोई भी एक जनरल मैट्रिक्स है तो उसका जो नामकरण है वो ऐसे करेंगे। देखो ये वाला जो एलिमेंट है इसका नाम है ए वन वन, लेकिन इसका नाम ए वन वन क्यों है, क्योंकि ये फर्स्ट रो में प्रेजेंट है और फर्स्ट कॉलम में प्रेजेंट है। तो फर्स्ट रो में प्रेजेंट है, फर्स्ट कॉलम में प्रेजेंट है, हमेशा ये जो होता है ना, इसका नामकरण ऐसा होता है ए आई जे। ये जो आई होता है, I is the number of row, मतलब रो का नंबर है, और ये जो जे है वो कॉलम का नंबर है, समझ गए ना। तो जैसे फॉर एग्जांपल ये वाला जो एलिमेंट है, ये वाला जो एलिमेंट है ये प्रेजेंट है फर्स्ट रो में और सेकंड कॉलम में, तो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, इसीलिए इसका नाम है ए वन टू। इसका नाम है ए टू वन क्योंकि ये सेकंड रो और फर्स्ट कॉलम है, समझ गया ना। तो पहला वाला जो नंबर होता है जो ग्रीन कलर का है दैट इज रो, और जो रेड कलर वाला है दैट इज कॉलम, चमक गया ना। हमेशा पहले रो को लिखते हैं फिर कॉलम को लिखते हैं, तो ऐसे ही चलेगा आपका A one one, A one two, A one three, फिर नीचे आएगा A two one, A two two, A two, क्योंकि ये सेकंड रो है। फिर थर्ड रो में A three one, three two, three three, है ना। तो इसी तरह से एक जनरल मैट्रिक्स का नामकरण आप कर सकते हो, ये कौन से रो और कौन से कॉलम में प्रेजेंट है उसके ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। यस, अच्छा ऑर्डर बता दो, चलो यहाँ पे बहुत सारे matrices गिवन है, इसका ऑर्डर क्या आएगा, इसमें how many rows are there, तो एक दो तीन, three rows are there, and how many columns are there, two columns are there. तो इसका ऑर्डर क्या हो जाएगा, इसका ऑर्डर हो जाएगा थ्री क्रॉस टू। इसका ऑर्डर क्या हो जाएगा, how many rows are there, number of rows are three. Generally order को यहाँ पे लिखता है, ठीक है, नीचे एकदम कोने में। और how many columns are there, column मतलब वर्टिकल, तो थ्री कॉलम्स आर देयर, तो इसका ऑर्डर हो जाएगा थ्री क्रॉस थ्री। इसका ऑर्डर कितना हो जाएगा, how many rows are there, number of rows are two, how many columns are there, number of columns are three, तो इसका ऑर्डर हो जाएगा टू क्रॉस थ्री। समझ गए ना। नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी पूछेंगे तो भी बता दोगे, मल्टीप्लाई कर देना। इसमें how many elements are there, six, यहाँ पे how many elements are there, nine, और यहाँ पे how many elements are there, six, तो मल्टीप्लाई कर सकते हो, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब एक क्वेश्चन करते हैं, यहाँ पे बोल रहा है कि if a matrix has eight elements, उसमें नंबर ऑफ एलिमेंट्स है eight, then how many possible orders it can have, उसका ऑर्डर क्या क्या हो सकता है, ठीक है। तो बताना, अगर आठ एलिमेंट है तो एट को हम क्या क्या लिख सकते हैं, एट को हम लिख सकते हैं वन क्रॉस एट, एक तो ये लिख सकते हैं, या हम लिख सकते हैं एट क्रॉस वन, है ना। ये है वन रो एट कॉलम और ये है एट रोज वन कॉलम, तो दोनों अलग अलग है, ठीक है, ऐसा नहीं कि दोनों सेम है।
रोज और कॉलम्स अलग अलग है ना। और दूसरा तरीका, तो एक दो, इसके अलावा हम लिख सकते हैं टू क्रॉस फोर, है ना, ये भी कर सकते हैं, या फिर हम कर सकते हैं फोर क्रॉस टू। तो how many possible orders are there? इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी है क्या? इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। तो ये एकदम चिंदी क्वेश्चन है ना, इस तरह के क्वेश्चन आएंगे तो आराम से कर लोगे, है ना। ये तो एकदम सीबीएसई लेवल है। अभी तो हम धीरे धीरे है ना बेसिक बेसिक पढ़ के फिर एडवांस वाले क्वेश्चन पे आएंगे। अच्छा, अगला topic which is types of matrices. तो टाइप्स ऑफ Matrices बहुत सारे टाइप के होते हैं, है ना, तो एक एक करके पढ़ते हैं। सबसे पहले रो मैट्रिक्स। रो मैट्रिक्स जिसमें केवल एक रो होता है। कॉलम मैट्रिक्स मतलब only one column is there, है ना। तो row matrix will be something like this. मान लो एक मैट्रिक्स ए है और उसमें केवल एक ही रो है, है ना, there is only one row, one two three four something like this. Okay, तो नंबर ऑफ रो जो है वो वन होना चाहिए। नंबर ऑफ कॉलम्स कितने भी हो सकते हैं, है ना। कॉलम का नंबर कितना, जैसे यहाँ पे कितने कॉलम है, यहाँ पे एक दो तीन चार, यहाँ पे चार कॉलम है, बट नंबर ऑफ रो जो है ना वो वन होना चाहिए, है ना। रो मैट्रिक्स किसको बोलते हैं, जिसमें number of rows are equal to one और यहाँ पे number of columns are equal to one, उसको हम बोलते हैं कॉलम मैट्रिक्स, या फिर इसको कॉलम वेक्टर भी बोलते हैं कभी कभी। कॉलम मैट्रिक्स या कभी कभी इसका दूसरा नाम होता है कॉलम वेक्टर, वेक्टर भी बोल देते हैं कभी कभी, ठीक है, कॉलम वेक्टर भी बोलते हैं। इसमें भी बेसिक डेफिनेशन यही कि केवल एक ही कॉलम होना चाहिए। जैसे मान लो कोई मैट्रिक्स ऐसा है जिसमें एक ही कॉलम है, है ना, one minus one three five something like this, है ना। How many columns are there, एक ही कॉलम है और रो कितनी है, रो चार है, रो कितनी भी हो सकती है, है ना, उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, बट कॉलम एक ही होना चाहिए। So if there is a single row, row matrix, single column, column matrix. चमक गया होगा मेरे ख्याल से। यस यस, आफ्टर दिस अब आप आ जाओ नल मैट्रिक्स या जीरो मैट्रिक्स। नल मैट्रिक्स या जीरो मैट्रिक्स जिसमें ऑल एंट्रीज, जितने भी एलिमेंट्स होते हैं ना, ऑल एलिमेंट्स, ये लिख लेना, all elements must be equal to zero, है ना, सारे के सारे एलिमेंट जीरो होने चाहिए। अच्छा, नल मैट्रिक्स को हम जनरली डिनोट करते हैं कैपिटल ओ के साथ। नल मैट्रिक्स को डिनोट करने का तरीका होता है कैपिटल ओ। तो अगर मैं आपको बोलता हूं कि यार एक नल मैट्रिक्स आप फॉर्म करो जिसका ऑर्डर है टू क्रॉस थ्री, है ना, एक नल मैट्रिक्स जिसका ऑर्डर है टू क्रॉस थ्री, तो इसका क्या मतलब, how many rows will be there, two rows will be there, and how many columns will be there, three columns will be there. और सारे के सारे एलिमेंट क्या होने चाहिए, सारे के सारे एलिमेंट होने चाहिए जीरो। तो zero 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 zero, ये एक नल मैट्रिक्स है। नल मैट्रिक्स का ऑर्डर कुछ भी हो सकता है, बट सारे के सारे एलिमेंट मस्ट बी जीरो। अगर कोई एक भी एलिमेंट ऐसा है ना जो नॉन जीरो है, तो क्या ये नल मैट्रिक्स होगा? ये नल मैट्रिक्स नहीं होगा। All the elements must be zero. अगर एक भी एलिमेंट ऐसा है जो जीरो नहीं है तो ये नल मैट्रिक्स नहीं होगा। समझ गया? ऑर्डर कुछ भी हो सकता है, order can be two cross three, one cross four, five cross seven, order can be anything, कोई भी एक रेक्टेंगुलर ऑर्डर हो सकता है। यस, ऑर्डर कुछ भी हो सकता है, बस all the elements must be zero, तभी हम उसको बोलेंगे नल मैट्रिक्स। और रिप्रेजेंटेशन है कैपिटल ओ।
कैपिटल ओ के नीचे आप उसका जो ऑर्डर है वो भी लिख सकते हो। अंडरस्टूड ऑल ऑफ यू? तो all the elements must be zero. अच्छा, हॉरिजॉन्टल मैट्रिक्स क्या होता है? हॉरिजॉन्टल मैट्रिक्स मतलब जो हॉरिजॉन्टल दिखे, बहुत ही बच्चों वाले डेफिनेशन ये सब, ठीक है। हॉरिजॉन्टल मैट्रिक्स मतलब एक ऐसा मैट्रिक्स जो आपको हॉरिजॉन्टल दिखना चाहिए, मतलब it will be something like one two three four ऐसा, और मान लो यहाँ पे फाइव सिक्स सेवन और एट, ये हॉरिजॉन्टल दिख रहा है आपको, ऐसा हॉरिजॉन्टल दिख रहा है ना। और वर्टिकल मैट्रिक्स का मतलब जो वर्टिकल दिखे है ना, आप सिंपल ऐसे ही याद किया करो, मतलब जैसे मान लो ऐसा कुछ है A B C D E F, तो ये ये वाला ये आपको कैसा दिख रहा है, ये वर्टिकल दिख रहा है, तो जो दिखने में वर्टिकल है उसको वर्टिकल बोलते हैं। और इसका मैथमेटिकल डेफिनेशन क्या हो जाएगा फिर? इसका मैथमेटिकल डेफिनेशन ये हो जाएगा, जैसे यहाँ पे नंबर ऑफ रोज कितनी है, नंबर ऑफ रोज है टू, और नंबर ऑफ कॉलम्स कितनी है, नंबर ऑफ कॉलम्स है चार। तो हॉरिजॉन्टल तभी आएगा ना जब number of rows, number of rows are less than the number of columns, ठीक है। तो इसका मैथमेटिकल डेफिनेशन ये हो जाएगा कि जो नंबर ऑफ रोज जो है, है ना, number of rows are less than the number of columns. अगर नंबर ऑफ रोज ग्रेटर है तो यहां पे if number of rows are greater than number of columns, तो आपका जो मैट्रिक्स होगा वो वर्टिकल होगा, समझ गया ना। जैसे यहाँ पे how many rows are there, one two three, three rows are there, and how many columns are there, two columns are there. तो यहाँ पे रोज ज्यादा है, कॉलम कम है, और यहाँ पे देखोगे तो रो कम है, कॉलम ज्यादा है। और स्क्वायर मैट्रिक्स मतलब जिसमें दोनों बराबर है। तो if number of rows, if number of rows are equal to number of columns, तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे square matrix. Example, example can be something like this, three cross three का ले लो, फोर फाइव सिक्स और सेवन एट नाइन, ये थ्री क्रॉस थ्री का है, ठीक है, चमका कि नहीं, थ्री क्रॉस थ्री का स्क्वायर मैट्रिक्स है। इनफैक्ट स्क्वायर मैट्रिक्स मतलब number of rows equal to number of columns. तो वन क्रॉस वन का भी हो सकता है, टू क्रॉस टू का भी हो सकता है, थ्री क्रॉस थ्री का हो सकता है, फोर क्रॉस फोर का, फाइव क्रॉस फाइव का। बट हमारे सिलेबस में थ्री क्रॉस थ्री तक ही जाना है, four cross four, five cross five, इन सब की बातें नहीं करेंगे, है ना, केवल थ्री क्रॉस थ्री तक ही हम जाएंगे। समझ गया होगा मेरे ख्याल से। और आगे बढ़ते हैं। अच्छा, स्क्वायर मैट्रिक्स आपको समझ में आ गया ना, number of rows equal to number of columns, बस इतना ही है। अब यहाँ पे स्क्वायर मैट्रिक्स के भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं, है ना, तो अलग अलग टाइप्स पढ़ेंगे। अच्छा, उससे पहले थोड़ी डेफिनेशंस आप देख लो। तो डेफिनेशंस क्या क्या है, पहली डेफिनेशन ये है, ये सब स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए वैलिड है। स्क्वायर मैट्रिक्स में बहुत सारी डेफिनेशंस है, उसमें से पहली डेफिनेशन ये है कि ए आई जे और ए जे आई, इन दोनों को हम बोलते हैं कॉन्जुगेट एलिमेंट्स। इनको क्या बोलते हैं, इनको बोलते हैं कॉन्जुगेट। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे ए वन टू और ए टू वन, ये दोनों क्या है, ये दोनों है कॉन्जुगेट एलिमेंट्स, ये आपस में एक दूसरे के कॉन्जुगेट है, ये और ये भाई भाई, मतलब बेसिकली आप ऐसा समझ लो ए वन थ्री और ए थ्री वन, ये दोनों कॉन्जुगेट एलिमेंट्स है। ये वाला और ये वाला, ये भी दोनों कॉन्जुगेट एलिमेंट है, समझ गया ना, कॉन्जुगेट एलिमेंट्स बोलते हैं इसको, ए आई जे और ए जे आई। तो जो भी बेसिकली ये जो डायगोनल होता है ना, अच्छा ये जो डायगोनल होता है उसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल डायगोनल, ये काफी सारे बच्चों को पता होगा। ये वाला जो डायगोनल होता है ना, इसको हम बोलते हैं मेन डायगोनल या प्रिंसिपल डायगोनल, इसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल डायगोनल या फिर लीडिंग डायगोनल भी बोल सकते हैं, है ना, लीडिंग डायगोनल, और you can also tell principal diagonal. और ये जो प्रिंसिपल डायगोनल के अलोंग एलिमेंट्स होते हैं ना, उनको बोलते हैं डायगोनल एलिमेंट्स। ये जो ए वन वन है ना, A one one, A two two, A three, ये, ये तीनों जो एलिमेंट्स है, elements which are along the principal diagonal, उसको बोलते हैं डायगोनल एलिमेंट्स। तो सिंपल सिंपल डेफिनेशन है ना। कॉन्जुगेट एलिमेंट समझ में आ गया, ये कॉन्जुगेट एलिमेंट, ये प्रिंसिपल डायगोनल, ये डायगोनल एलिमेंट्स, और डायगोनल एलिमेंट्स का सम करोगे तो उसको बोलते हैं ट्रेस। ये ट्रेस क्या है? Trace is nothing but sum of the elements along the principal diagonal. मतलब बेसिकली जितने भी एलिमेंट्स हो उनको ऐड कर दो, उसका रिप्रेजेंटेशन ऐसा है ट्रेस ऑफ ए। ओके, तो trace of A will be, इन सबको ऐड कर दो, A one one plus A two two plus A three three. ये कितने लोगों को क्लियर है? यस और नो? तो सारी डेफिनेशन क्लियर है क्या? पहला तो कॉन्जुगेट एलिमेंट, उसके बाद प्रिंसिपल डायगोनल, फिर डायगोनल एलिमेंट्स, और डायगोनल एलिमेंट्स का सम, तो उसको बोलते हैं ट्रेस, ट्रेस ऑफ ए। चमक गया होगा मेरे ख्याल से, बेसिक बेसिक डेफिनेशन है। अब आप आगे आ जाओ, types of square matrices. Types of square matrices में मेनली दो टाइप होते हैं, एक ट्रायंगुलर एक डायगोनल, ठीक है, दो टाइप है, एक ट्रायंगुलर मैट्रिक्स और एक डायगोनल मैट्रिक्स। अब इसके भी दो टाइप है, ये जो ट्रायंगुलर मैट्रिक्स है इसके फर्दर दो टाइप है, यहीं से देख लो आप। तो ट्रायंगुलर मैट्रिक्स के फर्दर दो टाइप होते हैं, एक है अपर ट्रायंगुलर और एक है लोअर ट्रायंगुलर। ये समझ गए ना, स्क्वायर मैट्रिक्स के दो टाइप और इसके फर्दर दो टाइप है, और इसके फर्दर दो टाइप कौन से है, अपर ट्रायंगुलर और एक लोअर ट्रायंगुलर। अब इसकी डेफिनेशन बहुत खतरनाक इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से समझना, एक एक वर्ड जो है एकदम एकदम वकील की तरह समझना, ठीक है, जैसे कि आप एडवोकेट हो और एक एक वर्ड <laughs> है ना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो यहाँ पे ध्यान से समझना। मेरा, मैं यहाँ पे डेफिनेशन क्या बोल रहा हूँ, डेफिनेशन ये होता है कि जो भी आपका प्रिंसिपल डायगोनल है ना, उसके नीचे वाले एलिमेंट्स जीरो होने चाहिए। प्रिंसिपल डायगोनल इसमें उल्टा होता है, मतलब ऑपोजिट होता है। आप ऐसे ध्यान रखो कि अपर ट्रायंगुलर मतलब नीचे वाले एलिमेंट्स मस्ट बी जीरो, और लोअर ट्रायंगुलर मतलब प्रिंसिपल डायगोनल के ऊपर वाले जो एलिमेंट्स है, ये जो ट्रायंगल बन रहा है, है ना, ये आपको ट्रायंगल बनता हुआ दिख रहा होगा, तो लोअर ट्रायंगुलर में ऊपर वाले जीरो होते हैं, अपर ट्रायंगुलर में नीचे वाले जीरो होते हैं। अब देखो डेफिनेशन मैंने आपको क्या बोला, मैंने आपको डेफिनेशन ये बोला कि अपर ट्रायंगुलर में प्रिंसिपल डायगोनल के नीचे वाले जीरो, तो नीचे वाले तो जीरो होने चाहिए, बट ये जो ऊपर वाले हैं वो, वो जीरो होने चाहिए, नॉन जीरो होने चाहिए, उसके बारे में कोई कंडीशन नहीं, वो जीरो हो भी सकते हैं, वो नॉन जीरो भी हो सकते हैं। तो ये जितने भी ये एक्स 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 लिखा है ना, जहां पे भी ये क्रॉस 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 है, ये क्रॉस का वैल्यू जीरो भी हो सकता है, नॉन जीरो भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। It can be zero also, it can be non zero also. बस डेफिनेशन इतना ही है कि नीचे वाले जो एलिमेंट्स है दे मस्ट बी जीरो, नीचे वाले एलिमेंट जीरो होने चाहिए। ऊपर वाले चाहे जीरो हो तो भी चलेगा, अगर जीरो नहीं है तो भी चलेगा। डायगोनल एलिमेंट जीरो होंगे तो भी चलेगा, डायगोनल वाले नॉन जीरो होंगे तो भी चलेगा, बट नीचे वाले जीरो होने चाहिए। ये चमक गया होगा मेरे ख्याल से। तो बस बेसिक सिंपल डेफिनेशन यही है कि अपर ट्रायंगुलर मतलब प्रिंसिपल डायगोनल के नीचे वाले जो एलिमेंट्स है all of them must be zero. ये तीनों जीरो होने चाहिए, ऊपर चाहे कुछ भी हो, दुनिया अपने को मतलब नहीं है, है ना। ऊपर वाली दुनिया यहाँ पे कुछ भी कुछ भी कुछ भी कुछ भी कुछ भी कुछ भी, ये ये क्या एक अपर ट्रायंगुलर होगा? ये जितना भी डैश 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 है वहां पे तुम जीरो को डालो, नॉन जीरो को डालो, उससे कोई मतलब नहीं है। It will be upper triangular. बस ये अपर ट्रायंगुलर है, ये अपर ट्रायंगुलर है, ठीक है। सिमिलरली लोअर ट्रायंगुलर में अगर ये तीनों एलिमेंट जीरो है और बाकी दुनिया चाहे कुछ भी हो उससे कोई मतलब नहीं है, चाहे वो जीरो है चाहे नॉन जीरो है, उससे कोई मतलब नहीं है। अगर आप सारे जीरो भी डाल दोगे ना तो जो नल मैट्रिक्स होता है वो भी अपर ट्रायंगुलर है। अगर यहाँ पे भी आप सारे जीरो डाल दोगे तो जो नल मैट्रिक्स है वो लोअर ट्रायंगुलर भी है, वो दोनों है, अपर भी है लोअर भी है। अंडरस्टूड ना ऑल ऑफ यू? चमक गया होगा मतलब मेरे ख्याल से। तो बस डेफिनेशन इतना ही कहता है कि प्रिंसिपल डायगोनल के नीचे वाले जीरो होने चाहिए तो अपर ट्रायंगुलर है। और तो उल्टा आप याद रखो, है ना, लोअर में अपर वाले जीरो, अपर में लोअर वाले जीरो। चमक गया होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। अब आप इधर आ जाओ, है ना, स्क्वायर मैट्रिक्स। तो आपने ये तो समझ लिया, इसके अपर और लोअर दो टाइप है, इसके भी दो टाइप है, है ना। डायगोनल के दो टाइप कौन से? तो सबसे पहले तो डायगोनल मैट्रिक्स का डेफिनेशन क्या है? डायगोनल मैट्रिक्स का डेफिनेशन ये है कि जो भी प्रिंसिपल डायगोनल के अलोंग वाले एलिमेंट्स है, इनको तो हम बोलते हैं डायगोनल एलिमेंट्स। इनको क्या बोलते हैं? D one D two D three क्या है? D one D two D three है डायगोनल एलिमेंट्स। तो जो भी नॉन डायगोनल एलिमेंट्स है, ये सारे एलिमेंट्स, ये ऊपर वाले और नीचे वाले, तो जो भी नॉन डायगोनल एलिमेंट्स है all of them must be zero. तो इसका डेफिनेशन ये है कि non diagonal elements, okay, non diagonal elements must be equal to zero. अब डायगोनल एलिमेंट जीरो भी हो सकते हैं, डायगोनल एलिमेंट्स नॉन जीरो भी हो सकते हैं, मतलब वहां पे कुछ भी हो सकता है। आप ऐसा समझो, डैश डैश डैश, यहां पे कुछ भी हो सकता है। ये सारे एलिमेंट्स आपके जीरो होने चाहिए। अगर ये सारे एलिमेंट जीरो है तो इसको हम डायगोनल बोलेंगे क्या? यस, ये डायगोनल है। यहाँ पे दुनिया में चाहे कुछ भी आ सकता है, अंडरस्टूड ना, वहां पे जीरो भी आ सकता है, नॉन जीरो भी आ सकता है, कुछ भी आ सकता है, बट ये ऊपर वाले और नीचे वाले जीरो होने चाहिए, देन इट इज डायगोनल. तो इसका सिंपल डेफिनेशन यही है कि non diagonal elements must be zero. Diagonal elements कुछ भी हो सकते हैं, they can be zero also, they can be non zero also. चमक गया होगा अगेन मतलब। यस, तो डेफिनेशन थोड़ा ध्यान से, क्योंकि इसी में कभी कभी फंसा देते हैं, ठीक है, तो थोड़ा ध्यान से आपको डेफिनेशन समझनी पड़ेगी। अच्छा, और जो भी डायगोनल मैट्रिक्स होता है ना, उसको शॉर्ट में लिखने का तरीका ये होता है, आप ऐसे भी लिख सकते हो, जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल अगर कोई एक डायगोनल मैट्रिक्स है जो कि ऐसा है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे फाइव है, यहाँ पे सेवन है और बाकी सब जीरो है, ठीक है, ये एक डायगोनल मैट्रिक्स है। अब इसको अगर मुझे शॉर्ट में लिखना है, अगर शॉर्ट में लिखना है तो आप ऐसे भी लिख सकते हो, मतलब स्पेशली जो लोग आलसी लोग हैं, आलसी लोग ऐसे भी लिख सकते हैं। अगर आपको पूरा मैट्रिक्स नहीं लिखना है, you can also write it like this. तो बहुत बार एग्जाम वाले भी क्या आलस कर देते हैं और ऐसे लिख देते हैं, तो आपको समझ में आ जाना चाहिए इसका मतलब डायगोनल मैट्रिक्स है ये।
D I A diagonal two five, तो केवल आपको डायगोनल एलिमेंट्स दे देंगे, बाकी सब तो जीरो ही होता है ना वैसे भी, तो इसीलिए केवल आपको डायगोनल एलिमेंट्स दे देंगे क्वेश्चन में, बाकी सब ऑटोमेटिकली आपको समझना है कि बाकी सब तो जीरो ही है। चमक गया? इसमें किसी को कोई डाउट है क्या? यस, चमक गया होगा मतलब मेरे ख्याल से। अच्छा, इसके ये जो डायगोनल मैट्रिक्स है उसका जो टाइप है वो भी देख लेते हैं। तो एक है स्केलर मैट्रिक्स। स्केलर मैट्रिक्स में बेसिकली क्या होता है, ये जितने भी डायगोनल एलिमेंट्स है वो सब इक्वल हो जाते हैं, है ना। तो यहाँ पे भी ए, इधर भी ए और इधर भी A, all of them are equal. तो तीनों के तीनों डायगोनल एलिमेंट्स अगर इक्वल, जैसे फॉर एग्जांपल ऐसा आ गया कुछ टू टू टू, है ना, अगर तीनों इक्वल हो गए तो इसको हम बोलते हैं स्केलर मैट्रिक्स, समझ गया? अगर तो ये स्केलर मैट्रिक्स है। और अगर इन तीनों का वैल्यू वन हो गया, है ना, वन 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 हो गया, मान लो सारे डायगोनल एलिमेंट्स वन है, डायगोनल ये D one D two D three सबका वैल्यू वन हो गया, अगर सबका वैल्यू वन हो गया तो उसको बोलते हैं यूनिट मैट्रिक्स या आइडेंटिटी मैट्रिक्स भी बोलते हैं, ठीक है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स या यूनिट मैट्रिक्स। तो एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। स्क्वायर मैट्रिक्स के दो टाइप है, एक ट्रायंगुलर एक डायगोनल। ट्रायंगुलर में दो टाइप है, अपर लोअर। तो अपर में लोअर वाले जीरो और लोअर में अपर वाले zero, that is the basic definition, ठीक है। उसके अलावा कुछ भी हो सकता है। डायगोनल में नॉन डायगोनल वाले जीरो, नॉन डायगोनल वाले सारे जीरो होने चाहिए, डायगोनल वाले कुछ भी हो सकता है। यहाँ पे डैश डैश डैश, वहां पे जीरो भी फिल कर सकते हो, ये जो ब्लैंक स्पेस है ना उसमें जीरो भी डाल सकते हो, नॉन जीरो भी डाल सकते हो, कुछ भी डाल सकते हो। आप ऐसा भी कर सकते हो कि इधर जीरो आ गया, इधर जीरो आ गया, इधर वन आ गया, तो ये भी डायगोनल है, कोई दिक्कत नहीं है, this is also diagonal. वहां पे आप कुछ भी भर सकते हो, जो डैश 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 है उसमें आप कुछ भी भरो, हाथी घोड़ा कुछ भी <laughs> ठीक है, वो चलेगा, वो डायगोनल है। यस। अच्छा, इसका शॉर्ट फॉर्म क्या होता है, इसको शॉर्ट में लिखना है तो ऐसे लिख सकते हो, केवल आप डायगोनल एलिमेंट्स को मेंशन कर दो, जो भी आपके डायगोनल एलिमेंट्स है। स्केलर मैट्रिक्स में ये तीनों इक्वल हो जाने चाहिए और यूनिटी मैट्रिक्स में सबका वैल्यू वन हो जाना चाहिए, वन वन वन, ठीक है। उसको हम जनरली रिप्रेजेंट करते हैं आई के साथ। I three अगर लिखा है, अच्छा एक और चीज मैं आपको बता देता हूं, स्क्वायर मैट्रिक्स में हमेशा जब भी ऑर्डर स्पेसिफाई करते हैं ना तो केवल आप ऐसे लिख सकते हो I three. I three का सिंपल मतलब है थ्री क्रॉस थ्री है, तो आपको ऑटोमेटिकली समझ जाना है। तो जब भी स्क्वायर मैट्रिक्स होगा ना तो हमेशा वो केवल थ्री लिख देंगे, वो थ्री क्रॉस थ्री नहीं लिखेंगे। ऑटोमेटिकली आपको समझना है कि भाई हाँ यार स्क्वायर मैट्रिक्स है तो नंबर ऑफ रोज और नंबर ऑफ कॉलम्स इक्वली तो होंगे, तो थ्री क्रॉस थ्री की बात कर रहा है, है ना। तो जब भी ऐसा लिखा होता है ना I three, उसका मतलब थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है। अगर कहीं पे लिखा है आई टू, मतलब टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स है, ठीक है ना। सिंपल सिंपल एकदम चीजें, और आगे बढ़ते हैं। चलो अब ये वाला क्वेश्चन बताओ, ये थोड़ा सा इसमें आपको पीएनसी लगाना पड़ेगा। तो ये कह रहा है number of possible matrices, how many matrices are possible of three cross three order. तो ऑर्डर है three cross three, how many elements will be there? अगर थ्री क्रॉस थ्री का ऑर्डर है, मतलब ये dash dash dash, how many total nine elements will be there ना। अब ये कह रहा है कि ईच एलिमेंट या each entry will be either zero और वन, है ना। हर एक एलिमेंट जो है वो या तो जीरो हो सकता है या वन हो सकता है। तो थ्री क्रॉस थ्री के matrices आपको बनाने हैं। हर एक चेयर के ऊपर, ये जितने भी चेयर है हर एक चेयर के ऊपर आप या तो जीरो को बिठा सकते हो या वन को बिठा सकते हो। तो कितने तरीके के matrices हम बना सकते हैं, ठीक है। तो देखो हर एक चेयर के पास कितने ऑप्शन है। ये वाली जो चेयर है इसके पास दो ऑप्शन है ना, यहाँ पे आप या तो जीरो को बिठाओगे या वन को बिठाओगे। ये जो दूसरी वाली चेयर है उसके पास भी कितने ऑप्शन है, इसके पास भी दो ऑप्शन है, जीरो या वन। इस वाली चेयर के पास भी कितने ऑप्शन है, जीरो या वन। तो हर एक चेयर के पास दो ऑप्शन है। तो टोटल आंसर ऐसा आ जाएगा ना, two into two into two into two, कितनी बार आएगा ये, नाइन टाइम्स आएगा, चमक गया होगा मेरे ख्याल से। तो फाइनली आपका आंसर आ जाएगा टू रेस टू नाइन, और टू रेस टू नाइन मतलब five one two is the answer. ये चमका, option D is the answer. हर एक चेयर के पास दो दो ऑप्शन है, या तो आप वहां पे जीरो को बिठाओ या वन को बिठाओ। सिमिलरली सेकेंड चेयर के पास भी दो ऑप्शन है, या तो जीरो को बिठाओ या वन, वन को बिठाओ। थर्ड चेयर के पास भी दो ऑप्शन, या तो जीरो को बिठाओ। तो सबके पास दो दो ऑप्शन है और total nine chairs are there, nine elements are there, तो नाइन चेयर्स आर देयर. तो ये पीएनसी वाला क्वेश्चन इस तरह से मिक्स करके आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है, ये काफी लोगों से हो जाएगा बट फिर भी नहीं होगा <laughs> ठीक है, ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है। तो ट्रेस क्या होता है बताओ। सबसे पहले तो हमने डेफिनेशन पढ़ा था। तो ट्रेस ऑफ ए, देखो क्वेश्चन में आपको ये गिवन है, आपको ये गिवन है, दोनों matrices गिवन है, मैट्रिक्स ए गिवन है, मैट्रिक्स बी गिवन है, और क्वेश्चन में ये भी बोला है कि trace of A is equal to trace of B. तो ट्रेस का मतलब होता है sum of the diagonal elements, जो भी प्रिंसिपल डायगोनल वाले एलिमेंट्स है उनका सम। तो ट्रेस ऑफ ए, तो ये आ जाएगा ट्रेस ऑफ ए। और क्वेश्चन में बोला है कि trace of A is equal to trace of B, तो ट्रेस ऑफ बी, ठीक है, ये दोनों इक्वल है, तो ये इक्वेशन आ गई आपके पास। Okay, this is the equation. और आपको निकालना क्या है, तो ये आपको क्वेश्चन में गिवन है और आपको निकालना ये है one by one by alpha plus one by beta plus one by gamma. तो बताना क्या आंसर आएगा। एक बार अगर किसी ने बता दिया ना तो मजा आ जाएगा। मतलब क्वेश्चन सिंपल है, लेकिन जैसे ही मैं सॉल्यूशन बताऊंगा उसके बाद सिंपल है <laughs> ठीक है, उससे पहले डिफिकल्ट है। तो बताओ अल्फा बीटा गामा कैसे निकालेंगे? एक ही इक्वेशन है, तीन तीन वेरिएबल है, there is only one equation. आपको ये निकालना है one by alpha plus one by beta plus one by gamma. तो कैसे निकालोगे? एक ही तो इक्वेशन गिवन है, only one equation is given, तीन तीन वेरिएबल है, वन इक्वेशन थ्री वेरिएबल। ये तो कभी सॉल्व ही नहीं होगा ऐसा लग रहा है। हो पाएगा? आंसर थ्री आएगा। NVLIVE, NVLIVE <laughs> का आंसर आया थ्री। ओके, कैसे आया बताओ? परफेक्ट स्क्वायर बन जाएंगे। क्या बात है यार, तुम लोग असली एनवी आंसर, मतलब नाम भी NVLIVE है। तो अल्फा स्क्वायर इसको इधर ले लेना और ये जो थ्री है ना उसको लिख देना वन वन वन। ये जो थ्री है चालाकी करनी पड़ेगी, माइनस थ्री को आप लिख दो minus one minus one minus one, ऐसे लिख सकते हैं। आपको परफेक्ट स्क्वायर बनता हुआ दिख जाएगा। ये अल्फा स्क्वायर इसको इधर ले आओ तो माइनस टू अल्फा और इसको इधर ले आओ तो प्लस वन, दिख गया परफेक्ट स्क्वायर। सिमिलरली आगे क्या आएगा, beta square minus two beta और plus one. Similarly gamma square minus two gamma और प्लस वन, दिख गया। This is equal to zero आ जाएगा। तो ये परफेक्ट स्क्वायर बन गया, ये भी परफेक्ट स्क्वायर, ये भी परफेक्ट स्क्वायर। तो अल्फा माइनस वन का होल स्क्वायर बीटा माइनस वन का होल स्क्वायर। अगर एक ही इक्वेशन है, तीन तीन वेरिएबल है, तो कोई ना कोई स्पेशल केस तो होगा ना, तो बस इन सबको जीरो होना पड़ेगा। इक्वल टू जीरो कब आएगा? इक्वल टू जीरो तभी आएगा जब सबको जीरो होना पड़ेगा, है ना। तो सब अगर जीरो मतलब अल्फा बीटा गामा सबका वैल्यू कितना कितना, अल्फा बीटा गामा सबका वैल्यू वन वन। अब यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दोगे तो फाइनल आंसर इज थ्री, ठीक है। One upon one, one upon one, one upon one, तो finally option C is the answer. ये कितने लोगों को चमक गया? मतलब ये बेसिक क्वेश्चन था बट फिर भी थोड़ा अच्छा क्वेश्चन था क्योंकि इसमें काफी चालाकियां है। वो थ्री को आप लिख देते तो आपको परफेक्ट स्क्वायर दिख जाता। वैसे भी दिख रहा होगा यार अल्फा स्क्वायर है, टू अल्फा है, तो इसको क्या चाहिए लाइफ में? अगर alpha square minus two alpha होता है तो उसको एक ही चीज तो चाहिए होती लाइफ में, दे दिया करो ना, इतना क्यों मतलब उसको <laughs> ठीक है, तो दे दिया करो जिसको जो चाहिए। फाइन, और आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं अलजेब्रा ऑफ Matrices के बारे में। अलजेब्रा मतलब दो मैट्रिक्स को ऐड कैसे करते हैं, सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं, मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। अगेन बेसिक बेसिक चीज है, इसमें मल्टीप्लीकेशन इज इंपॉर्टेंट, डिवीजन तो होता नहीं है, है ना। दो Matrices का डिवीजन नहीं होता है, इस दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करता, इस प्लानिट पे तो नहीं करता, बाकी प्लानिट का पता नहीं, बट दो मैट्रिक्स को ऐड कर सकते हैं, सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं, डिवाइड नहीं कर सकते। Mathematically it is not possible, ठीक है। तो हम एक एक करके पढ़ेंगे। पहले हम पढ़ेंगे ऐड सब्ट्रैक्ट करना, मल्टीप्लाइंग बाय स्केलर भी हम पढ़ सकते हैं कि भाई अगर किसी कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करना है तो that is also possible. Multiplying two matrices वो भी पॉसिबल है, ए इंटू बी, दो अलग अलग मैट्रिक्स को कैसे मल्टीप्लाई करेंगे वो भी सीखेंगे, ठीक है। तो एक एक करके। अच्छा, सबसे पहले तो दो मैट्रिक्स को ऐड हम तभी कर सकते हैं जब दोनों का ऑर्डर सेम होगा। अगर ऑर्डर सेम नहीं होगा तो ऐड नहीं कर सकते। जैसे इसका ऑर्डर क्या है, इसका ऑर्डर क्या है, नंबर ऑफ रोज कितनी है टू, और नंबर ऑफ कॉलम्स कितनी है वन टू थ्री, है ना। तो ये टू क्रॉस थ्री है। इसका ऑर्डर क्या है, इसमें भी नंबर ऑफ रोज है टू और नंबर ऑफ कॉलम्स है थ्री, तो दोनों का ऑर्डर सेम है ना। अगर दोनों का ऑर्डर सेम है तो ही उनको ऐड कर सकते हैं या सब्ट्रैक्ट भी कर सकते हैं। ऐड सब्ट्रैक्ट तभी कर सकते हैं जब दोनों का ऑर्डर सेम होगा। अच्छा, ऐड करेंगे कैसे? इन दोनों को ऐड करना, जैसे अगर आपसे कोई पूछेगा ए प्लस बी, तो जो भी कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स है उनको ऐड कर लो बस। तो ए प्लस बी का वैल्यू क्या आएगा, ये आएगा रूट थ्री प्लस टू, फिर अगला एलिमेंट और अगला एलिमेंट, तो यहाँ पे आ जाएगा वन प्लस रूट फाइव। तो ऐड करना काफी सिंपल है, मतलब इधर क्या आ जाएगा, इधर जीरो आ जाएगा, इधर क्या आ जाएगा टू, तो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को ऐड करते हैं बस, थ्री और थ्री सिक्स आ जाएगा और यहाँ पे वन बाई टू आ जाएगा, समझ गया ना। तो अगर दो अलग अलग Matrices है उनको आप ऐड या सब्ट्रैक्ट करना चाहते हो तो सबसे पहले तो उनका ऑर्डर सेम होना चाहिए। अगर ऑर्डर सेम है तो कर सकते हो। कैसे करेंगे, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट को ऐड कर लो, सब्ट्रैक्ट करना तो सब्ट्रैक्ट कर लो।
तो ऐड सब्ट्रैक्ट काफी आसान है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, प्रॉपर्टीज देख लेते हैं एक बार, है ना। तो ये सारी प्रॉपर्टीज है, सारी प्रॉपर्टीज आपको पता होनी चाहिए। सबसे पहली प्रॉपर्टी क्या है? अच्छा, पहली बात तो ऑर्डर सेम होना चाहिए, तभी ये सब वैलिड है। अगर ऑर्डर ही सेम नहीं है और तुम लगा रहे हो A plus B equal to B plus A, तो होगा ना सर, तो कैसे होगा? नहीं होगा ना, ऑर्डर ही जब सेम नहीं है <laughs> तो ये तभी वैलिड है सारी कहानी जब दोनों का ऑर्डर सेम है, ठीक है। तो पहली टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई। अब आगे बढ़ते हैं <laughs> तो A plus B will be equal to B plus A. अरे यहाँ पे सेम ही तो आएगा ना, आप रूट थ्री प्लस टू करो या टू प्लस रूट थ्री करो, एक ही बात है। रूट थ्री प्लस टू करो या टू प्लस रूट थ्री करो, एक ही बात है ना। तो A plus B will be equal to B plus A. Associative भी होता है, आप ब्रैकेट इधर लगाओ ब्रैकेट इधर लगाओ, एक ही बात है, है ना। तो एसोसिएटिव होगा, कम्यूटेटिव होगा, एडिशन, ठीक है। एडिशन के बारे में बात करें तो A plus B will be equal to B plus A, associative भी होगा। अच्छा, ट्रेस की प्रॉपर्टीज काफी इंपॉर्टेंट है, तो ये तीनों प्रॉपर्टीज है ना। अच्छा, और ट्रेस कब डिफाइंड होता है? ये जो ट्रेस होता है वो केवल स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए डिफाइंड होता है ना। ट्रेस का मतलब होता है sum of the diagonal elements. Diagonal elements कब आएंगे? स्क्वायर मैट्रिक्स में ही तो आएंगे ना। अरे अगर कोई मान लो थ्री क्रॉस थ्री का है तभी तो उसका डायगोनल बनेगा, अगर कोई थ्री क्रॉस फोर का है तो उसका कोई प्रिंसिपल डायगोनल बनेगा ही नहीं ना। तो ट्रेस जो होता है ना वो केवल स्क्वायर मैट्रिक्स में डिफाइंड होता है। तो जो भी आपकी ट्रेस वाली प्रॉपर्टीज है, है ना, वो तभी ट्रेस बेसिकली डिफाइंड ही तभी होता है जब स्क्वायर मैट्रिक्स होगा। अगर स्क्वायर मैट्रिक्स नहीं है तो ट्रेस को आप डिफाइन ही नहीं कर सकते हो। हमने जब डेफिनेशन पढ़ा था तो उसके टाइटल में ही लिखा था square matrix, it is only valid for square matrix. अच्छा, प्रॉपर्टीज क्या क्या होती है? आप trace of A plus B करो या अलग अलग ट्रेस कर लो, सेम आएगा। माइनस के लिए माइनस कर सकते हो, मल्टीप्लीकेशन के लिए कांस्टेंट को बाहर निकाल सकते हो। अच्छा, ये सारी प्रॉपर्टीज अगर आपको मतलब नहीं समझ में आ रही है तो इसको आप आराम से समझ भी सकते हो। देखो मतलब इसका डेरिवेशन या इसका कैसे समझेंगे, तो जैसे मान लो कोई एक मैट्रिक्स है विच इज सिंप्लिसिटी के लिए टू क्रॉस टू का ले लो ताकि जल्दी से समझ में आ जाए। वैसे तो ये काफी चिंदी है। जैसे मान लो मुझे ये वाली प्रॉपर्टी, इस वाली प्रॉपर्टी को चेक करना है मान लो, है ना। इस वाली प्रॉपर्टी को कैसे चेक करेंगे? ये k इंटू ए है। अच्छा, स्केलर मल्टीप्लीकेशन आपको पढ़ना पड़ेगा लेकिन इसके लिए, चलो तो इसको होल्ड करते हैं, है ना, या ये पढ़ा ही देता हूँ। चलो अगला टॉपिक मेरे ख्याल से वही है, तो पहले ये अगला टॉपिक पढ़ लो, उसके बाद वापस उसको रिविजिट कर लेंगे। स्केलर से मल्टीप्लाई कैसे करते हैं? अगर कोई एक मैट्रिक्स है उसको k से मल्टीप्लाई करना है, k is a constant, scalar मतलब बेसिकली कांस्टेंट, तो एक कांस्टेंट नंबर से मुझे मल्टीप्लाई करना है, तो हर एक एलिमेंट को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, है ना। जितने भी एलिमेंट है हर एक एलिमेंट को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। अंडरस्टूड, यस और नो? जैसे फॉर एग्जांपल मैट्रिक्स ए है विच इज वन टू थ्री फोर, एक टू क्रॉस टू का सिंपल एग्जांपल ले लो ना। अगर मैं आपसे पूछूंगा थ्री है, तो ये जो थ्री है ना वो हर एक में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको। अगर किसी भी मैट्रिक्स को स्केलर मतलब कांस्टेंट से मल्टीप्लाई करते हो तो थ्री को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हर एक एलिमेंट के साथ। तो one into three, two into three, three into three, four into three, ये आ जाएगा। ये चमका। तो टू क्रॉस टू का एक सिंपल एग्जांपल आप ले सकते हो। अच्छा, ये डिस्ट्रीब्यूटिव भी होता है, आप इसको डिस्ट्रीब्यूट भी कर सकते हो। अगर k into A plus B है तो k into A plus k into B आ जाएगा, ठीक है। k into ए कर दो प्लस k इंटू बी कर दो, तो डिस्ट्रीब्यूटिव भी होता है। सिंपल प्रॉपर्टी, यस। ये चमक गया क्या? नेक्स्ट सैटरडे को, हाँ डिटर्मिनेंट्स अभी नहीं करेंगे, यही खत्म हो जाए वही बहुत बड़ी बात है। ओके, तो matrices करेंगे, डिटर्मिनेंट्स की एक और क्लास में लूंगा, ठीक है। तो आप दोनों को देख लेना, मतलब काफी रिलेटेड चैप्टर्स है, दोनों का सिंक है और दोनों देख लेना आप। अगर दोनों देखोगे तो ज्यादा फायदा मिलेगा क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन मिक्स करके भी बहुत बार आते हैं, ठीक है। तो matrices और डिटर्मिनेंट्स आप दोनों देख लेना, फाइन, यस। तो ये समझ में आ गया ना स्केलर मल्टीप्लीकेशन कैसे करते हैं। वापस इस बात पे आ जाओ आप। तो ट्रेस कैसे निकालेंगे? अगर मुझे निकालना है k इंटू ए, तो k इंटू ए ये आ जाएगा ना, यहाँ पे क्या आ जाएगा k into A, k into B, k into C, हर एक एलिमेंट को मल्टीप्लाई कर दो। अगर आपसे कोई पूछेगा what is trace of k into A, इसका आंसर बताओ। Trace of k into A, तो ट्रेस मतलब sum of the diagonal elements. Trace का मतलब क्या होता है? ट्रेस का मतलब simple sum of the diagonal elements. तो ये मैट्रिक्स है, इस पर्टिकुलर मैट्रिक्स का ट्रेस बताओ। तो इस मैट्रिक्स का ट्रेस आ जाएगा k into A plus k into D, ये आ गया ना। तो ये तो आपका आ गया एल एच एस, ये एल एच एस आ गया है ना, this is left hand side. और राइट हैंड साइड निकालना, राइट हैंड साइड में क्या लिखा है, यहाँ पे लिखा है k into trace of A, तो k into trace of A, तो क्या दोनों सेम आएगा? ट्रेस ऑफ ए कितना है, तो ट्रेस ऑफ ए है ए प्लस डी। अरे चमका कि नहीं? तो hence proved L H S is equal to R H S, same ही तो है। अरे दिख गया कि नहीं? ये भी k into A plus k into D, ये भी तो वही है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज आप इस तरह से वेरीफाई भी कर सकते हो, ठीक है, अलग अलग एग्जांपल्स ले लेके। बट अगेन बहुत ही चिंदी चिंदी प्रॉपर्टीज है, ये समझ में आया। इसके ऊपर डायरेक्टली क्वेश्चंस करते हैं कि इसका एप्लीकेशन क्या है। तो देखो आपको दो चीजें बहुत अच्छी तरीके से आनी चाहिए matrices एंड डिटर्मिनेंट्स में। एक तो प्रॉपर्टी सारी याद होनी चाहिए एकदम, मतलब कोई नींद में भी पूछ ले तो आपको पता होना चाहिए कि हाँ के इंटू ए तो के बाहर निकल जाएगा। अगर माइनस है तो आप स्प्लिट कर सकते हो, प्लस है तो स्प्लिट कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज का एक लिस्ट बनाओ और ये एकदम बहुत अच्छी तरीके से आपको याद होनी चाहिए। और प्लस इसका एप्लीकेशन आपको क्वेश्चन में आना चाहिए। अगर इतना कर लिया तो फिर डेरिवेशन की जरूरत नहीं है, डेरिवेशन सारी फालतू है, इसकी जरूरत ही नहीं है। आप बस केवल इसका एप्लीकेशन सीखते जाओ और प्रॉपर्टीज आपको बहुत अच्छी तरीके से याद होनी चाहिए। एक एक प्रॉपर्टी, बहुत सारी छोटी छोटी प्रॉपर्टीज है, तो इसीलिए एक अच्छा लिस्ट, एक शॉर्ट नोट बाद में बना लेना जैसे ही लेक्चर कंप्लीट होता है। अभी तो समझ लो, अभी समझने पे ध्यान देना और उसके बाद शॉर्ट नोट्स बाद में बना लेना, ठीक है। यस, चलो आगे बढ़ते हैं। एडिटिव इनवर्स किसको बोलते हैं? अच्छा, तो बचपन में आपने पढ़ा होगा ना, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको कोई भी एक नंबर दे दूं टू, तो टू का एडिटिव इनवर्स क्या होता है? ये तो आपने बचपन में पढ़ा होगा मेरे ख्याल से, सेवेंथ स्टैंडर्ड में, सिक्स्थ स्टैंडर्ड में। किसी भी नंबर का एडिटिव इनवर्स कैसे निकालते हैं?
और एडिटिव इनवर्स का बेसिक डेफिनेशन क्या होता था? तो एडिटिव इनवर्स का बेसिक डेफिनेशन यही होता था ना कि भाई टू है, अब इसमें मैं ऐसा क्या ऐड कर दूं ताकि ये जीरो बन जाए, यही तो उसका डेफिनेशन था। तो टू का एडिटिव इनवर्स हुआ करता था माइनस टू, याद है? सिमिलरली अगर कोई एक मैट्रिक्स है तो उसमें भी डेफिनेशन वही होता है कि इस मैट्रिक्स में हम ऐसा क्या ऐड कर दे ताकि ये नल मैट्रिक्स बन जाए, है ना। तो यहां पे जो भी मैट्रिक्स आएगा उसको हम बेसिकली बोल सकते हैं minus of A. Minus of A का क्या मतलब है? माइनस ऑफ ए का सिंपल मतलब है माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया आपने मैट्रिक्स ए को, तो स्केलर मल्टीप्लीकेशन ही है। अगर कोई मैट्रिक्स आपको गिवन है, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो आपको ये मैट्रिक्स गिवन है वन टू थ्री फोर, तो इस मैट्रिक्स का एडिटिव इनवर्स क्या आ जाएगा? इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दो, इसको माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये आ जाएगा ना minus one, minus two, minus three और माइनस फोर। अब इन दोनों को ऐड करोगे तो क्या आएगा? इन दोनों को ऐड करोगे तो नल मैट्रिक्स आएगा। तो बेसिक डेफिनेशन वही कहता है कि इसमें ऐसा हम क्या ऐड कर दे ताकि ये नल मैट्रिक्स बन जाए। बचपन में भी आपने ऐसे ही पढ़ा था कि इसमें हम ऐसा क्या ऐड कर दे ताकि जीरो बन जाए। अब जीरो की जगह नल मैट्रिक्स है बस। तो ए का एडिटिव इनवर्स होता है माइनस ए। माइनस ए का मतलब माइनस वन इंटू ए, तो simply multiply by minus one which is a constant. तो स्केलर मल्टीप्लीकेशन आपको करना है। चमक गया होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं मल्टीप्लीकेशन ऑफ Matrices की। मल्टीप्लाई करना भी काफी आसान है, लेकिन पहले आप ये समझ लो कि मल्टीप्लाई कब कर सकते हैं। दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई तभी कर सकते हैं, है ना। यहाँ पे एक कंडीशन होती है, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल मैट्रिक्स ए है और मैट्रिक्स बी है, आप चाहते हो इन दोनों को मल्टीप्लाई करना। इसका जो ऑर्डर है वो है एम क्रॉस एन, और इसका जो ऑर्डर है ये होना चाहिए एन क्रॉस पी। ये वाला नंबर और ये वाला नंबर सेम होना चाहिए। अगर ये दोनों नंबर सेम है then only you can multiply, otherwise multiply करना पॉसिबल ही नहीं है। Otherwise A into B will not exist. तो A into B will only exist, it will exist if this number is equal to this number. इधर अगर n है तो इधर भी n होना चाहिए, यस। और फाइनली मल्टीप्लाई होके जो आएगा, जैसे मान लो इन दोनों को आपने मल्टीप्लाई किया तो एक तीसरा मैट्रिक्स आ गया। ये जो तीसरा मैट्रिक्स आ गया इसका ऑर्डर क्या होगा? जो नया मैट्रिक्स आएगा मल्टीप्लाई करने के बाद उसका ऑर्डर ये होगा, उसका ऑर्डर होगा m क्रॉस पी, है ना। उसका ऑर्डर हो जाएगा m क्रॉस पी, ये उसका ऑर्डर हो। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो आपके पास एक मैट्रिक्स है ए, दूसरा मैट्रिक्स है बी, इसका ऑर्डर है टू क्रॉस थ्री और इसका ऑर्डर है थ्री क्रॉस वन, ठीक है, ये दोनों के ऑर्डर है। तो क्या मल्टीप्लाई कर सकते हैं? पहली बात तो ये बताओ, मल्टीप्लाई करना पॉसिबल है क्या? इधर भी थ्री है, इधर भी थ्री है, दोनों सेम है, थ्री थ्री। अगर बीच वाले दोनों सेम है तो मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो उसका ऑर्डर क्या आएगा? तो सी का जो ऑर्डर आएगा वो आएगा टू क्रॉस वन सिंपली। ये चमक गया, कितने लोगों को चमक गया?
तो मल्टीप्लाई तभी कर सकते हैं जब ये दोनों सेम होंगे, और मल्टीप्लाई करने के बाद जो मैट्रिक्स आएगा उसका ऑर्डर हमेशा आएगा ये एम क्रॉस पी, मतलब टू क्रॉस वन आ जाए, सिंपल ना। तो मल्टीप्लाई कब कर सकते हैं वो आपको क्लियर होना चाहिए। अच्छा, मल्टीप्लाई करने का एक एनवी स्टाइल है, है ना, आप रेगुलर मेथड से मल्टीप्लाई करते आ रहे होंगे, बट एक बहुत अच्छा मेथड है जिसमें गलती होने के चांसेस एकदम ना के बराबर है, है ना। मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन में आई थिंक मैंने बहुत बार देखा है कि लोग कुछ ना कुछ कैलकुलेशन मिस्टेक कर, कर ही देते हैं। ये तो खैर टू क्रॉस टू का है, बट जब बड़े बड़े मल्टीप्लिकेशन आप करोगे ना तो कोई ना कोई कैलकुलेशन मिस्टेक हो जाती है, क्योंकि इतनी सारी चीज़ें आपको मतलब लिखनी होती है। तो यहाँ पे आपको क्लैरिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप अच्छे से क्लैरिटी से करोगे ना तो आपका आंसर सही ही आएगा, गलती होने के चांसेस कम हो जाते हैं। एंड प्लस अगर क्लैरिटी होगी तो आप हंड्रेड परसेंट बोल सकते हो कि भाई हाँ मैंने ये सही मल्टीप्लाई किया है। तो इसीलिए एक एनवी स्टाइल है, है ना, जो कि काफी आसान है। तो हमेशा आप याद रखना कि जब भी दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करते हैं तो it is always row by column, है ना। हमेशा मैट्रिक्स का जो मल्टीप्लीकेशन होता है वो रो बाई कॉलम होता है ऑलवेज। दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करना है तो row by column, always it is row by column. अच्छा, पहले तो चेक कर लेते हैं कि इन दोनों को मल्टीप्लाई कर सकते हैं क्या। इसका ऑर्डर क्या है, इसका ऑर्डर है टू क्रॉस टू, इसका ऑर्डर भी है टू क्रॉस टू। तो जो नया मैट्रिक्स आएगा, पहली बात तो इनको मल्टीप्लाई कर सकते हैं क्या? हाँ, मल्टीप्लाई तो कर सकते हैं। मल्टीप्लाई करने के बाद जो मैट्रिक्स आएगा उसका ऑर्डर क्या आएगा, तो उसका ऑर्डर आएगा टू क्रॉस टू। तो ये मैट्रिक्स अपने को निकालना है, ठीक है। टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स आएगा आंसर आपका। अब हमेशा मैट्रिक्स का जो मल्टीप्लीकेशन होता है वो होता है रो बाई कॉलम। तो यहां से आपको उठानी है रो, है ना, रो बाई कॉलम। तो यहां से रो ले लो और यहां से कॉलम ले लो। हमेशा जो पहला वाला मैट्रिक्स होता है ना, वहां से क्या उठाते हैं, वहां से उठाते हैं रो, और जो दूसरा वाला मैट्रिक्स होता है वहां से उठाते हैं कॉलम। तो यहां से रोज को उठा लो, यहां पे लिख दो two comma four first row second row, first row second row, और ये फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम थ्री कॉमा टू और फाइव कॉमा वन। तो ये डायग्राम आपको समझ में आ गया है ना। यहाँ पे रोज और इधर कॉलम, इधर row first row second row और ये फर्स्ट कॉलम सेकंड। तो इसका रो और इसका कॉलम उठा के बस यहाँ पे लिख दो। अब कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई कर दो। कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पे आपका आंसर बन जाएगा बस, है ना। तो देखो इसको और इसको मल्टीप्लाई करना है तो टू इंटू थ्री है ना, टू इंटू थ्री तो ये आ जाएगा सिक्स, और फोर इंटू टू तो ये आ जाएगा एट। तो कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई करके ऐड कर दो बस। सिमिलरली यहाँ पे क्या आएगा, वन इंटू थ्री तो थ्री आ जाएगा, और फाइव इंटू टू तो टेन आ जाएगा। तो बस यहाँ पे ये आ गया। सिमिलरली इधर आएगा वन इंटू फाइव तो फाइव आएगा, और फाइव इंटू वन तो फिर से फाइव आएगा। ठीक है, कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई कर दो बस, तो यहाँ पे टेन आएगा और फोर इंटू वन तो फोर आएगा। तो बस ये आपका आंसर आ गया। ये जो आपका सी मैट्रिक्स है वो आ गया, दिस इज सी मैट्रिक्स, है ना। तो सी मैट्रिक्स आपका ये आ गया सिंपली। तो it will be how much, it will be fourteen, ये है थर्टीन, यहाँ पे फिर से फोर्टीन और यहाँ पे फिर से टेन। समझ गया ना। तो मतलब कैसे दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर सकते हो वो क्लियर है क्या? आंखों में चमक आई कि नहीं? आ गई होगी मेरे ख्याल से। अरे चमका, चमका कि नहीं? जल्दी से एक बार फटाफट बता दो। आपको रोज और कॉलम्स लिखनी है। जो पहला वाला मैट्रिक्स होता है उसकी रोज, जो दूसरा वाला मैट्रिक्स होता है उसकी कॉलम्स। इसकी रो लिख लो, उसकी कॉलम लिख लो, मल्टीप्लाई करके आपका सीधा यहाँ पे आंसर आएगा, ठीक है। यस। अच्छा, इसका एक और मेथड होता है, तो मेथड टू भी मैं आपको बता देता हूँ, ये भी काफी अच्छा मेथड है, इसको भी आप यूज कर सकते हो। स्पेशली मतलब ये मेथड तब कम आएगा जब आपको पूरा मल्टीप्लीकेशन नहीं निकालना है, है ना। बहुत बार ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिसमें मान लो थ्री क्रॉस थ्री को मल्टीप्लाई करना है थ्री क्रॉस थ्री के साथ, और आपको सारे एलिमेंट नहीं चाहिए, आपको कोई एक स्पेसिफिक एलिमेंट है ए वन थ्री, आपको वही दिया हुआ है क्वेश्चन में, आपको इक्वेट करना है, आपको वही वाला चाहिए, तो उसमें ये मेथड बेस्ट है। सेकंड वाला जो मेथड है वो भी सीख लो। तो ये मेथड क्या है देखो, इसमें अगेन इसका ऑर्डर क्या है टू क्रॉस टू, इसका ऑर्डर क्या है टू क्रॉस टू, तो अपना जो आंसर आएगा उसका ऑर्डर आएगा टू क्रॉस टू। तो जो भी आंसर आएगा ना उसको मैं मान लेता हूं कि वो ऐसा कुछ आएगा टू क्रॉस टू का है ना, सिंस वो टू क्रॉस टू का है तो हम यहाँ पे मान लेते हैं कि जो भी अपना आंसर आएगा वो ऐसा कुछ आएगा A one one, A one two, A two one और ए टू टू, है ना, ऐसा कुछ आएगा। अब इन सब का वैल्यू मुझे निकालना है। देखो मुझे ऑर्डर ऑलरेडी पता है कि भाई जो भी आंसर आएगा वो टू क्रॉस टू का ही आएगा। तो एक टू क्रॉस टू का जनरल मैट्रिक्स आप अज्यूम कर लो, टू क्रॉस टू का जनरल मैट्रिक्स अज्यूम कर लो। अब जैसे मान लो आपको केवल यही वाला एलिमेंट निकालना है, अगर आपको केवल ये वाला एलिमेंट निकालना है ना, कोई भी एक एलिमेंट पकड़ लो, तो ये यहां पे लिखा हुआ है ए टू वन, तो ए टू वन को निकालने के लिए सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम, क्योंकि टू वन तो ये रो और ये कॉलम, तो सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई कर लो। तो सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा फाइव इंटू टू टेन, तो ये थर्टीन आ जाएगा बस। सिमिलरली मान लो आपको इसका वैल्यू निकालना अगर ए वन वन का, तो ए वन वन मतलब फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम, तो first row first column two into three six और यहाँ पे फोर इंटू टू एट, तो ये आ जाएगा फोर्टीन। अगर मान लो आपको इसका वैल्यू निकालना है, अगर इसका वैल्यू निकालना है तो कैसे करेंगे, तो फर्स्ट रो फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम, तो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम को मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पे आ जाएगा टेन और यहाँ पे आ जाएगा फोर। तो इस तरह से आप कर सकते हो, समझ गए ना। इसी तरह से आप सिमिलरली सारे के सारे निकाल सकते हो। तो सेकंड मेथड भी आप यूज कर सकते हो, और ये स्पेशली तब काम आएगा जब आपको कोई एक एलिमेंट निकालना है, पूरा नहीं निकालना है। बहुत बार आपको बेसिकली एक एलिमेंट ही निकालने की जरूरत पड़ेगी। हो सकता है क्वेश्चन में आपसे पूछ ले कि आप ए टू वन निकालो केवल, एक बहुत बड़ा सा मल्टीप्लीकेशन है थ्री क्रॉस थ्री और इधर भी थ्री क्रॉस थ्री, उसमें से केवल ए टू वन निकालना है, तो पूरा मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है फिर उसमें, उसमें आप स्मार्टली कर सकते हो। तो ये वाला मेथड भी आप यूज कर सकते हो। बेसिकली ये जो नंबर होता है ना, ये होता है रो और ये होता है कॉलम, तो फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम, तो यहां से फर्स्ट रो और यहाँ से सेकंड कॉलम, तो बस ये आपके सारे आंसर आ जाएंगे। यस, चमक गया होगा। मैट्रिक्स मल्टीप्लीकेशन बहुत सिंपल है। अच्छा एक और क्वेश्चन करता है इसका, है ना, एनवी स्टाइल में करता है। तो ये कैसे करेंगे, इसका ऑर्डर क्या है, इसका ऑर्डर है टू क्रॉस टू, इसका ऑर्डर है two rows are there, three columns are there. तो फाइनली आपका जो सी आएगा उसका ऑर्डर क्या आएगा, टू क्रॉस थ्री आएगा, ठीक है। मैट्रिक्स मल्टीप्लाई और टू क्रॉस थ्री आएगा तो आप क्या करो, ये जो रोज है उसको यहाँ पे लिख दोगे ना टू कॉमा वन और थ्री कॉमा फाइव, तो ये रो और ये कॉलम, कॉलम वन टू थ्री है ना, जो वर्टिकल है वो कॉलम है, तो वन टू टू फाइव और थ्री टू उसको यहाँ पे लिख दो। बस अब कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई करके आपका आंसर आ जाएगा। और आपका ये जो आंसर आएगा वो डेफिनेटली इस ऑर्डर का आना चाहिए, ऑर्डर यही आएगा ना, टू क्रॉस थ्री आएगा आपका ऑर्डर। तो निकालना जरा आंसर, यहाँ पे आ जाएगा टू प्लस टू, इधर आ जाएगा, मतलब इसमें गलती होने के चांसेस कम है क्योंकि आप क्लैरिटी से सब कुछ लिख रहे हो, ठीक है ना। यस और नो, ये चमक गया होगा। यहाँ पे क्या आ जाएगा टू इंटू टू फोर और यहाँ पे आ जाएगा फाइव, सिमिलरली इधर आ जाएगा सिक्स और प्लस टू, तो ये निकाल लोगे ना यार, चमक गया होगा मेरे ख्याल से। तो कैलकुलेशन तो अब आप कर लोगे, कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे आ जाएगा नाइन और प्लस टेन, ठीक है ना। तो ये जो भी आएगा दैट इज योर आंसर. तो ये मल्टीप्लाई होके आपका आंसर आ गया, सिंपल कर लोगे तो आप यहाँ पे लिख दो रोज और वहां रो बाई कॉलम, बस इतना ध्यान रखो, यहाँ पे रो आएगा उधर कॉलम आएगा, रो बाई कॉलम आप आराम से मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर सकते हो, बहुत सिंपल। यस, आगे बढ़े, प्रॉपर्टीज पे आते हैं। प्रॉपर्टी क्या है, पहली प्रॉपर्टी है ना, मल्टीप्लीकेशन की प्रॉपर्टीज देखो तो पहली प्रॉपर्टी ये है कि मल्टीप्लीकेशन जो है वो जनरली, जनरली जो होता है ना उससे ज्यादा खतरनाक मैथ्स में आज तक कोई वर्ड आया नहीं है, <laughs> ठीक है। Generally it is not commutative, मतलब ए बी और बी ए जनरली 99% टाइम्स इक्वल नहीं होते, बट कभी कभी इक्वल हो भी सकते, ठीक है। जनरली बोला है, <laughs> जनरली का क्या मतलब, जनरली का यही मतलब होता है कि जनरली तो वो इक्वल नहीं होते, बट कभी कभी हो भी सकते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल आप इनमें से कोई भी एक मैट्रिक्स को आई ले लो, आपको ये प्रॉपर्टी पता होगी ना कि अगर किसी भी मैट्रिक्स को आइडेंटिटी मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो सेम ही आता है। तो ए इंटू आई करो या आई इंटू ए करो, दोनों का आंसर ए ही आएगा, यस और नो। तो यहाँ पे कम्यूटेटिव है, तो जनरली कम्यूटेटिव नहीं होता है, बट कभी कभी स्पेशल केसेस में कम्यूटेटिव हो भी सकता है। इनफैक्ट यहाँ पे क्या बोल रहा है, इनफैक्ट ऐसा भी हो सकता है कि if A B is defined it is possible that B into A is not defined at all. मतलब जैसे फॉर एग्जांपल आप ये ले लो, example let's say A matrix है, बी मैट्रिक्स है, ये है टू क्रॉस थ्री का और ये है थ्री क्रॉस फोर का, तो क्या ए इंटू बी एग्जिस्ट करेगा?
ए इंटू बी तो एग्जिस्ट करेगा, लेकिन अगर मैं उल्टा कर दूं तो, तो बी का ऑर्डर है थ्री क्रॉस फोर और इसका ऑर्डर है टू क्रॉस थ्री, तो ये तो मल्टीप्लीकेशन एग्जिस्ट करेगा ना, यहाँ पे A into B will exist है ना, दिस मल्टीप्लीकेशन विल एग्जिस्ट, लेकिन ये एग्जिस्ट करेगा क्या, B into A? B into A तो एग्जिस्ट ही नहीं करेगा ना, क्योंकि ये दोनों इक्वल ही नहीं है। तो ऐसा भी हो सकता है कि आपका ए इंटू बी एग्जिस्ट कर रहा है but B into A exist ही नहीं कर रहे, ऐसा भी हो सकता है। इक्वल होना तो दूर की बात है, इक्वल होना तो दूर की बात है, एग्जिस्ट भी नहीं कर रहा है, समझ गए ना। और कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि एग्जिस्ट तो कर रहा है लेकिन उसका डिफरेंट ऑर्डर है, उसका ऑर्डर ही अलग है। जैसे इसका ऑर्डर क्या आएगा, इसका ऑर्डर टू क्रॉस फोर आएगा ना। एक और एग्जाम्पल ले लो, या तो लेट्स से हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं, ए है और बी है, लेट्स से ए का ऑर्डर है टू क्रॉस थ्री, इसका ऑर्डर है थ्री क्रॉस टू। अब सिमिलरली बी इंटू ए निकालो, तो बी, बी का ऑर्डर है थ्री क्रॉस टू और इसका ऑर्डर है टू क्रॉस थ्री। तो यहाँ पे जो ए बी आएगा ना, मल्टीप्लाई करना पॉसिबल है, यहाँ पे मल्टीप्लाई करना पॉसिबल है ना, क्योंकि थ्री और थ्री सेम है, तो इसका ऑर्डर आएगा टू क्रॉस टू का, तो ए इंटू बी का ऑर्डर आएगा टू क्रॉस टू का, लेकिन बी इंटू ए का, अब यहाँ पे भी मल्टीप्लाई करना तो पॉसिबल है लेकिन ऑर्डर आएगा थ्री क्रॉस थ्री का। तो ऐसा भी हो सकता है कि भाई ए इंटू बी जो है वो एग्जिस्ट कर रहा है, बी इंटू ए भी एग्जिस्ट कर रहा है, लेकिन दोनों का ऑर्डर ही अलग है। तो इक्वल होना तो दूर की बात, उनका ऑर्डर भी सेम नहीं है, उनके नंबर ऑफ एलिमेंट्स भी सेम नहीं है, ठीक है। तो generally they both are not equal, but कभी कभी स्पेशल केसेस में इक्वल हो भी सकते हैं, ठीक है। इनफैक्ट ये भी समझ में आ गया ना, इनफैक्ट इनफैक्ट अगर ए बी डिफाइंड है तो ऐसा भी पॉसिबल है कि बी ए डिफाइंड ही ना हो या तो, और अगर डिफाइंड है तो ऐसा भी हो सकता है कि उसका ऑर्डर भी अलग हो। तो चमक गया होगा मेरे ख्याल से ये सारी बातें। यस, आगे बढ़ते हैं। सेकेंड जो प्रॉपर्टी है, point number two, second property is कि अगर ए नल मैट्रिक्स है या बी नल मैट्रिक्स है तो किसी भी मैट्रिक्स को नल मैट्रिक्स से मल्टीप्लाई करोगे तो नल मैट्रिक्स ही आएगा, तो A into B null matrix आएगा। बट इसका जो रिवर्स है दैट इज नॉट ट्रू, इसका जो रिवर्स है that is not true. If A into B is null matrix, this does not imply that either A will be zero और बी विल बी जीरो। जैसे अलजेब्रा में हम ऐसा करते हैं ना, हम अलजेब्रा में ऐसा करते हैं, अगर आपको याद होगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन में आप ऐसा करते हो ना, x minus one into x minus two equal to zero, तो या तो ये जीरो होगा या ये जीरो होगा, आप ऐसा करते हो ना। लेकिन ऐसा matrices में करना अलाउड नहीं है, ऐसा matrices में करना अलाउड नहीं है। अगर आप ऐसे लिख दो, जैसे मान लो आपको क्वेश्चन में गिवन है कि A into B is null matrix और आपने बोल दिया कि या तो ए नल मैट्रिक्स होगा या बी नल मैट्रिक्स होगा, तो क्या ये सच बात है? ये फॉल्स है, है ना, ये बिल्कुल बकवास है, ऐसा कर मत देना, दिस इज फॉल्स, ठीक है, दिस इज फॉल्स, ऐसा अलाउड नहीं है। तो इसका रिवर्स ट्रू नहीं है। क्यों ट्रू नहीं है? एग्जाम्पल देख लो ना, ये आपको मैट्रिक्स ए गिवन है, ये मैट्रिक्स बी गिवन है, आप ए इंटू बी निकालो, अगर आप ए इंटू बी निकालोगे तो क्या आएगा, रो बाई कॉलम, बस मल्टीप्लाई कर लो। मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आएगा, जीरो इंटू फाइव तो जीरो, और यहाँ पे भी जीरो तो जीरो ही आएगा। ये नल मैट्रिक्स आ जाएगा बेसिकली, मल्टीप्लाई करके देखो नल मैट्रिक्स ही आ रहा है क्या, मल्टीप्लीकेशन सबको आता है, ठीक है। तो A into B null matrix है, बट क्या ये दोनों नल मैट्रिक्स है? ये नल मैट्रिक्स नहीं है, ये भी नल मैट्रिक्स नहीं है, फिर भी उनका मल्टीप्लीकेशन नल मैट्रिक्स आ गया। अरे चमका, तो ऐसा जरूरी नहीं है कि भाई नल मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करोगे तभी नल मैट्रिक्स आएगा। ये क्या है, ये नल मैट्रिक्स नहीं है। नल मैट्रिक्स मतलब हर एक एलिमेंट जीरो होना चाहिए। अगर हर एक एलिमेंट जीरो नहीं है मतलब ये नल मैट्रिक्स नहीं है, ये भी नल मैट्रिक्स नहीं है, बट मल्टीप्लाई किया तो नल मैट्रिक्स आ गया। ऐसा भी पॉसिबल है ना, तो ये मत कर देना बस। अगर A into B zero given है, ऐसा मत बोल देना कि either A will be zero और B will be zero, that is not allowed. But हाँ, अगर ए जीरो है या बी जीरो है तो उसको आप किसी भी मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करो तो it will give you zero. मतलब basically null matrix multiplied by any matrix, ये क्या होगा, null matrix multiplied by any matrix. बस आपका ये जो मल्टीप्लीकेशन है वो एग्जिस्ट करना चाहिए, ऐसा नहीं कि मल्टीप्लीकेशन एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है। तो अगर ये मल्टीप्लीकेशन एग्जिस्ट कर रहा है तो हमेशा आपका नल मैट्रिक्स ही आएगा, ठीक है। Null matrix multiplied by any matrix will always be null matrix. But अगर A into B null matrix है तो ऐसा हम नहीं बोल सकते, चमक गया होगा, मतलब उल्टा इज नॉट ट्रू, ठीक है। यस, और आगे बढ़ते हैं। एक और चीज यहाँ पे, ये प्रॉपर्टी भी ऑलमोस्ट सिमिलर है, है ना। So this is property number three. Property three ये कहती है कि आप दोनों तरफ कैंसिल नहीं कर सकते हो। ऐसा नहीं कर सकते हो कि ए ए कैंसिल और बी इक्वल टू सी, <laughs> ये अलाउड नहीं है अगेन, ठीक है। अगर कहीं पे भी आपको क्वेश्चन में ऐसा गिवन है, ये अलाउड नहीं है, it does not imply, okay, it does not imply something like this. तो अगर आपको क्वेश्चन में कहीं पे भी गिवन है कि भाई A B is equal to A C, ऐसा मत करना कि सर ये कैंसिल और बी इक्वल टू सी, ये गलत है, आप कैंसिल नहीं कर सकते, ये नंबर्स नहीं है, matrices है, matrices को कैंसिल करना अलाउड नहीं है, लेकिन उसका उल्टा करना अलाउड है। अगर आपको कहीं पे भी क्वेश्चन में गिवन है कि भाई B is equal to C, तो आप प्री मल्टीप्लाई या पोस्ट मल्टीप्लाई कर सकते हो, बट ये ध्यान रखना आइदर प्री मल्टीप्लाई और पोस्ट मल्टीप्लाई दोनों मत कर देना, मिक्स खिचड़ी मत कर देना, है ना। तो यहाँ पे या आप क्या कर सकते हो, या तो ए से प्री मल्टीप्लाई कर दो, प्री मल्टीप्लाई मतलब मल्टीप्लाई आगे आगे मल्टीप्लाई कर दो, है ना। तो या तो आप ऐसे लिख सकते हो तो ये भी करेक्ट है, या तो आप ऐसे भी लिख सकते हो कि भाई पोस्ट मल्टीप्लाई कर दो, B into A is equal to C into, ये भी सही है, ये भी सही है, ये करना अलाउड है। अब प्री मल्टीप्लाई कर सकते हो, यस, पोस्ट मल्टीप्लाई कर सकते हो, यस, लेकिन कैंसिल कर सकते हो, no, that is not allowed. Cancel करना अलाउड नहीं है, है ना। प्री मल्टीप्लाई पोस्ट मल्टीप्लाई कर सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। चमक गया होगा, और आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अच्छा, एक डेफिनेशन है बेसिकली, ये प्रॉपर्टी नहीं है बट आप समझ लो कि ये डेफिनेशन ही है। डेफिनेशन क्या है कि if A B is equal to B A, हमने बोला था ना कि भाई generally A B is not equal to B A, but कभी कभी इक्वल हो भी सकता है।
तो जब भी ये दोनों इक्वल हो जाएंगे तो उसको हम बोलते हैं कि A and B commute each other, मतलब बेसिकली कम्यूटेटिव है ना, कम्यूटेटिव है तो हम बोलते हैं A and B commute each other. तो कभी कभी क्या करेंगे, क्वेश्चन में आपको ऐसा लिख देंगे कि दो मैट्रिक्स है A and B, they commute each other. अब क्या समझोगे इसका मतलब? इसका मतलब आप समझोगे क्वेश्चन में गिवन है A B equal to B A, ज्यादा अंग्रेजी में गिवन है बस, <laughs> ठीक है। क्वेश्चन वाले क्या बोलेंगे, A and B commute each other, इसका मतलब A B is equal to B A, simple है ना। अगर आपको क्वेश्चन वाले बोलेंगे कि A and B anti commute each other, anti commute मतलब A B equal to minus B A, तो ये सब नामकरण है, ये सब डेफिनेशन है, अंग्रेजी में सवाल बनाएंगे, <laughs> समझ गए ना। तो इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं जहां पे आपको बोलेंगे कि A and B anti commute each other या कम्यूट ईच अदर, तो समझ जाओगे इसका मतलब क्या है। अच्छा एक और एग्जाम्पल है, इस वाले एग्जाम्पल में भी अगर आप ए इंटू बी निकालोगे, ओके, ए ये ये बेसिकली डायगोनल मैट्रिक्स है, तो डायगोनल मैट्रिक्स जो होता है ना उसमें हमेशा A B equal to B A होता है। अगर आपके ये दोनों मैट्रिक्स, ये भी डायगोनल मैट्रिक्स है, ये भी डायगोनल मैट्रिक्स है, तो अगर दो डायगोनल मैट्रिक्स है उसका जो मल्टीप्लीकेशन होता है वो हमेशा कम्यूटेटिव होता है। इनफैक्ट वही हमारी अगली प्रॉपर्टी भी है, okay, that is property number five. Property number five क्या कहती है, multiplication of diagonal matrices of the same order, order same होना चाहिए, then it will always be commutative. मतलब आप कोई भी दो डायगोनल मैट्रिक्स ले लो, जैसे फॉर एग्जांपल मान लो मैट्रिक्स ए है आपके पास ऐसा वन टू थ्री और बाकी सब जीरो है, थ्री क्रॉस थ्री का ले लो, ठीक है, ये मैट्रिक्स ए है और मैट्रिक्स बी आपके पास है मान लो माइनस वन जीरो टू ऐसा कुछ ले लो, ठीक है, ये भी एक डायगोनल मैट्रिक्स है, ओके, ये डायगोनल मैट्रिक्स, ये भी डायगोनल मैट्रिक्स। अगर आप इसमें ए बी निकालोगे ना और फिर बी ए निकालोगे तो वो इक्वल ही आ रहा होगा, ठीक है। अगर दोनों डायगोनल है तो A B will be always equal to B A, और इसको मल्टीप्लाई करने का भी एक शॉर्टकट है। इन दोनों का जो मल्टीप्लीकेशन आएगा ना, शॉर्टकट देख लो, शॉर्टकट ये होता है कि अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे ना तो इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन बस ये कॉरस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स मल्टीप्लाई हो जाएंगे, यहाँ पे माइनस आ जाएगा, इधर आ जाएगा जीरो, ठीक है, इधर आ जाएगा थ्री इंटू टू सिक्स, तो ये आ जाएगा उसका मल्टीप्लीकेशन। तो अगर दो डायगोनल दो डायगोनल matrices को मल्टीप्लाई करना है तो उसका शॉर्टकट है ये, सीधा डायरेक्टली आप कॉरस्पॉन्डिंग डायगोनल एलिमेंट्स को मल्टीप्लाई कर सकते हो। आप रो बाई कॉलम भी करके देखोगे यही आ रहा होगा, अल्टीमेटली ये शॉर्टकट है। समझ में आया शॉर्टकट क्या है? ये शॉर्टकट ध्यान रखना, इसके ऊपर जेई एडवांस में क्वेश्चन है, ओके। तो दो डायगोनल मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर लोगे ना, एक और क्वेश्चन करेगा, कोई भी दो डायगोनल मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर लोगे, थ्री फोर ऐसा कुछ कुछ है, ठीक है, ये सब जीरो है और इधर आपको कुछ गिवन है, लेट से यही गिवन है टू थ्री फोर, है ना, मतलब इसी मैट्रिक्स का स्क्वायर करना है, तो इसका आंसर क्या आएगा? इसका आंसर बस टू इंटू टू, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर, यहाँ पे आ जाएगा नाइन और यहाँ पे आ जाएगा सिक्सटीन, बस ये आ जाएगा। अरे चमका। तो दो डायगोनल मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने में टाइम नहीं लगना चाहिए। ऐसा मत करना कि सर रो बाई कॉलम, आपने बोला था रो को लिखना, कॉलम को लिखना, फिर मल्टीप्लाई करना, इतना टाइम नहीं है। डायगोनल मैट्रिक्स में शॉर्टकट है, डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर दो, दैट इज द आंसर. चमक गया ये शॉर्टकट। तो शॉर्टकट ध्यान रखना, ये जो शॉर्टकट है उसके ऊपर क्वेश्चन आने के चांसेस है। यस, और आगे बढ़ते हैं। मैट्रिक्स का जो मल्टीप्लीकेशन होता है वो एसोसिएटिव होता है, है ना। एसोसिएटिव मतलब आप यहाँ पे A into B into C अगर आपके पास है और इधर भी A into B into C है, तो पहले इसको मल्टीप्लाई करो या पहले इसको मल्टीप्लाई करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आंसर विल बी सेम। ठीक है, आंसर आपका सेम ही आएगा। आप मल्टीप्लाई कर करके देख सकते हो, मतलब yes, A into B into C, पहले इसको करो फिर सी के साथ करो, या फिर पहले इसको करो फिर ए के साथ करो। बस यही है कि मल्टीप्लीकेशन एग्जिस्ट करना चाहिए। तो ये ए बी सी के ऑर्डर इस तरह से होना चाहिए कि ये सब एग्जिस्ट करना चाहिए। तो if it will exist it will be definitely equal. अगर एग्जिस्ट ही नहीं कर रहा है तो फिर कुछ बोल नहीं सकते। Understood all of you? Yes. चलो अब अब आई थिंक मोस्टली है ना। अच्छा एक और प्रॉपर्टी है, उसके बाद सारे क्वेश्चंस ही है, ठीक है। तो क्वेश्चन वाली जो आपकी डिमांड है उसकी भी पूरी करेंगे, <laughs> बट सारी प्रॉपर्टीज आप एक बार पढ़ लो फिर सारे क्वेश्चन करेंगे, है ना। यही एनवी स्टाइल है, क्योंकि अगर मैं आपको एक प्रॉपर्टी पढ़ाऊंगा, एक क्वेश्चन कराऊंगा, तो आपको पता ही है इसमें डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगनी है, मजा क्या आएगा फिर। इसीलिए सारी प्रॉपर्टी एक साथ पढ़ा करो, फिर एक साथ क्वेश्चन किया करो, ताकि वहां पे आपको दिमाग लगाना पड़े भाई कौन सी प्रॉपर्टी का क्वेश्चन है ये, <laughs> ठीक है। तो वो आपको खुद से दिमाग लगाना पड़ेगा। अच्छा, डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी भी अगेन आप लगा सकते हो यहाँ पे, लेकिन ध्यान रखना कि प्री मल्टीप्लीकेशन है कि पोस्ट मल्टीप्लीकेशन है, है ना। अगर आप जैसे मान लो ये लिखा हुआ है ए इंटू, तो यहाँ पे जो ए है वो आगे है, तो वो आगे ही आएगा। अगर आपने गलती से यहाँ पे बी इंटू ए लिख दिया तो आपका आंसर गलत हो जाएगा, दिस विल बी रॉन्ग. तो आपको ए इंटू बी लिखना पड़ेगा, ये ए आगे आएगा, इधर भी ए आगे है, तो A B plus A C आएगा। अगर आप यहां पे करते हो तो ए सी आएगा, ये आगे है, तो जो आगे है वो आगे रहेगा और जो पीछे है वो पीछे ही रहेगा। समझ गया सबको? तो जब भी आप डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी लगाते हो तो आपको ये ध्यान रखना है कि आगे कौन है पीछे कौन है। जो आगे है वो आगे ही रहेगा, जो पीछे है वो पीछे ही रहेगा, उसमें कोई चेंज नहीं आ सकता है, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटिव प्रॉपर्टी ऑल्सो, यस। अच्छा एक और चीज मैं आपको बता देता हूं, ये भी अगेन बहुत सिंपल है। जैसे आपके पास है ए क्यूब, तो ए क्यूब का सिंपल मतलब होता है कि ए को तीन बार मल्टीप्लाई कर दो। अब ब्रैकेट कहीं पे भी लगा सकते हो आप, इधर लगाओ इधर लगाओ, ऐसे लिखो, तो ये सब सेम है, ठीक है। तो ए क्यूब का सिंपल मतलब क्या होता है? ए क्यूब का सिंपल मतलब होता है ए को तीन बार मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। सेकंड प्रॉपर्टी क्या है कि आई की कुछ भी पावर करो, है ना। आई मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स, तो आइडेंटिटी मैट्रिक्स की पावर कुछ भी, मतलब नेचुरल नंबर होना चाहिए ऑब्वियसली, ठीक है, नेचुरल नंबर, कुछ भी नेचुरल नंबर, है ना, तो ये हमेशा आई ही आएगा, अंडरस्टूड। मतलब आप, आप जैसे मान लो आई का क्यूब, तो आई आएगा। आई की पावर बहुत बार ऐसा पूछते हैं, आई की पावर 2022 क्या आएगा, वो आई ही आएगा, ठीक है ना। तो बेसिकली इस तरह के क्वेश्चन बन सकता है, मतलब इस तरह के नहीं, ये कहीं ना कहीं क्वेश्चन में यूज हो सकता है, तो ये ध्यान रखना, आई की पावर कुछ भी नेचुरल नंबर करोगे it will be I. Yes, plus आप यहाँ पे जो एक्सपोनेंट वाले रूल्स होते हैं वो भी लगा सकते हो, है ना। ये बचपन में आपने पढ़ा था ना, A raise to M into A raise to N, तो एम प्लस एन हो जाएगा। पावर की पावर है तो मल्टीप्लाई हो जाएगी पावर, तो ये सारी चीजें अलाउड है, ये आप कर सकते हो, है ना। ये जो पावर वाले रूल होते हैं ये सब matrices में अलाउड है, दिस यू कैन डू। और अगर ए की पावर जीरो है तो, तो वो आई आएगा, ठीक है। ए की पावर जीरो विल बी आई। अगर कोई भी मैट्रिक्स है उसमें आपको बोलता है कि मैट्रिक्स की पावर जीरो, आप सिंपली बोल देना आई होता है ये, ठीक है, इसका जो डेफिनेट। तो ये क्लियर है कि ये सारी चीजें, इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं, एकदम सिंपल सिंपल प्रॉपर्टी। अब आप क्वेश्चंस पे आ जाओ। देखो क्वेश्चंस करते हैं तभी फील आएगी, तभी पता चलेगा कि क्वेश्चन आजकल किस तरह के आ रहे हैं। तो मल्टीप्लिकेशन में सारी प्रॉपर्टीज आपको याद होनी चाहिए, और ट्रेस की सारी प्रॉपर्टीज आपको याद होनी चाहिए, एडिशन की सारी प्रॉपर्टीज आपको याद होनी चाहिए, और भी अभी हम बहुत सारी प्रॉपर्टीज पढ़ेंगे, वो सारी <laughs> याद होनी चाहिए अल्टीमेटली, ठीक है, तभी बात बन पाएगी। तो ये क्वेश्चन आया था किसमें, ये क्वेश्चन आया था jee main 2021 में। इस तरह के क्वेश्चन को कर, इस तरह के क्वेश्चन काफी सारे हैं। ये क्वेश्चन बाय द वे, मतलब ये क्वेश्चन आप, आप सोच रहे होंगे कि jee main वालों ने ये क्वेश्चन कैसे बनाया होगा सर, ये क्वेश्चन इंस्पायर्ड है from JEE advance. JEE advance 2020 में भी सेम क्वेश्चन आया था, <laughs> ठीक है, तो वही, वही वाला क्वेश्चन 21 कर दिया है, बस इतना ही डिफरेंस है। इनफैक्ट इसका आंसर भी शायद 2020 है, <laughs> ठीक है। तो एक बार करते हैं, बट इस तरह के क्वेश्चन जब भी आएंगे ना, देखो आपको ये एक मैट्रिक्स ए गिवन है और ये गिवन है कि ए प्लस डी का वैल्यू 2020 है, और बाय द वे ये जो क्वेश्चन आया था ये इंटीजर टाइप में आया था, मतलब न्यूमेरिकल आपका आंसर है, तो आपको जो भी आंसर है दैट इज अ नंबर। अगर नंबर है तो आंसर विल नॉट चेंज ना, जो भी आपका आंसर है it is a fix constant, answer जो भी होगा वही होगा ना। अगर आंसर इसका 5 है तो 5 ही है, फिर वेरिएबल नहीं है कि फाइव एक्स, <laughs> ऐसा तो आंसर नहीं आ रहा है ना आपका, न्यूमेरिकल में आया था ये। तो इस तरह के क्वेश्चन को करने की एक शॉर्टकट यही होती है कि आप किसी भी एक को जीरो ले लिया करो, बेस्ट तरीका है ना। तो सिंस आपको गिवन है कि A plus D two zero two one है, आप ए को ले लो 2021 और इसको ले लो 0, सिंपल एज दैट। किसी एक को 0 ले लिया करो, सिंपल। यस, तो अगर मैंने इसको 0 ले लिया तो ये मैट्रिक्स क्या बन गया अपना, जो ए मैट्रिक्स है। अच्छा ये इक्वेशन आपको गिवन है तो इस इक्वेशन में सीधा पुट ही कर दो आप, ओके। तो मैट्रिक्स ए क्या हो जाएगा, मैट्रिक्स ए हो जाएगा टू जीरो टू वन और डी का वैल्यू जीरो है, यहाँ पे बी आ जाएगा, यहाँ पे सी आ जाएगा। ये मैट्रिक्स ए है multiplied by matrix B, matrix B ये है alpha beta and this is equal to matrix B, तो फिर से यहाँ पे आ जाएगा अल्फा बीटा। बस अब इसको आप इक्वेट कर दो, इन दोनों को इक्वेट कर दो मल्टीप्लाई करके। तो इनको मल्टीप्लाई करना रो बाई कॉलम, आपको रो बाई कॉलम मल्टीप्लाई करना है, है ना। तो ये रो, ठीक है, ये रो है, row by column, row by column multiplication करना। तो मल्टीप्लीकेशन करेंगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा two zero two one, two zero two one into alpha और बी इंटू बीटा, ये आ जाएगा, है ना, रो बाई कॉलम। और इधर, इधर आपका आ जाएगा C into alpha, C into alpha, और यहाँ पे तो जीरो ही आएगा, जीरो इंटू बीटा, तो दैट इज जीरो। तो ये आपका आ गया, this is equal to alpha beta. तो बस इक्वेट करके इसको सॉल्व कर लो, इन दोनों को इक्वेट कर दो, इन दोनों को इक्वेट कर दो, है ना। तो दोनों को इक्वेट करेंगे तो बेसिकली देखो एक इक्वेशन तो ये आ रही है two zero two one alpha plus B into beta, this is equal to alpha. तो ये आपकी है इक्वेशन नंबर वन। और दूसरी इक्वेशन है C alpha is equal to beta, तो ये है इक्वेशन नंबर टू। अब दोनों को सॉल्व कर लो, दोनों को सॉल्व करके आपको निकालना क्या है, आपको ये निकालना है A D minus B C, ठीक है। तो दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे तो बेसिकली कितना आ जाए, ये बीटा का वैल्यू आप यहाँ पे प्लग इन कर दो सिंपल, ये जो बीटा है ना इसको उठा के इसमें पुट कर दो। तो जैसे ही हम बीटा का वैल्यू पुट करेंगे ये बन जाएगा two zero two one alpha plus B into beta, तो बीटा का वैल्यू कितना है सी अल्फा, ठीक है, this is equal to alpha, ये आ गया। तो अल्फा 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 कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से two zero two one plus B C this is equal to one आ गया, ठीक है। तो यहाँ से बेसिकली बी सी का वैल्यू कितना आ जाएगा, minus two zero two zero आ जाएगा, है ना। ये आ गया बी सी का value minus two zero two zero आ गया। आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है ए डी माइनस बी सी। तो डी का वैल्यू तो आपने जीरो ले रखा है ना ये, तो डी का वैल्यू तो जीरो है, तो इसका वैल्यू तो आप जीरो पुट कर दोगे, है ना, डी का वैल्यू तो जीरो, तो बेसिकली आपको निकालना है minus B C. Minus B C मतलब कितना आंसर है, two zero two zero is the answer. समझ गया। तो इसका आंसर भी इनफैक्ट वही था, टू जीरो टू जीरो, इंस्पायर्ड <laughs> चमका कि नहीं। तो इस तरह के क्वेश्चन में आपको सीखने का यही है कि अगर ऐसे क्वेश्चन आएंगे, अगर आप सिंपल कैलकुलेशन चाहते हो तो किसी एक को जीरो ले लेना, अगर आप कॉम्प्लिकेटेड कैलकुलेशन चाहते हो तो फिर मत लेना, फिर पूरा सॉल्व करना, <laughs> ठीक है। बट जीरो ले लोगे काफी आसान क्वेश्चन पड़ेगा। एक बार बिना जीरो लिए भी आप ट्राई करना फुर्सत में, अभी तो टाइम नहीं है हमारे पास, ठीक है। तो एक बार आप ट्राई करना, काफी मतलब ये दो पेज में नहीं आएगा, काफी लंबा कैलकुलेशन आएगा और मिस्टेक होने के चांसेस भी होते हैं। अच्छा, तो ये वही वाला क्वेश्चन <laughs> एडवांस ट्वेंटी ट्वेंटी वाला क्वेश्चन, इसमें क्या बोल रहा है, इसमें बोल रहा है कि trace of a square matrix is defined to be the sum of the diagonal elements, है ना। जैसे तो हमें पता ही नहीं था आज तक कि ट्रेस क्या होता है, इन्होंने दे रखा है, है ना। अगर किसी को ना पता हो कि भाई ट्रेस क्या है, जेई एडवांस का एग्जाम देने आ गया तो उसको बता रखा है कि भाई देखो ट्रेस जो होता है ना स्क्वायर मैट्रिक्स का, वो sum of the diagonal elements होता है। डेफिनेशन दे रखी है, वेरी गुड, फालतू information. If A is a two cross two matrix, तो ए अपना जो है वो टू क्रॉस टू का मैट्रिक्स है, ठीक है। Is such that trace of A is three. अच्छा, ट्रेस ऑफ ए गिवन है, तो आप ऐसा ले लो, अगर ट्रेस गिवन है तो इसको थ्री ले लो, इसको जीरो ले लो, है ना। ये यही तो हमने टेक्निक लगाई थी, थ्री और जीरो ले लिया करो आप, सिंपल। यहाँ पे आप मान लो समथिंग लेट से बी है और इधर सी है, ठीक है, ये नहीं पता तो हमने मान लिया बी और सी। तो ट्रेस आपको गिवन है और ये गिवन है, आपको ये भी गिवन है कि ट्रेस ऑफ ए क्यूब, अच्छा तो trace of A cube this is given, ये कितना गिवन है, माइनस एटीन गिवन है। तो बस ये निकाल दो ट्रेस ऑफ ए क्यूब। आपको निकालना है डिटर्मिनेंट ऑफ ए, तो डिटर्मिनेंट निकालना तो आता ही होगा, मतलब टू क्रॉस टू का डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं, तो टू क्रॉस टू का डिटर्मिनेंट निकालना तो क्रॉस मल्टीप्लाई करके कितना माइनस बी सी आ जाएगा। तो अगेन आपको माइनस बी सी निकालना है फिर से, है ना, डिटर्मिनेंट निकालना आता है ना सबको, दिस माइनस दिस, तो determinant of two cross two आ जाएगा, माइनस बी सी आएगा। तो आपको माइनस बी सी का वैल्यू निकालना है और ये इंफॉर्मेशन गिवन है। तो ए क्यूब निकालो फटाफट, सबसे पहले ए स्क्वायर निकालना पड़ेगा उसके लिए, तो ए स्क्वायर निकालो पहले तो, तो आएगा थ्री बी सी जीरो और multiplied by three B, multiply करो ना तीन बार, पहले दो बार मल्टी या तीनों बार कर दो, सीधा मैं ए क्यूब लिख देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। This is let's say A cube, और यहाँ पे एक और आप ले लो थ्री बी सी जीरो, तीन बार मल्टीप्लाई कर दो सिंपल। तो पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो रो बाई कॉलम कर लो बस आप सिंपल, यहाँ पे रो और यहाँ पे कॉलम, ठीक है, रो बाई कॉलम, कोई भी एक मेथड आप यूज कर सकते हो, है ना। जो सेकंड मेथड था वो भी यूज कर सकते हो, फर्स्ट मेथड भी यूज कर सकते हो, बट अल्टीमेटली मल्टीप्लाई करना आपको फटाफट आना चाहिए। तो थ्री इंटू थ्री नाइन आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा प्लस बी सी, ठीक है। फिर अगले वाले में ये वाला जो एलिमेंट है ये प्रेजेंट है फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम में, तो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम को मल्टीप्लाई करो तो थ्री इंटू बी आ जाएगा यहाँ पे सिंपल, और फिर यहाँ पे यहाँ पे आ जाएगा थ्री इंटू सी और लास्ट में आ जाएगा बी सी, तो यहाँ पे बी सी आ जाएगा और फिर इधर है थ्री बी सी जीरो, इसको फिर से मल्टीप्लाई करो। तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, इन दोनों को पूरा मल्टीप्लाई करने की जरूरत है क्या, क्योंकि आपको मतलब है ट्रेस ऑफ ए क्यूब से ना, तो मैं सारे एलिमेंट क्यों निकालूं, हमें टाइम वेस्ट नहीं करना है, हम केवल ये वाला एलिमेंट निकालेंगे और ये वाला एलिमेंट निकालेंगे, ये एलिमेंट निकालने की जरूरत नहीं है, ये दोनों निकालने की जरूरत नहीं है ना, क्यों निकाले, अल्टीमेटली तो आपको ट्रेस चाहिए ना, तो ट्रेस निकालो सीधा। तो आप ये वाला एलिमेंट निकालो, ये एलिमेंट क्या आएगा, फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम ना, दिस इज वन वन, तो first row first column multiply करना थ्री इंटू यहाँ पे आ जाएगा three into nine plus B C, ठीक है, ऐसा आ रहा है three into nine plus B C और यहाँ पे आ जाएगा थ्री बी सी, तो प्लस थ्री बी सी, ये ऐसा आएगा बड़ा सा, ठीक है। एक काम करते हैं थोड़ा इसको दूर दूर कर देते हैं, फाइन। तो आपको सारे एलिमेंट्स निकालने की जरूरत नहीं है, आप केवल कुछ कुछ एलिमेंट्स निकाल लो, एक ये निकाल लो, एक लास्ट वाला निकाल लो। तो लास्ट वाला कैसे निकालेंगे, लास्ट वाला ये वाला जो एलिमेंट है ये है एट टू टू, है ना, two two, second row second column, second row second column, तो सेकेंड रो और सेकेंड कॉलम, तो वो कितना आ जाएगा, मल्टीप्लाई करोगे थ्री बी सी आ जाएगा यहाँ पे, थ्री बी सी। अब ट्रेस निकालो, है ना, what is the trace of A cube, तो ये ट्रेस आ जाएगा ना, दोनों को ऐड कर देना, तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो three into nine plus B C plus three B C, मेरे ख्याल से अभी तक तो आंसर भी आ गया होगा आपका, three B C and this is trace कितना है, माइनस एटीन है ना, बस यहाँ से आप निकाल लो twenty seven plus three plus three plus three, तो nine, this is equal to minus eighteen. तो ये नाइन से डिवाइड कर दो, नाइन से डिवाइड कर दोगे तो ऐसा कुछ आ रहा है, तो यहाँ से बी सी का वैल्यू माइनस फाइव आ रहा है, तो माइनस बी सी का वैल्यू फाइव आ जाएगा फाइनल आंसर। ये चमका तो minus B C is actually how much, five is the answer, fine. तो इसका जो फाइनल आंसर आएगा वो आएगा फाइव। तो समझ गया ना, ये जो क्वेश्चन था ट्वेंटी ट्वेंटी वन का वो कहाँ से आया था और कैसे करना है, <laughs> ठीक है। तो एडवांस के क्वेश्चन क्या करो, मेन में फायदा हो जाता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन ट्राई करेंगे, jee main 2020 का, इसको ट्राई करो। इसमें आपको बोला है ए की पावर फोर जो है वो निकालना है, और ए वन वन जो है वो उसका ए की पावर फोर जो है वो है ए आई जे, और ए की पावर फोर का जो ए वन वन है वो आपको गिवन है बेसिकली। तो ये ध्यान रखना, A I J is basically this. तो ए वन वन मतलब आपको ए वन वन गिवन है इस मैट्रिक्स का, और क्वेश्चन में गिवन है ए, तो ए की पावर फोर आपको निकालना पड़ेगा। एक काम करो, पहले ए स्क्वायर निकालो। ए स्क्वायर निकालने के लिए दो बार मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आएगा ना एक्स वन वन जीरो, तो दो बार मल्टीप्लाई करना रो बाई कॉलम, ठीक है। रो बाई कॉलम करेंगे तो अल्टीमेटली यहाँ पे आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन, और फिर रो बाई कॉलम, ठीक है, तो वो आ जाएगा एक्स, यहाँ पे केवल एक्स आ रहा है, यस और नो, ठीक है। Row by first row second column, हाँ तो एक्स आ जाएगा। फिर इधर कितना आएगा, एक्स, बस एक्स ही आ रहा है फिर से, और लास्ट में आ जाएगा वन, ठीक है। ये आ रहा है क्या, मल्टीप्लाई आप खुद से करना, तो ये ए स्क्वायर आएगा। अब ए की पावर फोर कैसे आएगा, ए रेस टू फोर चाहिए तो आप कर दो A square into A square, ठीक है। तो दो बार मल्टीप्लाई कर दो तो ए स्क्वायर आपके पास ऑलरेडी आ गया ना, तो दिस इज ए स्क्वायर. तो सिंपल सिंपल मल्टीप्लीकेशन वाले क्वेश्चन बहुत सारे दुनिया भर के हैं, ठीक है। मल्टीप्लाई करना आना चाहिए बस, अगर किसी को मल्टीप्लाई करना आता है तो ये सारे क्वेश्चन आपसे हो जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे करना, अच्छा अगेन आपको सारे एलिमेंट नहीं निकालना है, एक आपको चाहिए ए वन वन जिसका वैल्यू गिवन है, और एक आपको निकालना है ए टू टू। आप केवल फोकस करो वन वन और टू टू पे। वन वन मतलब ये वाला एलिमेंट और टू टू मतलब ये वाला एलिमेंट ना। तो फिर से अपने को वन वन और टू टू निकालना है, सब कुछ निकालने की जरूरत नहीं है, टाइम वेस्ट ही करोगे। तो बेसिकली आप ए वन वन निकालो, ए वन वन मतलब फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो यहाँ पे क्या आएगा, तो यहाँ पे आएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर, और प्लस एक्स का स्क्वायर ये आ जाएगा। और इधर क्या आएगा, इधर आपका आएगा टू टू है ना, तो second row second column, second row और सेकेंड कॉलम, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस वन, ये चमक गया होगा। तो ये ए वन वन है जिसका वैल्यू गिवन है, तो इसका वैल्यू गिवन है वन जीरो नाइन और ये निकालना है, ठीक है। तो इसका वैल्यू गिवन है और ये निकालना है, सिंपल एज that. तो बेसिकली आपको इसका वैल्यू गिवन है एक्स स्क्वायर प्लस वन का होल स्क्वायर और प्लस एक्स का square, this is given one zero nine. और निकालना क्या है, टू फाइंड, अपना टू फाइंड क्या है, अपना टू फाइंड है एक्स स्क्वायर प्लस वन, ये निकालना है, ये ए टू टू निकालना है, ठीक है। तो निकालो जरा कैसे करेंगे, ये आ गया एक्स की power four plus three x square plus one, इसको इधर ले आओ minus one zero nine, this is equal to zero. तो एक्स की पावर फोर, ये फैक्टराइज हो जाएगा क्या, एक बार फैक्टराइज करना, वन जीरो एट आ रहा है ना, तो ट्वेल्व और नाइन में हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस ट्वेल्व और एक्स स्क्वायर माइनस नाइन, चमका वन जीरो एट, तो बेसिकली ट्वेल्व और नाइन, तो ये अब ये तो जीरो हो नहीं सकता, तो इसी को जीरो होना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आ गया बेसिकली आपके पास। अरे ये जीरो हो सकता है क्या, ये जीरो नहीं हो सकता ना, तो इसी को जीरो होना पड़ेगा। X square equal to nine, और अगर x square equal to nine है तो आपका फाइनल आंसर क्या है, फाइनल आंसर है टेन। तो दिस इज द आंसर. बताओ ये चंदी क्वेश्चन आया था, कर लोगे ऐसे क्वेश्चन? मल्टीप्लीकेशन वाले काफी सारे क्वेश्चन आते हैं, इनफैक्ट मल्टीप्लीकेशन के ही सबसे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं। ये वाला क्वेश्चन भी ट्राई करो, ये 2019 का है बट इस क्वेश्चन में काफी कुछ सीखने का है और ये मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चन है। अगर ऐसा क्वेश्चन 23, 22, 24 हर जगह भी आ जाए ना तो भी कोई सरप्राइज वाली बात नहीं है, <laughs> ठीक है, ऐसे क्वेश्चन आते रहते हैं। तो ये जो मैट्रिक्स है ना, ये काफी स्पेशल मैट्रिक्स है, बहुत ज्यादा स्पेशल है। यहाँ पे आप लगा लो स्टार स्टार स्टार, ये मैट्रिक्स को ही याद रखना आप। ये जो मैट्रिक्स है इसको बेसिकली हम बोलते हैं रोटेशन मैट्रिक्स। अगर किसी ने स्ट्रेट लाइन में रोटेशन पढ़ा होगा और मुझसे पढ़ा होगा तो उसको शायद पता होगा, <laughs> ठीक है, इसको बोलते हैं रोटेशन मैट्रिक्स। बट खैर नाम में कुछ नहीं रखा है, बस आप ये मैट्रिक्स को ध्यान रखना। इसको हमने ऐसे याद भी किया था कि काउंटर स्ट्राइक और सुप्रीम कोर्ट, सी एस और S C, okay, C S मतलब काउंटर स्ट्राइक जो NV Sir खेलते थे अपने टाइम पे बहुत ज़्यादा, और ये supreme court, okay, counter strike नहीं खेलना चाहिए तो वहाँ पर नेगेटिव आएगा ना, पापी इंसान है। और ये सुप्रीम कोर्ट, खैर वो भी नहीं जाना चाहिए पर ठीक है, मतलब उसमें नेगेटिव नहीं है, <laughs> ठीक है। तो ये कैसे, अच्छा ये माइनस आपका इधर भी आ सकता है इधर भी आ सकता है, तो वो कोई टेंशन नहीं है, वो उधर भी हो सकता है इधर भी हो सकता है, अगर ऊपर है तो भी चलेगा, नीचे है तो भी चलेगा। अल्टीमेटली जो प्रॉपर्टी है वो क्या है वो बता देता हूं मैं आपको। देखो प्रॉपर्टी ये है, ये प्रॉपर्टी आप ध्यान रखना, ये जो मैट्रिक्स है ना ए, ये जो मैट्रिक्स आपको गिवन है ये बहुत ही ज्यादा स्पेशल मैट्रिक्स है। और स्पेशल मैट्रिक्स क्यों है ये मैं अभी आपको बताता हूँ, ठीक है।
तो ये जो मैट्रिक्स है, अगर इस मैट्रिक्स की पावर एन अगर आप निकालोगे ना, इसमें बेसिकली पैटर्न होता है, तो वो पैटर्न आपको ध्यान में रखना है। ओके, तो पैटर्न क्या है, पैटर्न आप समझ लो, ठीक है। पैटर्न यही स्पेलिंग है क्या, जो भी है मतलब देख लेना आप, ठीक है ना। मतलब इसमें पैटर्न है सिंपल। ओके, पैटर्न यही होता है, देखो पैटर्न ये होता है कि अगर आप निकालोगे ए रेस टू एन तो बस यहाँ पे एन अल्फा आ जाएगा, that is the only difference, ठीक है। मतलब अगर आप निकालोगे ए रेस टू एन तो ये आ जाएगा cos n alpha sine n alpha minus sine n alpha, तो हर जगह एन अल्फा आ जाएगा बस, कॉस एन अल्फा, ठीक है। तो जहां जहां पे अल्फा है वहां वहां पे एन अल्फा आ जाएगा बस, ये उसमें पैटर्न होता है। तो ये आप डायरेक्टली हमेशा ध्यान रखना, ठीक है, डायरेक्टली रिमेंबर दिस, इसको याद करना काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये कैसे आया आप निकाल के भी चेक कर सकते हो, जैसे फॉर एग्जांपल अगर आप निकालोगे ना ए स्क्वायर, आपको वहीं से आइडिया लग जाएगा। अगर आप ए स्क्वायर निकालना, जरा शॉर्ट में कर दूं क्या मैं, ये कॉस माइनस साइन, ये साइन और ये कॉस, जरा मल्टीप्लाई करना फटाफट, कॉस माइनस साइन, साइन और कॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, row by column, row by column अगर आप मल्टीप्लाई करोगे तो इधर बन रहा है कॉस स्क्वायर और माइनस साइन स्क्वायर, ये बन रहा है। नीचे क्या बनेगा, नीचे बनेगा sine cos plus sine cos, ये बन रहा है। इधर क्या बनेगा, माइनस साइन स्क्वायर और प्लस कॉस स्क्वायर, और इधर क्या बनेगा, इधर बनेगा दिस इंटू दिस ना, तो माइनस साइन स्क्वायर नहीं माइनस साइन, अच्छा यहाँ पे माइनस साइन स्क्वायर, एक मिनट इधर कुछ गड़बड़ है ना, इधर ये नहीं आएगा, इधर क्या आएगा, इधर आपके पास आएगा साइन इंटू कॉस, तो sine cos plus sine cos आएगा, और इधर ये आएगा, ठीक है, ये आएगा मल्टीप्लाई करने के बाद। तो देखो ये क्या लिखा हुआ है, cos square theta minus sine square theta, तो cos square theta minus sine square theta क्या होता है, ये थीटा नहीं बेसिकली यहाँ पे अल्फा है, तो cos square alpha minus sine square alpha क्या होता है, cos square alpha minus sine square alpha, तो ये होता है कॉस टू अल्फा। सिमिलरली ये क्या लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है टू साइन कॉस, तो two sine alpha cos alpha, तो that is sine two alpha, तो ये आपका बन गया साइन टू अल्फा। ये आपका क्या बन गया, इधर क्या आएगा, इधर बेसिकली आपका आ जाएगा अगेन साइन टू अल्फा, ठीक है, और इधर क्या आ जाएगा, इधर ये कॉस माइनस साइन, मतलब ये फिर से वही बन गया ना, ये और ये सेम ही है, तो इधर आपका आ जाएगा, लेकिन कहीं एक जगह माइनस आना चाहिए, अभी भी कुछ तो गड़बड़ है, एक सेकेंड ना, माइनस हमने यहाँ पे है ना माइनस और माइनस, तो जब हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया ये कुछ गड़बड़ है, एक सेकेंड इसको करेक्ट करो। या ये कौन सा है, फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम ना, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम। अच्छा minus sine cos minus sine cos आएगा ना इधर, first row second column minus sine cos minus sine cos, तो इधर भी माइनस ही आएगा। मतलब बेसिकली कहने का मतलब ये कि ए स्क्वायर, तो आपको पैटर्न दिख गया। अगर आप ए स्क्वायर निकालोगे तो उधर टू अल्फा आ जाएगा। सिमिलरली अगर आप ए क्यूब निकालोगे तो उधर थ्री अल्फा आ जाएगा। अगर आप ए की पावर फोर निकालोगे तो फोर अल्फा, तो ए की power n will be n alpha. तो ये आप डायरेक्टली इतनी सारी मेहनत एग्जाम में करने की जरूरत नहीं है। इन शॉर्ट आप पैटर्न ध्यान रखो, ये जो पैटर्न है ना वो आपको पता होना चाहिए। ये चमका कि नहीं, ये समझ में आया? हाँ वो माइनस आएगा उधर, सही है ना, अब तो सही है, तो सेम ही आ जाएगा, बस अल्फा को रिप्लेस हो जाएगा वो एन अल्फा के साथ। चमक गया होगा मतलब मेरे ख्याल से। तो अल्टीमेटली यहाँ पे जो क्वेश्चन गिवन है वो आप क्वेश्चन को मत देखना, <laughs> ये जो मैट्रिक्स है उसमें जो कॉन्सेप्ट है वो समझना। तो ये बार बार रिपीट होता है, काफी ज्यादा स्पेशल मैट्रिक्स है, तो इसमें ध्यान रखना बस। यहाँ पे आपसे पूछा है ए की पावर थर्टी टू, तो क्या आ जाएगा वो ए की पावर थर्टी टू बन जाएगा ये ना, कॉस थर्टी टू अल्फा, नीचे आ जाएगा साइन थर्टी टू अल्फा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे आ जाएगा माइनस साइन थर्टी टू अल्फा और इधर आ जाएगा कॉस थर्टी टू अल्फा। फिर इक्वेट कर दो, इसका वैल्यू आपको क्वेश्चन में गिवन ही है ये वाला जीरो माइनस वन वन और जीरो, तो इक्वेट कर दो बस। इक्वेट करेंगे तो कितना आ गया आंसर, बस ये पहले वाले एलिमेंट को इक्वेट कर दो, आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो जैसे ही आप इक्वेट करोगे तो cos thirty two alpha this is equal to zero, और कॉस का वैल्यू जीरो कब होता है, पाई बाई टू पे होता है, तो अल्फा आ जाएगा पाई बाई सिक्सटी फोर आ जाएगा। तो फाइनल आंसर कौन सा, ऑप्शन सी है। चमक गया। तो क्वेश्चन तो काफी सिंपल ही है, ठीक है। क्वेश्चन अगर आपको ये कॉन्सेप्ट पता होगा ना तो लिटरली मतलब आप ये थर्टी सेकेंड्स में कर सकते हो। आपको ये सारे लिखने की भी जरूरत नहीं है, आपको पता ही है कि भाई अल्फा की जगह थर्टी टू आ जाएगा, तो ये सीधा यहीं से आपको दिख गया कॉस थर्टी टू अल्फा और इक्वल टू जीरो। ये सब लिखने की भी जरूरत नहीं है, पेन उठाने की भी जरूरत नहीं है। बिना पेन उठाए अगर आपको ये कॉन्सेप्ट पता है तो आप कर सकते हो, कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो कुछ नहीं कर सकते फिर, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, पैटर्न आपको पता होना चाहिए। अगर पैटर्न है तो पैटर्न वाले क्वेश्चन काफी आते हैं, ठीक है। तो ये काफी स्पेशल मैट्रिक्स है। एक और स्पेशल मैट्रिक्स, ये वाला जो मैट्रिक्स है ना ये भी काफी स्पेशल है, तो इस मैट्रिक्स को भी आप ध्यान रखना, इसको भी आप याद रखना, ठीक है। ये वाला जो मैट्रिक्स है ये भी काफी स्पेशल मैट्रिक्स है, तो इसको स्पेशल प्रेफरेंस दे देना और इसको याद रखना। इसमें पैटर्न क्या होता है, इसमें पैटर्न ये होता है कि इसको आप जब भी मल्टीप्लाई करोगे ना, जैसे इन दोनों को मल्टीप्लाई करो जरा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, one one zero one और यहाँ पे है वन टू जीरो वन, ठीक है। इसमें पैटर्न क्या होता है देखो, मल्टीप्लाई करके आ, मल्टीप्लाई करके बताओ पहले, मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा बताना। यहाँ पे अगर मैं मल्टीप्लाई करूंगा तो रो बाई कॉलम है ना, तो रो बाई कॉलम इधर वन आएगा, फिर ये रो बाई कॉलम इधर जीरो आएगा, रो बाई कॉलम, ठीक है, यहाँ पे और यहाँ पे first row first row second column कर लो, यहाँ पे फर्स्ट रो सेकंड कॉलम, तो इधर इधर कितना आएगा, इधर आएगा थ्री है ना, टू प्लस वन आएगा ना, टू प्लस वन थ्री, हाँ, और यहाँ पे आ जाएगा वन। तो ये आ रहा है क्या, यस और नो, ये आपको दिख गया होगा one three zero one, one three zero one. तो बेसिकली इसमें पैटर्न ये होता है कि ये तीनों सेम रहेंगे, देखो वन का वन ही है, वन जीरो वन, ये तीनों सेम है, देखो ध्यान से, ये तीनों सेम है ना, इधर भी वन जीरो वन है, तो ये तीनों नंबर सेम रहते हैं और ये दोनों नंबर ऐड हो जाते हैं हमेशा, this and this will get added. तो बेसिकली ये जो थ्री है वो वन प्लस टू है, ये जो थ्री है ना वो बेसिकली आपका है वन प्लस टू। तो जब सिमिलरली इस मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करोगे अगले वाले के साथ तो वो बन जाएगा one plus two plus three, फिर अगले वाले के साथ, तो ये सब कुछ ऐड होता चला जाएगा, समझ गए ना। तो सब कुछ आप सब कुछ जब मल्टीप्लाई कर दोगे, ये पूरा मल्टीप्लीकेशन कर दोगे, तो वहां पे ये तीनों एलिमेंट तो सेम ही रहेंगे, ये तीनों सेम रहेंगे, इधर वन जीरो वन ही आएगा, सब कुछ मल्टीप्लाई कर दो, बस यहां पे आ जाएगा one plus two plus three plus dot dot dot, जितना भी आपने मल्टीप्लाई किया वो सब प्लस में आ जाएगा, एन माइनस वन तक आपको जाना है फाइनली, ठीक है। तो ये आ जाएगा और इसका वैल्यू आपको गिवन है वन जीरो वन और इधर है सेवेंटी एट, समझ गया ना। तो बेसिकली इक्वेट कर दो बस, एन का वैल्यू आ जाएगा। तो पैटर्न समझ में आया? पैटर्न यही होता है कि ये तीनों सेम रहते हैं, इधर बस प्लस हो जाता है। तो जब आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो वन प्लस टू, अगर तीनों को मल्टीप्लाई करोगे तो उधर आ रहा होगा one plus two plus three, अगर आप सब कुछ मल्टीप्लाई करोगे तो उधर आ रहा होगा one plus two plus three till n minus one. तो बेसिकली इसका क्या फॉर्मूला होता है, इसका फॉर्मूला होता है n minus one into n divided by two, ये आ जाएगा ना। और इसका वैल्यू आपको क्वेश्चन में गिवन है सेवेंटी एट, बस एन का वैल्यू निकाल लो। तो ये कितना आ गया, ये आ जाएगा वन फिफ्टी सिक्स, और वन फिफ्टी सिक्स होता है ट्वेल्व इंटू थर्टीन ना, बेसिकली एन का वैल्यू थर्टीन आ गया। आप कंपेयर कर लो, कंपेयर करके आपका थर्टीन आ रहा है। Option C is the answer. ये चमका, यस और नो? तो पैटर्न वाले क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, समझ में आया? ये पैटर्न ध्यान रखना और ये पैटर्न ध्यान रखना। इनफैक्ट jee main और एडवांस दोनों में ही इस तरह के पैटर्न वाले जो क्वेश्चन है ये स्पेशल केसेस है, ये स्पेशल केसेस को आपको स्पेशली ध्यान रखना है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, ये क्वेश्चन ये भी पैटर्न वाला है, इसमें कैसे करेंगे? इसमें देखो आपको एक मैट्रिक्स गिवन है। अच्छा एक और चीज आप यहाँ पे कॉन्सेप्ट लिख लो, है ना, क्योंकि क्वेश्चन तो हम करते रहेंगे, बट कॉन्सेप्ट लिख लो आप यहाँ पे। कॉन्सेप्ट ये है कि जब भी ए की कोई भी एक मैट्रिक्स है और उसकी बड़ी बड़ी पावर्स आती है, क्या आती है, बड़ी बड़ी पावर्स आती है, तो वहां पे कोई ना कोई पैटर्न होगा बस हमेशा, ठीक है। मतलब वो पैटर्न का ही क्वेश्चन है, ठीक है। तो कोई ना कोई आपका इसमें पैटर्न होगा ही होगा, तभी ये क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है, अदरवाइज वो क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं हो सकता। तो ये कॉन्सेप्ट आप बस ध्यान में रखना कि अगर ए की, जैसे यहाँ पे ए की पावर है 2025, 2020, अगर कभी भी मैट्रिक्स की बड़ी बड़ी पावर है मतलब उसमें कोई ना कोई पैटर्न है, अगर पैटर्न नहीं है तो वो क्वेश्चन हो ही नहीं सकता। अरे भाई बेसिकली ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव टाइम्स मल्टीप्लाई थोड़ी करने बैठेंगे। वो बोल रहा है ए की पावर 2025, इसका मतलब 2025 मल्टीप्लाई करना पड़ेगा उतने टाइम्स, तो वो करने थोड़ी बैठेंगे, कोई ना कोई पैटर्न होगा जिससे पता चलेगा कि लास्ट में क्या आ जाएगा, <laughs> ठीक है। तो जब भी ए की बड़ी बड़ी पावर होती है ना, आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि भाई हाँ कुछ तो पैटर्न है, कुछ तो गड़बड़ है। तो इसमें भी, इसमें पैटर्न क्या आएगा, है ना। तो इसमें देखो अगेन, मतलब यहाँ पे आप देख लो डायरेक्टली, इसमें थोड़ा सा कैलकुलेशन आपको करना पड़ेगा। आप ए स्क्वायर निकालोगे, ए क्यूब, अगर आप ए स्क्वायर और ए क्यूब भी निकाल लोगे ना तो आपको पैटर्न दिख जाएगा। देखो यहाँ पे ए आपको गिवन है, ठीक है, दिस मैट्रिक्स इज गिवन. आपने ए स्क्वायर निकाला, ए स्क्वायर निकालोगे तो ये आ जाएगा। आप डायरेक्टली सॉल्यूशन देख लो क्योंकि अभी हमारे पास टाइम कम है, ठीक है। तो बाकी सारे एलिमेंट सेम है, बस यहाँ पे जो जीरो था वो वन हो गया। ये देखा आपने, ध्यान से देखो, अगर आप ध्यान से देखोगे बाकी सब कुछ सेम है। ये ए है, ये ए स्क्वायर है, ए स्क्वायर निकालोगे तो ये आएगा। उसके बाद ए क्यूब निकालोगे तो ए क्यूब निकालोगे तो बाकी सब सेम है, बस यहाँ पे टू आ गया। तो आपको पैटर्न दिख गया होगा मेरे ख्याल से। इसकी जो भी पावर होती है उससे एक कम आता है बस हमेशा। अगर इधर पावर है थ्री तो इधर टू आ रहा है। अगर आप ए की पावर फोर भी निकालोगे, जो कि निकालने की मेरे ख्याल से जरूरत नहीं है, बट फिर भी अगर आप निकालोगे तो इधर क्या आएगा, थ्री आएगा। तो जो भी आपकी पावर है ना उससे एक कम आ रहा है, तो ए रेस टू एन क्या हो जाएगा, ए रेस टू एन में एन माइनस वन आ जाएगा, बस सिंपल। पैटर्न आपको दिख जाना चाहिए। तो जब भी बड़ी बड़ी पावर्स होती है ना, वहां पे तुरंत आपको चमक जाना चाहिए कि यार कुछ तो लोचा है, है ना, कुछ तो पैटर्न है। अब वो तभी पता चलेगा जब आप ए स्क्वायर निकालोगे, ए क्यूब निकालोगे, एटलीस्ट आपको एक, ए क्यूब तक तो निकालना ही पड़ेगा मिनिमम। ओके, तो ए स्क्वायर निकालो, ए क्यूब निकालो, पता चल जाएगा कि क्या पैटर्न है। एक बार पैटर्न चल गया तो बस उसके बाद आपको क्या पूछा, आपसे ये पूछा है, ओके, तो एन माइनस वन आएगा बस, बाकी सब सेम रहेगा। तो अब इसका आंसर बताओ फाइनल, है ना। तो बाकी सब सेम रहेगा, ये one zero zero one one और वन जीरो जीरो ये सब सेम रहेगा। इधर जो भी पावर है उससे एक कम, तो इधर टू जीरो टू फोर आ जाएगा, चमक गया होगा। और माइनस इधर, इधर भी सब कुछ सेम रहेगा, बस ये जो पावर है उससे एक कम, तो टू जीरो वन नाइन आ जाएगा और बाकी सब सेम, ठीक है। तो ये आ जाएगा। जैसे ही आप सब्ट्रैक्ट करोगे, तो जैसे ही आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो सब कुछ जीरो हो जाएगा ना, बाकी सारे एलिमेंट तो सेम ही है। तो यहाँ पे हर जगह जीरो आ जाएगा, बस इधर क्या आएगा, इधर आपके पास आ जाएगा इन दोनों का difference. What is the difference, इन दोनों का डिफरेंस, और वो डिफरेंस है फाइव।
ठीक है, तो यहाँ पे फाइव आ जाएगा, बस ये चमक गया होगा। और कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें डिफरेंस फाइव आएगा? तो option A will be the answer ना। इसमें भी डिफरेंस फाइव का ही आएगा, क्योंकि ए की पावर सिक्स अगर आप करोगे तो उसमें यहाँ पे फाइव आ रहा होगा ना। ए की पावर सिक्स में इधर फाइव आएगा और ए की पावर वन में इधर जीरो आएगा, तो फाइव माइनस जीरो तभी तो उसमें भी फाइव आएगा। तो option A is the answer. ठीक है, इसका फाइनल आंसर आएगा ऑप्शन ए। इसमें ऑप्शन डी मत बोल देना, क्योंकि अगर आप ऑप्शन डी बोल रहे हो ना, इसमें ये गलती काफी सारे लोगों ने करी थी और तुम भी वही कर रहे हो, है ना। तो ऑप्शन डी अगर आप बोल रहे हो मतलब ए की पावर सिक्स, और ए की पावर सिक्स क्या होगा? ए की पावर सिक्स तो ये होगा ना, उसमें जीरो थोड़ी आ रहा होगा, वो तो ये होगा ए की पावर सिक्स, है ना। This is a की पावर सिक्स, तो ये और ये बराबर थोड़ी है। हमारी बात सही है, इधर फाइव आएगा बट ये सारे जीरो नहीं आएंगे ना। ऑप्शन डी इज रॉन्ग, गलती मत करना। ए की पावर सिक्स जो है उसमें इधर तो फाइव आएगा बट बाकी सारे जीरो आएंगे क्या? बाकी सारे जीरो थोड़ी ना आएंगे, वो तो केवल एन माइनस वन हो जाएगा उधर। <laughs> ठीक है, तो ये सारे जीरो भी तो आने चाहिए, वो तभी आएगा जब आप सब्ट्रैक्ट करोगे। तो डिफरेंस आना चाहिए फाइव का, तो डिफरेंस फाइव का है। तो option A is the answer, not D. D is wrong, ये ध्यान रखना, ठीक है, गलती मत करना, ये गलती सब लोग करके आए थे। अच्छा, और एक क्वेश्चन करते हैं। अब ये क्वेश्चन है jee main 2021 का, पी की पावर पूछा है पचास, तो क्या दिमाग में क्या आया? जैसे ही मतलब मैट्रिक्स की बड़ी बड़ी पावर आपने देखी, आपके दिमाग में क्या आना चाहिए? आपके दिमाग में आना चाहिए पी स्क्वायर निकालो, पी क्यूब निकालो, इसका आंसर बताओ चलो, है ना। लेट अस सी कि कितने लोग कर पाते हैं। एक बार एक बार ट्राई करो फटाफट, कुछ ना कुछ पैटर्न है, वो पैटर्न आप खुद से एक बार पता करो। ओके, पैटर्न आप डिकोड करो और बताओ कि भाई क्या पैटर्न है। तो पी स्क्वायर निकालो, पी क्यूब निकालो और उसके बाद पैटर्न आपको दिख जाएगा। एक बार फटाफट निकालो और बताओ, ठीक है। ऑप्शन बताना फाइनल। ऑप्शन ए आ रहा है, ओके देख लेते हैं। पी स्क्वायर निकाला, ओके, तो पी स्क्वायर में इतना ही डिफरेंस आया कि वन बाई टू का वन हो गया बस, बाकी सब सेम है ना। वन जीरो वन सेम, ये सेम है, देखो one zero one, one zero one same है। इधर थ्री बाई टू हो गया, इधर टू हो गया, मतलब बेसिकली हाफ आ रहा है, है ना। जो भी पावर है उसका हाफ, जो भी पावर है उसका हाफ, जो भी आपकी पावर है उसका हाफ, तो जो भी पावर है उसका हाफ ट्वेंटी फाइव आएगा। Option A is the answer. समझ गया, इसका फाइनल आंसर है। तो बस आपको दिख जाना चाहिए, ऐसे पैटर्न वाले क्वेश्चन कर लोगे यस, आप जैसे ही कोई भी मैट्रिक्स है उसकी बड़ी बड़ी पावर है, बस उसमें आपको दिमाग लगाना है कि भाई कुछ तो गड़बड़ है। <laughs> तो आप पी स्क्वायर निकालो, पी क्यूब निकालो, उतने में ही आपको दिख जाएगा। आप चाहो तो पी की पावर फोर भी निकाल सकते हो ताकि एकदम कंफर्म हो जाए कि भाई हाँ यही आंसर है। आपका जो पैटर्न है वो आपको डिकोड करना पड़ेगा। यस, आगे बढ़ते हैं। चलो अब एक एडवांस का क्वेश्चन करते हैं। एडवांस 2011 में ये क्वेश्चन आया था, ये भी काफी अच्छा क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन को पहले समझ लो, है ना। क्वेश्चन में क्या है, एक मैट्रिक्स है आपके पास एम और वो थ्री क्रॉस थ्री का है, ठीक है। ये इसके ऊपर वाला क्वेश्चन है, ये सब सॉल्यूशन है। तो ऊपर वाला देखो आप केवल, है ना। तो एक मैट्रिक्स है एम, उसका ऑर्डर है थ्री क्रॉस थ्री, उसको जब इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा, इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा, और एम को इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा। मतलब तीन इक्वेशन गिवन है, यस और नो, है ना। एम को इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो ये आया, इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो ये आया, इसके साथ मल्टीप्लाई किया तो ये आया। तो एक काम करते हैं, इस क्वेश्चन को सॉल्व कर, और पूछा है sum of the diagonal entries of, मतलब ट्रेस पूछा है आपको, पूछा है find out the trace of M. तो हम यहाँ पे एक काम करते हैं, ये जो मैट्रिक्स एम है उसको अज्यूम कर लेते हैं। हमने एक जनरल मैट्रिक्स अज्यूम कर लिया और तीनों इक्वेशन में पुट कर दिया। ये पहली वाली इक्वेशन में पुट कर दिया, दूसरी वाली इक्वेशन में पुट कर दिया, तीसरी वाली इक्वेशन में पुट कर दिया। अब सॉल्व करना है बस। ये समझ में आया आपको? क्वेश्चन में ये बोला है कि एम एक थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है, तो हमने अज्यूम कर लिया ना थ्री क्रॉस थ्री का एक जनरल मैट्रिक्स, थ्री क्रॉस थ्री का जनरल मैट्रिक्स मान लो, और यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो तो एम की जगह ये आ जाएगा, इधर एम की जगह ये आ जाएगा, उधर एम की जगह ये आ जाएगा। अब देखो इसको मल्टीप्लाई करो, तो जैसे ही हम मल्टीप्लाई करेंगे तो रो बाई कॉलम, तो मल्टीप्लीकेशन करना, रो बाई कॉलम अगर आप मल्टीप्लाई करते हो और फिर इक्वेट करते जाना तो ये क्या आ जाएगा, ए वन इंटू जीरो, ठीक है, ए वन इंटू जीरो तो वो तो जीरो ही है। फिर अगला आएगा ए टू इंटू वन तो ए टू, और फिर B, B A three into zero, A three into zero तो वो भी जीरो है, and this is equal to minus one. तो यहाँ से डायरेक्टली वैल्यू आ गया ना ए टू का, ये चमका कि नहीं, तो डायरेक्टली आपके पास ए टू का वैल्यू तो आ गया। तो यहाँ से आप देख लो कि ए टू का जो वैल्यू है that is minus one, A two का वैल्यू आ गया। सिमिलरली अगला वाला रो ले लो आप, है ना, सेकेंड रो और फर्स्ट कॉलम, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो अगेन ये आएगा जीरो, ठीक है, इधर zero plus B two plus zero और इसका वैल्यू है टू, तो यहाँ से बी टू का वैल्यू आ गया टू, यस और नो। और सिमिलरली सी, सी टू का वैल्यू आ जाएगा, ये बीच वाले सारे आ जाएंगे ना, C two plus zero this is equal to three, तो सी टू का वैल्यू थ्री आ जाएगा। तो इन तीनों का वैल्यू आ गया, A two B two C two, सबका वैल्यू आ गया। अब इस वाली इक्वेशन को यूज करो, ठीक है, इस वाली इक्वेशन को यूज करेंगे तो इधर क्या है, इधर अगेन आप रो बाई कॉलम कर दो, रो बाई कॉलम करोगे तो यहाँ पे क्या आएगा, ए वन इंटू वन तो ए वन, ओके, फिर माइनस ए टू, और ये तो जीरो ही आएगा, है ना, ए थ्री इंटू जीरो तो दैट इज जीरो, और इक्वेट कर दो वन के साथ, तो एक इक्वेशन ये है, दूसरी इक्वेशन ये आ जाएगी, इक्वेट कर दो, ठीक है, तो ये आ जाएगी, और तीसरी इक्वेशन ये आ जाएगी।
इसका वैल्यू आ जाएगा माइनस वन, ठीक है। तो ये तीनों इक्वेशन आ गई। अब आपको A two B two C two पता है तो सब्सटीट्यूट कर दो ना, A one B one C one आ जाएगा, है ना। तो ए टू का वैल्यू कितना है, माइनस वन, यहाँ पे माइनस वन पुट करो, ए वन निकालो, तो यहां से आपका आ जाएगा ए वन, यहां से बी वन और यहां से सी वन। तो इन तीनों का वैल्यू बता दो, इन तीनों का वैल्यू कितना आएगा, तो ए टू का वैल्यू है माइनस वन, तो ए वन का वैल्यू आ जाएगा जीरो, ठीक है। बी टू का वैल्यू है टू, तो इसका वैल्यू आ जाएगा थ्री, इसका वैल्यू है थ्री, तो इधर जाएगा प्लस थ्री तो टू बन जाएगा, तो इसका वैल्यू टू आ गया, ठीक है। तो इन तीनों का वैल्यू भी आ गया, ये A one B one C one भी आ गया। अब वो लास्ट वाली इक्वेशन यूज कर लो तो आपका A three B three C three भी आ जाएगा, है ना। अब ये लास्ट वाली इक्वेशन, इसमें लास्ट वाली इक्वेशन में बेसिकली इधर वन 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 है, तो वन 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 है तो ये ऐसा आ जाएगा ना, A one plus A two plus A three this is equal to zero. फिर similarly B one plus B two plus B three this is equal to this is equal to zero, और C one plus C two plus C three this is equal to twelve. तो इक्वेट कर दो। अच्छा, आपको निकालना क्या था उस पर फोकस करो, आपको निकालना है sum of the diagonal elements. तो डायगोनल एलिमेंट्स का सम, ओके, तो वो आएगा A one plus B two plus C three ना, तो ये निकालना है। तो ए वन का वैल्यू कितना है, ए वन का वैल्यू तो जीरो है, बी टू का वैल्यू कितना है, तो बी टू का वैल्यू टू है, ठीक है। तो बस अब आपको सी थ्री निकालना है, तो कुछ भी करके सब कुछ निकालने की कोशिश मत करो, केवल सी थ्री निकाल लो आप। तो सी थ्री निकाल लो इस वाली इक्वेशन से, कितना आएगा सी थ्री का वैल्यू, सी वन का वैल्यू कितना है, सी वन का वैल्यू है टू, तो यहां पर सब्सटीट्यूट कर दो टू। सी टू का वैल्यू कितना है, सी टू का वैल्यू है थ्री और plus C three this is equal to twelve, तो सी थ्री का वैल्यू आ गया सेवन, ठीक है। तो सी थ्री का वैल्यू आ गया तो सब्सटीट्यूट कर दो, फाइनल आंसर है नाइन, ठीक है। तो आपका फाइनली इसमें जो आंसर आएगा दैट विल बी नाइन। तो ये भी सिंपल क्वेश्चन था, मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन के ऊपर क्वेश्चन आ रहे हैं, मल्टीप्लाई करना आना चाहिए। अगर मल्टीप्लाई करना आता है ना तो इस तरह के एडवांस वाले क्वेश्चन भी हो जाएंगे, थोड़ा बहुत कैलकुलेशन रहता है, बाकी बहुत सिंपल है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं ट्रांसपोज ऑफ अ मैट्रिक्स के बारे में। तो ट्रांसपोज का क्या मतलब होता है, देखो ट्रांसपोज का सिंपल मतलब होता है जो रो है वो कॉलम बन जाएगा, है ना। ये जो रो है जो हॉरिजॉन्टल है उसको वर्टिकल कर दो, उसको बोलते हैं ट्रांसपोज। ट्रांसपोज को डिनोट करने का तरीका होता है, या तो ऐसे लिख सकते हो या ऐसे भी लिख सकते हो एम डैश, ठीक है, एम डैश या फिर एम का ट्रांसपोज। तो जो रो है वो कॉलम बन जाएगा और जो कॉलम है वो ऑटोमेटिकली रो बन रहा होगा आपका। तो रो और कॉलम बेसिकली स्वैप हो जाता है, जो हॉरिजॉन्टल है वो वर्टिकल हो जाएगा, जो वर्टिकल है वो हॉरिजॉन्टल हो जाएगा, इसी को बोलते हैं ट्रांसपोज, ठीक है। तो सिंपल है, जैसे फॉर एग्जांपल इसका ट्रांसपोज निकालना है, अगर आपको किसी भी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज निकालना है तो जो भी हॉरिजॉन्टल है उसको वर्टिकल कर दो, बस ऐसा वन टू थ्री, और यहाँ पे जो हॉरिजॉन्टल है उसको भी वर्टिकल कर दो, फोर फाइव सिक्स और यहाँ पे आ जाएगा seven eight nine. Horizontal will become vertical. तो आप यहाँ पे देखोगे कि जो वर्टिकल था वो ऑटोमेटिकली हॉरिजॉन्टल हो गया। वन फोर सेवन था ना वर्टिकल, वर्टिकल में क्या था वन फोर सेवन, तो वो ऑटोमेटिकली हॉरिजॉन्टल हो जाएगा। समझ गया ना? तो basically row will become column, ये कॉलम थी अब ये रो है, और जो रो था वन टू थ्री अब वो कॉलम है, तो row will become column, column will become row, swap हो जाएगा बेसिकली, है ना। रो और कॉलम को इंटरचेंज कर दिया आपने बेसिकली। ओके, तो जब भी आप ट्रांसपोज निकालते हो रोज और कॉलम्स जो है वो इंटरचेंज हो जाएगी आपकी, ठीक है। जो रो है वो कॉलम बन गई, जो कॉलम है वो रो बन गई। चमक गया होगा मेरे ख्याल से। अच्छा, प्रॉपर्टीज पे आ जाओ, तो ट्रांसपोज का ट्रांसपोज सेम आ जाएगा, मतलब एक बार आपने रो को कॉलम बनाया, फिर कॉलम को फिर से रो बना दिया तो सेम ही आ जाएगा ना। तो ट्रांसपोज का ट्रांसपोज will be ए। अच्छा, अगर बीच में प्लस या माइनस है तो आप उसको डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट करना अलाउड है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो एक मैट्रिक्स आपके पास है ए बी सी डी और दूसरा मैट्रिक्स आपके पास है वन टू थ्री फोर, ठीक है। ये दो मैट्रिक्स है आपके पास, इन दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, इन दोनों को ऐड करेंगे तो हमारे पास आएगा A plus one, B plus two, C plus three और डी प्लस फोर, ये आएगा ना। ऐड करेंगे तो हमारे पास ये आएगा। अब देखो यहाँ पे आप एल एच एस निकालो, इसको अगर देखना है तो what is L H S. L H S में आपको बोल रहा है ए प्लस बी का ट्रांसपोज, तो ए प्लस बी का, ये ए है ये बी है, ठीक है, this is A, this is B और ये आपका है ए प्लस बी। तो ए प्लस बी का ट्रांसपोज क्या आ जाएगा, ये ए प्लस बी है तो उसका ट्रांसपोज क्या आ जाएगा, जो जो हॉरिजॉन्टल है उसको वर्टिकल कर दो बस, जो हॉरिजॉन्टल है उसको वर्टिकल कर दो, ये भी हॉरिजॉन्टल है तो इसको भी आप वर्टिकल कर दो, ठीक है। तो ये आ जाएगा अपना एल एच एस। और आर एच एस क्या आएगा, right hand side. Right hand side में बोला है कि A transpose plus B transpose, तो ए का ट्रांसपोज ले लो आप, ए का ट्रांसपोज मतलब जो हॉरिजॉन्टल है वो वर्टिकल हो जाएगा, तो ऐसा आ जाएगा ए बी सी और डी। और इसका भी ट्रांसपोज ले लो बी का, तो बी का ट्रांसपोज हो जाएगा वन टू ऐसा और थ्री फोर। अब इन दोनों को ऐड करो, तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, ए प्लस वन आएगा, फिर सी प्लस थ्री आएगा, इधर आएगा बी प्लस टू और इधर आएगा डी प्लस फोर। तो सेम ही आ रहा है, L H S is equal to R H S. चमक गया, प्रॉपर्टी क्लियर है क्या, यस और नो? ये प्रॉपर्टी क्लियर है क्या? A transpose plus B transpose करो तो भी यही आएगा, और ए प्लस बी का होल ट्रांसपोज करो तो भी वही आएगा, तो अल्टीमेटली सेम है, ठीक है। तो प्रॉपर्टी नंबर वन टू थ्री तीनों क्लियर है क्या? ये वाली क्लियर, ये क्लियर, ये भी क्लियर। इसमें क्या होता है, कांस्टेंट बाहर निकल जाएगा, अगर कोई भी कांस्टेंट है तो उसको आप बाहर निकाल सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लास्ट वाली प्रॉपर्टी सबसे इंपॉर्टेंट है।
तो इसके ऊपर दो तीन स्टार मार्क कर लो। ये वाली प्रॉपर्टी क्या कहती है कि ए बी का ट्रांसपोज, उसमें इसको बोलते हैं रिवर्सल प्रॉपर्टी। ऑर्डर आपका रिवर्स हो जाएगा, है ना। मतलब बेसिकली यहीं पे देख लो आप, बेसिकली प्रॉपर्टी ऐसी है, अगर आपके पास है ए इंटू बी का ट्रांसपोज तो ऑर्डर विल चेंज, तो बी का ट्रांसपोज इंटू ए का ट्रांसपोज आएगा। अगर आपसे कोई पूछेगा A into B into C का ट्रांसपोज, तो ये हो जाएगा सी का ट्रांसपोज, फिर बी का ट्रांसपोज, फिर ए का ट्रांसपोज। इसमें जो ऑर्डर होता है ना वो एग्जैक्टली आपका रिवर्स हो जाता है, ठीक है। ए बी सी है तो अब सी बी ए हो जाएगा, सबसे पहले ये आएगा, फिर ये आएगा, फिर ये आएगा, ऐसा ऑर्डर विल गेट रिवर्स। और सेम प्रॉपर्टी इनवर्स में भी होती है, अगर आपने पढ़ रखा है तो, अगर इनवर्स भी है तो उसमें भी रिवर्स हो, तो ट्रांसपोज में रिवर्स हो जाता है, इनवर्स भी अभी हम पढ़ेंगे, ठीक है, तो उसमें भी रिवर्स हो जाता है। तो ये लास्ट वाली प्रॉपर्टी ध्यान रखना, जिसको हम बोलते हैं रिवर्सल प्रॉपर्टी, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, अब चलो क्वेश्चंस करते हैं इसके ऊपर, ट्रांसपोज के ऊपर, ठीक है। तो ट्रांसपोज में आ, ट्रा, अच्छा ट्रांसपोज का क्वेश्चन करने से पहले ट्रेस का क्वेश्चन है ये। तो ट्रेस का क्वेश्चन कैसे करेंगे, देखो इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं। अगर ऐसा क्वेश्चन आया ना तो बेसिकली जेई वाले चाहते हैं कि आप टाइम वेस्ट करो। आप क्या करो, टाइम वेस्ट करो। इसमें बहुत सारे बच्चे टाइम वेस्ट कर देंगे और उनका सिलेक्शन नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ऐसा क्वेश्चन जैसे ही आता है तो अपने दिमाग में यही आता है कि A plus two B given है, two A minus B given है, ये दोनों गिवन है, तो दो इक्वेशन दो वेरिएबल सॉल्व कर लो, ऐसे ही तो करोगे ना। तो जनरली बच्चे क्या करेंगे, बच्चे ऐसे ही करेंगे कि भाई यहाँ पे क्या है बताओ, यहाँ पे टू ए है ना, एक काम करते हैं इस पूरे को टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो टू ए और प्लस फोर बी है ना, टू से मल्टीप्लाई कर दो, इधर भी टू से मल्टीप्लाई कर दोगे तो टू फोर जीरो ऐसे आ जाएगा, है ना, इधर भी टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ जाएगा, और फिर माइनस टेन, ठीक है, टू से मल्टीप्लाई कर दो पूरे को, तो टू से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ गया। और दूसरी इक्वेशन अपने को ये गिवन है two A minus B and this is equal to, ये ऑलरेडी गिवन है ना, two minus one five, two minus one six और जीरो वन टू, ठीक है। तो जनरली सब लोग ऐसे ही करते हैं, जनरली सब लोग ऐसे ही करेंगे कि भाई हाँ दो इक्वेशन दो वेरिएबल, ये मैट्रिक्स ए भी आ जाएगा, मैट्रिक्स बी भी आ जाएगा, है ना। आपने बेसिकली क्या किया, इसमें टू ए था ना, इसलिए इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दिया ताकि इधर भी टू है इधर भी टू है। अब आप दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। तो जैसे ही आप दोनों इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करोगे, है ना, दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, ये फोर बी प्लस बी तो फाइव बी आ जाएगा, और यहां से आपके पास फाइव बी का वैल्यू आ जाएगा ना। अगर फाइव बी का वैल्यू आ गया तो उसको डिवाइड बाई फाइव कर देना, तो बी का वैल्यू आ जाएगा, मतलब बी का वैल्यू आएगा वन बाई फाइव और ये मैट्रिक्स, और बी आ गया तो फिर ऊपर वाली इक्वेशन में किसी एक में पुट कर देना, इसमें पुट कर दो आप सेकंड वाली में, तो ए आएगा, बट वो काफी लेंदी है ना, तो ये मेथड बकवास है, ऐसा हम <laughs> ऐसा हम नहीं करेंगे, ठीक है। ये टाइम वेस्ट करने के लिए देंगे और आप ये मेथड बिल्कुल भी यूज मत करना। अगर आपको ये जो टाइम वेस्ट है उससे बचना है वो प्रॉपर्टीज यूज कर लेना। प्रॉपर्टीज क्या होती है? प्रॉपर्टीज ये होती है कि आप सबका ट्रेस ले लो। ये वाली जो इक्वेशन गिवन है इसमें ट्रेस ले लो, तो ट्रेस ऑफ, और ट्रेस में हमने प्रॉपर्टी पढ़ी थी ना, ये वाली, कौन सी वाली, ट्रेस को हम स्प्लिट कर सकते हैं बेसिकली। कहाँ गई वो प्रॉपर्टी? ट्रेस की प्रॉपर्टीज बहुत पहले ही पढ़ ली थी, ये वाली property, trace of A plus trace of B. तो ट्रेस ए प्लस तो अलग अलग कर सकते हैं ना उसका ट्रेस। अगर ए प्लस बी है तो trace of A plus trace of B, और अगर कोई स्केलर है तो उसको बाहर भी निकाल सकते हैं, अगर कोई स्केलर है तो उसको बाहर भी निकाल सकते हैं। तो बस इसको यूज करो आप। कैसे यूज करेंगे देखो, आप दोनों इक्वेशन जो गिवन है ना, दोनों का ट्रेस ले लो, तो बेसिकली वहां से काम बन जाएगा। कहाँ चला गया? हाँ, इसमें इसका ट्रेस ले लो तो ये आ जाएगा ट्रेस ऑफ ए, और ये स्केलर को बाहर निकाल सकते हैं ना, तो two times trace of B, और इसका ट्रेस, इसका ट्रेस क्या आ जाएगा, इसका ट्रेस आ जाएगा माइनस वन। तो एक इक्वेशन ये है और दूसरी इक्वेशन ये है, two times trace of A minus trace of B and this is equal to, इन दोनों का ट्रेस कितना आएगा, इसका ट्रेस तो ये आ जाएगा थ्री। तो बस ये दो इक्वेशन दो वेरिएबल, अब इसको सॉल्व कर लो सीधा सीधा, और आपको निकालना है trace of A minus trace of B. एक काम करते हैं, थोड़ी देर के लिए ये जो ट्रेस ऑफ ए है इसको मैं मान लेता हूं ए और इसको मान लेते हैं बी, मतलब ये दो इक्वेशन बन गई ना, ये वाली इक्वेशन आपकी बन गई A plus two B, A plus two B is equal to minus one, और ये वाली इक्वेशन आपकी आ गई two A minus B, this is equal to three. तो बस इन दोनों को सॉल्व कर लो। इन दोनों को सॉल्व करने के लिए इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दो, यहाँ पे आ जाएगा two A plus four B this is equal to minus two, और फिर दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो। तो जैसे ही आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो minus five B this is equal to five, तो बी का वैल्यू माइनस वन आ गया, और अगर बी का वैल्यू माइनस वन है तो ए का वैल्यू कितना आ जाएगा, बी का वैल्यू अगर माइनस वन है तो ए का वैल्यू वन आ जाएगा। तो बस ये ए माइनस बी आपको निकालना है, तो वन माइनस माइनस वन, तो अल्टीमेटली टू is the answer. तो ये जल्दी आ गया ना, समझ गए? मतलब बेसिकली ट्रेस की प्रॉपर्टी लगा लिया करो यार, कौन पूरे पूरे मैट्रिक्स में खेलता है। आपको बाकी एलिमेंट्स ये सिक्स माइनस फाइव थ्री उन सब का क्या करना है, आपको तो ट्रेस चाहिए ना, तो ट्रेस लो ना, बाकी सारे एलिमेंट में क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो। <laughs> ठीक है, तो सीधा आप दोनों तरफ ट्रेस ले लिया करो। इस तरह के क्वेश्चन आएंगे, टाइम वेस्ट करवाएंगे, मत करना, ठीक है। ट्रेस की प्रॉपर्टीज लगा लेना, तो ट्रेस में दो इक्वेशन दो वेरिएबल, फिर सॉल्व करो, कम का होगा मेरे ख्याल से। और आगे बढ़ते हैं, jee main 2021 का क्वेश्चन आप खुद से ट्राई करो, इसको ट्राई करना है ना, ये भी काफी <clears throat> अच्छा है क्वेश्चन, अच्छा है, इसको ट्राई करना, सिंपल ही है।
ये कैसे करेंगे? इसको करने के लिए यहाँ पे आपको मैट्रिक्स ए गिवन है, ये भी गिवन है कि A into A transpose is equal to I two. I two मतलब identity matrix of order two cross two, ठीक है। तो basically A into A transpose is given और वो गिवन है आई, तो बस ए इंटू ए ट्रांसपोज निकाल दो, ठीक है। ये आपका ए है और फिर ए का ट्रांसपोज, तो जो हॉरिजॉन्टल है उसको वर्टिकल कर देना ऐसा, ठीक है, and this is equal to I. तो बस मल्टीप्लाई करके इक्वेट कर दो, आंसर आ गया, खत्म। ये तो बहुत ही चिंदी क्वेश्चन आया था। मल्टीप्लाई करना जरा, मल्टीप्लाई कैसे करेंगे? मल्टीप्लाई करने के लिए वन प्लस अल्फा स्क्वायर आ जाएगा और इधर क्या आएगा, सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम, तो alpha minus alpha beta, alpha minus alpha beta ये आ जाएगा। और इधर क्या, फर्स्ट रो सेकंड कॉलम है ना, इधर first row second column, first row second column, इसको बताना, तो ये आ जाएगा वन नहीं अल्फा माइनस अल्फा बीटा, ये आ रहा है इधर। और second row second column, second row second column करेंगे तो alpha square plus beta square, समझ गया ना। मतलब बेसिकली मल्टीप्लाई आप अपने हिसाब से कर लेना, जो भी मेथड आपको अच्छा लगे, और फिर इक्वेट कर दो। इक्वेट कर देंगे तो this equal to this, alpha square कितना आ गया, तो one plus alpha square equal to one, तो अल्फा का वैल्यू जीरो आ गया। और फिर इन दोनों को इक्वेट कर देना, इसको और इसको, तो कितना आ गया, alpha square plus beta square equal to one. अब अल्फा तो जीरो है तो beta square equal to one आ गया। आपको निकालना है अल्फा की पावर फोर प्लस बीटा की power four. What is the answer? Alpha की पावर फोर प्लस बीटा, तो ये तो जीरो है और ये वन है, है ना, ये बीटा स्क्वायर का स्क्वायर है बेसिकली। तो आंसर फाइनली क्या आ जाएगा, जीरो प्लस वन, वन आ जाएगा, ठीक है। Option A is the answer. अरे चमका कि नहीं, कितने लोगों को चमका? तो इसमें किसी को कोई आपत्ति विपत्ति संपत्ति <laughs> नहीं है ना? यस और नो? चमका? यस। आगे बढ़ते हैं और एक क्वेश्चन ट्राई करो, जेई एडवांस 2012 का। ओके, इसमें बेसिकली आपको ये जो हाईलाइटेड है उसी पे फोकस करना है, बाकी सब इंफॉर्मेशन थोड़ी थोड़ी बकवास है, ठीक है। तो बेसिकली ये बोल रहा है कि P is a three cross three का matrix such that P transpose represents the transpose of P। जैसे तो हमें पता ही नहीं था, ये एडवांस वाले सारी डेफिनेशन बताते, उनको लगता है हमें कुछ नहीं आता है <laughs> ठीक है। तो बताते हैं कि भाई P और P की P की पावर में अगर T लिखा है तो इसका मतलब होता है ट्रांसपोज, कहीं तुम कुछ और ना समझ बैठो, ठीक है। तो क्लैरिटी होती है, मतलब I is the identity matrix, हमने तो आज से पहले आई देखा ही नहीं था, है ना। <laughs> थ्री क्रॉस थ्री का आइडेंटिटी मैट्रिक्स है, उसको आई से रिप्रेजेंट करते हैं, बहुत बढ़िया। तो बाकी सब इंफॉर्मेशन फालतू है, बस एक्स आपको गिवन है, एक्स वाई जेड, और एक्स वाई जेड का वैल्यू जीरो नहीं है, मतलब नल मैट्रिक्स नहीं है, सिंपल एज that. बस वो ऊपर वाली जो इंफॉर्मेशन है वही काम की है, बाकी आपको निकालना है। अगर आप सारे ऑप्शंस देखोगे तो आपको पी इंटू एक्स निकालना है, Okay, you need to find out P into X. तो आप कुछ भी करो और P into x निकालो, ठीक है। <laughs> एडवांस वाले काफी ओपी है मतलब। तो देखो ये इंफॉर्मेशन आपको गिवन है, ये क्वेश्चन भी बहुत चिंदी था। अगर बस आपने इतना सोच लिया ना कि दोनों तरफ ट्रांसपोज ले लो, जैसे ही आप दोनों तरफ ट्रांसपोज ले लोगे काम खत्म हो गया। काम खत्म कैसे हो गया? क्योंकि ये प्रॉपर्टी लगी ट्रांसपोज का ट्रांसपोज, तो P आ गया ना। और यहाँ पे प्रॉपर्टी कौन सी लगेगी कि इसको हम डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं ट्रांसपोज को, तो ये ऐसा आ जाएगा ना, टू पी का ट्रांसपोज और आई का ट्रांसपोज, दोनों का अलग अलग ट्रांसपोज। तो हमेशा ये ध्यान रखना कि ट्रांसपोज जो होता है वो दोनों के माथे पे लग जाता है, एक बार इसके माथे पे, एक बार इसके माथे पे, मतलब अलग अलग आप उसको स्प्लिट कर सकते हो। अब एक और प्रॉपर्टी होती है कि आप स्केलर को बाहर भी निकाल सकते हो, तो स्केलर को बाहर निकालो, स्केलर को बाहर निकालेंगे तो P transpose और I का ट्रांसपोज I होता है, सिंपल, ठीक है। I की कुछ भी पावर करो तो भी I है, और I का ट्रांसपोज करो तो भी I। अब ये वापस P transpose बन गया ना, तो वापस इसका वैल्यू पुट कर दो जो क्वेश्चन में गिवन है। ओके, तो क्वेश्चन में अपने को ये गिवन है कि P transpose is two P plus I, तो वापस वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे तो बस आ गया, ठीक है। तो यहां से P equal to four P plus two I और प्लस आई, तो थ्री आई। अब इसको इधर ले जाओ तो null matrix equal to three P plus three I, मतलब basically P equal to minus I आ गया, ये आ गया P equal to minus I. और अगर P equal to minus I आ गया, आपको निकालना है P into x, तो दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दो x के साथ, मल्टी पोस्ट मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। क्या कर दो, पोस्ट मल्टीप्लाई कर दो, तो अल्टीमेटली I into x आ जाएगा x, ठीक है। तो फाइनल आंसर क्या है, P into x is minus x, है ना। किसी भी मैट्रिक्स को अगर I से मल्टीप्लाई करोगे तो वही आएगा, तो I into x is x, तो P into x is minus x, option D is the answer. ये चमका। तो अगर आपने इतना कर लिया ना कि भाई दोनों तरफ ट्रांसपोज लेना है और उसके बाद फिर से एक P transpose जनरेट होगा, उसका वैल्यू पुट कर दो, तो बस आंसर आ गया, सिंपल, ठीक है। तो काफी ये देख रहे हो एडवांस में आया था ये, सिंपल सिंपल क्वेश्चन आता है एडवांस में। अच्छा ये वाला जो क्वेश्चन है ये काफी अच्छा है। अगेन इस तरह का क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कौन से ईयर में आया था पहले तो आप वो गेस करो, काफी आसान है गेस करना। जेई एडवांस में आया था पहली बात तो, तो जेई एडवांस और मेरे ख्याल से ईयर आपने गेस कर ही लिया होगा, इसीलिए हमने यहाँ पे मेंशन किया ही नहीं है, है ना, क्योंकि बहुत ही ऑब्वियस है कि 2005 2000 हर जगह वही है। तो जेई एडवांस 2005 में ही आया था, ठीक है, ऑब्वियस ही बात है, सबको ये तो समझ में आ ही रहा है, <laughs> ठीक है। और इस तरह के जो क्वेश्चन है अगेन बहुत फेमस है, ये 2005 में तो जेई एडवांस में आया, उसके बाद jee main में बहुत बार आ चुका है यही क्वेश्चन। ईयर चेंज करते रहते हैं, ईयर के हिसाब से आंसर चेंज होता रहता है, ठीक है। तो अगेन अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको ये वाला जो मैट्रिक्स है ये तो स्पेशल है, वो पैटर्न वाला याद आया कुछ?
ये वन जीरो वन, ये वन जीरो वन और उधर वन है, तो ये तो वही पैटर्न वाला है, चमका होगा मेरे ख्याल से, हमने पढ़ा था ना स्पेशल पैटर्न होता है कुछ, ये वही वाला मैट्रिक्स है, इधर वन जीरो वन है और इधर वन है, तो ये ए है। अगर आपसे कोई पूछेगा ए स्क्वायर, तो ए स्क्वायर मतलब ये है ना, इधर इधर वन जीरो वन, इधर वन है और फिर इधर वन जीरो वन और इधर वन है, तो बेसिकली ए स्क्वायर में इन दोनों को ऐड करेंगे बस, तो ए स्क्वायर का वैल्यू कितना आ जाएगा, वन जीरो वन और इधर टू आ जाएगा, वन प्लस वन, ठीक है। अब अगर आपसे कोई पूछेगा ए क्यूब, अगर कोई आपसे पूछेगा ए क्यूब, तो ए क्यूब मतलब फिर से पैटर्न है, तीन बार मल्टीप्लाई करना आपको। अगर आप तीन बार मल्टीप्लाई करोगे तो क्या आएगा, वन जीरो वन इधर वन वन, तो फिर उसमें थ्री आ जाएगा ना, one plus one plus one, तो उसमें थ्री आ जाएगा, ये आ जाएगा वन जीरो वन और इधर थ्री। तो बेसिकली आप मुझे बता दो कि ए की पावर एन क्या आएगा। तो इधर टू में टू है, देखो टू में टू आ रहा है, थ्री में थ्री आ रहा है, तो एन में एन आएगा यहाँ पे, और बाकी सब सेम वन जीरो वन। तो ये पैटर्न है, दिख गया होगा मेरे ख्याल से। ये चमका कि नहीं? ये कितने लोगों को चमका? ये तो पैटर्न वाला मैट्रिक्स गिवन है ना, यस। तो ये आ गया यहाँ पे, बस ये वाला जो मैट्रिक्स है इसको देख के ही चमक जाना चाहिए कि भाई हाँ कुछ तो पैटर्न है। और उसके आगे देखो, उसके आगे एक और मैट्रिक्स गिवन है पी, और इसमें पहले तो आपको मैं प्रॉपर मेथड बता देता हूं। तो प्रॉपर मेथड क्या है, देखो आपको निकालना है एक्स, एक्स निकालना, तो जो निकालना है वहां से आप स्टार्ट करो। एक्स का वैल्यू आपको क्वेश्चन में गिवन है ये, ठीक है, ये गिवन है पी ट्रांसपोज, यहाँ पे लिख देते हैं पी ट्रांसपोज इंटू क्यू की पावर है 2005, तो ये Q into Q into Q into Q ऐसा कितनी बार आएगा, ऐसा आएगा 2005 टाइम्स। ये क्यू कितनी बार लिखा हुआ है मैंने, 2005 टाइम्स लिखा हुआ है, ध्यान से देखो, दिख रहा है, एक दो तीन 2005, ठीक है, एक दो तीन और ये 2005, 2005 टाइम्स मैंने क्यू को लिखा हुआ है। देख रहे हो कितने मेहनती टीचर है आपके <laughs> ठीक है। तो क्यू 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 है, क्यू की पावर 2005 है ना, तो बस ऐसे लिख दो और फिर क्यू का वैल्यू पुट कर दो, आपको क्वेश्चन में गिवन ही है। तो आप अब आप क्या करो, इसमें क्यू का क्यू का वैल्यू कितना है, तो क्यू का वैल्यू है पी ए पी ट्रांसपोज, फिर इसका वैल्यू फिर से पी ए पी ट्रांसपोज, फिर अगले वाले का वैल्यू फिर से पी ए पी ट्रांसपोज, ऐसे ही चलता जाएगा ये आपकी गाड़ी। लास्ट में आएगा पी ए पी ट्रांसपोज और मल्टीप्लाइड बाय पी, ठीक है। अब इस क्वेश्चन की खास बात पता है क्या है, खास बात यह है कि अगर आप ये निकालोगे ना पी ट्रांसपोज इंटू पी, तो इसका वैल्यू आ रहा होगा आई। आप निकाल के देखो, इन दोनों को क्लब कर लो आप, ठीक है, और यहां पे भी पी ट्रांसपोज इंटू पी, ये वाला जो पी ट्रांसपोज है वो अगले वाले के साथ क्लब हो जाएगा और ये पिछले वाले के साथ क्लब हो जाएगा, समझ गया ना, ये अगले वाले के साथ, ये पिछले वाले के साथ। तो पी ट्रांसपोज, ये पी आपको गिवन है, आप निकाल के देखो, P transpose into P निकाल के देखो तो वो आपका आई आ रहा होगा। इस क्वेश्चन की खास बात ही यही है, है ना। ये आपका पी, पी जो है ना, पी ट्रांसपोज निकालो और पी से मल्टीप्लाई करो तो that will be I. P transpose into P that will be I. तो अगर आप ये निकालो ये आई आ जाएगा। तो ये क्या लिखा हुआ है देखो, ये ऐसा लिखा हुआ है ना, ये बन जाएगा आई, तो आई मल्टीप्लाइड बाई ए, फिर अगला आ जाएगा आई मल्टीप्लाइड बाई ए, फिर आई मल्टीप्लाइड बाई ए, और ऐसे चलता जाएगा आई मल्टीप्लाइड बाई ए। अच्छा, आई मल्टीप्लाइड बाई ए क्या होता है? वो तो ए ही होता है, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये A into A into A ऐसा आ जाएगा, और ये कितनी बार आएगा? तो ये आएगा 2005 टाइम्स। तो बस ये आपको निकालना था, ठीक है। ए आ जाएगा 2005 टाइम्स आ जाएगा, तो बस ये आपको निकालना है। और ये कैसे निकालेंगे? अभी तो हमने देखा था ना ए रेस टू एन, तो बस यहाँ पे 2005 आ जाएगा। फाइनल आंसर आपका है 101, और पैटर्न के हिसाब से यहाँ पे 2005 आ जाएगा। तो option A is the answer, simple option A आ जाएगा, है ना। इसमें पैटर्न होता है ना, तो उधर बेसिकली 2005 आ जाएगा, सिंपल एज दैट। ये चमका कि नहीं? इसका एक शॉर्टकट भी आप बना लो, मतलब अगर आपको इतना लेंदी नहीं करना है तो इसमें शॉर्टकट ये होता है कि जो भी आपको निकालना है ना, देखो शॉर्टकट भी समझो इसमें, शॉर्टकट आप ऐसे देखो क्योंकि ये बार बार आ रहे, तो सिंस इस तरह के क्वेश्चन बार बार आ रहे तो आप एक शॉर्टकट बना लो। तो जनरली इस तरह के क्वेश्चन में आप देखोगे ना तो ये P into P transpose I या टू आई या थ्री आई ऐसा ही कुछ आ रहा होगा, आई का मल्टीपल कुछ ना कुछ आ रहा होगा, ठीक है। एक बार jee main में क्वेश्चन आया था उसमें टू आई था या थ्री आई था, तो वो चेंज होता रहता है। अगर टू आई होगा तो फिर टू की पावर 2005 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको। अरे अगर यहाँ पे टू आई, फिर इधर टू आई, इधर भी टू आई, इधर भी टू आई, वो two into two into two into two ऐसा 2005 टाइम्स, तो फिर यहाँ पे आपका आ जाएगा टू की पावर 2005 इंटू ए की पावर 2005। तो ये वाला मैट्रिक्स तो आपका सेम ही रहेगा, बस मल्टीप्लाई हो जाएगा टू की पावर 2005 से। तो वो जो भी होता है वो हमेशा आपके आई के मल्टीपल में ही आता है। तो इसीलिए शॉर्टकट आप ये बना सकते हो कि एक्स जो है उसके बीच में है क्यू, और क्यू में बीच में है ए, मतलब जो भी सेंटर में होता है ना मैट्रिक्स उसकी पावर जो भी ईयर में आया है, तो ईयर कौन से ईयर में आया है 2005 में। तो बस आप ये देख लो कि एक्स निकालना है, एक्स का जो डेफिनेशन गिवन है उसमें सेंटर में कौन है क्यू, और क्यू के सेंटर में कौन है ए, अल्टीमेटली ए आएगा और जो भी ईयर है तो ए की पावर 2005 है ना। तो इस तरह से आप बना सकते हो बेसिकली। चमका होगा मेरे ख्याल से। सर इसमें टू आई ही आ रहा है, अरे ये टू आई नहीं आ रहा होगा, तुम गलती कर रहे हो। अब ये भी निकाल के दिखाना पड़ेगा क्या? चलो दिखा देते हैं।
ट्रांसपोज ले लो तो इस ये बेसिकली ऐसा हो जाएगा, ठीक है, रूट थ्री बाई टू और वन बाई टू। यार ये काम मत करवाओ अब, ये यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन बाई टू, तो ये P transpose, P transpose multiplied by P करना ज़रा, ये इधर आ जाएगा है ना, और वन बाई टू और रूट थ्री बाई टू, तो मल्टीप्लाई कर लो। मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, मल्टीप्लाई करोगे तो basically root three by two root three by two वो बन जाएगा थ्री बाई फोर, तो यहाँ पे आपका आ रहा है थ्री बाई फोर, और फिर ये और ये इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो वन बाई फोर, अरे तो आई ये तो आ रहा है, ठीक है, इधर जीरो आ रहा होगा, इधर जीरो आ रहा होगा और इधर भी वन आ रहा होगा, तो आई ही आएगा, आप देख लो करके, यस और no. P into P transpose या फिर P transpose into P, it will be definitely I. चमका ना, three by four plus one by four, one ही तो है। यस चमका चमका, ओके अब जाके चमका। अच्छा ओवरलोड ब्रेक, ठीक है एक ब्रेक लेते हैं, वैसे भी ब्रेक का टाइम हो गया है, ठीक है, तो चलो एक ब्रेक ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेट्स टेक अ ब्रेक. इसके बाद हम फिर कंटिन्यू करते हैं सिमेट्रिक्स, क्यों सिमेट्रिक, अभी काफ़ी कुछ पढ़ना है, ठीक है, तो एक फटाफट से ब्रेक ले लो, उसके बाद हम कंटिन्यू करते हैं, फाइन। बट इसको यार डेफिनेटली आप शेयर कर देना, वीडियो को लाइक कर दो, अगर अभी तक लाइक नहीं किया तो डेफिनेटली एक लाइक तो बनता है। Matrices हम पूरा रिवाइज कर रहे हैं, इसके बाद डिटर्मिनेंट्स भी करेंगे अगले One Shot में, ठीक है। तो आई होप कि सब लोगों को मजा आ रहा है, जल्दी से फटाफट से आ जाओ, है ना, एक स्टैंडर्ड ब्रेक ले लेते हैं, एक स्टैंडर्ड ब्रेक के बाद फिर मिलते हैं। Yes let's take a small break, after that will meet. But इसको डेफिनेटली आप शेयर कर दो with the hashtag of bounce back, ठीक है। एक सेकेंड, हाँ इसको शेयर कर दो फटाफट। यस एक सेकेंड, हाँ ये क्या हो गया, चैट ही गायब हो गई। हाँ जी ठीक है, तो फटाफट जाओ और फटाफट वापस आ जाना, ठीक है। यस चलो देन मिलते हैं, ठीक है, आफ्टर ट्वेंटी फोर मिनट्स। एक मिनट तो हो भी गया, अरे। <laughs> Hello hello hello, yes आगे क्या सब लोग, है ना? एक बार फटाफट चैट में कंफर्म कर दो, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। यस, एक बार जल्दी से बता दो, अपनी अपनी अटेंडेंस लगा दो। यस, आगे सब लोग स्टार्ट करें। यस, तो सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक से स्टार्ट करना है, ठीक है। आई होप कि सब लोगों ने अपना अपना होमवर्क कर लिया होगा, है ना, क्लास को शेयर कर दिया होगा हर जगह with the hashtag of bounce back, and definitely like का बटन दबा देना अगर अभी तक नहीं दबाया तो। आई कैन सी सम कितना 500 समथिंग लाइक्स आर देयर, इसको जल्दी से बढ़ा दो, ठीक है। उसके बाद स्टार्ट करते हैं। यस, Matrices वाले क्वेश्चंस भी करवा दे, अरे तो वही तो कर रहे हैं, ठीक है। यस, एवरीथिंग विल डू, ठीक है। सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक पे आ जाओ। सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक का सबसे पहले डेफिनेशन समझ लो, क्योंकि डेफिनेशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सिमेट्रिक का मतलब होता है अगर कोई भी मैट्रिक्स है जिसमें A transpose is equal to A, है ना, कोई भी मैट्रिक्स जिसमें ए ट्रांसपोज निकालो आप सिंपल, अगर ए ट्रांसपोज का वैल्यू इक्वल टू ए आ गया तो उसको हम बोलेंगे सिमेट्रिक, और अगर ए ट्रांसपोज का value equal to minus A आ गया, है ना, ए ट्रांसपोज का वैल्यू अगर इक्वल टू माइनस ए आ गया तो उसको हम बोलेंगे स्क्यू सिमेट्रिक। सिंपल, तो डेफिनेशन बहुत ही सिंपल है। अगर A transpose equal to A आ गया तो आप ट्रांसपोज निकाल लो। ट्रांसपोज कैसे निकालते हैं? रोज और कॉलम्स को स्वैप कर दो। तो जैसे ही आप रो और कॉलम को स्वैप करोगे, हॉरिजॉन्टल को वर्टिकल बना दो, अगर वापस आपका ए ही आ रहा है दैट इज सिमेट्रिक। और स्क्यू सिमेट्रिक में बेसिक डेफिनेशन होता है, तो ये बेसिक डेफिनेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका, इसके ऊपर क्वेश्चन पक्का आते ही आते हैं। jee main में भी आएगा, जेई एडवांस में भी आएगा, ट्रांसपोज और उसमें भी स्क्यू सिमेट्रिक और सिमेट्रिक वाले काफी सारे क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट टॉपिक है, काफी सारे क्वेश्चंस आते ही आते हैं, ठीक है। तो बेसिक डेफिनेशन आपको पता होना चाहिए। आप इसको विजुअलाइज भी कर सकते हो। इनफैक्ट हमेशा आपको ट्रांसपोज निकालने की जरूरत नहीं है। अगर आपको कोई एक मैट्रिक्स गिवन है तो उसमें मतलब पहला तरीका तो ये हो सकता है कि आप ए ट्रांसपोज निकालो। जैसे फॉर एग्जांपल ये वाला मैट्रिक्स है, अगर आप इसका ट्रांसपोज लोगे तो क्या आएगा बताना। इसका ट्रांसपोज ले लो आप, तो ट्रांसपोज ले लोगे तो ये जो हॉरिजॉन्टल है वो वर्टिकल बन जाएगा ना, रूट थ्री टू थ्री ऐसा आ जाएगा। फिर ये जो सेकेंड रो है वो सेकेंड कॉलम बन जाएगा, तो ऐसा आएगा। और फिर ये वाला जो हॉरिजॉन्टल है इसको भी आप वर्टिकल कर दो, तो ये वापस वही आ रहा है ना, एक बार चेक करो, है ना। अगर आपने ट्रांसपोज लिया तो ट्रांसपोज लेने पे वापस वही आ गया। जैसे ही मैंने इसका ट्रांसपोज लिया तो अगेन जो मैट्रिक्स आया वो वही। तो ये कौन सा मैट्रिक्स है? ये मैट्रिक्स है सिमेट्रिक। और इसका ट्रांसपोज लेना जरा, इसका अगर आप ट्रांसपोज लोगे तो क्या आएगा, इसमें आप हॉरिजॉन्टल को वर्टिकल कर दो बस, तो जीरो वन माइनस टू, फिर सेकेंड रो में क्या है minus one zero three, minus one zero three, और यहाँ पे क्या है टू माइनस थ्री जीरो, ठीक है, टू माइनस थ्री और जीरो। तो यहाँ पे बेसिकली ये कैसा है, यहाँ पे देखो माइनस टू है, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे माइनस थ्री है, तो माइनस आ रहा है ना, A transpose is equal to minus of A. तो सिंस यहाँ पे A transpose equal to minus of A, तो ये नीचे वाला स्क्यू सिमेट्रिक है और ऊपर वाला सिमेट्रिक है। अब एक मेथड तो ये है कि आप ट्रांसपोज निकाल निकाल के देखो। अगर आपको ट्रांसपोज निकाल निकाल के नहीं देखना है ना, तो इसका एक दूसरा मेथड भी होता है, और वही मेथड है कि आप विजुअलाइज कर सकते हो। इसको विजुअलाइज कैसे कर सकते हैं? अगर आपको विजुअलाइज करना है तो आप सिंपल ये जो प्रिंसिपल डायगोनल है वो बना लो, प्रिंसिपल डायगोनल के अबाउट अगर ये जो एलिमेंट्स होता है ना, अगर वो मिरर इमेज है, मतलब ये दोनों सेम है, ध्यान से देखो, ये वाला एलिमेंट और ये वाला एलिमेंट भी सेम है, ये वाला एलिमेंट और ये वाला एलिमेंट भी सेम है, मतलब बेसिकली ये मिरर है, ये दिख गया आपको, ये मिरर इमेज है, ये दोनों सेम है, ये दोनों सेम है, ये दोनों सेम है, ठीक है। तो अगर मिरर इमेज आते हैं then definitely that will be symmetric. Symmetric कैसे, केवल आप शक्ल देख के बता सकते हो कि सिमेट्रिक है कि स्क्यू सिमेट्रिक है। तो सिमेट्रिक में बस आप प्रिंसिपल डायगोनल को देखो, प्रिंसिपल डायगोनल के अबाउट अगर मिरर इमेज है तो सिमेट्रिक होगा। अगर प्रिंसिपल डायगोनल, अच्छा सबसे पहली बात तो जो डायगोनल एलिमेंट्स होते हैं ना स्क्यू सिमेट्रिक के, वो डेफिनेटली जीरो होता है, तो ये डायगोनल एलिमेंट्स को जीरो होना ही पड़ेगा। Diagonal elements of skew symmetric must be zero, ये हंड्रेड परसेंट उसको जीरो होना ही पड़ेगा, अदरवाइज वो स्क्यू सिमेट्रिक कभी बन ही नहीं पाएगा, ठीक है। तो डायगोनल एलिमेंट्स हंड्रेड परसेंट जीरो ही होते हैं, ठीक है, फॉर श्योर। तो स्क्यू सिमेट्रिक आपको वहां से भी आइडिया लग जाएगा, अगर डायगोनल एलिमेंट जीरो है और जो भी ये मिरर इमेज तो है यहाँ पे, अगेन आप देखोगे बट ऑपोजिट साइन है, यहाँ पे वन है तो यहाँ पे माइनस वन है, इधर माइनस टू है तो यहाँ पे टू है, इसमें भी मिरर इमेज तो होता है लेकिन विथ ऑपोजिट साइन। ये चमका ना, इसमें ऑपोजिट साइन है, उसमें सेम साइन है, इसमें मिरर इमेज है, इसमें डायगोनल एलिमेंट्स कुछ भी हो सकते हैं, बट स्क्यू सिमेट्रिक के diagonal elements must be zero. बस केवल आप शक्ल देख के बता सकते हो, ठीक है। तो इन शॉर्ट बेसिक डेफिनेशन क्या है, ये बेसिक डेफिनेशन आपको क्लियर है, A transpose equal to A, A transpose equal to minus A, symmetric skew symmetric. उसके बाद आप ध्यान रखो, सिमेट्रिक को अगर पहचानना है शक्ल देख के तो डायगोनल के अबाउट मिरर इमेज देख लो। स्क्यू सिमेट्रिक को पहचानना है तो सबसे पहले तो डायगोनल एलिमेंट्स को देखो, diagonal elements must be zero, यहाँ पे सारे जीरो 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 है। अगर डायगोनल एलिमेंट जीरो है तो फिर आप क्या करो, मिरर इमेज चेक करो, विथ ऑपोजिट साइन होना चाहिए। अगर इधर वन तो इधर माइनस वन, इधर टू तो इधर माइनस टू, इधर थ्री तो इधर माइनस थ्री, तो ये स्क्यू सिमेट्रिक है। अच्छा एक और प्रॉपर्टी मैं आपको बताता हूं, है ना, एक और प्रॉपर्टी ये है कि अगर कोई भी स्क्यू सिमेट्रिक है, ये भी आप लिख लो, skew symmetric of odd order, ठीक है, ऑफ ऑड ऑर्डर, तो उसका जो डिटर्मिनेंट वैल्यू होता है ना वो हमेशा जीरो होता है, ठीक है। तो अगर कोई भी ऐसा, जैसे ये थ्री क्रॉस थ्री का है तो इसका ऑर्डर क्या है, इसका ऑर्डर है थ्री, थ्री क्रॉस थ्री मतलब ऑर्डर थ्री है। ये स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए वैलिड है सबसे पहली बात तो, है ना। ये जो डेफिनेशन है सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक वाली डेफिनेशन, ये केवल और केवल स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए ही वैलिड है, किसी और मैट्रिक्स के लिए डेफिनेशन वैलिड ही नहीं है। स्क्वायर matrices के टाइप्स होते हैं सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक, समझ गए ना। तो केवल ये स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए वैलिड है, और उसमें भी अगर कोई स्क्यू सिमेट्रिक होगा जिसका ऑड ऑर्डर है, जैसे कि फॉर एग्जांपल ये ये स्क्यू सिमेट्रिक भी है और इसका ऑर्डर कितना है, इसका ऑर्डर है थ्री, तो अगर आप इसका डिटर्मिनेंट निकालोगे ना तो डेफिनेटली जीरो आ रहा होगा, आप चेक भी कर सकते हो। थ्री क्रॉस थ्री का डिटर्मिनेंट जिनको निकालना आता है, आप इसका डिटर्मिनेंट निकालो, डेफिनेटली जीरो आ रहा होगा, आप चेक भी कर सकते हो। तो skew symmetric of odd order उसका डिटर्मिनेंट वैल्यू जीरो ही होता है। अगर इवन ऑर्डर है तो फिर हम कुछ कह नहीं सकते। अगर मान लो कोई टू क्रॉस टू का होता स्क्यू सिमेट्रिक है ना, जैसे फॉर एग्जांपल आप ऐसा ले लो टू क्रॉस टू का मतलब इधर जीरो इधर जीरो, डायगोनल को तो जीरो होना ही पड़ेगा। इधर आप ले लो वन और इधर आप ले लो माइनस वन, तो क्या ये स्क्यू सिमेट्रिक है? हाँ ये स्क्यू सिमेट्रिक है, बट इसका डिटर्मिनेंट जीरो आएगा। ये स्क्यू सिमेट्रिक है इवन ऑर्डर का, क्योंकि इसका ऑर्डर है टू क्रॉस टू, तो ये इवन ऑर्डर, तो इसका डिटर्मिनेंट जीरो नहीं आएगा, ठीक है। इसका अगर आप डिटर्मिनेंट निकालोगे तो इसका डिटर्मिनेंट जीरो थोड़ी ना आएगा। बट अगर कोई भी स्क्यू सिमेट्रिक है ऑड ऑर्डर का तो उसका डिटर्मिनेंट डेफिनेटली जीरो आएगा। ये चमक गया होगा मेरे ख्याल से, यस जीरो ही आएगा वो हमेशा। और आगे बढ़ते हैं, अब इसमें थियरम है, थियरम वन थियरम टू, दो थियरम है टोटल। पहला थियरम क्या कहता है? पहला थियरम ये कहता है कि अगर ए कोई भी एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, इसको ध्यान से समझना, अगर ए कोई भी एक स्क्वायर मैट्रिक्स है, ठीक है, this is दुनिया का कोई भी एक स्क्वायर मैट्रिक्स, कुछ भी हो सकता हो, तो ये जो मैट्रिक्स ए है बस वो स्क्वायर मैट्रिक्स होना चाहिए। दुनिया का कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स आप ले लो। अब इसमें थियरम क्या कहता है? थियरम ये कहता है कि अगर आप ए प्लस ए ट्रांसपोज निकालोगे ना तो वो डेफिनेटली सिमेट्रिक ही होगा, और अगर आप ए माइनस ए ट्रांसपोज निकालोगे तो डेफिनेटली स्क्यू सिमेट्रिक ही होगा। ये आपका थियरम है, ठीक है। आप दुनिया का कोई भी एक मैट्रिक्स ले लो, ए स्क्वायर मैट्रिक्स ले लो, बेसिकली स्क्वायर मैट्रिक्स के लिए ये सारी डेफिनेशन वैलिड है। तो हर जगह स्क्वायर मैट्रिक्स बाय डिफॉल्ट है पूरे चैप्टर में, ठीक है, इन सब में स्पेशली ये सिमेट्रिक स्क्यू सिमेट्रिक में। तो कोई भी एक स्क्वायर मैट्रिक्स ले लो दुनिया का, अगर आप ए प्लस ए ट्रांसपोज निकालोगे ना वो डेफिनेटली सिमेट्रिक आएगा, और ए माइनस ए ट्रांसपोज निकालोगे तो वो हंड्रेड परसेंट स्क्यू सिमेट्रिक ही आएगा। ऐसा क्यों? देखो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसका डेरिवेशन भी कर लेते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये जो ए प्लस ए ट्रांसपोज है, इसको मैं थोड़ी देर के लिए बोल देता हूं कि ये मैट्रिक्स एक्स है, ठीक है, इसका एक नाम रख दिया एक्स। अब एक्स का ट्रांसपोज आप निकालो, एक्स का डैश, ठीक है, एक्स का ट्रांसपोज मतलब ये आ जाएगा ए प्लस ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज। अब ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी हमने क्या पढ़ी थी? ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी कि वो दोनों के माथे पे लग जाएगा ना, ये जो ट्रांसपोज है इसके माथे पे लग जाएगा और ट्रांसपोज इसके माथे पे भी लग जाएगा, तो ये आ जाएगा, यस और नो। ट्रांसपोज को आप डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हो, एक बार इसके ऊपर एक बार इसके ऊपर, दोनों के माथे पे लग जाएगा बेसिकली, ठीक है ना। तो ये क्या बन गया? ये बन गया ए ट्रांसपोज, और ट्रांसपोज का ट्रांसपोज क्या होता है? ट्रांसपोज का ट्रांसपोज ए होता है। अच्छा, अगर ए ट्रांसपोज प्लस ए है तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं कि ए प्लस ए ट्रांसपोज लिख सकते हैं ना, कम्यूटेटिव होता है, कम्यूटेटिव ए प्लस बी करो या बी प्लस ए करो, एक ही बात है। तो वापस एक्स आ गया, यस और नो, ये वापस x बन गया। अगर आप ध्यान से देखोगे तो हमने x से स्टार्ट किया था, तो x का ट्रांसपोज is equal to x आ गया, तो ये कैसा मैट्रिक्स होगा? सिमेट्रिक होगा। अगर किसी भी मैट्रिक्स का ट्रांसपोज वापस वही आ गया तो क्या कैसा होगा? सिमेट्रिक होगा, सिंपल। तो ये क्लियर है क्या? सिमिलरली आप इसको भी डिराइव कर सकते हो। इसका डेरिवेशन कैसा होगा बताना। यहाँ पे मान लो इसको y बोल दो आप, a माइनस ए ट्रांसपोज को, इसमें करना जरा, है ना, इसका ट्रांसपोज निकालो, y का ट्रांसपोज, तो a माइनस ए ट्रांसपोज का ट्रांसपोज। अब अगेन दोनों के माथे पे लगा दो, तो a का ट्रांसपोज a ट्रांसपोज का ट्रांसपोज, तो ये बन जाएगा a ट्रांसपोज माइनस a, तो ये दिख गया होगा आपको माइनस वाई आ रहा है, यस और नो। तो सेंस यहाँ पे माइनस वाई आ रहा है, माइनस वाई आ रहा है ना, क्योंकि उधर है a माइनस ए ट्रांसपोज और इधर है a ट्रांसपोज माइनस ए, तो माइनस वाई है, मतलब स्क्यू सिमेट्रिक है। समझ गया? तो थियरम वन आपको क्लियर है क्या? अगर थियरम वन क्लियर है तो थियरम टू जो है वो इसी का एक्सटेंशन है, और वो ये कहता है कि अगर दुनिया का कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स है, अगेन ये क्या है, दुनिया का कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स होना चाहिए, ठीक है, दुनिया का कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स अगर है तो उसको आप रिप्रेजेंट कर सकते हो as a sum of symmetric and skew symmetric matrix, ठीक है। ये वाला जो आपका पार्ट होगा ये सिमेट्रिक होगा और ये वाला जो आपका पार्ट होगा ये स्क्यू सिमेट्रिक होगा। बेसिकली ये इसको आप ऐसे समझो, इसमें बेसिकली क्या किया गया है, इसमें देखो आप ऐसे समझ सकते हो, जैसे फॉर एग्जांपल आपके पास एक मैट्रिक्स है ए, ठीक है, तो ये जो मैट्रिक्स ए है उसको मैंने ऐसे लिख दिया, ऐसे लिख सकते हैं क्या, ए प्लस ए और डिवाइडेड बाई टू, ऐसा लिख सकते हैं, यस और नो, दोनों एक ही बात है ना। अगर मैंने ए को ऐसे लिख दिया तो किसी को कोई दिक्कत, एक ही बात है, A plus A divided by two. अब एक बार यहां पे आप कर दो प्लस ए ट्रांसपोज, यहां पे आप कर दो प्लस ए ट्रांसपोज और यहां पे आप कर दो माइनस ए ट्रांसपोज, तो ये बेसिकली दो अलग अलग पार्ट में टूट जाएगा ना, एक आएगा A plus A transpose divided by two और दूसरा आ जाएगा A minus A transpose divided by two, और ये है ए। तो बेसिकली अगर दुनिया का कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स है तो उसको आप रिप्रेजेंट कर सकते हो as the sum of symmetric and skew symmetric. अब ये सिमेट्रिक ही होगा क्योंकि ए प्लस ए ट्रांसपोज है और इसमें माइनस है, तो ये स्क्यू सिमेट्रिक ही होगा, ठीक है। So this will be always symmetric and this will be always skew symmetric. तो ये आपका थियरम का डेरिवेशन आप इस तरह से समझ सकते हो कि हमने बस प्लस माइनस किया है, ठीक है, वी आर एडिंग सब्ट्रैक्टिंग, तो बस ये ए ही आ गया आपका। तो अगर दुनिया का कोई भी स्क्वायर मैट्रिक्स है तो आप उसको रिप्रेजेंट कर लोगे। इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, आपको एक मैट्रिक्स दे देंगे। इनफैक्ट ऐसा क्वेश्चन आया भी है। क्वेश्चन कैसा आया था, ऐसा आया था कि एक मैट्रिक्स, ये 2019 में आया था मेरे ख्याल से jee main में, तो थोड़ी पुरानी बात है, है ना। तो एक मैट्रिक्स आपको दे दिया था और बोला था कि इसको आप रिप्रेजेंट करो as a sum of symmetric and skew symmetric. तो ऐसा बोला था कि मतलब एक मैट्रिक्स ए आपको दे दिया मान लो, और फिर इसको बोल दिया कि ये बी प्लस सी है। फिर क्वेश्चन में बोला था कि ये बी जो है वो सिमेट्रिक है और सी जो है वो स्क्यू सिमेट्रिक है, और फिर नीचे आपसे पूछा था बी इंटू सी निकालो, ठीक है, बी इंटू सी आपको निकालना था। तो ये क्वेश्चन आया था एग्जैक्टली, आप चेक भी कर सकते हो 2019 jee main में ये है। तो ये ये कैसे करेंगे आप, बस बी का वैल्यू कैसे निकालोगे, बी का वैल्यू ऐसे निकालोगे A plus A transpose divide by two, तो यहाँ से बी आ जाएगा, यहाँ से सी आ जाएगा, और बी और सी आ गया तो मल्टीप्लाई कर दो, खत्म बात, समझ गए ना। तो बी निकालो, सी निकालो और मल्टीप्लाई कर दो, बी इंटू सी पूछा है। सिंपली इस तरह के क्वेश्चन कर लोगे, ठीक है। तो हमेशा ये ध्यान रखना। चलो एक एक क्वेश्चन हम भी करते हैं यहाँ पे, जैसे फॉर एग्जाम्पल ये यहाँ पे अगेन आपको एक मैट्रिक्स गिवन है, इसको बोल देते हैं ए। तो ये वाला जो मैट्रिक्स है इसको रिप्रेजेंट करना है as a sum of symmetric and skew symmetric. तो बेसिकली कैसे करेंगे, सिमेट्रिक वाला जो पार्ट आएगा वो होगा A plus A transpose divided by two, और जो स्क्यू सिमेट्रिक वाला पोर्शन होता है ना वो हमेशा होता है A minus A transpose divided by two. तो बस एक बार ये निकाल लो, ये बेसिकली लिखा हुआ है हाफ और ए प्लस ए ट्रांसपोज, या हाफ भी क्या ही करना है, आप ऊपर ही लिख दो पूरा, ठीक है, होल डिवाइडेड बाई टू है, और इधर आ जाएगा ए प्लस ए ट्रांसपोज। तो निकालना जरा, अगर आप ये ए है और ए ट्रांसपोज, तो ए ट्रांसपोज आएगा थ्री फाइव और वन माइनस वन, ये आ जाएगा ना। सिमिलरली इसमें बस बीच में माइनस आएगा, तो three five one minus one minus three five one minus one. तो ये निकालना ज़रा, कैलकुलेट करना। ये कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा, थ्री और थ्री और डिवाइड बाई टू है तो इधर तो थ्री आ जाएगा, इधर माइनस वन आ जाएगा, ठीक है। आप डिवाइड बाई टू भी कर देना, और ये सिक्स बाई टू तो थ्री आ रहा है यहाँ पे, और इधर भी थ्री आ रहा है, तो ऐसा आ रहा है क्या, एक बार चेक कर लो, थ्री थ्री और तो बेसिकली सिमेट्रिक दिख गया ना सब लोगों को, सिमेट्रिक है ये, दिखा कि नहीं। अगर आप प्रिंसिपल डायगोनल के अबाउट देखोगे तो मिरर इमेज दिख रहा होगा मेरे ख्याल से आपको, है ना, थ्री और थ्री सेम है। और ये वाला निकालो, ये निकालोगे तो कितना आएगा, थ्री माइनस थ्री, तो इधर तो जीरो आएगा, ठीक है, इधर minus one minus minus one तो इधर भी जीरो आएगा। डायगोनल एलिमेंट तो वैसे भी जीरो होता है ना, स्क्यू सिमेट्रिक है तो स्क्यू सिमेट्रिक है तो डायगोनल तो जीरो ही आएंगे। बस ये वाला निकाल लो आप, इधर क्या आएगा, one minus five, one minus five हो जाएगा माइनस फोर और minus four divided by two minus two आएगा, और इधर कितना आएगा, फाइव माइनस वन तो फोर, फोर डिवाइडेड बाई टू तो टू आएगा, ठीक है। तो बस ये आ गया, ये आ गया ना, मतलब फाइनल आंसर आपका क्या है, फाइनल आंसर आपका ये है कि ये वाला जो मैट्रिक्स आपको गिवन है इस पर्टिकुलर मैट्रिक्स को आप ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हो, कैसे, three minus one three three और प्लस यहाँ पे आप ले लो जीरो जीरो टू और माइनस टू, ठीक है। तो ये आपका सिमेट्रिक है और ये स्क्यू सिमेट्रिक है। ये कितने लोगों को चमका? तो अगर आपको ऐसा बोलेंगे कि represent this matrix as a sum of symmetric and skew symmetric, तो कर लोगे। एक बार आपको निकालना है A plus A transpose divided by two और एक बार आपको निकालना है A minus A transpose divided by two, तो ये दोनों आ जाएंगे। अब, अब जो jee main का क्वेश्चन था उसमें ये पूछा था कि इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो बस, तो फाइनली इन दोनों को मल्टीप्लाई करके आपको एक ऑप्शन गिवन था, तो कर लोगे सिंपल कैलकुलेशन, इन दोनों को मल्टीप्लाई ही तो करना है, ठीक है ना। तो इस तरह के क्वेश्चन हो जाएंगे। आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन करते हैं, चलो ये काफी अच्छा क्वेश्चन है। इसमें आपको काउंट करना है नंबर ऑफ सच Matrices. ये नंबर ऑफ Matrices काउंट करने वाले क्वेश्चन जब भी आता है ना, अभी I think कोई चैट में भी लिख रहा था कि sir number of matrices count करने वाले ऑप्शंस, मतलब इस तरह के क्वेश्चन में काफी दिक्कत आती है। तो ये एक बार करते हैं, थोड़ा सा इसमें पीएनसी लगाना पड़ता है बस, परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, उसके बाद आपका आंसर आ जाता है, ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या क्या बोला है देखो पहले। क्वेश्चन में बोला है ए एक सिमेट्रिक मैट्रिक्स है और ऑर्डर टू है, तो एक काम करो अज्यूम कर लेते हैं ए को सिमेट्रिक है ना, अगर सिमेट्रिक है तो इधर ले लो ए, इधर ले लो बी और इधर ले लो सी, तो इधर भी सी होगा ना, ये दोनों सेम होंगे। जो भी आपका प्रिंसिपल डायगोनल है उसके अबाउट मिरर इमेज होगा, समझ गया। तो ए बी और इधर इन दोनों को सेम ले लो सी और सी, ठीक है। और क्वेश्चन में आपको ये भी बोला है कि विथ इंटीजर एंट्रीज, तो ये जो ए बी सी है वो सब क्या है, ए बी सी सब इंटीजर है, all of them are integers, समझ गए। तो बस क्वेश्चन में आपको यही बोला है कि A is a symmetric matrix, तो सिमेट्रिक हमने मान लिया, गिवन तो है नहीं तो मान लो, और ऑर्डर टू है तो ये टू क्रॉस टू का है, और इंटीजर एंट्रीज है मतलब एबीसी सब इंटीजर है, ठीक है, यहां तक तो क्लियर है। इसके बाद ये बोल रहा है कि sum of the diagonal elements of A square is one. अच्छा तो ए स्क्वायर निकालो पहले, बाद में देखा जाएगा। ए स्क्वायर निकालो तो ए सी सी और बी, इधर भी आ जाएगा ए सी सी और बी, इन दोनों को मल्टीप्लाई करना जरा, मल्टीप्लाई करेंगे तो रो बाई कॉलम, ठीक है। एक तो आप ये वाला निकाल लो और ये वाला निकाल लो, सारे निकालने की जरूरत है क्या, क्योंकि अल्टीमेटली आपको चाहिए sum of the diagonal elements, तो केवल डायगोनल वाले निकालो, सारे निकालने की मेहनत मत करो, ज्यादा मेहनत हम वैसे भी नहीं करते, ठीक है ना। तो फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम, तो क्या आएगा यहाँ पे आ जाएगा A square plus C square, और ये वाला कितना आएगा, ये सेकेंड रो सेकेंड कॉलम, ओके, तो सेकेंड रो और सेकेंड कॉलम, तो ये आ जाएगा C square plus B square, इधर आएगा C square plus B square. ये दोनों निकालने की जरूरत नहीं है, ठीक है, इधर जो भी आएगा वो आएगा, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। बस आपको क्वेश्चन में ये बोला है कि ये जो ए स्क्वायर है उसमें sum of the diagonal elements, तो ये डायगोनल एलिमेंट्स का सम वो कितना आएगा, तो डायगोनल एलिमेंट्स का सम आएगा A square plus two C square plus B square, और ये आपको क्वेश्चन में गिवन है वन, ठीक है, sum of the diagonal elements is given one. अब क्या क्या पॉसिबिलिटीज है, इसके बाद आपको पीएनसी लगाना है। तो बताओ कि ए बी और सी का वैल्यू हम क्या क्या यहाँ पे ले सकते हैं, तो बताना आंसर एक बार, ठीक है। इसमें फाइनली आंसर क्या आएगा बताना। इसमें एक पॉसिबिलिटी तो ये है कि ए का वैल्यू आप ले लो वन, ठीक है, और बी और सी को आप ले लो जीरो जीरो, है ना। ए का वैल्यू वन ले लो, आप ए को ले लो वन और बी और सी को ले लो जीरो जीरो, एक पॉसिबिलिटी तो ये है। दूसरी पॉसिबिलिटी ये है कि ए का वैल्यू माइनस वन ले लो और इन दोनों को अभी भी जीरो ही रखो, तो ये दूसरी पॉसिबिलिटी है। तीसरी पॉसिबिलिटी ये है कि बी को ले लो वन और इन दोनों को जीरो जीरो ले लो। इंटीजर लेना है आपको, केवल इंटीजर, तो ऐसा रूट और ये सब नहीं ले सकते, केवल इंटीजर, ठीक है। और या फिर एक पॉसिबिलिटी कि इसको माइनस वन ले लो। बस ये चार केस आएंगे, इसके अलावा और कोई केस आएगा क्या? क्योंकि अगर आप सी को वन ले लोगे, है ना, सी को अगर वन ले लेंगे तो ये बन जाएगा टू इंटू वन का स्क्वायर, तो वो तो टू बन जाएगा। अगर टू बन जाएगा तो इधर फिर कभी वन आएगा ही नहीं। बस चार पॉसिबिलिटी है, option C is the answer. ये चमक गया। तो इस तरह के क्वेश्चन कर लोगे, इस तरह के क्वेश्चन भी काफी आसान ही है, सिंपल, यस और नो। तो इस तरह के क्वेश्चन आएंगे तो कर लोगे ना। आपको थोड़ा सा यहाँ पे नंबर ऑफ Matrices में पीएनसी लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा काउंटिंग करना पड़ेगा कि भाई ए बी और सी का वैल्यू हम ऐसा क्या ले ले ताकि ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए। और क्वेश्चन में बोला है कि सब इंटीजर है, तो इसीलिए ये है ना आराम से आप निकाल सकते हो, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं properties of symmetric and skew symmetric. अब देखो प्रॉपर्टीज के बारे में मैं आपको बता देता हूँ, प्रॉपर्टीज बहुत सारी है, लेकिन याद करने की जरूरत नहीं है, स्पेशली ये वाली, ये सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक वाली जो प्रॉपर्टीज है उसको रट्टा मारने की जरूरत नहीं है, उसमें लॉजिक समझ लो, अदरवाइज कभी भी मतलब आप कर ही नहीं पाओगे क्योंकि बहुत सारी है। तो प्रॉपर्टीज बहुत सारी है, स्पेशली ये वाली सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक वाली आपको याद नहीं करनी है, रट्टा नहीं मारना है, बस लॉजिक समझ लो, लॉजिक समझ के अप्लाई कर देना। जो भी क्वेश्चन आएगा वो भी रट्टे वाले नहीं आते, तो उसमें आपको लॉजिक आता होगा तो ही आप कर पाओगे, नहीं आता होगा तो नहीं कर पाओगे, सिंपल एज that. तो आपको इसमें लॉजिक समझना है, प्रॉपर्टी रट्टा नहीं मारनी है, ठीक है। अब अब इतना बोल दिया तो अब आगे स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यस, तो पहली प्रॉपर्टी, फर्स्ट प्रॉपर्टी इज, पहली प्रॉपर्टी क्या कहती है कि if A is symmetric matrix, okay, अगर ए सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो ये जो दुनिया भर के लिखे ना ये सब भी सिमेट्रिक होंगे, minus A, K into A, A transpose, A की पावर एन, ए की पावर माइनस वन, ये सब है ना, ये basically A inverse, A inverse भी हम पढ़ेंगे, ठीक है। ये सब, ये सब भी क्या होंगे, they will also be symmetric. अगर ए सिमेट्रिक है तो ये दुनिया भर के जो मैट्रिक्स है वो भी सिमेट्रिक होंगे, दैट इज द प्रॉपर्टी। अब ये कैसे हम कैसे समझ सकते हैं, तो इन सब का डेरिवेशन आप कर सकते हो। अगर जैसे क्वेश्चन क्या आएगा, क्वेश्चन ये आ सकता है, है ना, क्वेश्चन में मान लो ऐसा बोल सकते हैं कि भाई इट इज गिवन है ना, इफ ए इज सिमेट्रिक, ठीक है, इफ ए इज सिमेट्रिक, फिर आपको बोल देंगे आइडेंटिफाई द ऑप्शंस जो सिमेट्रिक है, मल्टी करेक्ट में बन सकता है, ठीक है। इफ ए इज सिमेट्रिक तो आप आइडेंटिफाई करो कि भाई कौन कौन ऑप्शंस में से कौन कौन सिमेट्रिक है, ठीक है। अब उसमें ऑप्शंस में ये बना देंगे option A B C D, एक ऑप्शन में डाल देंगे ये माइनस ए, एक में डाल देंगे के इंटू ए, एक में डाल देंगे ए का ट्रांसपोज, एक में डाल देंगे लास्ट वाला डाल देंगे B transpose into A into B, ऐसा, समझ गए ना। तो इस तरह के क्वेश्चन छोटे छोटे बन सकते हैं और मतलब इसमें कुछ भयंकर क्वेश्चन भी बन सकते हैं, वो सारे हम करेंगे अभी धीरे धीरे, बट ये पहले पहली प्रॉपर्टी को समझते हैं। तो इन सबको आप चेक कर सकते हो, एक एक करके चेक कर लिया करो। जैसे फॉर एग्जाम्पल मुझे चेक करना है कि ये सिमेट्रिक होगा कि नहीं, यही तो चेक करना है ना। अगर ऐसा क्वेश्चन आएगा तो आपको सिंपल चेक ही तो करना है कि ये जो ए ट्रांसपोज है वो सिमेट्रिक होगा कि नहीं। आपको क्वेश्चन में गिवन क्या है पहले तो, है ना, तो इस तरह के क्वेश्चन में आप लिख लिया करो गिवन। तो गिवन क्या है अपने को क्वेश्चन में ये गिवन है कि ए इज सिमेट्रिक. ए अगर सिमेट्रिक है मतलब A transpose will be equal to A, this is given, ये क्वेश्चन में गिवन है, है ना, this is given in the question. अब आपको फाइंड आउट करना है कि ये वाला जो मैट्रिक्स है ए ट्रांसपोज वो सिमेट्रिक होगा कि नहीं। तो आप ए ट्रांसपोज को बोल दो एक्स, इसको थोड़ी देर के लिए एक्स बोल दो। अब एक्स का ट्रांसपोज निकालो, एक्स का ट्रांसपोज, तो that will be A transpose का ट्रांसपोज, तो वो आ जाएगा ए, और जो ए है that is equal to A transpose, ये तो क्वेश्चन में गिवन है, क्वेश्चन में अपने को ये गिवन है कि A transpose is equal to A, तो ए की जगह ए ट्रांसपोज लिख सकते हैं, ए की जगह ए ट्रांसपोज लिख सकते हैं, तो ये वापस एक्स आ गया। अगर वापस एक्स आ गया इसका मतलब ये सिमेट्रिक है। अगर x transpose equal to x आ गया ना वापस, मतलब वही एक्स आ गया, ए ट्रांसपोज आ गया, तो ये सिमेट्रिक है, सिंपल। तो इसमें रट्टा मारने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो ये वाला चेक करते हैं, ये बी ट्रांसपोज ए बी, यही सबसे भयंकर लग रहा है, तो इसको अगर मैं चेक करूं तो इसका ट्रांसपोज निकालो, इसका ट्रांसपोज निकालेंगे तो बी ट्रांसपोज ए बी और इस पूरे का ट्रांसपोज। अब इसमें प्रॉपर्टी कौन सी होती है, इसमें प्रॉपर्टी होती है रिवर्सल प्रॉपर्टी। तो सबसे पहले इसका ट्रांसपोज आएगा ना लास्ट वाले का, तो पहले बी का ट्रांसपोज आएगा, फिर ए का ट्रांसपोज आएगा और फिर बी ट्रांसपोज का ट्रांसपोज आएगा। अब ये बन गया बी ट्रांसपोज। अच्छा, ए ट्रांसपोज को हम क्या लिख सकते हैं, विच इज गिवन, तो ए ट्रांसपोज को आप लिख दो ए, ठीक है, ए ट्रांसपोज को ए लिख दो और ये बन गया बी, तो ये वापस क्या आ गया, वापस एक्स आ गया। देखो आपने यहां से स्टार्ट किया था बी ट्रांसपोज ए बी, तो ये वापस वही आ गया ना, बी ट्रांसपोज ए बी, वापस एक्स आ गया। अगर वापस एक्स आ गया तो सिमेट्रिक है, वापस अगर माइनस एक्स आएगा तो स्क्यू सिमेट्रिक है, या तो एक्स आएगा या माइनस एक्स आएगा। ये सब कुछ आप चेक कर सकते हो, रट्टा मारने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। जैसे अगर कोई आपसे पूछेगा ये के इंटू ए, तो के इंटू ए भी आप चेक कर सकते हो ना, इसका ट्रांसपोज, तो के इंटू ए का ट्रांसपोज। अब ये प्रॉपर्टी होती है कि के बाहर निकल जाएगा, तो के इंटू ए का ट्रांसपोज, और ए का ट्रांसपोज क्या है, ए का ट्रांसपोज ए है, तो वापस एक्स आ गया, दिखा कि नहीं, वापस आ गया के इंटू ए, तो वापस आ गया एक्स, सिंपल। तो रट्टा मारने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, आप बस ट्रांसपोज ले लो, उसको एक्स मान लो और ट्रांसपोज लेके चेक कर लिया करो, आपको पता चल जाएगा कि हाँ है ना। सिमिलरली आप बाकी सारे भी चेक कर सकते हो, है ना। ए इनवर्स अभी पढ़ा नहीं है बट वो भी आप बाद में चेक कर सकते हो, ए की पावर एन वो सारे चेक कर सकते हो आप, ये सारे के सारे क्या आएंगे, सिमेट्रिक ही आएंगे, ठीक है। अब चलते हैं सेकेंड प्रॉपर्टी पे। सेकेंड प्रॉपर्टी क्या कहती है, सेकेंड में है कि if A is skew symmetric, मतलब बेसिकली यहां पे आपको गिवन क्या है, यहां पे आपका जो गिवन है वो ये है कि A transpose is equal to minus A, ठीक है। If A is skew symmetric, तो फिर आपको ये प्रूव करना है कि ये सिमेट्रिक होगा, ये स्क्यू सिमेट्रिक होगा, ये स्क्यू सिमेट्रिक होगा और ये वाला जो है ये भी स्क्यू सिमेट्रिक होगा। अगेन ये सारे आप डिराइव कर सकते हो, इनमें से कोई एक आधा दो कर लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये वाला कर देते हैं और ये वाला कर देते हैं, बी और डी कर लेते हैं, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल आप इसको एक्स ले लो, इसको आप ले लो एक्स, ए की पावर टू एन प्लस वन को, इसको यहां पे कर देते हैं एक्चुअली, ठीक है। X is equal to A की power two n plus one. अब इसका ट्रांसपोज निकालो, ठीक है। तो एक्स का ट्रांसपोज, तो एक्स का ट्रांसपोज क्या आ जाएगा, ए की power two n plus one, इस पूरे का ट्रांसपोज। अच्छा, अब एक प्रॉपर्टी ये होती है कि अगर पावर और ट्रांसपोज है, आप इन दोनों को इंटरचेंज कर सकते हो, मतलब पहले ट्रांसपोज ले लो फिर पावर ले लो, तो ये भी एक प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो पहले ट्रांसपोज ले लो और फिर पावर ले लो, तो ये प्रॉपर्टी लगा दो आप, ये नोट कर लो अगर किसी को करना है तो। ये भी एक प्रॉपर्टी है कि अगर आपके पास है ए की पावर एन का ट्रांसपोज, तो आप कर सकते हो ए ट्रांसपोज की पावर एन, मतलब पहले पावर करो या पहले ट्रांसपोज करो, उससे कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ेगा।
है ना, पहले ट्रांसपोज करो या पहले पावर करो। बेसिकली ये भी तो वही लिखा हुआ है ना, ए की पावर एन का मतलब A into A into A ऐसा एन नंबर ऑफ टाइम्स, और इसका ट्रांसपोज। तो इसमें कौन सी प्रॉपर्टी लगेगी, इसमें रिवर्सल प्रॉपर्टी लग जाएगी। ये बेसिकली वही तो है ना, A into A into A ऐसा एन नंबर ऑफ टाइम्स। अब रिवर्सल प्रॉपर्टी लगाओगे तो सबसे पहले इसका ट्रांसपोज आएगा, तो ए का ट्रांसपोज, फिर पिछले वाले का तो ए का ट्रांसपोज, फिर ए का ट्रांसपोज, फिर सबसे फर्स्ट वाले का ट्रांसपोज। ऑर्डर रिवर्स कर दो बस, ऑर्डर को रिवर्स करोगे तो ये वही तो आ रहा है ना, ए ट्रांसपोज की पावर एन, अल्टीमेटली यही आएगा, ठीक है। तो ये भी एक प्रॉपर्टी है, इसको आप यूज कर सकते हो। तो पहले ट्रांसपोज करो या पहले पावर करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो बस आप अब आप यहाँ पे ए ट्रांसपोज का वैल्यू पुट कर दो। क्वेश्चन में क्या गिवन है, A transpose is given minus A, तो माइनस ए की पावर ऑड है तो माइनस बाहर निकलेगा, ठीक है, माइनस बाहर निकलेगा तो ये बन गया, तो ये अल्टीमेटली माइनस एक्स आ गया। अगर माइनस एक्स आ गया तो स्क्यू सिमेट्रिक है। हम का ना स्टार्ट हमने किया था यहां से, उसका नेगेटिव आ गया तो स्क्यू सिमेट्रिक है। यस और नो, चमक गया होगा मेरे ख्याल से। तो ये स्क्यू सिमेट्रिक आएगा, बिल्कुल सही लिखा हुआ है। इसको भी आप निकाल सकते हो सिमिलरली, तो ये सारे निकाल सकते हो, ठीक है ना। मेरे ख्याल से अब एक आइडिया आपको लग गया होगा। अगर हम सब कुछ नहीं भी निकालेंगे तो भी आप कर लोगे। B into B transpose into A into B, ठीक है, इसका ट्रांसपोज लेना जरा, तो B transpose into A into B, इस पूरे का ट्रांसपोज। तो यहाँ पे सबसे पहले इसका ट्रांसपोज आएगा, बी का ट्रांसपोज, फिर ए का ट्रांसपोज और फिर बी ट्रांसपोज का ट्रांसपोज, ठीक है। तो ये बन जाएगा बी ट्रांसपोज, इसका वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है माइनस ए, ठीक है, A transpose is minus A क्योंकि क्वेश्चन में बोला है स्क्यू सिमेट्रिक है, ठीक है। और ये आपका आ गया बी, तो अल्टीमेटली माइनस आ रहा है ना, माइनस बाहर निकाल लो, बी ट्रांसपोज ए बी, तो ये आपका बन गया माइनस एक्स, और माइनस एक्स बन रहा है तो इसका भी आंसर आएगा स्क्यू सिमेट्रिक। अरे चमका, तो ये भी स्क्यू सिमेट्रिक आएगा। यस और नो, चमक गया होगा मेरे ख्याल से, फाइन, यस। और आगे बढ़ते हैं, प्रॉपर्टी नंबर थ्री, अगेन रट्टा मारने की जरूरत नहीं है। इसमें आपको बोला है कि ए और बी दोनों सिमेट्रिक है, तो ए और बी दोनों अगर सिमेट्रिक है, इसका मतलब क्वेश्चन में गिवन क्या है, क्वेश्चन में गिवन ये है कि A transpose will be equal to A, ये सिमेट्रिक है, और जो बी वाला है वो भी सिमेट्रिक है, तो B transpose equal to B, ये दोनों ही गिवन है आपको। अब आप इनमें से कौन सा डिराइव करना चाहते हो बताओ। जैसे ये कर लेते हैं एक, तो ये आप चेक करो A B plus B A क्या होगा, सिमेट्रिक होगा कि स्क्यू सिमेट्रिक होगा, चेक करना। A B plus B A, okay, इसको आप बोल दो एक्स। अब इसका ट्रांसपोज निकालो, ऑटोमेटिकली खुद ही पता चल जाएगा कि ये सिमेट्रिक होगा कि स्क्यू सिमेट्रिक होगा, है ना। इसका ट्रांसपोज, तो ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी क्या होती है कि ये दोनों के माथे पे लग जाएगा, है ना, ए बी के माथे पे और बी ए के ऊपर, ठीक है, इसका ट्रांसपोज। अब आप लगा दो रिवर्सल प्रॉपर्टी, रिवर्सल प्रॉपर्टी तो ये बन जाएगा B transpose into A transpose और यहाँ पे आ जाएगा A transpose into B transpose. अरे चमक गया ना, और बी ट्रांसपोज का वैल्यू बी है, बी ट्रांसपोज का वैल्यू बी है और ए ट्रांसपोज का वैल्यू ए है, तो ये आ गया। और अगर ये आ गया तो ये वापस वही आ गया ना, ए बी प्लस बी है, ए बी प्लस बी है, तो वापस एक्स आ गया, तो ये क्या होगा, सिमेट्रिक होगा, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो कर लोगे यस और नो, ये चमक गया होगा तो आप इस तरह से सब कुछ ये निकाल सकते हो, ये जो भी गिवन है वो सारी चीजें आप आराम आराम से एक एक करके डिराइव कर सकते हो, ठीक है। यस और नो, ये क्लियर है सबको, कर लोगे? आगे बढ़े, प्रॉपर्टी नंबर फोर देख लो एक बार। प्रॉपर्टी नंबर फोर है कि अगर दोनों स्क्यू सिमेट्रिक है, अगर दोनों स्क्यू सिमेट्रिक है तो क्या होगा, मतलब अगेन गिवन क्या आपको, आपको यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन है कि A transpose will be equal to minus है ना, क्योंकि स्क्यू सिमेट्रिक है, और ये भी स्क्यू सिमेट्रिक है तो इसमें भी माइनस आएगा। और अब आप इनमें से कौन सा डिराइव करना चाहते हो, जैसे फॉर एग्जांपल ये वाला ही कर लो, A B minus B A वाला कर लो, ओके। तो A B minus B A को आप एक्स लो, इसको चेक करो ये सिमेट्रिक आएगा कि स्क्यू सिमेट्रिक आएगा, इसको चेक करना जरा। तो एक्स का ट्रांसपोज निकालेंगे तो A B minus B A whole transpose, तो ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी होती है कि दोनों के माथे पे लग जाएगा, ठीक है। तो ये आ गया, और अगर ये आ गया तो रिवर्सल प्रॉपर्टी लगा दो, रिवर्सल प्रॉपर्टी लगा दोगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। अब इसका वैल्यू है माइनस बी, और तो ये minus B into minus A, minus B into minus A तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा ना, तो बेसिकली ये बी इंटू ए और ये minus A into minus B, again minus minus plus हो जाएगा, तो ये ए बी आ गया। तो ये कितना है, यहाँ पे है A B minus B A और इधर है B A minus A B, तो माइनस एक्स आया ना, दिस इज माइनस एक्स, तो ये स्क्यू सिमेट्रिक होगा, स्क्यू सिमेट्रिक। अरे चमका, तो ये स्क्यू सिमेट्रिक आ जाएगा, सिंपल। यस और नो, ये चमक रहा है कि नहीं? एक मिनट, चैट बंद हो गई क्या? एक बार बताना, ये सबको समझ में आया? यहां तक किसी को कोई डाउट, यहां तक कोई आपत्ति विपत्ति संपत्ति, ठीक है, यहां तक अगर कोई दिक्कत है तो बोलो, इसका आंसर आ जाएगा आपका सिंपल, ठीक है ना। चमका, ओके चमका, यस, हाँ अभी चैट आ रहा है, ओके यस। तो यहां तक समझ में आ गया, ठीक है फाइन, यहां तक समझ में आ गया। तो अब आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चंस करते हैं। जेई एडवांस का क्वेश्चन ट्राई करो। चलो ये क्वेश्चन आया था जेई एडवांस 2011 में, बहुत ही चिंदी क्वेश्चन है, इसका आंसर फटाफट बता दो। देखो सबसे पहले तो आपको क्वेश्चन में क्या बोला है, सबसे बोला है कि A and B are symmetric है, वो अगर सिमेट्रिक है तो A transpose will be equal to A, ये गिवन है आपको, और B transpose equal to B, ये भी गिवन है, ठीक है। तो ये आपको क्वेश्चन में गिवन है, गिवन इंफॉर्मेशन है।
अब गिवन इंफॉर्मेशन है तो स्टेटमेंट वन में क्या कह रहा है, अच्छा और ऑर्डर थ्री भी गिवन है, ठीक है, खैर ऑर्डर से मतलब नहीं है बट फिर भी वो गिवन है। अच्छा यहाँ पे स्टेटमेंट वन ये कहता है कि A into B into A और ये भी है A into B into A, बस ब्रैकेट चेंज कर दिया। तो प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी ना कि यहाँ पे एसोसिएटिव होता है, तो आप A into B into A ऐसे लिखो, A into B into A, और इधर भी है A into B into A, और इधर भी आप लिख लो A into B into A। मतलब ब्रैकेट आप इस पे लगाओ, ब्रैकेट आप इस पे लगाओ या ब्रैकेट ना लगाओ, सब कुछ सेम ही होता है, ठीक है, यस और नो। ब्रैकेट आप पहले दोनों पे लगाओ या बाद में लगाओ या कहीं पे भी ना लगाओ, ये तीनों के तीनों सेम ही होते हैं, ठीक है। तो बेसिकली आपको ये चेक करना है कि ये जो A into B into A है वो सिमेट्रिक है कि स्क्यू सिमेट्रिक है। तो इसको आप x ले लो, अगर आप इसको x ले लोगे, अब आप निकालो x का ट्रांसपोज, तो ए बी ए का ट्रांसपोज, मतलब बेसिकली ये आ जाएगा, पहले इसका ट्रांसपोज रिवर्सल प्रॉपर्टी आएगा, फिर बी ट्रांसपोज, फिर ए ट्रांसपोज। अब क्वेश्चन में आपको गिवन है कि A transpose is equal to A और B transpose is equal to B, तो ये वापस x आ गया। अगर वापस x आ गया तो सिमेट्रिक होगा, ये वाला स्टेटमेंट तो सही है, है ना, पहला स्टेटमेंट सही है। ब्रैकेट इंपॉर्टेंट नहीं होता है क्योंकि एसोसिएटिव है। अब ब्रैकेट कहीं पे भी लगाओ या ना लगाओ, बात बराबर है, ठीक है, यस। अच्छा दूसरे स्टेटमेंट में बोल रहा है कि if A B is symmetric matrix, if the matrix multiplication of A and B is commutative. Okay, तो सेकंड स्टेटमेंट में ये कह रहा है कि ए बी सिमेट्रिक होगा, ए इंटू बी जो है, अच्छा ये आप चेक करो कि ए इंटू बी सिमेट्रिक होगा कि नहीं, पहले तो स्टेटमेंट सही है कि गलत है। तो एक्स को आप ले लो ए बी, अगर मैंने इसको ए इंटू बी ले लिया, अब इसका ट्रांसपोज निकालो तो ये आ जाएगा ए इंटू बी का ट्रांसपोज, तो ये बन जाएगा B transpose into A transpose, तो ये आ जाएगा बी इंटू ए ना, B transpose is equal to B और A transpose is equal to A, तो ये बी इंटू ए आ गया। तो ए इंटू बी इसमें वापस एक्स कब आएगा सोचो, है ना, ये वापस इक्वल टू एक्स कब बनेगा, ये वापस इक्वल टू एक्स तभी बनेगा ना when B A will be equal to A B. हमें अल्टीमेटली ए बी चाहिए वापस, तो ये स्टेटमेंट भी सही है ना, ए इंटू बी वो सिमेट्रिक तभी बनेगा if the matrix multiplication is commutative, if A B is equal to B A then only वापस वो एक्स आएगा, अगर वापस एक्स आएगा तभी वो सिमेट्रिक बन पाएगा। तो सेकंड वाला स्टेटमेंट भी सही है, इसका मतलब पहला स्टेटमेंट भी सही है, दूसरा स्टेटमेंट भी सही है, बट दोनों में कोई रिलेशन है क्या? ये है इसीलिए ये आ रहा है, या ये है इसीलिए ये आ रहा है, आपस में कोई रिलेशन है क्या? ऐसा कोई रिलेशन तो है नहीं। ये भी प्रॉपर्टी की वजह से आ रहा है, ये भी प्रॉपर्टी की वजह से आ रहा है, अगर ये नहीं आएगा तो भी ये आएगा और ये आएगा तो भी ये आएगा, तो कोई रिलेशन नहीं है, ठीक है। तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए।
Option A it is not the correct explanation. ठीक है, स्टेटमेंट वन एंड टू दोनों ही सही है, बट एक्सप्लेन नहीं कर पा रहे क्योंकि दोनों में हमने प्रॉपर्टीज यूज करी। ऐसा नहीं कि स्टेटमेंट टू करेक्ट होगा तभी वो करेक्ट होगा, या वो करेक्ट होगा तभी ये करेक्ट होगा, आपस में कोई रिलेशन नहीं है। In both we are just using properties. चमका, सिंपल क्वेश्चन है, ऐसे ट्रांसपोज वाले क्वेश्चंस कर लोगे ना, सिमेट्रिक और स्क्यू सिमेट्रिक वाले काफी क्वेश्चंस आते हैं। चलो ये क्वेश्चन ट्राई करो, ये है जेई एडवांस 2015 का और मल्टी करेक्ट, इसको ट्राई करना एक बार। ये कैसे करेंगे multi correct? X and Y are two arbitrary three cross three non zero skew symmetric है बेसिकली। ओके, तो एक्स और वाई स्क्यू सिमेट्रिक है, आपको क्वेश्चन में ये गिवन है, ठीक है, आपको क्वेश्चन में एक तो ये गिवन है कि X transpose will be equal to minus X और Y transpose will be equal to minus Y, ठीक है, तो ये इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। X and Y are two arbitrary three cross three non non zero skew symmetric matrices and Z is arbitrary three cross three non zero symmetric है वो बेसिकली, ठीक है, तो जो अपना Z है वो सिमेट्रिक है, तो Z का जो ट्रांसपोज होगा that will be, तो ये इंफॉर्मेशन क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है, this is given, this is given and this is also given, ये तीनों चीजें गिवन है। तो बस आपको इनमें से चेक करना है कि कौन कौन से स्क्यू सिमेट्रिक है ना, which of the following matrices are skew symmetric. तो एक एक करके चेक करो, ये मल्टी करेक्ट है तो सारे ऑप्शन चेक करने पड़ेंगे, सिंस ये मल्टी करेक्ट है आप एक एक ऑप्शन चेक करो। तो सबसे स्टार्ट करते हैं सबसे पहला वाला ऑप्शन। तो सबसे पहला ऑप्शन है वो यहाँ पे आप इसको कुछ बोल दो, एक इसको लेट से ए बोल देता हूं मैं, है ना, क्योंकि इसमें एक्स और वाई ऑलरेडी यूज कर रहे हैं। इस मैट्रिक्स को मैं ए बोल देता हूँ या पी बोल दो, आप कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है। इस मैट्रिक्स को आप बोल दो पी, तो ये पी मैट्रिक्स है, माइनस जेड की पावर फोर और वाई की पावर थ्री। अब इसका ट्रांसपोज निकालना, तो पी का निकालो ट्रांसपोज, वो आ जाएगा वाई क्यूब जेड की पावर फोर माइनस जेड की पावर फोर वाई क्यूब, और इस पूरे का ट्रांसपोज। अब ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी ये होती है कि दोनों के माथे पे लग जाएगा ना, तो वाई क्यूब जेड की पावर फोर, इस पूरे का ट्रांसपोज माइनस जेड की पावर फोर वाई क्यूब, इस पूरे का भी ट्रांसपोज, तो दोनों के माथे पे लग जाएगा, यस और नो। तो ये पहली प्रॉपर्टी हमने यूज कर ली। उसके बाद आप यूज करो रिवर्सल प्रॉपर्टी, ये लिखा हुआ है y into y into y into z into z into z into z, ये ऐसा लिखा हुआ है, इसका ट्रांसपोज है। और यहां पे लिखा हुआ है z into z into z, समझ गए ना मतलब बेसिकली, और y y y ये लिखा हुआ है, इसका ट्रांसपोज है। तो ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी क्या होती है, रिवर्स, ऑर्डर रिवर्स हो जाएगा। तो पहले z transpose आएगा, z transpose कितनी बार आएगा, z transpose z transpose z transpose z transpose, तो ये चार बार आएगा। Y transpose तीन बार आएगा, तो डायरेक्टली लिख दूं मैं मैं डायरेक्टली लिख देता हूँ, z transpose आएगा चार बार। ओके, तो आप सीधा ऐसे लिख दो z transpose ये आएगा चार बार और y transpose आएगा तीन बार, करेक्ट। यहाँ पे यहाँ पे y transpose आएगा तीन बार और उसके बाद z transpose आएगा चार बार। अब वैल्यू पुट कर दो, आपको ये इंफॉर्मेशन गिवन है। ओके, तो x transpose को माइनस एक्स, ये माइनस वाई और वो z, तो सब्सटीट्यूट कर दो बस। तो z transpose is z की पावर फोर, ये माइनस वाई की पावर थ्री, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा माइनस वाई की पावर थ्री और z की पावर फोर। तो अल्टीमेटली ये माइनस हो जाएगा, माइनस z की पावर फोर, y की पावर थ्री और ये प्लस हो जाएगा y cube और z की पावर फोर। तो ये वापस वही बन रहा है क्या, p बन रहा है, y cube z की पावर फोर, y cube z की पावर फोर और माइनस, हाँ तो वापस p बन गया ना। अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे जो है वो इधर है और जो ये माइनस वाला टर्म है वो ये है, तो ये वापस p आ गया। अगर ये वापस p आ गया मतलब ये सिमेट्रिक है, और अगर ये सिमेट्रिक है तो ये आंसर नहीं है, क्योंकि हमसे पूछा है स्क्यू सिमेट्रिक कौन कौन है इनमें से। तो क्या ये पहला वाला ऑप्शन आंसर में आएगा? पहला वाला तो नहीं है, वो तो सिमेट्रिक है, हमें बताना है स्क्यू सिमेट्रिक। ये तो पी आया ना वापस, कम का होगा मेरे ख्याल से। अब सिमिलरली सेकंड वाला ऑप्शन चेक करो आप, अगेन आप इसको बोल दो पी ना, अगर इसको पी बोल दिया, इसको आप बोल दो पी, पी का ट्रांसपोज निकालो, मतलब x की पावर 44, y की पावर 44 और इस पूरे का ट्रांसपोज। अगेन प्रॉपर्टी क्या होती है कि दोनों के ऊपर लग जाएगा, ठीक है, इसके ऊपर ट्रांसपोज लग जाएगा, इसके ऊपर भी ट्रांसपोज लग जाएगा, दोनों के ऊपर ट्रांसपोज लगा दो। फिर एक और प्रॉपर्टी होती है कि पहले ट्रांसपोज ले लो फिर पावर ले लो, ठीक है, और यहाँ पे भी पहले ट्रांसपोज ले लो और फिर पावर ले लो। अब x का ट्रांसपोज है माइनस एक्स, ठीक है, और y का ट्रांसपोज आपको गिवन है माइनस वाई, तो ये वापस क्या आ गया, ये आ गया x की पावर 44 प्लस y की पावर 44, तो ये वापस p आ गया। अगर वापस p आ गया मतलब ये भी आंसर नहीं है, तो ऑप्शन बी भी गलत है, ये भी गलत है, ये भी सिमेट्रिक है। ओके, तो ये भी सिमेट्रिक है। अब आप डी वाले को चेक करो पहले, तो इसको चेक करेंगे तो ये क्या आएगा, अगर आप इसको पी बोल दोगे तो पी का ट्रांसपोज निकालना जरा, तो वो आ जाएगा x की पावर 23 का ट्रांसपोज ना, और y की पावर 23 का ट्रांसपोज, चमक गया होगा मेरे ख्याल से। अब ये बन जाएगा x transpose की पावर 23, और अब तो मेरे ख्याल से फील आ गई होगी, आई कि नहीं? आ, इसमें भी ट्रांसपोज को अंदर कर दो, फिर ट्रांसपोज अंदर और पावर बाहर, फील आई? इसमें पावर ऑड है ना तो माइनस बाहर निकलेगा, तो माइनस पी आएगा, क्योंकि इसमें पावर ऑड है, तो माइनस एक्स की पावर 23 माइनस वाई की पावर 23, तो माइनस पी आएगा, तो ये आंसर होगा। ठीक है, एक और ऑप्शन है, इसको भी चेक करो, सी वाले को।
तो सी वाले को चेक करेंगे तो इसको भी फिर से आप बोल दो पी, है ना, ये पी है। अब पी का ट्रांसपोज ले लो, तो ट्रांसपोज ले लेंगे तो x की power four z cube minus z cube x की पावर फोर, इस पूरे का ट्रांसपोज। अब ट्रांसपोज की प्रॉपर्टी क्या होती है, दोनों में लग जाएगा, ठीक है, दोनों में लग जाएगा। तो एक काम करते हैं, इसको ऐसे भी लिख देता हूँ, ये x की पावर फोर है ना, मतलब basically x into x into x into x z z z, अरे चमका ना, इस पूरे का ट्रांसपोज आ जाएगा और फिर माइनस जेड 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 और x की पावर फोर, ये चार बार है, इसका ट्रांसपोज है। समझ गया, यही एडवांस का क्वेश्चन है बट काफी चिंदी है। तो z transpose आ जाएगा तीन बार, फिर ये आएगा x transpose आएगा चार बार, माइनस यहाँ पे पहले x आएगा, पहले x और फिर z, ठीक है। तो चमक गया होगा, x ट्रांसपोज आएगा चार बार, तो ये आंसर है कि नहीं, ये आंसर में होगा। अब इसको पुट कर दो, ये तो z है, ये माइनस एक्स है, ओके, इसकी पावर इवन है तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं वैसे, ओके, पावर इवन है ना तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Z का क्यूब, तो अल्टीमेटली ये आ रहा है z का क्यूब x की पावर फोर माइनस x की पावर फोर और z का क्यूब। अब ये वापस p है कि माइनस p है, चेक करना जरा। तो x की पावर फोर z cube, अच्छा नेगेटिव, तो माइनस p है ना ये, ठीक है, माइनस p है तो स्क्यू सिमेट्रिक है, यस और नो। तो चमक गया होगा, काफी चिंदी क्वेश्चन है, C and D is the answer, multi correct में ये आया था। कर लोगे इस तरह के क्वेश्चन, इस तरह के क्वेश्चन आते ही है। 2011 एडवांस में, 2000 ये 11 का क्वेश्चन है, ये 15 का क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन और भी काफी सारे हैं। यस और नो, चमक गया होगा मेरे ख्याल से। तो ये सिमेट्रिक स्क्यू सिमेट्रिक वाला, बस लॉजिक अगर आपको क्लियर है ना तो ये सारी प्रॉपर्टीज लगा के आप आराम से आंसर निकाल सकते हो, ठीक है। चलो अब और आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अगले टॉपिक के बारे में, which is types of matrices, ठीक है। टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स में अगेन बहुत सारे टाइप्स है जो आपको पढ़ने हैं। तो एक तो बेसिक डेफिनेशन आपको याद करनी है और फिर उसका जो एप्लीकेशन है क्वेश्चंस में वो आपको समझना है, ठीक है। तो पहले टाइप्स देख लेते हैं कौन कौन से टाइप है। तो टोटल पांच टाइप है। ये I think हमने एक बार याद भी किया था, तो याद करने का ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ, है ना। इसमें याद करने का एक ट्रिक होता है, वो ट्रिक आप याद कर लो। जैसे ऑर्थोगोनल तो आप वैसे ही याद कर सकते हो। ऑर्थोगोनल का मतलब क्या होता है, परपेंडिकुलर ना, स्ट्रेट लाइन में और इन सब में कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में हम पढ़ते हैं ऑर्थोगोनल। ऑर्थोगोनल मतलब परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर मतलब M one M two minus one. तो यहाँ पे एम वन एम टू नहीं है, यहाँ पे ए ए ट्रांसपोज और माइनस वन नहीं है, प्लस आई है, <laughs> ठीक है। तो वैसा ही वैसा कुछ है, ऐसा ही फील आ रही कि स्लोप को मल्टीप्लाई किया गया है ऑलमोस्ट, मतलब। तो ए इंटू ए ट्रांसपोज या फिर ए ट्रांसपोज इंटू ए करोगे तो आई आएगा, उसको बोलते हैं ऑर्थोगोनल। तो ये अल्टीमेटली बेसिक डेफिनेशंस आपको याद ही करने पड़ेंगे, ठीक है। जनरली जो कंफ्यूजन होता है वो इन दोनों में होता है, आइडेम्पोटेंट और इनवॉल्यूटरी, क्योंकि दोनों आई वाले हैं।
नीलपोटेंट में समझ में आ ही जाता है, नीलपोटेंट मतलब नील आएगा, कुछ नहीं आएगा, तो क्या आएगा, नल मैट्रिक्स आएगा। तो ए की power k equal to null matrix, तो नीलपोटेंट तो यहाँ पर नील आएगा। और पीरियोडिक में आपको अगेन पता है, पीरियोडिक मतलब जो रिपीट करे, तो यहाँ पे वापस उसका वैल्यू रिपीट कर जाएगा, वापस ए आ जाएगा। तो ए की पावर के प्लस वन करोगे तो वापस ए आ जाएगा, तो ये रिपीट करेगा, ठीक है। तो पीरियोडिक और इसको याद करना सिंपल है क्योंकि नाम से ही याद हो जाएगा। नीलपोटेंट मतलब नील, नल मैट्रिक्स आ जाएगा, और इधर पीरियोडिक मतलब जो रिपीट करे, तो एक पॉइंट के बाद वो रिपीट करेगा। तो अगर आप कुछ पावर करोगे ए की पावर के प्लस वन तो वो ए आ जाएगा वापस। यहाँ पे जो के होता है ना, ये वाला जो के है, इस के को हम बोलते हैं पीरियड, है ना, this is the period of that particular, है ना, period of that particular matrix. यहाँ पे जो के है इसको हम बोलते हैं इंडेक्स ऑफ निलपोटेंसी, इसको हम बोलते हैं index of nilpotency, okay, index of nilpotency. और बाकी इन दोनों को कैसे याद करेंगे, इसको हमने ऐसे याद किया था ना, इनवॉल्यूटरी में I N आता है तो इधर भी I N आएगा, है ना, इनवॉल्यूटरी तो I N और इसमें I D, okay, इसमें क्या है I D और इसमें क्या है I N, तो इसमें I N है तो उसमें भी I N आएगा। तो A square equal to I, और इसमें I D, I D मतलब क्या होता है, I D मतलब जैसे आपका आधार कार्ड, I D मतलब तुम्हारी खुद की एक I D होती है ना, जिसमें तुम अपनी खुद की फोटो देख सकते हो। तो खुद मतलब A square equal to A खुद, <laughs> ये उसका आधार कार्ड है, <laughs> ठीक है। तो वैसे याद कर लो, कैसे भी याद कर लो, बट याद कर लो, याद होना चाहिए, ठीक है। तो ये आईडी मतलब आइडेंटिकल, आईडी मतलब आइडेंटिकल, तो वापस वही आ जाएगा। और इसमें इसमें इनवॉल्यूटरी मतलब I N, तो बस इधर भी I N होगा, ठीक है। तो अब बेसिक डेफिनेशंस आप याद करो। पहला क्या है, orthogonal, A into A transpose equal to I, idempotent होता है A square equal to A. अच्छा, अगर A square equal to A होगा ना, तो इसकी जितनी भी हायर पावर होगी वो सारी भी, अगर आप ए क्यूब निकालोगे, ए की पावर फोर निकालोगे, ए की पावर फाइव निकालोगे, इन सबका वैल्यू भी कितना आएगा, इन सबका वैल्यू भी ए ही आएगा। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि आप ऐसे समझो, देखो जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो A square equal to A है, ठीक है, आइडेम्पोटेंट मान लेते हैं फॉर एग्जाम्पल। अगर कोई एक मैट्रिक्स है जिसमें A square equal to A है, अब मैं आपको बोलूंगा कि ए क्यूब निकालो, तो ए क्यूब आप कैसे निकालोगे, ऐसे ही निकालोगे ना, ए स्क्वायर इंटू ए। अब ए स्क्वायर का वैल्यू ए है तो ये वापस बन गया ए स्क्वायर, और ए स्क्वायर का वैल्यू वापस ए, तो ए क्यूब का भी वैल्यू क्या आएगा, ए क्यूब का भी वैल्यू ए ही आएगा। अगर मैं आपको बोलूंगा कि ए की पावर फोर निकालो, तो ए रेज टू फोर, उसमें आप करोगे ए इंटू ए क्यूब। अब ए क्यूब का वैल्यू ए है तो ये वापस बन गया ए स्क्वायर, और ए स्क्वायर का वैल्यू ए है। तो अगर कोई भी मैट्रिक्स है जो आइडेम्पोटेंट होता है ना, तो उसमें ए की पावर आप कुछ भी करो ए ही आएगा। A raise to anything will be A, understood. ये एन का वैल्यू टू थ्री फोर फाइव सिक्स कुछ भी ले लो, dot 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 dot, ठीक है, मतलब टू या टू से बड़ी पावर कोई भी करो है ना, टू या टू से बड़ी पावर, जैसे थ्री फोर फाइव, ए की पावर सिक्स, ए की पावर सेवन, ए की पावर ट्वेंटी ट्वेंटी टू, ए ही आएगा, <laughs> ठीक है। ए की पावर अगर आपसे पूछा जाएगा कि भाई टू जीरो टू टू, वो क्या आएगा, वो ए ही आएगा, चमक गया होगा मेरे ख्याल से। तो आइडेम्पोटेंट में कोई भी पावर करो it will be A. Similarly nilpotent, तो नीलपोटेंट का बेसिक डेफिनेशन समझो पहले तो। नीलपोटेंट का क्या होता है कि ए की power k equal to null matrix, मतलब बेसिकली इसमें ऐसा होता है कि आपको एक मैट्रिक्स मान लो गिवन है, ठीक है, मैट्रिक्स ए गिवन है, आपने ए स्क्वायर निकाला है ना, वो नल मैट्रिक्स नहीं आया। फिर आपने ए क्यूब निकाला, वो भी नल मैट्रिक्स नहीं आया। ए की पावर फोर निकाला, वो पहली बार नल मैट्रिक्स आ गया। तो जहां पे भी आपको पहली बार नल मैट्रिक्स मिलता है ना, उसी को हम बोलते हैं इंडेक्स ऑफ नीलपोटेंसी। तो यहाँ पे के का वैल्यू एक्चुअली फोर है, ठीक है। तो ये आपको प्रोसेस फॉलो करना पड़ेगा। आप पहले ए स्क्वायर निकालो, नल मैट्रिक्स नहीं आया तो आगे बढ़ो, ए क्यूब निकालो, वो भी नल नहीं आया। तो जब तक आपका नल मैट्रिक्स नहीं आएगा ना तब तक आप करते जाओ। मान लो कि यहाँ पे ए की पावर फोर पे वो नल मैट्रिक्स आ गया, अगर नल मैट्रिक्स आ गया तो इसमें इंडेक्स ऑफ नीलपोटेंसी हो जाएगा फोर, सिंपल एज that. और अगर ए की पावर फोर जीरो आ रहा है ना तो इसके बाद वाले भी सारे जीरो ही आ रहे होंगे। अगर आप निकालोगे ए की पावर फाइव, ए की पावर सिक्स, एक बार जीरो आ गया तो उसके बाद वाले सारे जीरो ही आते हैं, मतलब नल मैट्रिक्स ही आते हैं। ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए क्योंकि अगर कोई आपसे पूछेगा ए रेस टू फाइव तो वो होता है A into A raise to four. अब ए रेस टू फोर आपका क्या आया था, वो तो नल मैट्रिक्स था ना, तो मल्टीप्लाइड बाय नल मैट्रिक्स तो क्या आएगा, नल ही तो आएगा, चमका ना। सिमिलरली अगर आपसे कोई पूछेगा ए रेस टू सिक्स, तो ए रेस टू सिक्स को आप क्या लिखोगे, A into A raise to five. और अगर ये नल मैट्रिक्स है तो फिर से नल मैट्रिक्स ही आएगा ना, चमका होगा मेरे ख्याल से। तो नल मैट्रिक्स में भी ऐसा होता है, ये नीलपोटेंट में भी ऐसा होता है कि अगर एक बार आपका नल मैट्रिक्स आ गया तो उसके नीचे वाले सारे नल मैट्रिक्स ही आएंगे। और आइडेम्पोटेंट में भी ऐसा होता है कि एक बार आपका A square equal to A आ गया तो ए की पावर कुछ भी करो ए ही आएगा। इसमें नल मैट्रिक्स आ गया तो बाकी सारे नल मैट्रिक्स आ जाएंगे। उसमें अगर A square equal to A आ गया तो ए की पावर कुछ भी करो टू जीरो टू टू कर दो तो भी क्या आएगा आपका, ए ही आएगा। चमक गया ना, यस। तो ये दोनों में खास प्रॉपर्टी आप ध्यान रखना, बाकी सब सिंपल है, ठीक है। बाकी पीरियोडिक में कुछ नहीं है, रिपीट करेगा। यस, अब क्वेश्चंस भी करते हैं। क्वेश्चन जनरली इसमें ये वाला क्वेश्चन तो वर्ल्ड फेमस है, ये पता नहीं मतलब कितनी बार आ चुका है, बट अगेन फिर से आने के चांसेस भी है। ये जो कॉन्सेप्ट है ना, इसके ऊपर जेई वाले क्वेश्चन क्यों बनाते हैं, क्योंकि एक तो इसमें आपका matrices एंड डिटर्मिनेंट्स चेक हो जाएगा और दूसरा पीएनसी चेक हो जाएगा, है ना। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। इसमें बहुत अच्छी तरीके से इन्होंने matrices एंड डिटर्मिनेंट्स और पीएनसी को मिक्स करके मस्त क्वेश्चन बनता है, बहुत बेहतरीन क्वेश्चन बनता है, ठीक है। तो पीएनसी भी चेक हो जाएगा आपका और matrices एंड डिटर्मिनेंट्स भी चेक हो जाएगा। दो चैप्टर एक ही क्वेश्चन से चेक कर लेंगे। तो इसीलिए पहले कॉन्सेप्ट को समझो। कॉन्सेप्ट ये होता है कि अगर कोई भी एक जनरल मैट्रिक्स आप ले लो, तो लेट से ये जनरल मैट्रिक्स है।
अगर आप trace of A into A transpose निकालोगे ना, मतलब बेसिकली ए को मल्टीप्लाई कर दो ए ट्रांसपोज के साथ, यहाँ पे आपके पास है A one one, A one two, A one three, है ना, फिर A two one, two two, two three, ठीक है, फिर three one, three two, three three. मतलब बेसिकली अगर आप ये निकालोगे ना, ये ए है, इसको मल्टीप्लाई करो, है ना, ए को मल्टीप्लाई करो ए ट्रांसपोज के साथ, तो उसमें ऐसा आएगा A one one, A one, A one two, A one three, है ना, ट्रांसपोज ले लो, मतलब ये जो हॉरिजॉन्टल है वो वर्टिकल हो जाएगा। फिर A two one, A two two, A two three, ठीक है, और फिर A three one, three two, three three. अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करना जरा, तो इन दोनों को जब आप मल्टीप्लाई करोगे ना, आप सारे एलिमेंट्स मत निकालो, बस अपने को ट्रेस में इंटरेस्ट है। तो सिंस अपने को ट्रेस में इंटरेस्ट है तो आप ये वाला एलिमेंट बता दो, ये वाला बता दो और ये वाला बता दो, है ना, मतलब डायगोनल वाले निकाल लो आप, सारे निकालने की जरूरत नहीं है। तो अगर आप डायगोनल वाले निकालोगे ना तो क्या क्या आएंगे, देखो ये वाला जो एलिमेंट है ये A one one, one one मतलब फर्स्ट रो फर्स्ट कॉलम, तो फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करो, क्या आएगा, फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई करोगे तो ये आएगा ना ए वन वन का स्क्वायर प्लस ए वन टू का स्क्वायर, ये चमका, और ए वन थ्री का स्क्वायर, ये आएगा, यस और नो। सिमिलरली ये जो दूसरा एलिमेंट है ये टू टू, तो सेकेंड रो सेकेंड कॉलम, तो यहां से पकड़ो सेकेंड रो और सेकेंड कॉलम, तो सेकेंड रो सेकेंड कॉलम को पकड़ोगे तो बेसिकली यहां पे आ जाएगा ए टू वन का square plus A two two का स्क्वायर प्लस ए टू थ्री का स्क्वायर। सिमिलरली यहाँ पे क्या आ जाएगा, ए थ्री वन का स्क्वायर, ए थ्री टू का स्क्वायर और ए थ्री थ्री का स्क्वायर। तो इसका ट्रेस क्या आएगा अगर आप निकालोगे ट्रेस, ये है ए इंटू ए ट्रांसपोज, तो ए इंटू ए ट्रांसपोज का जो ट्रेस आएगा वो यही आएगा। मतलब बेसिकली सारे के सारे एलिमेंट्स आप ले लो, नौ के नौ, है ना, जितने भी एलिमेंट है वो सारे है। देखो A one one, one two, one three, two one, two two, two three, three one, three two, three, सारे आएंगे और सबका स्क्वायर करके ऐड कर दो। तो ये डायरेक्टली अब आप याद रखना, ये एग्जाम में ये सब करने की जरूरत पड़नी नहीं चाहिए। डायरेक्टली आपको पता होना चाहिए कि अगर कोई भी एक जनरल मैट्रिक्स है उसमें अगर हम निकालेंगे trace of A into A transpose, तो हर एक एलिमेंट को स्क्वायर करके ऐड कर दो, है ना, हर एक एलिमेंट को स्क्वायर करो और ऐड कर दो, जितने भी एलिमेंट है नौ के नौ एलिमेंट आप यहाँ पे लिख दो, स्क्वायर करके ऐड कर दो, तो आपका ट्रेस आ जाएगा। ये डायरेक्टली आप कॉन्सेप्ट ध्यान रखना। अब एग्जाम में क्या करेंगे, ट्रेस का वैल्यू आपको दे देंगे, तो फिर आपको परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन लगाना पड़ेगा कि हम किसका वैल्यू कितना ले ले ताकि वो जो रिक्वायर्ड समेशन है वो आ जाए, है ना। जैसे एक क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन से थोड़ी फील आएगी। तो ये क्वेश्चन स्टार्ट हुआ है 2017 में, पहली बार जेई एडवांस देता है, उसके बाद बार बार jee main वाले देते रहते हैं <laughs> ठीक है। तो पहली बार ये आया था 2017 में, वहां से ये सिलसिला स्टार्ट हुआ है। तो बेसिकली आपको क्या बोला है, पहले क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। How many three cross three matrices M with entry zero one two. तो ये जो ये जो एलिमेंट्स है वो होने चाहिए जीरो वन या टू। ये जो मैट्रिक्स है उसकी एंट्रीज क्या क्या हो सकती है, either it can be zero और it can be one और it can be two. Zero one two के अलावा आप कुछ भी नहीं ले सकते। A one one, A one two, जितने भी एलिमेंट्स है सारे एलिमेंट्स की वैल्यू या तो आप जीरो लो या वन लो या टू लो, इसके अलावा कुछ नहीं ले सकते, ठीक है। अब आपको क्वेश्चन में बोला है कि sum of the diagonal entries of M transpose into M is five. तो ये एम ट्रांसपोज इनटू एम, इसमें आपको डायरेक्टली आपको याद है कि भाई हाँ, अगर मैं sum of sum of the diagonal entries मतलब ट्रेस, अगर मैं ट्रेस निकालूंगा तो यही आएगा। और ये क्वेश्चन में गिवन है फाइव, इसका वैल्यू हो जाना चाहिए फाइव। तो अब अगेन आप यहाँ पे परमुटेशन कॉम्बिनेशन लगा के बताओ कि कौन कौन से केसेस पॉसिबल है, इसका वैल्यू हम फाइव किस तरह से कर सकते हैं, है ना, कौन कौन सी पॉसिबिलिटीज है बताओ, कौन कौन सी पॉसिबिलिटी है। तो एक पॉसिबिलिटी तो ये है क्योंकि आपके जो एलिमेंट्स है वो जीरो वन टू में से ही कुछ ना कुछ हो सकता है। तो एक पॉसिबिलिटी तो ये है कि इनमें से जो कोई भी पांच है ना, कोई भी पांच एलिमेंट को आप ले लो वन, जैसे मान लो मैंने ये स्टार्टिंग वाले पांच को इन, इन कोई भी पांच ले लो, मतलब किसी भी पांच को वन ले लो और बाकी सबको जीरो ले लो, तो अल्टीमेटली समेशन फाइव आएगा। एक केस तो ये पॉसिबल है, ये कितने लोगों को समझ में आया? ये पहला केस, ये क्लियर हुआ कि नहीं? पहला केस क्या है, मैंने क्या बोला कि टोटल नौ एलिमेंट है, नौ में से किसी भी पांच को ले लो वन और जो रिमेनिंग चार है उसको ले लो जीरो। तो ये one plus one plus one plus one, इन सबको स्क्वायर करके ऐड करो, स्क्वायर करके ऐड करोगे तो फाइव ही आएगा। तो एक केस तो ये पॉसिबल है, इसके अलावा और कोई केस पॉसिबल है क्या? इसके अलावा और कोई केस पॉसिबल है क्या? इसके अलावा ये भी कर सकते हो, किसी एक एलिमेंट को आप ले लो टू, तो टू का स्क्वायर हो जाएगा फोर, ओके फोर हो गया तो बस एक और चाहिए वन, है ना, तो ये फोर प्लस वन स्क्वायर करना आपको, ये ए वन वन का वैल्यू है, ए वन वन का वैल्यू है टू, तो टू का square four, four plus one five हो गया, ये फाइव हो गया तो बाकी सबको जीरो कर दो आप। तो एक ये भी पॉसिबिलिटी है, ठीक है, मतलब किसी भी एक को आप ले लो टू, जरूरी नहीं है कि आप ए वन वन को ही टू लोगे, किसी भी एक को आप टू ले लो। तो बेसिकली वो अरेंजमेंट हम बाद में करेंगे, अभी के लिए तो बस मैंने इसके नीचे टू लिख दिया, बट ये जो टू है वो इधर भी तो हो सकता है, ऐसा भी हो सकता है कि टू इधर है और वन इधर है, ऐसा भी हो सकता है कि टू इधर है और वन इधर है। तो अरेंजमेंट हम बाद में करते हैं। अब आप अरेंजमेंट करिए तो इसके अलावा और कोई केस पॉसिबल है क्या? इसके अलावा और कोई केस पॉसिबल नहीं है, दो ही आएंगे, या तो आप ले लो वन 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 वन, पांच बार वन और चार बार जीरो, या फिर टू वन और बाकी सारे जीरो, बस ये दो ही केस आएंगे, इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। समझ गया? तो बस अब इनको अरेंज कर दो, क्योंकि जरूरी नहीं है ना कि इन इन्हीं पांचों का वैल्यू वन हो, ऐसा भी हो सकता है लास्ट वाले जो पांच है उनका वैल्यू वन है, या ऐसा भी हो सकता है कि इसका वैल्यू वन है, इसका वैल्यू वन है, इसका वैल्यू वन है, इसका वन है और लास्ट वाले का वन है। तो किसी का भी वैल्यू वन हो सकता है, किसी का भी जीरो हो सकता है, तो इसीलिए अरेंज कर दो बस। तो इनको अरेंज करने के कितने तरीके?
ये टोटल कितना है, टोटल नाइन है ना, तो नाइन फैक्टोरियल, और आइडेंटिकल कितने हैं, तो ये पांचों के पांचों आइडेंटिकल है, तो जो भी आइडेंटिकल होता है उससे डिवाइड करना पड़ता है, और ये चारों आइडेंटिकल है, अगर ये चारों आइडेंटिकल है तो इससे डिवाइड करो तो डिवाइडेड बाय फोर फैक्टोरियल आ जाएगा। और सिमिलरली यहाँ पे भी टोटल तो नाइन फैक्टोरियल है, बट आइडेंटिकल कितना है, तो आइडेंटिकल है सात, तो नीचे आ जाएगा सेवन फैक्टोरियल, ठीक है। तो इनको अरेंज कर दिया, इनको अरेंज कर दिया, फाइनली ऐड कर दो तो आपका यहाँ पे फाइनल आंसर आ जाएगा। तो कितना आ रहा है ये, ऑप्शन डी आ रहा है। ओके, ऑप्शन डी आ रहा है कि एक बार चेक करना, 198, ये 198 आ रहा है क्या? आई थिंक किसका आंसर आया डी, रोहित का है, है ना, अग्रिम का भी आया है, तो डी आ रहा है कि एक बार चेक कर लो, कैलकुलेशन आप कर लोगे ना, बट कॉन्सेप्ट समझ में आया। तो हमेशा इस तरह के क्वेश्चन आने के चांसेस है, और अभी इस तरह के क्वेश्चन मेन में आने के चांसेस है। ये तो एडवांस में तो आ गया, अब आएगा तो मेन में भी आ सकता है। तो इस तरह का क्वेश्चन बस वो फाइव की जगह चेंज कर देंगे, कुछ फाइव की जगह कुछ नया नंबर दे देंगे, तो बस आपको केसेस बनाने पड़ेंगे। और एक्चुअली क्वेश्चन रिपीट हुआ भी है, ये सेवनटीन का है ना, ये देखो jee main 2021, <laughs> ठीक है, jee main 2021 वालों ने एग्जैक्ट सेम क्वेश्चन है, यहाँ पे भी बोला है कि एंट्रीज आर जीरो वन टू और sum of the diagonal elements of M transpose into M is seven, तो बस यहाँ पे सेवन है, इतना ही डिफरेंस, वहां पे फाइव था, यहाँ पे सेवन कर दिया, that is the only difference. तो ये बताओ, चलो यहाँ पे भी ऐसा आ जाएगा ना, ए वन वन का स्क्वायर, ए वन टू का स्क्वायर, ए वन थ्री का स्क्वायर, ए टू वन का स्क्वायर, ए टू टू का स्क्वायर, बेसिकली ये आएगा sum of the diagonal elements, ठीक है। तो वो आपको डायरेक्टली याद होना चाहिए, थ्री वन का स्क्वायर, थ्री टू का स्क्वायर और थ्री थ्री का स्क्वायर, और ये हम चाहते हैं कि कितना सेवन हो जाए, है ना, this is seven, seven given है, तो सेवन कैसे कैसे बनेगा, और जो भी आपके एंट्रीज है वो जीरो वन या टू, उसके बाहर कुछ भी नहीं ले सकते आप। तो एक केस तो ये पॉसिबल है कि आप सात बार वन ले लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, और इन दोनों को जीरो ले लो, ठीक है। तो one square plus one square plus one square ऐसा सात बार है, और फिर दो बार जीरो, तो एक तो ये पॉसिबिलिटी है। इसके अलावा, इसके अलावा मान लो मैंने इसको टू ले लिया, है ना, ए वन वन को टू ले लिया, किसी भी एक को टू ले लो, मतलब अगर इसको टू ले लिया तो टू का स्क्वायर फोर हो गया, अगर फोर हो गया तो फाइव सिक्स और सेवन, और बाकी सबको जीरो कर दो। एक पॉसिबिलिटी ये भी है। और कोई पॉसिबिलिटी है क्या? अगर मैं इसको टू ले लूँ और इसको भी टू ले लूँ तो, तो फोर और फोर, अच्छा वो तो एक्सीड कर जाएगा ना, फोर और फोर तो एट हो गया, तो बस ये दो ही आएंगे फिर से, है ना, तो बस दो ही केस आएंगे, इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है, आइदर फर्स्ट केस या सेकंड केस। अब अरेंज कर दो, अरेंज करना काफी सिंपल है। अरेंज करने के लिए क्या करते हैं, नाइन फैक्टोरियल, कौन कौन सा आइडेंटिकल है, तो ये सात और दो ना, ये सातों आइडेंटिकल है, देखो ये सारे आइडेंटिकल है और ये दोनों आइडेंटिकल है, तो सात फैक्टोरियल और यहाँ पे टू फैक्टोरियल भी आएगा। और सिमिलरली इसको अरेंज करना है तो नाइन फैक्टोरियल डिवाइडेड बाई, ये कितनी बार है, ये तो पांच बार है और ये तीन बार है, तो पांच और तीन आ जाएगा इसमें, ठीक है। ये तीन बार रिपीट हो रहा है, पांच बार रिपीट हो रहा है, इसको ऐड कर दो, इसको ऐड करेंगे तो कितना आ रहा है, सिक्स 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 आ रहा है, और सबका अलग अलग आ रहा है, किसी का फाइव फोर्टी आ रहा है, किसी का फोर ट्वेंटी एट आ रहा है, किसी का आर्यन कह रहा है टू टू वन, नहीं टू टू वन नहीं हो, हो सकता ना, क्योंकि ये अगर आपने टू ले लिया, इसको भी टू ले लिया, तो टू का स्क्वायर टू का स्क्वायर, तो वो तो ऑलरेडी एट पहुंच गया ना, फोर प्लस फोर, ये ए वन वन का वैल्यू है टू, तो इसका स्क्वायर करोगे तो फोर बन जाएगा ना, फोर प्लस फोर वो तो एट हो गया, सेवन कैसे आएगा, फाइव फोर्टी आ रहा है मैक्सिमम लोगों का, फाइव फोर्टी आ रहा है, तो यही होना चाहिए, फाइव फोर्टी is the answer, ठीक है, five forty will be the final answer for this question. वो कैलकुलेशन आप कर लेना, बट कॉन्सेप्ट कितने लोगों को समझ में आया? Yes, finally five forty will be the answer. Yes ना, तो इस तरह के क्वेश्चन अगेन बार बार रिपीट होते हैं, आजकल का ट्रेंडिंग टॉपिक है जो कि बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। तो डेफिनेटली ये क्वेश्चन आप ध्यान में रखना, ऐसे क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस भी कर लो, वो सेवन का एट करके देख लो, वो नंबर चेंज करके देख लो, कल को हो सकता है वो दे देंगे जीरो वन टू थ्री, कि आप थ्री को भी यूज कर लो और टोटल आप बनाओ ट्वेंटी वन का, ठीक है। तो कुछ भी वो ऐसा खेल सकते हैं, या कल को दे देंगे कि आप माइनस वन जीरो वन को यूज करो और टोटल बनाओ, मान लो सेवन का ही बनाओ, है ना, या बोल देंगे जीरो वन टू थ्री फोर इन सबको यूज करो और टोटल बनाओ मान लो ट्वेंटी का, है ना, ट्वेंटी का टोटल बनाओ। तो अलग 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 कुछ ना कुछ, है ना, इस तरह, बट बहुत ज्यादा केसेस नहीं होंगे। जो भी आपका क्वेश्चन आएगा मैक्सिमम से मैक्सिमम तीन से चार केस बन रहे होंगे, उससे ज्यादा केस नहीं बनेंगे, तीन केस ही बनेंगे, क्योंकि एक तो इसमें matrices भी है, पीएनसी भी है, चार चार केस भी बनाओगे, कैलकुलेशन भी करवाओगे, तो मतलब इतना सब कुछ थोड़ी ना होता है, <laughs> ठीक है, वो थोड़ा लेबरस हो जाएगा। तो इसीलिए अगर क्वेश्चन बनाएंगे तो वो इस तरह से बनाएंगे कि मैक्सिमम दो से तीन केस, उससे ज़्यादा नहीं आ रहे होंगे, दो से तीन केस बन रहे होंगे आपके। वो क्वेश्चन एडजस्ट ही इस तरह से करेंगे। हमने जो भी क्वेश्चन करे दोनों में दो दो केस ही है, तो अब अब फ्यूचर में हो सकता है तीन केस आ जाए, उससे ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं आएगा, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं डिटर्मिनेंट। अच्छा, डिटर्मिनेंट थोड़ा सा आपको बेसिक्स पता होना चाहिए, है ना, तो अगर आपको पता है तो बहुत बढ़िया, फटाफट एक बार देख लेते हैं। अगर नहीं पता है तो जो अगला टॉपिक अपने को पढ़ना है which is adjoint और इनवर्स, उसके लिए बेसिक्स आपको पता होना चाहिए। तो नहीं पता है तो मैं एक बार फटाफट बता देता हूँ, बाकी डिटेल में हम नहीं करेंगे, ठीक है। डिटर्मिनेंट का डिटेल्ड वन शॉट में बनाऊंगा, बट ये केवल बेसिक्स है। आज के वन शॉट में हमारा फोकस होगा matrices पे। डिटर्मिनेंट का जितना बेसिक्स रिक्वायर्ड है वो मैं आपको पढ़ा देता हूँ, ठीक है। तो डिटर्मिनेंट का बेसिक बेसिक आप यहाँ पर देख लो। सबसे पहले डिटर्मिनेंट जब भी होता है तो वो हमेशा स्क्वायर होता है, डिटर्मिनेंट इज ऑलवेज स्क्वायर. उसमें ऐसा नहीं हो सकता कि डिटर्मिनेंट का ऑर्डर है three cross four, three cross four का कोई डिटर्मिनेंट दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करता है। थ्री क्रॉस थ्री का होगा या फोर क्रॉस फोर का होगा। तो डिटर्मिनेंट जो भी होता है ना वो हमेशा स्क्वायर होता है, रेक्टेंगल नहीं होते। अंडरस्टूड? यस। तो ये जैसे थ्री क्रॉस थ्री का एक डिटर्मिनेंट है, अब एक टर्म हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं जिसको बोलते हैं माइनर। तो माइनर को हम रिप्रेजेंट करते हैं कैपिटल एम से, और जैसे आप किसी भी एलिमेंट का माइनर निकाल सकते हो। फॉर एग्जाम्पल अगर आपसे पूछा जाएगा एम टू वन, तो आप ये वाला जिसमें टू वन प्रेजेंट है ना, जिसमें टू वन प्रेजेंट है वो रो और वो कॉलम डिलीट कर दो, तो जो भी बचा बस उसको लिख दो। तो यहाँ पे A one two, A one three, ये बचा, ये बचा, ये बचा और ये बचा ना, तो इन सबको लिख दो बस, तो ये आपका माइनर आ जाएगा। ये चमक गया ना, माइनर कैसे निकालते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपसे कोई पूछेगा कि माइनर आप निकालो टू टू वाला, ठीक है, टू टू वाला मतलब जिसमें ए टू टू प्रेजेंट है उसको डिलीट कर दो, तो इसको डिलीट कर दो, इसको डिलीट कर दो, जिसमें ए टू टू प्रेजेंट है वो डिलीट है ना, रो भी और कॉलम भी, तो जो बचा वो लिख दो बस, A one one, A one three, A three one और ए थ्री थ्री, ठीक है, तो ये आपका माइनर आ गया। तो माइनर समझ गए, यस और नो। माइनर निकालने के लिए सिंपल आप जिस रो और जिस कॉलम का निकालना है उसको डिलीट कर दो। जैसे टू टू मतलब सेकेंड रो को डिलीट, सेकेंड कॉलम को डिलीट, तो बस आपका माइनर आ जाएगा। अब एक और टर्म होता है जिसको बोलते हैं कोफैक्टर। तो कोफैक्टर का सिंपल डेफिनेशन होता है माइनस वन की पावर आई प्लस जे, है ना। Cofactor C I J is minus one की power I plus J into M I J. मतलब बेसिकली अगर आपसे कोई पूछेगा कि आप मुझे बताओ कोफैक्टर वन टू, है ना, ये निकालो, तो कोफैक्टर वन टू क्या आएगा, वो आएगा माइनस वन की power one plus two, minus one की पावर वन प्लस टू और एम वन टू। तो एम वन टू निकालना तो आपको ऑलरेडी आता है ना, यहां से आप निकाल लोगे वन टू वाले को डिलीट करके, तो एम वन टू निकालना आपको ऑलरेडी आता है, बस ये माइनस वन की पावर थ्री मतलब नेगेटिव आ जाएगा, है ना। तो C one two will be minus M one two, ये अगर आपको निकालना आता है तो बस उसके आगे माइनस लगा दो। तो एक्चुअली कौन कौन से नेगेटिव आएंगे, अगर सी वन टू निकालोगे तो क्योंकि one plus two odd number है ना, माइनस वन की पावर ऑड, तो यहाँ पे नेगेटिव आएगा। तो कौन कौन से नेगेटिव आएंगे, यहाँ पे अगर आप निकालोगे तो वन प्लस वन टू, तो देखो ये पॉजिटिव आता है, यहाँ पे करोगे तो one plus two three three, तो मतलब ये ऑड है ना, तो ऑड है तो नेगेटिव आएगा। तो ये चार नेगेटिव आते हैं, बस आप ऐसे याद कर लो। को फैक्टर जो होता है ना वो इन चार एलिमेंट के नेगेटिव नेगेटिव आते हैं, बाकी सबके पॉजिटिव होते हैं, है ना। ये टू वन क्योंकि इसमें ऑड बनेगा, फिर थ्री टू, एक टू थ्री और एक वन टू, इसका को फैक्टर नेगेटिव आएगा। बाकी सब जैसे अगर आपसे कोई पूछेगा सी वन वन, तो C one one will be same as M one one, but अगर आपसे कोई पूछेगा सी टू वन तो that will be minus M two one, समझ गया ना, उसमें माइनस आएगा। तो केवल ये जो चार एलिमेंट होते हैं इनके कोफैक्टर नेगेटिव होते हैं, यस और नो। ये चार एलिमेंट है ना, ये बाहर वाले मतलब ये चार एलिमेंट जो है इनके कोफैक्टर नेगेटिव होते हैं। चमक गया होगा मेरे ख्याल से। और आगे बढ़ते हैं, अब डिटर्मिनेंट का वैल्यू कैसे निकालते हैं, ये कितने, ये तो आता ही होगा मेरे ख्याल से। डिटर्मिनेंट का वैल्यू थ्री क्रॉस थ्री अगर है, वैसे तो इसके और भी बहुत सारे मेथड्स होते हैं जो कि हम डिटर्मिनेंट में डिस्कस करेंगे, बट अभी के लिए तो जो सिंपलेस्ट मेथड है वो बता दो। अगर मुझे इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू निकालना है तो एक बार बताना इसका वैल्यू कितना आएगा।
कोई बता सकता है क्या what will be the value of this determinant? एक बार निकालना, कैलकुलेट करना। ये काफी चिंदी है बट ये निकालना आपको आना चाहिए, तभी हम यहाँ से आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले एक बार आंसर बताओ, आता है? यस, हाँ तो बताओ कितना आंसर आएगा, अगर आता है तो आंसर बताओ ना। टू, और टू के साथ यहाँ पे आ जाएगा प्लस फोर आ जाएगा, ठीक है। फिर ये माइनस थ्री का प्लस थ्री कर लो आप, ओके, माइनस थ्री क्योंकि इसका कोफैक्टर नेगेटिव होता है ना, तो प्लस थ्री हो जाएगा। और ये डिलीट कर दो, ये डिलीट कर दो, तो टेन प्लस वन तो इलेवन आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। और फिर फाइनली यहाँ पे है प्लस वन, तो वहाँ पे कितना आ जाएगा एट, है ना। तो ये आपका आ गया एट, तो एट और eight sixteen, sixteen plus thirty three, ultimately ये आ रहा है फोर्टी नाइन आ रहा है क्या? यस और नो? फोर्टी नाइन आ जाएगा इसका डिटर्मिनेंट का वैल्यू। तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू निकालना अगर आपको आता है तो हम यहाँ से आगे बढ़ सकते हैं, क्योंकि उसका यूज आएगा, ठीक है। चलो अब फाइनली तो मैट्रिक्स में वापस आते हैं। एडजॉइंट ऑफ मैट्रिक्स, डिटर्मिनेंट का वैल्यू मतलब बेसिकली आपको निकालना आना चाहिए और बेसिक पता होना चाहिए कि कोफैक्टर और माइनर होता क्या है। तो माइनर कोफैक्टर अगर निकाल लोगे, डिटर्मिनेंट का वैल्यू अगर निकाल लोगे, तो आराम से ये सारी चीजें बहुत चिंदी है, ठीक है। एडजॉइंट क्या होता है? एडजॉइंट का डेफिनेशन समझो पहले तो। एडजॉइंट होता है कोफैक्टर का ट्रांसपोज। तो कोफैक्टर मैट्रिक्स निकालो, है ना। जैसे ये मैट्रिक्स आपका ए है, अगर ये ए मैट्रिक्स है तो सबसे पहले तो माइनर निकालो आप। माइनर तो आप सबका माइनर निकाल लोगे, इसके कॉरस्पॉन्डिंग एम वन वन, फिर एम वन टू, फिर एम वन थ्री, फिर M two one, M two two, है ना। ये सारे माइनर आपको निकालना पड़ेंगे। ये जितने भी नौ के नौ सारे के सारे माइनर निकाल के एक मैट्रिक्स में डाल दो। तो एक मैट्रिक्स में डाल दोगे तो ये माइनर का मैट्रिक्स बन गया बेसिकली, है ना। ये मैट्रिक्स आपको गिवन है, आपने हर एक माइनर को निकाल के इसमें पुट कर दिया, तो ये माइनर का मैट्रिक्स बन गया। अब माइनर का मैट्रिक्स बन गया तो अब आप कोफैक्टर का मैट्रिक्स बनाओ, कोफैक्टर ऑफ ए। तो कोफैक्टर में बेसिकली क्या होता है, कोफैक्टर में बस आपका C one one C two ये आ जाएगा ना, C one one, C one two, C one three, C two one, C, इन सब का वैल्यू भी आप निकाल सकते हो ना, C three one, C three two, C three three. अब इसका ट्रांसपोज ले लो, ये कोफैक्टर का मैट्रिक्स आ गया। और जो भी आपका कोफैक्टर का मैट्रिक्स आएगा उसका ट्रांसपोज ले लो, मतलब ये जो वर्टिकल है उसको हॉरिजॉन्टल कर दो, तो ये एडजॉइंट आ गया। ये चमका adjoint of A will be cofactor का ट्रांसपोज। इसका ट्रांसपोज ले लो, जो भी वर्टिकल है उसको हॉरिजॉन्टल कर दो। ये जो फर्स्ट कॉलम है वो फर्स्ट रो बन जाएगा, सेकंड कॉलम सेकंड रो बन जाएगा, थर्ड कॉलम थर्ड रो बन जाएगा। तो एडजॉइंट निकालने के लिए सिंपल आपको क्या करना है, माइनर निकालो, कोफैक्टर निकालो, कोफैक्टर आ गया तो ट्रांसपोज कर दो, ठीक है। एक एग्जांपल करते हैं, चलो जैसे फॉर एग्जांपल इसका एडजॉइंट निकालना है, इसका एडजॉइंट निकालना तो कैसे निकालेंगे, We want to find out the adjoint of this matrix. तो सबसे पहले तो सारे माइनर निकालने पड़ेंगे, पहले आप सारे माइनर निकालो। चलो ये थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग है बट आपको प्रोसेस पता होना चाहिए, ठीक है, कैसे निकालते हैं। तो माइनर निकालना, इसके कॉरस्पॉन्डिंग माइनर, तो इसको और इसको डिलीट करोगे तो कितना आएगा, ये आएगा टू आएगा केवल, ठीक है। फिर अगले वाला, अगला वाला कि कितना आएगा, इसको और इसको डिलीट कर दो, माइनस टू आ रहा है यहाँ पे, ठीक है। फिर इसको और इसको डिलीट कर दो तो यहाँ पे बेसिकली आपका आ रहा है फोर प्लस टू, तो सिक्स आ रहे हैं, यस और नो। ये चेक करते जाना, इसको और इसको डिलीट करेंगे माइनस वन और प्लस टू, तो ये वन आ गया, ठीक है। फिर इसको और इसको डिलीट करेंगे तो माइनस थ्री और प्लस वन, तो माइनस टू आ रहे। फिर इसको और इसको डिलीट करेंगे तो सिक्स माइनस वन, तो फाइव आ जाएगा। फिर इसको और इसको डिलीट कर देंगे तो बेसिकली माइनस टू आ रहा है। इसको और इसको डिलीट करेंगे तो अगेन टू आ रहा है यहाँ पे, और इसको और इसको डिलीट करेंगे तो माइनस सिक्स और माइनस टू, तो माइनस एट आ रहा है क्या। तो ये सही है, एक बार चेक कर लो, ये आपका माइनर आ गया, यस और नो, ये माइनर यही आ रहा है क्या, ठीक है, ये माइनर आ गया। अगर माइनर आ गया तो कोफैक्टर कैसे निकालते हैं, कोफैक्टर बस ये एलिमेंट, ये एलिमेंट, ये एलिमेंट और ये एलिमेंट का साइन चेंज कर दो तो कोफैक्टर आ गया, ठीक है। तो कोफैक्टर बेसिकली आपका ये आ जाएगा, देखो कोफैक्टर तो उतना भी मेरे ख्याल से डिफिकल्ट नहीं है। कोफैक्टर बेसिकली आपका आ जाएगा, इसका साइन चेंज कर दो तो ये प्लस टू हो जाएगा, बाकी सब सेम, ये माइनस वन हो जाएगा, आ, बाकी सब सेम, ये माइनस फाइव हो जाएगा, ये माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका कोफैक्टर आ गया, और अगर कोफैक्टर आ गया तो इसका ट्रांसपोज कर दो, आपका एडजॉइंट आ गया। तो एडजॉइंट ऑफ ए बताओ ये क्या आएगा, एडजॉइंट ऑफ ए के लिए ये जो टू टू सिक्स है उसको ऐसे लिख दो, टू टू सिक्स, फिर ये minus one minus two minus five और यहाँ पे minus two minus two minus eight, ठीक है। कैलकुलेशन आप चेक कर लेना, बट बाकी कॉन्सेप्ट क्लियर है क्या? कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। आपको माइनर निकालना है, माइनर के बाद कोफैक्टर, कोफैक्टर के बाद एडजॉइंट, एडजॉइंट आ गया, सिंपल। तो कोफैक्टर का transpose, that is the basic definition, समझ में आ गया होगा, ठीक है। कोफैक्टर का transpose is the basic definition. अब एडजॉइंट की प्रॉपर्टीज, तो ये सारी प्रॉपर्टीज है एक ही पेज में लिख दी है ताकि आप इसको अच्छे से इसका स्क्रीनशॉट लेके या नोट डाउन करके कैसे भी आप इसको याद करो, ठीक है। तो सारी प्रॉपर्टीज आपको अच्छे से याद होनी चाहिए, ठीक है। पहली प्रॉपर्टी क्या है, ये पहली वाली जो प्रॉपर्टी, इसको हम आ, इसका हमने नाम दिया था, I think N V ten property नाम रखा था, ऐसे कुछ रखा था, बट जो भी इसका नाम है ये प्रॉपर्टी आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। तो first property A into adjoint of A या एडजॉइंट ए इंटू ए करोगे तो determinant of A into I आता है। I N मतलब एन इज द ऑर्डर, यहाँ जितने भी एन आपको दिख रहे हैं एन इज द ऑर्डर, थ्री क्रॉस थ्री या टू क्रॉस टू जो भी उसका ऑर्डर होगा, तो एन इज द ऑर्डर, ठीक है। थ्री क्रॉस थ्री या टू क्रॉस टू जो भी होगा वो स्पेसिफाइड होगा क्वेश्चन में, ठीक है। अच्छा, और ये सारी प्रॉपर्टीज बेसिकली एडजॉइंट की है, और एडजॉइंट तभी डिफाइंड है जब आपका स्क्वायर मैट्रिक्स होगा ना, स्क्वायर मैट्रिक्स होगा तभी तो डिटर्मिनेंट डिफाइंड होगा, क्योंकि डिटर्मिनेंट तो स्क्वायर ही होता है हमेशा, है ना। तो ये सब स्क्वायर के लिए वैलिड है, ठीक है। ए इंटू एडजॉइंट है equal to determinant of A into I. एक ये भी आपको याद करना है, एडजॉइंट ऑफ ए बी अगर है, इसमें भी मतलब रिवर्सल प्रॉपर्टी है, तो पहले एडजॉइंट ऑफ बी आएगा और फिर एडजॉइंट ऑफ ए आएगा। आप इसको उल्टा नहीं लिख सकते हो, उल्टा लिखोगे तो गलत है, है ना। रिवर्सल प्रॉपर्टी है, पहले बी का एडजॉइंट फिर ए का एडजॉइंट। अगर के है तो के की पावर एन माइनस वन आ जाएगा, के बाहर तो निकलेगा लेकिन पावर आएगी एन माइनस वन, ठीक है। सिमिलरली एडजॉइंट ऑफ एडजॉइंट है तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए की power n minus two into A, ठीक है। एन माइनस टू ध्यान रखना है इसमें आप, उसमें एन माइनस वन है, इसमें एन माइनस टू है। तो ये वाली प्रॉपर्टी, इस इसके ऊपर लास्ट वाली प्रॉपर्टी के ऊपर क्वेश्चन आया था जेई एडवांस 2020 में, ठीक है, उसको अभी हम करेंगे। और एडजॉइंट ऑफ ए का, ये दोनों एक साथ याद करो, अगर एडजॉइंट एक बार है तो पावर आएगा एन माइनस वन, अगर एडजॉइंट दो बार है तो पावर आएगा एन माइनस वन का स्क्वायर, मतलब जितनी बार एडजॉइंट है उतनी पावर यहां पे आएगी, है ना। तो अगर मान लो ऐसा है कि adjoint of adjoint of adjoint तीन बार है, अगर तीन बार है और फिर डिटर्मिनेंट है, तो इसका वैल्यू आएगा डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन, ये तो आएगा ही, लेकिन पावर थ्री आएगा, ठीक है ना। चमक गया, मतलब जितनी बार एडजॉइंट है एन माइनस वन की उतनी पावर आएगी। अगेन इसका क्वेश्चन भी jee main में है, ठीक है। तो वो सारे क्वेश्चन हम एक एक करके करेंगे, बट पहले प्रॉपर्टी याद करो। एडजॉइंट ऑफ ए इनवर्स निकालो या एडजॉइंट ए का इनवर्स निकालो, दोनों का वैल्यू आएगा A upon determinant of A. इसका इसका क्वेश्चन भी है जेई एडवांस आई थिंक 2016 या ऐसा कुछ है, ये भी अभी हम करने वाले हैं, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन करेंगे, बट ये सारी प्रॉपर्टीज आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। तो पहले प्रॉपर्टी याद करो, एक बार फिर से देख लेते हैं, है ना। इनके जो डेरिवेशंस और ये सब है वो काफी छोटे छोटे हैं, बट सिंस बहुत सारी प्रॉपर्टी है तो हम यहाँ पर डेरिवेशन कवर नहीं कर रहे। डेरिवेशन उतना इंपॉर्टेंट भी नहीं है, आपको एप्लीकेशन आना चाहिए। बेसिकली अभी हम जब क्वेश्चन करेंगे तो आपको फील ही नहीं होगा कि डेरिवेशन भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो डेरिवेशन में आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है, बट पता होना चाहिए कि हाँ जब ये बाहर निकलेगा तो क्या आएगा, उसको आप डिराइव करने नहीं बैठ सकते एग्जाम में, क्योंकि ऑलरेडी क्वेश्चन लेंदी होते हैं, ठीक है। तो ये ये ध्यान रखो। ये तो आई थिंक आसान है, ये भी आसान है, वो दोनों भी आसान है, है ना। ये थोड़ा एक डिफिकल्ट हो सकता है, A upon determinant of A, ये थोड़ा अगेन मतलब ट्रिकी, दो बार एडजॉइंट है तो एन माइनस टू आएगा इसमें, और इसमें के की पावर एन माइनस वन, तो वो जब बाहर निकालोगे तो एन माइनस वन आता है बेसिकली, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टीज आपको, और इसके साथ साथ कुछ डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टीज भी लिख लो आप, है ना, सम प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट्स, जो कि अगेन आप यहाँ पे अभी से सीख सकते हो। पहली प्रॉपर्टी तो आप ये लिख सकते हो कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए बी अगर है, आप इसको कर सकते हो determinant of A into determinant of B, है ना। ये डिटर्मिनेंट की काफ़ी, है ना, ये इनफैक्ट हमने जब टर्म वन के एग्जाम हुए थे तो ये सारी प्रॉपर्टीज रिवाइज भी करी थी, है ना। तो ये प्रॉपर्टी आप ध्यान रखो। एक ये वाली प्रॉपर्टी है, इसमें जब आप के को बाहर निकालते हो ना, ये डिटर्मिनेंट, इसमें जब आप बाहर निकालते हो तो के रेस टू एन आता है, ठीक है। तो ये भी आप एक ध्यान रख सकते हो। ये सारी डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टीज है, ठीक है। तो इन दोनों को भी आप नोट कर लो, डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी भी आप ध्यान रखना, है ना। अभी मतलब क्वेश्चंस में ये भी काम आ सकता है, फाइन। तो इन दोनों को आप एक्स्ट्रा लिख लो, जिसको हम हालांकि करेंगे डिटर्मिनेंट में, बट फिर भी अभी इसके ऊपर क्वेश्चंस करने हैं, फाइन। तो एडजॉइंट की प्रॉपर्टीज, अब आप आ जाओ क्वेश्चन jee main 2020 का बहुत चिंदी क्वेश्चन है, इसको ट्राई करो, ठीक है। इसका एक बार आंसर बताना, इसको कैसे करेंगे। तो सबसे पहले तो देखो एक यहाँ पे अपने को ये निकालना है, तो जो निकालना है उस पर फोकस करते हैं, इसका वैल्यू निकालना है। तो प्रॉपर्टी क्या थी, यहाँ पे आप प्रॉपर्टी यूज कर सकते हो एडजॉइंट ऑफ बी का डिटर्मिनेंट। तो ये प्रॉपर्टी होती है डिटर्मिनेंट ऑफ बी की पावर एन माइनस वन, और यहाँ पे एन क्या है, हमारा जो मैट्रिक्स है उसका ऑर्डर है थ्री क्रॉस थ्री, तो एन का वैल्यू थ्री है बेसिकली, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा, ये बेसिकली ये आ जाएगा डिटर्मिनेंट ऑफ बी की पावर थ्री माइनस वन ना, मतलब डिटर्मिनेंट ऑफ बी का स्क्वायर आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका बन जाएगा डिटर्मिनेंट ऑफ बी का स्क्वायर, और नीचे है डिटर्मिनेंट ऑफ सी, सी का वैल्यू पुट कर दो, तो सी का वैल्यू है थ्री ए, ठीक है। ये जब थ्री को बाहर निकालोगे तो क्या हो जाएगा, ये थ्री को बाहर निकालोगे तो थ्री का क्यूब आएगा, three raise to n determinant की प्रॉपर्टी, ठीक है। तो जब स्केलर को बाहर निकालते हो तो three raise to n, n is the order, और इनटू डिटर्मिनेंट ऑफ ए, और यहां पे बी क्या है, तो बी बेसिकली है एडजॉइंट ऑफ ए, तो बी का वैल्यू आप पुट कर दो, बी का वैल्यू पुट कर दो एडजॉइंट ऑफ ए, ठीक है। B is equal to adjoint of A, तो इसका स्क्वायर आ जाएगा। अब फिर से आपको प्रॉपर्टी लगानी पड़ेगी determinant of adjoint of A, तो determinant of adjoint of A क्या हो जाएगा, वो होता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए का स्क्वायर ना, अगेन पावर एन माइनस वन। तो ऐसे ही करोगे आप डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन, तो बेसिकली डिटर्मिनेंट ऑफ ए का स्क्वायर आ जाएगा और उसका भी स्क्वायर है, है ना। ये बेसिकली डिटर्मिनेंट ऑफ ए का स्क्वायर और उसका भी स्क्वायर, और इधर है three raise to three into determinant of A, मतलब फाइनली आपका जो भी आंसर आएगा वो आएगा डिटर्मिनेंट ऑफ ए का क्यूब अपॉन थ्री का क्यूब। अब डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल दो, इसका डिटर्मिनेंट निकालो, ठीक है। तो इसका डिटर्मिनेंट यहाँ पे कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं। हमारे पास क्या क्या है, वन वन टू, ठीक है, वन थ्री फोर, इसका डिटर्मिनेंट निकालना वन माइनस वन थ्री, तो बस इसका डिटर्मिनेंट कितना आ जाएगा, नाइन प्लस फोर, ओके, तो वो हो गया थर्टीन, ठीक है, माइनस वन, और इधर कितना आ जाएगा थ्री माइनस फोर, तो माइनस वन और प्लस टू के साथ।
Minus one minus three, minus four आ गया, ठीक है। तो अल्टीमेटली कैलकुलेट करना, thirteen plus one minus eight, fourteen minus eight तो सिक्स आ रहा है क्या, सिक्स आ रहा है। अगर ये सिक्स आ रहा है तो ये बन गया सिक्स का क्यूब अपॉन थ्री का क्यूब, तो ये आ जाएगा टू का क्यूब, अगर एट आ जाएगा, ठीक है। तो finally what is the answer, eight is the answer. तो ये चिंदी है ना, बस आप प्रॉपर्टी लगाते जाओ, प्रॉपर्टी वाले क्वेश्चन पक्का आएंगे फॉर श्योर, ठीक है। तो प्रॉपर्टी आपको याद होनी चाहिए, ऐसा हो नहीं सकता है कि matrices और डिटर्मिनेंट्स में प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन ना आए, इम्पॉसिबल है, ठीक है। यस, ये चमका क्या, चमक गया होगा मेरे ख्याल से, option A is the answer. और आगे बढ़ते हैं, ये काफी भयंकर क्वेश्चन है, इसको ट्राई करो। इसमें आपको बोला है कि ए जो है वो थ्री क्रॉस थ्री का है, तो एन का वैल्यू तो थ्री है, ओके, ऑर्डर आपको गिवन है। और डिटर्मिनेंट, तो देखो इसको मैं लिख रहा हूँ, डिटर्मिनेंट उसके अंदर है टू, फिर उसके अंदर है एडजॉइंट, पहले तो केवल आप इसको लिख दो, तो टू एडजॉइंट, फिर उसके अंदर है टू, फिर से एडजॉइंट है ना, ये वाला, तो फिर से एडजॉइंट, और फिर उसके अंदर है फिर से एडजॉइंट ऑफ टू है, ठीक है। तो ये बेसिकली ये ब्रैकेट बंद और ये वाला ब्रैकेट बंद और फिर डिटर्मिनेंट, तो ये निकालना आपको। अच्छा नहीं, इसका वैल्यू तो गिवन है, इसका वैल्यू गिवन है टू रेज टू फोर्टी वन। अब आप लगाओ प्रॉपर्टीज, तो जब ये टू बाहर आएगा तो क्या बनेगा बताना। सबसे पहले तो डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी लगाओ, जब ये टू बाहर आएगा तो ये टू को यहां से हटाओ, है ना, ये जब टू गया बाहर, ये टू गया यहां बाहर, तो टू रेज टू एन आएगा, यस और नो। तो ये बन गया सबसे पहले तो, जब ये टू बाहर निकलेगा तो पावर एन आएगा ना, तो टू को बाहर निकाल लिया। अब यहाँ पे एडजॉइंट है, तो सिंस एडजॉइंट है तो टू रेज टू थ्री, और एडजॉइंट में प्रॉपर्टी क्या होती है, ये होती है ना एडजॉइंट ऑफ डब्बा, प्रॉपर्टी क्या है, एडजॉइंट ऑफ डब्बा, दिस इज डिटर्मिनेंट ऑफ डब्बे की पावर एन माइनस वन। तो चमक गया ना डब्बा मेथड, <laughs> तो डब्बा मेथड लगा लो। तो एडजॉइंट के अंदर क्या है, ये पूरा है ना एडजॉइंट के अंदर, अगर एडजॉइंट के अंदर जो भी है उसका डिटर्मिनेंट और पावर आप कर दो तो यहाँ पे ये आ जाएगा, एडजॉइंट के अंदर ये पूरा है तो यहाँ पे लिख दो, ठीक है। तो ये और इसका डिटर्मिनेंट और पावर है n minus one, n minus one मतलब टू आ जाएगा, थ्री माइनस वन तो टू। अब फिर से ये टू को बाहर निकालोगे तो जब ये टू बाहर निकलेगा, ओके, तो टू की पावर थ्री आएगी, टू की पावर थ्री तो आएगी, बट यहाँ पे भी होल स्क्वायर है, तो सिंस यहाँ पे भी होल स्क्वायर है कितना बन गया, ये जब टू बाहर निकलेगा तो टू रेस टू थ्री और टू रेस टू थ्री का भी स्क्वायर तो टू रेस टू सिक्स आएगा, ठीक है। तो इस वाले टू को बाहर निकाल लो, ये वाला टू जब बाहर निकलेगा तो वो बन जाएगा टू रेस टू सिक्स, चमका होगा क्योंकि जैसे ही आप बाहर निकलोगे टू रेस टू एन होता है, फाइन। अब अगेन यहाँ पे एडजॉइंट है तो एडजॉइंट ऑफ डब्बा, एडजॉइंट ऑफ डब्बा जो भी ये आपका बन गया टू रेस टू नाइन, ठीक है। और एडजॉइंट ऑफ डब्बा है तो डब्बा ये बनेगा डब्बा, और उसकी पावर कितनी होती है, उसकी पावर होती है n minus one, n minus one मतलब टू, और एक और पावर टू ऑलरेडी है तो टू इंटू टू हो जाएगा यहाँ पे, मतलब फोर कर दो आप उसको, तो इस वाली पावर को आप कर दो फोर, कम का ना टू इंटू टू, पावर की पावर, तो ये हो गया। अब फिर से आप एक बार लगाओ, क्योंकि ये एडजॉइंट ऑफ डब्बा है फिर से, तो टू रेस टू नाइन और एडजॉइंट ऑफ डब्बा है तो डब्बे की पावर एन माइनस वन, तो फिर से टू इंटू फोर तो एट हो जाएगा ये। अब ये टू को बाहर निकालो, तो ये टू जब बाहर निकलेगा तो क्या आएगा बताना, यहाँ पे ये बाहर निकलेगा तो टू रेस टू एन, तो टू रेस टू थ्री और होल पावर एट है तो टू रेस टू थ्री और होल पावर एट है ना, तो टू रेस टू ट्वेंटी फोर बाहर निकलेगा, एट इंटू थ्री तो two raise to twenty four, determinant of A power eight, और ये, ये वैल्यू आपको गिवन है two raise to forty one, बस यहां से आपका आएगा जो भी आएगा। तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एट कितना आ रहा है, इसको सिंप्लीफाई करना, ये बन गया थर्टी थ्री, थर्टी थ्री और फोर्टी वन माइनस करोगे तो टू रेस टू एट आ रहा है, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए आ गया कितना, प्लस माइनस टू आ जाएगा, ठीक है। नेगेटिव भी तो हो सकता है ना डिटर्मिनेंट का वैल्यू, डिटर्मिनेंट का वैल्यू नेगेटिव पॉसिबल है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मॉड नहीं है, डिटर्मिनेंट है, ये मॉड नहीं है, <laughs> ध्यान रखना। और निकालना है आपको ये डिटर्मिनेंट ऑफ ए का स्क्वायर, डिटर्मिनेंट ऑफ ए का स्क्वायर मतलब determinant of A into A, मतलब इसमें प्रॉपर्टी लगा दो determinant of A into determinant of B, मतलब बेसिकली आपको निकालना है डिटर्मिनेंट ऑफ ए का स्क्वायर। डिटर्मिनेंट ऑफ ए का वैल्यू है प्लस माइनस टू, तो प्लस माइनस टू और उसका square, ultimately what is answer, four is the answer, ठीक है। तो इसका आंसर फाइनल आएगा फोर। अच्छा क्वेश्चन था ना, मतलब कितनी सारी प्रॉपर्टीज, एक ही प्रॉपर्टी है वैसे नहीं, दो प्रॉपर्टी है बट बार बार लगानी है, एक ही एडजॉइंट वाली और एक वो के इंटू ए वाली, ठीक है। अगर कोई भी स्केलर मल्टीप्लाइड है तो जब आप इसको बाहर निकालोगे तो K raise to N into determinant of A, तो एक ये वाली प्रॉपर्टी, तो ये दो प्रॉपर्टी आपको बार बार लगानी है, ठीक है। तो प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन आते ही है और सिंपल ही होते हैं, ज्यादा उसमें कुछ कॉम्प्लिकेटेड होता नहीं है। इनफैक्ट जेई एडवांस में भी है, तो जेई एडवांस वाला क्वेश्चन देखो, ए गिवन है, बी गिवन है, दोनों गिवन है। ये बोल रहे हैं डिटर्मिनेंट ऑफ एडजॉइंट ए और plus determinant of adjoint B, ठीक है, this is equal to ten की पावर सिक्स। ये क्वेश्चन में गिवन है, ये पूरी इक्वेशन दिख गई, ये इक्वेशन आपको क्वेश्चन में गिवन है। अब डिटर्मिनेंट ऑफ एडजॉइंट ए होता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन, और एन मतलब इसका ऑर्डर है थ्री क्रॉस थ्री का, तो थ्री माइनस वन टू, ठीक है, इधर भी थ्री माइनस वन तो टू, और ये टेन की पावर सिक्स है। अब अगर आप बी को ध्यान से देखोगे तो बी वाला जो मैट्रिक्स है क्या वो स्क्यू सिमेट्रिक है, आपको दिख रहा है, क्योंकि डायगोनल एलिमेंट सारे जीरो है और ये दोनों एलिमेंट जो है उनका साइन ऑपोजिट है। ध्यान से देखो, इन दोनों का साइन ऑपोजिट है, इन दोनों का साइन ऑपोजिट है, तो ये जो बी है ना वो स्क्यू सिमेट्रिक है, और ऑड ऑर्डर का है, तो कुछ याद आया? Skew symmetric of odd order, जो आपका बी है that is skew symmetric of odd order, तो उसका डिटर्मिनेंट क्या होगा? जीरो होगा ना। इसका डिटर्मिनेंट तो जीरो आ गया, बस यहां से आपका आ जाएगा determinant of A equal to ten cube आ जाएगा, तो ये आ गया बस आपके पास, ठीक है। डिटर्मिनेंट ऑफ ए, और डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल लो, आपको ए गिवन है, तो ये जो ए है ना इसका डिटर्मिनेंट निकालो, just find out the determinant of A. इसको ओपन कर लोगे है ना, इसको ओपन करके बताना डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना आ रहा है, और इक्वेट कर देना वन थाउजेंड से, तो बस आपका आंसर आ जाएगा। के निकाल दो, खत्म हो गया क्वेश्चन। ये जो डिटर्मिनेंट है उसको ओपन करो तो कुछ ना कुछ के के टर्म्स में आ रहा होगा, इक्वेट कर देना वन थाउजेंड के साथ, तो के का वैल्यू आ जाएगा, बस दैट्स इट। आई थिंक अगर आप इसको ओपन करोगे ना, है ना, यहाँ पे, हाँ यहाँ पे है, ठीक है, तो ये आ रहा होगा। आप, आप ये कैलकुलेशन एक बार खुद से ट्राई कर लेना, इसको ओपन करोगे तो ये आएगा आपका, ठीक है। इसमें प्रॉपर्टीज वगैरह भी लगा सकते हो डिटर्मिनेंट की, अगर आपको आती है तो you can use properties to simplify first and then open, तो ज़्यादा ईजी पड़ेगा, बट अल्टीमेटली ये आएगा, ये डायरेक्टली मतलब, अ, टू के प्लस वन का होल क्यूब आएगा, ठीक है। तो ये निकाल लोगे ना, इसको ओपन करोगे तो ये आ रहा होगा, हम कैलकुलेशन में अभी नहीं पढ़ रहे, इक्वल टू टेन क्यूब हो गया, तो basically two K plus one equal to ten हो गया, तो के का वैल्यू यहां से आ जाएगा nine by two, four point five आ जाएगा। और आपको पूछा है मेरे ख्याल से ग्रेटेस्ट इंटीजर ना, हाँ तो ग्रेटेस्ट इंटीजर का कितना आंसर है, फोर आ जाएगा फाइनल आंसर। ये चमका कि नहीं? चमक गया होगा मेरे ख्याल से। तो ये डिटर्मिनेंट वैल्यू खुद से एक बार निकाल, निकाल लेना, ठीक है, सिंपल ही है डिटर्मिनेंट, बट, बट ये कॉन्सेप्ट समझ में आएगी नहीं। यहाँ पे हमने प्रॉपर्टी लगाई, प्रॉपर्टी लगाई, और एक और प्रॉपर्टी है जो हमने बहुत पहले ही पढ़ ली थी कि अगर कोई भी स्क्यू सिमेट्रिक है ऑड ऑर्डर का तो उसका डिटर्मिनेंट जीरो होता है। तो ये प्रॉपर्टीज ध्यान में रखना, कहीं ना कहीं काम आ जाएगी, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, चलो एक और क्वेश्चन करते हैं, जेई एडवांस 2013 का है ये, इसको ट्राई करो। इसमें आपको बताना है कि भाई एम और एन जो है वो थ्री क्रॉस थ्री के matrices है, which of the following statements are not correct, है ना, ये ध्यान रखना। तो मल्टी करेक्ट है और आपको बताना है कि कौन कौन से स्टेटमेंट गलत है। ओके, तो सबसे पहला जो गलत स्टेटमेंट आपको दिख रहा है वो तो ये है, ये तो प्रॉपर्टी ही गलत है ना, क्योंकि आपने अभी अभी तो पढ़ा एडजॉइंट ऑफ एम एन, तो ऑर्डर रिवर्स हो जाना चाहिए ना, पहले एडजॉइंट आना चाहिए एन का और फिर एडजॉइंट आना चाहिए एम का, तो एक तो ये गलत है फॉर श्योर, रिवर्सल प्रॉपर्टी लगाई नहीं है, इधर भी एम एन इधर भी एम एन, तो ये तो गलत है ना, लास्ट वाला ऑप्शन तो गलत है। और कौन कौन सा ऑप्शन गलत है तो एक एक करके चेक करते हैं। ऑप्शन ए को चेक करो, ये बोल रहा है कि ये जो मैट्रिक्स है N transpose M और N this is symmetric और skew symmetric according as M is symmetric और स्क्यू सिमेट्रिक। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि ये सिमेट्रिक होगा अगर एम सिमेट्रिक होगा और ये स्क्यू सिमेट्रिक होगा अगर एम स्क्यू सिमेट्रिक होगा। तो जो भी एम होगा वो ये भी होगा। ऐसा होगा क्या, एक बार चेक करो। तो अगर मैं इस मैट्रिक्स को बोल दूं एक्स, अब एक्स का ट्रांसपोज निकालो तो N transpose M N, symmetric skew symmetric वाला क्वेश्चन है, मतलब बेसिकली चिंदी है, ठीक है। यस, तो यहाँ पे एन है, इस पूरे का ट्रांसपोज, इसका ट्रांसपोज करोगे तो एन का ट्रांसपोज आएगा सबसे पहले, फिर इसका ट्रांसपोज आएगा और फिर ट्रांसपोज का ट्रांसपोज है ना, ट्रांसपोज का ट्रांसपोज, तो एन आ गया। अब क्वेश्चन में आपको बोल रहा है कि अगर ये सिमेट्रिक है, देखो अगर एम सिमेट्रिक, इसके बाद आप ऐसा करो, इसके बाद आप डबल डबल लिख लो, अगर एम सिमेट्रिक है तो क्या आएगा, इफ एम इज सिमेट्रिक तो क्या आएगा, and if M is skew symmetric तो क्या आएगा। तो देखो यहां से आपको दिख रहा होगा कि अगर एम सिमेट्रिक है तो ये M transpose will be equal to M, तो ये वापस एक्स बन जाएगा ना, तो यहां पे वापस आपका बन जाएगा एक्स, यहां पे वापस एक्स आ जाएगा। अगर एम सिमेट्रिक है मतलब M transpose will be equal to M, और यहां पे एम पुट कर दोगे तो वापस एक्स आ गया। और अगर एम स्क्यू सिमेट्रिक है तो M transpose will be equal to minus M, तो यहाँ पे माइनस एम पुट करोगे माइनस बाहर निकलेगा तो फिर माइनस एक्स आएगा, ठीक है। तो अगर ये सिमेट्रिक है तो ये भी सिमेट्रिक आ रहा है, और अगर ये स्क्यू सिमेट्रिक है तो ये भी स्क्यू सिमेट्रिक आ रहा है, मतलब ये वाला स्टेटमेंट ट्रू है। और अगर ट्रू है तो हमारा आंसर नहीं है, क्योंकि हमें तो चाहिए फॉल्स वाले स्टेटमेंट, समझ गया ना। ये फर्स्ट वाला जो ऑप्शन है दैट इज ट्रू, अगर सिमेट्रिक है तो ये भी सिमेट्रिक आएगा, ये स्क्यू सिमेट्रिक है तो ये भी स्क्यू सिमेट्रिक आएगा। तो पहला वाला ऑप्शन गलत है, मतलब सही है बट आंसर नहीं है, <laughs> ठीक है, स्टेटमेंट इज ट्रू। ओके, यहां पर लिख लो दिस स्टेटमेंट इज ट्रू. अच्छा, अब सेकंड वाला ऑप्शन चेक करो, बी वाला। बी वाले में बोल रहा है कि M N minus N M, this is skew symmetric. हाँ तो चेक कर लो, for all symmetric M N N. अच्छा तो एम और एन आपको गिवन है कि सिमेट्रिक है। अगर एम और एन सिमेट्रिक है तो आपको ये चेक करना है कि क्या ये स्क्यू सिमेट्रिक होगा, एक बार चेक करना। आपको क्वेश्चन में गिवन क्या है कि ये एम और एन सिमेट्रिक है, करेक्ट। अगर सिमेट्रिक है मतलब ये एम होगा और इसका वैल्यू एन होगा। अब आपको चेक करना है ये, इसको एक्स बोल दो, M N minus N M. अब इसका ट्रांसपोज ले लो, तो ट्रांसपोज ले लेंगे तो M N minus N M, इसका ट्रांसपोज, तो बस दोनों के माथे पे ट्रांसपोज आ जाएगा। तो इसका ट्रांसपोज, ठीक है, इसका ट्रांसपोज और इसका ट्रांसपोज। तो ये बहुत चिंदी चिंदी क्वेश्चन है, बस आप सॉल्व कर लो, ये आ जाएगा, ठीक है, minus M transpose N transpose. अब इन दोनों का वैल्यू एम और एन है तो खत्म हो गया ना, ये N M minus M N आ गया। तो अल्टीमेटली ये उल्टा आ रहा है, माइनस एक्स आ रहा है ये। अगर माइनस एक्स आ रहा है तो स्क्यू सिमेट्रिक सही है, तो ट्रू स्टेटमेंट है, तो ये भी आंसर नहीं है ना। This particular statement is also true, अगर ट्रू है तो आंसर नहीं है। ओके, सिमिलरली थर्ड वाला चेक करो, M N is symmetric for all symmetric M N N. अच्छा, तो फिर से इसमें बोला है कि एम और एन जो है वो तो सिमेट्रिक है, ये सिमेट्रिक है, ये भी सिमेट्रिक है। आपको चेक करना है एम इंटू एन को, तो एम इंटू एन सिमेट्रिक होगा क्या? एम इंटू एन को आप ले लो एक्स, एक्स का ट्रांसपोज, तो ये आ जाएगा एम इंटू एन का ट्रांसपोज, तो ये आ जाएगा एन ट्रांसपोज एम ट्रांसपोज, तो ये आ रहा है एन एम, ठीक है ना। वैल्यू पुट कर दो आप बेसिकली, वो दोनों का वैल्यू पुट कर दिया यहाँ पे, तो एन एम आ गया। अब ये एन एम आ रहा है ना, एन एम आ रहा है, बट वापस एक्स आ रहा है क्या? वापस एक्स नहीं आ रहा है ना, क्योंकि यहाँ पे एम एन है और यहाँ पे एन एम है। तो ये बेसिकली सिमेट्रिक तभी हो पाएगा जब वो कम्यूटेटिव है। इस तरह का क्वेश्चन भी हमने किया था जेई एडवांस 2011 वाला, याद है ना, स्टेटमेंट वन टू वाला, वहां पे यही तो बोल रहा था कि ये तभी हो पाएगा जब वो दोनों कम्यूटेटिव होंगे। अगर m into n equal to n into m होगा तभी ये सिमेट्रिक हो पाएगा, बट यहाँ पे बोल रहा है कि इट इज सिमेट्रिक, तो ये गलत है ना स्टेटमेंट। अगर गलत है तो हमारा आंसर है, तो इसका फाइनल आंसर आएगा सी डी। ये दोनों स्टेटमेंट ऐसे है जो कि फॉल्स है। चमका? यस, ये तभी पॉसिबल हो पाएगा जब वो कम्यूटेटिव होगा, बट ऐसा कुछ मेंशन नहीं है, मेंशन नहीं है मतलब फॉल्स है। चमका ना? तो ये एडवांस 2013 का चिंदी क्वेश्चन, एडवांस, ये भी एडवांस का ही है। एडवांस 2012 का अगेन मल्टी करेक्ट है। मल्टी करेक्ट के हिसाब से बताओ, ये कह रहा है कि if adjoint of three cross three matrix P is this, okay, मतलब कोई एक मैट्रिक्स है पी, उसका एडजॉइंट आपको गिवन है। ये क्या गिवन है? Adjoint of matrix P is given, ठीक है। तो एडजॉइंट ऑफ पी आपको गिवन है, ये क्वेश्चन में गिवन है, ये वन फोर फोर और टू वन सेवन और वन वन थ्री, ठीक है। एडजॉइंट इज गिवन, ये ध्यान रखना। Then find out the possible values of determinant of P. तो डिटर्मिनेंट ऑफ पी की जो भी पॉसिबल वैल्यूज है वो आपको निकालनी है। तो प्रॉपर्टी क्या कहती है? प्रॉपर्टी सिंपल है ना, एडजॉइंट ऑफ पी का determinant this will be equal to determinant of P की पावर एन माइनस वन, मतलब ये आ जाएगा एडजॉइंट ऑफ पी का determinant equal to determinant of P की पावर एन का वैल्यू, तो ये थ्री क्रॉस थ्री है तो एन का value three, three minus one two आ जाएगा, ठीक है। तो बस इसका डिटर्मिनेंट निकाल लो, what will be the determinant of adjoint of P, वो निकालो। इसका डिटर्मिनेंट वैल्यू कितना आएगा, तो one into थ्री और तो माइनस फोर आ गया, ठीक है। फिर minus four into six minus seven minus one आ गया, और इधर आपका आ जाएगा टू माइनस वन वन, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये आठ और आठ में से चार गया तो चार आ जाएगा ये, ठीक है ना, four, we are getting four. और अगर ये फोर है सब्सटीट्यूट कर दो यहाँ पे, ठीक है, एडजॉइंट का वैल्यू फोर आ गया तो यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो, तो ये आ गया पी का स्क्वायर। तो अल्टीमेटली डिटर्मिनेंट ऑफ पी आ जाएगा प्लस माइनस टू आ जाएगा, है ना। डिटर्मिनेंट है, मॉड नहीं है, नेगेटिव हो सकता है, तो ए और डी, ठीक है। यस, इसका फाइनल आंसर आ जाएगा ए डी। तो ये भी बहुत चिंदी है, यस और नो, ये तो एक्चुअली बहुत ही चिंदी है। <laughs> एक ही प्रॉपर्टी, इससे ज़्यादा प्रॉपर्टीज तो मेन वाले आजकल लगवा देते हैं, है ना। ये वाला जो क्वेश्चन हमने किया था ये ट्वेंटी ट्वेंटी वन का, तो मतलब जो पुराने पुराने क्वेश्चन है उसमें काफ़ी सारे चिंदी क्वेश्चन भी है। ओके, चलो और आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स के बारे में, ठीक है। तो इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स कैसे निकालेंगे? अगर कोई भी एक मैट्रिक्स है उसका इनवर्स अगर आपको निकालना है तो उसका सबसे पहले तो रिप्रेजेंटेशन होता है ये ए इनवर्स, ठीक है। इनवर्स इज जस्ट लाइक जैसे बचपन में आप पढ़ते थे ना मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, बचपन में जैसे आपने पढ़ा होगा कि अगर एक नंबर है टू, है ना, तो टू का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है। बचपन में आप ऐसे ही सोचते थे ना कि भाई टू में हम ऐसा क्या मल्टीप्लाई कर दे ताकि वन आ जाए, आपको बचपन में ऐसा सिखाया गया होगा। मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स का क्या मतलब होता है? मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स ही है ये, तो ऐसा हम क्या मल्टीप्लाई कर दे। अच्छा ब्रेक ब्रेक ब्रेक, ओहो इतने सारे ब्रेक आ रहे, तो ले लो फिर ब्रेक, सो मेनी ब्रेक्स है। तो एक काम करो, रुक जाओ, कितना सात, हाँ ठीक है, we can take a break, कोई दिक्कत नहीं है, आ, ले लो, फाइन, काउंट डाउन लगा देते हैं। <clears throat> कितना ट्वेंटी मिनट्स कर देते हैं, ज़्यादा नहीं, क्या कहते हो, ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव है ना, यस ट्वेंटी मिनट्स का ले लो, चलो ज़्यादा नहीं। तो एक बार फटाफट से लेकिन वापस आ जाना, है ना, इतने सारे ब्रेक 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 एकदम से आ गए। चलो तो ये कंटिन्यू करेंगे हम, ठीक है, बाद में, अभी के लिए ये सब मिटा दो, हाँ ठीक है, ये बाद में पढ़ेंगे, बट डेफिनेटली आप जल्दी से वापस आ जाना, एग्जैक्टली ये टाइमर ख़त्म होते ही, ठीक है। कितना बचा है, आई थिंक अभी ज़्यादा नहीं बचा है, है ना, इनवर्स और एक आधा टॉपिक और है, तो ज़्यादा नहीं बचा है, अप्रॉक्सीमेटली फोर्टी फाइव मिनट्स मान लो आप, ठीक है, फोर्टी फाइव मिनट्स अभी और लगेगा। ओके, तो ले लो एक ब्रेक ले लो, उसके बाद हम मिलते हैं फटाफट से, ठीक है। ऑलरेडी टाइमर भी स्टार्ट कर दिया अब तो, ओके चलो देन।
Hello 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 hello, yes आगे गए सब लोग, है ना? एक बार फटाफट कंफर्म कर दो। ओहो, टाइमिंग देख रहे हो एकदम परफेक्ट। <laughs> ठीक है, तो एक बार फटाफट कंफर्म कर दो, उसके बाद स्टार्ट करते हैं। ठीक है, next topic which is inverse of matrix. ठीक है, तो हम I think इसके बारे में ऑलरेडी डिस्कस भी कर चुके हैं थोड़ा सा। इनवर्स मतलब जैसे मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है ना, जैसे आप बचपन में आपने पढ़ा था ना कि अगर कोई एक नंबर है टू, तो टू में हम ऐसा क्या मल्टीप्लाई कर दे ताकि वो वन बन जाए। ठीक है, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स आप बचपन में पढ़ते थे ना कि भाई अगर कोई भी एक नंबर है उसमें हम ऐसा क्या मल्टीप्लाई कर दे ताकि वो वन बन जाए। तो इनवर्स का बेसिक नाम वहीं से आया, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स से। तो टू का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है? वो होता है वन बाई टू, है ना। मतलब लेकिन बेसिक कॉन्सेप्ट यही है ना कि इसमें हम ऐसा क्या मल्टीप्लाई कर दें ताकि वन आ जाए। तो सिमिलरली matrices में भी यही definition, definition is the same. तो अगेन आपको ऐसा ही सोचना है कि अगर एक कोई मैट्रिक्स है इसमें हम ऐसा क्या मल्टीप्लाई कर दे ताकि वो आई बन जाए। ठीक है, तो अगर कोई भी ऐसा एक मैट्रिक्स है जिसको आप ए में मल्टीप्लाई कर दो और मल्टीप्लाई करने से अगर आई बन रहा है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन रहा है, तो उसी को हम बोलते हैं ए इनवर्स। यहाँ पे जो भी आपका मैट्रिक्स आएगा उसी को हम बोलते हैं ए इनवर्स। तो ये बेसिक डेफिनेशन ही आपका यही है। यस और नो? बेसिक डेफिनेशन चमका क्या? बेसिक डेफिनेशन यही है कि अगर आप कोई भी एक मैट्रिक्स है उसमें आप ऐसा क्या मल्टीप्लाई कर दोगे ताकि वो आई बन जाए। ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे एक बार फिर से देख लेते हैं बेसिक डेफिनेशन जो भी मैंने आपको बताया वही है, एक बार पढ़ लो। Square matrix A is said to be inverse, is said to be invertible. अच्छा, पहले तो इन्वर्टिबल कब होगा, है ना। Square matrix is said to be invertible if there exist matrix B. तो एक ऐसा मैट्रिक्स बी एग्जिस्ट करना चाहिए। अब हमेशा मतलब इनवर्स एग्जिस्ट नहीं करेगा। जैसे नंबर्स में तो ऐसा होता है ना, कोई भी नंबर ले लो तो उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स तो होगा ही होगा, एक्सेप्ट जीरो। मतलब जीरो का कोई वन बाई जीरो नहीं होता है। <laughs> ठीक है, तो जीरो का एग्जिस्ट नहीं करता है ना। सिमिलरली यहाँ पे भी कुछ ऐसे मैट्रिक्स होंगे जिनका इनवर्स एग्जिस्ट ही नहीं करेगा, ठीक है। तो बेसिकली एग्जिस्ट करना चाहिए, और ये एग्जिस्ट तभी करेगा जब ऐसा कोई ना कोई मैट्रिक्स आपका एग्जिस्ट करना चाहिए ना, B, so that A into B करोगे तो आपका आई आ जाना चाहिए, ठीक है। तो सम मैट्रिक्स कोई ना कोई ऐसा बी एग्जिस्ट करना चाहिए दुनिया में, कोई ना कोई ए का भाई बी होना चाहिए, सो that दोनों को मल्टीप्लाई करो तो आई बन जाए। चमक गया ना। तो बेसिक डेफिनेशन यही है, और ये जो बी होता है उसी को हम आगे चल के बोल देते हैं ए इनवर्स, ठीक है, this is equal to I. तो ये बेसिकली आपका बेसिक डेफिनेशन हो गया। अब देखो ये इसका बेसिक डेफिनेशन तो हो गया, बट आपने ये भी पढ़ा होगा ना फॉर्मूला, मतलब what is the formula to find out A inverse. तो ए इनवर्स को निकालने का फॉर्मूला होता है adjoint A divided by determinant of A. अगर ये वाला फॉर्मूला यूज कर लोगे तो डायरेक्टली आपका ए इनवर्स आ जाएगा। तो ये आपको ध्यान रखना है, ये आपको याद करना है, A inverse is adjoint of A divided by determinant of A. तो ए इनवर्स एग्जिस्ट कब करेगा? ए इनवर्स एग्जिस्ट तभी करेगा if A is non singular. Non singular क्या होता है? नॉन सिंगुलर मतलब डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो नहीं होना चाहिए, है ना, determinant of A non zero, क्योंकि अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए जीरो हो गया तो तो डिनोमिनेटर जीरो हो जाएगा ना, और अगर डिनोमिनेटर जीरो हो गया तो क्या ए इनवर्स एग्जिस्ट करेगा? ए इनवर्स एग्जिस्ट ही नहीं करेगा फिर। तो ए इनवर्स तभी एग्जिस्ट करेगा जब determinant of A non zero होना चाहिए। नॉन जीरो मतलब non singular, determinant of A must be non zero, non zero मतलब नॉन सिंगुलर होना चाहिए। चमक गया होगा मेरे ख्याल से। तो ये फॉर्मूला, अच्छा ये फॉर्मूला कैसे आया? तो ये फॉर्मूला बेसिक डेफिनेशन से ही आया। हमने प्रॉपर्टी पढ़ी थी ना, ये वाली हमने प्रॉपर्टी क्या पढ़ी थी, A into adjoint of A, ये होता है determinant of A into I, yes और नो, ये प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी। ये वाली प्रॉपर्टी है एडजॉइंट की प्रॉपर्टी, तो एडजॉइंट की प्रॉपर्टी में हमने ये पढ़ा था। अब इसमें आप क्या करो, ये जो डिटर्मिनेंट ऑफ ए है उसको नीचे ले आओ, तो A into adjoint of A divided by determinant of A, this is equal to I, ये आ गया। तो यहां से आपको समझ में आ रहा है ना कि भाई ए में ऐसा हम क्या मल्टीप्लाई कर दे। ओके, तो ए एक मैट्रिक्स है, ये जो मैट्रिक्स ए है आप उसमें ऐसा कुछ मल्टीप्लाई कर दो ताकि वो आई बन जाए। तो ए में क्या मल्टीप्लाई करेंगे ताकि वो आई बन जाए, वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स बन जाए, तो ये मल्टीप्लाई करेंगे। तो इसीलिए ए इनवर्स, ये ए इनवर्स का डेफिनेशन ये निकल के आता है। ये ये चमका कहाँ से आया, ये ये दुनिया में कहाँ से आया है, ये दुनिया में यहाँ से आया, प्रॉपर्टी से आया। ये चमका ना, ये जो अप, अपनी फर्स्ट वाली प्रॉपर्टी थी एडजॉइंट की, वहां से ये आता है। तो बेसिकली ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। इन शॉर्ट, ज़्यादा इसमें डेफिनेशन का कोई काम नहीं है, अगर आप बहुत ज़्यादा इन डेप्थ नहीं भी जाओगे तो भी चलेगा, बट हाँ ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, ए इनवर्स, इसको अभी कभी याद करो, ए इनवर्स। एंड अच्छा ये कंफ्यूजन भी काफ़ी सारे लोगों को होता है कि A inverse is one by A. ये वन बाई ए नहीं होता, ये ये सिंबल है, ये रिप्रेजेंटेशन है, ए की पावर माइनस, ये पावर है भी नहीं, ये बस एक सिंबल है, रिप्रेजेंट करने का स्टाइल है, तो ये मत कर देना, ठीक है। ए इनवर्स जो होता है ना, वो होता है adjoint of A divided by determinant of A. तो बस इसका एक यही फॉर्मूला है, और कोई फॉर्मूला मत यूज कर देना। ऐसा मत करके आ जाना एग्जाम में कि सर ए इनवर्स आया था तो हमने तो वन बाई ए लिख दिया। A inverse one by A नहीं होता है। इनफैक्ट Matrices में डिवीजन होता ही नहीं, मैंने आपको सिखाया था ना। तो ये वन डिवाइडेड बाई ए क्या होता है, आप दो दो मैट्रिक्स को आप डिवाइड ही नहीं कर सकते हो, और एक नंबर को मैट्रिक्स के साथ तो बिल्कुल डिवाइड नहीं कर सकते हो। तो वन एक नंबर है और ए एक मैट्रिक्स है, तो दोनों को डिवाइड थोड़ी ना कर सकते। डिवीजन होता ही नहीं है Matrices में, केवल मल्टीप्लीकेशन होता है, मल्टीप्लीकेशन बाय स्केलर होता है, और दो मैट्रिक्स को भी मल्टीप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो ये बेसिक डेफिनेशन। अब उसके बाद टू क्रॉस टू का अगर आपको इनवर्स निकालना तो उसका एक शॉर्टकट होता है, है ना। अगर कोई भी मान लो टू क्रॉस टू का एक मैट्रिक्स है, इसका इनवर्स निकालना है, तो देखो इसमें शॉर्टकट क्या होता है। इसमें शॉर्टकट ये होता है कि इन दोनों को इंटरचेंज कर दो। ओके, इन दोनों को आप कर दो इंटरचेंज, तो इधर डी आ जाएगा, इधर ए आ जाएगा, और ये वाले जो दोनों हैं इनका साइन चेंज कर दो, इधर माइनस बी और माइनस सी आ जाएगा। तो ये आपको चमका, और आप डिवाइड कर दो डिटर्मिनेंट ऑफ ए के साथ। डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना आ जाएगा, A D minus B C. तो बस ये आ जाएगा आपका डायरेक्टली। ठीक है, so this is the final answer. ये चमका, तो डायरेक्टली आप ये शॉर्टकट यूज कर सकते हो। शॉर्टकट समझ में आया? जो भी प्रिंसिपल डायगोनल वाले हैं उनको स्वैप कर दो, उनको इंटरचेंज कर दो, और जो नॉन प्रिंसिपल डायगोनल, ये वाला जो डायगोनल है उसमें आप साइन चेंज कर दो, तो अगर पॉजिटिव है तो नेगेटिव और नेगेटिव है तो पॉजिटिव, और नीचे आप डिवाइड कर दो डिटर्मिनेंट ऑफ ए के साथ। मतलब बेसिकली एडजॉइंट निकालने का ये शॉर्टकट है, ये आपका एडजॉइंट आ जाएगा, डिटर्मिनेंट तो निकालना ही पड़ेगा। अंडरस्टूड ना? तो ये डायरेक्टली आप यूज कर सकते हो। यस, इसका एग्जाम्पल भी कर लो। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लो कोई एक ऐसा है which is something like two three और इधर है फाइव और फोर, ठीक है ना, ऐसा समथिंग है, और इसमें माइनस भी कर लो, चलो ये है, तो इसका इनवर्स निकालना जरा क्या आएगा। अगर इनवर्स निकालना है तो इन दोनों को स्वैप कर दोगे ना, तो इधर थ्री आ जाएगा, इधर टू आ जाएगा, और इसका साइन चेंज कर दो तो माइनस फाइव और फोर ये आ जाएगा, और डिवाइड कर दो डिटर्मिनेंट ऑफ ए के साथ, डिटर्मिनेंट ऑफ ए आ जाएगा six plus twenty, six plus twenty तो ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा। ये सही है क्या? ये आपका आंसर आ गया, ठीक है ना। तो फाइनली मतलब इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, one by twenty six is the scalar, है ना, ये वन बाई ऐसे भी लिख सकते हो आप। ए इनवर्स जो है that is basically one by twenty six multiplied by three minus four four और टू। ये चमका होगा मेरे ख्याल से, ये चमका कि नहीं? यस, तो बस दिस इज द आंसर, चमका। यस, तो one by determinant of A और फिर वो एडजॉइंट, एडजॉइंट के लिए बस स्वैप कर दो और साइन चेंज कर दो, तो डायरेक्टली आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, यस, इसका बताओ चलो इनवर्स यहाँ पे कैसे करेंगे, तो अगेन मतलब सिंपल ही है, इन दोनों का साइन चेंज कर दो, नहीं सॉरी इसको स्वैप कर दो है ना। सिक्स और फोर को इंटरचेंज कर दो तो इधर सिक्स आ जाएगा, इधर फोर आ जाएगा, इधर माइनस सेवन आ जाएगा, इधर माइनस टू आ जाएगा, और फिर डिवाइड करेंगे किसके साथ, ट्वेंटी फोर माइनस फोर्टीन के साथ, है ना। ये ट्वेंटी फोर तो डिटर्मिनेंट से डिवाइड कर दो तो बस ये आपका आंसर है, सिक्स माइनस सेवन माइनस टू और फोर, ठीक है, ये है, और आगे आपका आ जाएगा वन बाई टेन, ठीक है। So this is the answer, simple as that. चमका ना, ये कितने लोगों को चमका, तो ये काफी सिंपल है। इसके अलावा एक और शॉर्टकट है, shortcut number two. Shortcut number two applicable है डायगोनल मैट्रिक्स के लिए, है ना। डायगोनल मैट्रिक्स अगर कोई भी ऐसा कोई डायगोनल है तो डायगोनल में इनवर्स निकालना अगेन आसान होता है। बस ये जो डायगोनल एलिमेंट्स है उनका रेसिप्रोकल ले लो, इधर वन बाई वन आ जाएगा, वन बाई टू आ जाएगा, वन बाई थ्री आ जाएगा, तो बस ये उसका इनवर्स आ गया, खत्म। इसमें आपको कुछ डिवाइड करने की भी जरूरत नहीं है, डिटर्मिनेंट से डिवाइड करने की भी जरूरत नहीं है, वो डिवाइड होने के बाद यही आ रहा होगा, तो ऑलरेडी इसमें डिवीजन भी हो चुका है। ये आपका डायरेक्ट आंसर है, ठीक है। डायगोनल मैट्रिक्स का इनवर्स अगर निकालना है तो बस रेसिप्रोकल कर दो, दैट्स इट, और कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। तो डायरेक्ट शॉर्टकट याद रखना, बहुत बार काम आ जाता है, ठीक है। डायगोनल मैट्रिक्स का इनवर्स निकालना है तो डायगोनल एलिमेंट्स का रेसिप्रोकल, दैट्स इट. ये shortcut number two. Shortcut number three, shortcut number three है अगर कोई थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है, ठीक है, इसके ऊपर एक पूरा डेडिकेटेड वीडियो भी है तो वो भी आप देख सकते हो, crack in seconds, how to find inverse of any matrix in thirty seconds. इसमें बहुत सारे और भी एग्जाम्पल्स मैंने करा रखे हैं, बट अभी के लिए एक एक एग्जाम्पल कर लेते हैं। तो इसमें बेसिकली आपको इसका इनवर्स निकालना है। तो अगर आपको दुनिया का कोई भी थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है, ठीक है, दुनिया का कोई भी थ्री क्रॉस थ्री का मैट्रिक्स है, उसका इनवर्स निकालना है। बेसिकली ये जो शॉर्टकट होता है ना वो इनवर्स के लिए नहीं, एडजॉइंट के लिए समझ लो आप। मतलब डिटर्मिनेंट तो निकालना ही पड़ेगा, बट डायरेक्टली आप एडजॉइंट निकाल सकते हो। देखो एडजॉइंट निकालने का शॉर्टकट क्या है, पहले तो आप ये यहाँ पे जो भी गिवन है उसको लिख लो, पहले इसी को सेम टू सेम छाप लो ना, वन वन फोर, तो ये है, ठीक है। इसमें बेसिकली इसका इनवर्स निकालना मुझे, तो ए इनवर्स आएगा adjoint of A divided by determinant of A. अब ये एडजॉइंट निकालने के लिए वैसे प्रॉपर मेथड तो ये है कि आप पहले माइनर निकालो, माइनर के बाद कोफैक्टर निकालो, कोफैक्टर के बाद उसका ट्रांसपोज करो, तब जाके एडजॉइंट आएगा। तो प्रॉपर मेथड तो वो है, फाइंड आउट माइनर, सारे माइनर निकालो, फिर कोफैक्टर निकालो, फिर ट्रांसपोज करो, तब जाके एडजॉइंट आएगा, ठीक है। बट उसका शॉर्टकट मेथड क्या है, शॉर्टकट मेथड ये है कि आप यहाँ पे क्या करो, फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम को कॉपी कर लो। ये जो एलिमेंट्स है वो मैंने लिख दी, ये सारे है ना, यहाँ से कॉपी और यहाँ पे पेस्ट। अब आप फर्स्ट कॉलम और सेकंड कॉलम को कॉपी पेस्ट करो, तो जीरो टू वन, यहाँ पे आप लिख दो जीरो टू वन, और इधर है जीरो माइनस वन और वन, ठीक है। फर्स्ट कॉलम कॉपी पेस्ट कर दिया, सेकंड कॉलम कॉपी पेस्ट कर दिया, उसके बाद फर्स्ट रो, तो फर्स्ट रो में क्या क्या है, zero zero one zero zero, first row. फिर सेकेंड रो, सेकेंड रो को कॉपी पेस्ट करो, तो कॉपी पेस्ट करना है बस आपको, ये आ गया। अब आप क्या करोगे, इसको डिलीट कर दोगे, है ना, फर्स्ट कॉलम और फर्स्ट रो को डिलीट कर दो बस, फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को कर दो डिलीट बस। अब आपका यहाँ पे डायरेक्टली एडजॉइंट आएगा। इन सबको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, फिर इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे। तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई करना हॉरिजॉन्टली और लिखना वर्टिकली, मतलब साथ साथ हम ट्रांसपोज लेते जाएंगे, ठीक है। तो आपका एडजॉइंट ऑफ ए क्या आएगा, आप यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो minus four minus three minus seven आएगा, ठीक है। फिर इधर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री और minus eight, three minus eight तो माइनस फाइव आएगा, लेकिन माइनस फाइव यहाँ पे लिखेंगे। देखो आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर रहे हो हॉरिजॉन्टल, लेकिन यहाँ पे आप लिख रहे हो वर्टिकल, तो आप यहाँ पे हॉरिजॉन्टल करते जाओ, लिखते जाओ वर्टिकल, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा, टू और प्लस वन, तो टू प्लस वन थ्री आ जाएगा, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, इधर करेंगे और इधर भी करेंगे, तो ये तो वन है, ठीक है, तो यहाँ पे आप लिख दो वन। फिर अगला वाला, अगला वाला है माइनस वन, ठीक है। अगेन मतलब हॉरिजॉन्टल करो लेकिन लिखो वर्टिकल, यहाँ पे आ जाएगा जीरो, तो ये जीरो है। फिर उसके बाद, उसके बाद यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई करो, इधर करो और इधर करो, तो बस आपका एडजॉइंट आ गया, ये आएगा वन, ठीक है। फिर अगला वाला कितना आएगा, माइनस नहीं टू आएगा, ठीक है, टू आएगा और फिर जीरो आएगा, तो ये आपका एडजॉइंट आ गया। और फिर अब बस डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल के डिवाइड कर दो, ठीक है। डिटर्मिनेंट ऑफ ए तो निकाल ही लोगे, इसका डिटर्मिनेंट निकाल के डिवाइड कर दो, बट एडजॉइंट निकालने में ही काफी टाइम लगता है, ठीक है, तो वो आप शॉर्टकट से कर सकते हो। यस और नो, ये ये कितने लोगों को समझ में आया? तो बस ये समझने में बड़ा है मेरे ख्याल से, जैसे आप प्रैक्टिस में लाओगे ना तो ये आराम से आप थर्टी सेकेंड्स में कर सकते हो, है ना। बस इसको प्रैक्टिस में, ये वीडियो आप देखना, कम से कम चार पांच क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लो, चार पांच क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लोगे तो हैबिट बन जाएगी, हैबिट बन जाएगी तो फिर जल्दी हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार इट इज़ रिकमेंडेड कि आप इसको देख लो सो that थोड़े क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हो जाए, बट अभी नहीं, बाद में देख लेना। केवल मतलब इनवर्स निकालने का शॉर्टकट ही है उसमें, और कुछ कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो सर्च कर सकते हो क्रैक इन सेकेंड्स और हाउ टू फाइंड इनवर्स, बस इतना सर्च कर लो, क्रैक इन सेकेंड्स और how to find inverse of three cross three, ऐसा भी सर्च कर सकते हो, ठीक है। चलो अब आ जाओ next topic which is properties. तो प्रॉपर्टीज अगेन सारी प्रॉपर्टीज एक ही स्लाइड में है, तो आप सारी प्रॉपर्टीज यहाँ से देख लो, इसको याद कर लो, समझ लो, और इसका एप्लीकेशन हम अभी करेंगे क्वेश्चंस में, ठीक है। तो क्वेश्चंस अभी स्टार्ट करेंगे, बट पहले एक बार देख लो प्रॉपर्टीज क्या क्या है।
तो प्रॉपर्टीज ये है कि अगर ए की पावर के है, अच्छा पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं, यहाँ पहले छोटी छोटी प्रॉपर्टीज है, ठीक है। तो पहली प्रॉपर्टी ये, आप ये तो बेसिक डेफिनेशन है कि ए इंटू ए इनवर्स करो या ए इनवर्स इंटू ए करो तो वो आई आएगा, है ना। ए इंटू ए इनवर्स या ए इनवर्स इंटू ए, तो it will be definitely I, ठीक है। तो ये तो सिंपल प्रॉपर्टी है। दूसरी वाली जो प्रॉपर्टी वो यहीं से आती है। अगर मतलब आपको थोड़ा सा यहाँ पे डेरिवेशन पता होगा तो बहुत जल्दी ये आप डिराइव कर सकते हो। कैसे? आप ये जो फर्स्ट वाली प्रॉपर्टी है उसी में दोनों तरफ डिटर्मिनेंट ले लो, A into A inverse this is equal to I, दोनों तरफ डिटर्मिनेंट ले लो। अब आई का डिटर्मिनेंट वन होता है और इसमें आप प्रॉपर्टी लगा सकते हो determinant of A into determinant of B, ये वाली। तो बस डिटर्मिनेंट ऑफ ए इनवर्स क्या आ गया, one upon determinant of A आ गया। तो ये एक और मतलब इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी आपकी डिराइव हो गई, यस और नो। तो determinant of A inverse is always one upon determinant of A, ठीक है। तो यही प्रॉपर्टी है, determinant of A inverse is one upon determinant of A, तो ये भी ध्यान रखना। फिर थर्ड वाली प्रॉपर्टी है रिवर्सल प्रॉपर्टी, ऑर्डर रिवर्स हो जाएगा, ऐसा ट्रांसपोज में भी होता है, है ना। ट्रांसपोज में भी अगर ए बी ट्रांसपोज होता तो B transpose into A transpose, यहाँ पे भी वैसा ही है, A B inverse is B inverse into A inverse, तो चमक गया होगा। अच्छा, अगर कोई स्केलर है तो स्केलर बाहर निकल जाएगा लेकिन माइनस वन के साथ। मतलब बेसिकली आप इसको ऐसे याद करो, इस वाली प्रॉपर्टी को याद करने का बेस्ट तरीका है कि आप के को बाहर तो निकालो, लेकिन जब बाहर निकालोगे तो के की पावर माइनस वन और ए की पावर माइनस वन, ऐसे याद कर लो। अब ये के तो स्केलर है, अगर के स्केलर है तो के की power minus one will be one by K, और वो मैट्रिक्स है तो वो वन बाई ए नहीं होगा, <laughs> ठीक है, वो ध्यान रखना। ऐसा मत करना कि इसको वन बाई ए लिख दिया, वो ए इनवर्स है और ये स्केलर है तो वो वन बाई के है, समझ गया ना। मतलब ऐसे याद कर सकते हो, के की पावर माइनस वन, ए की power minus one, this is A inverse but this is one by K, क्योंकि ये तो कांस्टेंट है, ठीक है, चमक गया होगा। तो ये वाली प्रॉपर्टी भी एक आपको याद करनी है। और इसके अलावा इधर आ जाओ, है ना, प्रॉपर्टी वन टू थ्री फोर, इसके अलावा फिर इधर यहाँ, अच्छा ये वाली भी सिंपल है, इनवर्स का इनवर्स तो वापस ए आ जाएगा, जैसे ट्रांसपोज का ट्रांसपोज तो वापस ए आ जाता है ना, इनवर्स में भी वैसा ही होता है, इनवर्स का इनवर्स तो वापस आ जाएगा ए। सिमिलरली यहाँ पे पहले ट्रांसपोज करो, या ये तो हमने I think use भी करा था पहले, पहले ट्रांसपोज करो या फिर पहले इनवर्स करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। ट्रांसपोज करने के बाद इनवर्स करो या इनवर्स करने के बाद ट्रांसपोज करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। सिमिलरली पहले पावर करो फिर इनवर्स करो, या पहले इनवर्स करो फिर पावर करो, अल्टीमेटली दोनों सेम ही आएगा। और ये उसका रिप्रेजेंटेशन है। तो अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में ऐसा दिख जाए ना, कभी कभी ऐसा लिख देते हैं कि भाई ए की पावर माइनस पचास निकालो, ये क्वेश्चन आया भी था इनफैक्ट jee main 2018 या 19 में आया था इस तरह का क्वेश्चन। तो ऐसे लिख दिया। अब बच्चों को समझ में नहीं आया कि ए की पावर मैट्रिक्स की नेगेटिव पावर कैसे करता है, ये तो पढ़ा ही नहीं था। सर ने तो पढ़ाया था कि मैट्रिक्स में डिवीजन होता ही नहीं है, है ना। तो ये ए की पावर माइनस पचास का क्या मतलब, इसका मतलब ये नहीं है <laughs> ठीक है, पहले तो ये क्लियर कर लो, ऐसा मत लिख देना। अगर आपने ऐसा लिख दिया मतलब खत्म कहानी, वहीं पे आपको प्रॉपर्टीज नहीं आती है <laughs> ठीक है। तो ये इसका मतलब बिल्कुल भी नहीं होता है। इसका सिंपल मतलब ये होता है कि ये इनवर्स की पावर 50 है। इसका मतलब आप समझ सकते हो कि दिस इज ए इनवर्स की पावर 50, या फिर आप समझ सकते हो कि ए की पावर 50 का इनवर्स, ये दोनों ही सही होगा। मतलब अल्टीमेटली इसमें पहले इनवर्स करो या पहले पावर करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो आप या तो ए इनवर्स की पावर 50 इसको समझो, या आप इसको समझो ए फिफ्टी का इनवर्स, समझ गया ना। तो ये दोनों ही सही है मतलब। तो इस तरह का क्वेश्चन मतलब बेसिकली आपको दिख जाएगा, jee main में भी है और काफी और जगह भी है, ठीक है। तो ये चमक गया होगा मेरे ख्याल से। एक बार फिर से रिवाइज कर लो properties. A into A inverse तो चिंदी है, ये भी काफी चिंदी है, बट इसमें ध्यान रखना, भूल जाते हैं कभी कभी, है ना। तो ए इनवर्स का डिटर्मिनेंट is one by A, ये चिंदी है, ये भी आई थिंक सिंपल ही है, के को बाहर निकालेंगे तो माइनस वन के साथ बाहर निकलेगा, ये भी चिंदी है, ये, ये दोनों सेम है, इन दोनों को एक साथ याद कर सकते हो। ट्रांसपोज करके इनवर्स करो या फिर पावर करके इनवर्स करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। पहले कुछ भी कर सकते हो, पहले पावर करो या इनवर्स करो, पहले ट्रांसपोज करो या इनवर्स करो, it is one in the same thing. वो रिप्रेजेंटेशन ध्यान में रखना, कभी कभी एग्जाम में कंफ्यूज कर देते हैं, ठीक है। चलो तो ये प्रॉपर्टीज, अब आप आ जाओ क्वेश्चंस पे। तो ये वाला क्वेश्चन ट्राई करेंगे, ठीक है। कैसे कैसे होगा ये क्वेश्चन, ये आपका क्वेश्चन है, ठीक है। यहां से फिर हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो एक बार ट्राई करो, चलो मेरे ख्याल से ये खुद ही हो जाएगा आपसे, एक बार ट्राई करना। इसमें प्रॉपर्टीज यूज करनी है बस थोड़ी बहुत। तो ये आपको बोला है कि एक मैट्रिक्स है और ये मैट्रिक्स आपको गिवन है, बट ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड स्टाइल से गिवन है, है ना। इसको देने का भी एक अलग स्टाइल है। तो ये कह रहा है कि जब आई और यहां से स्टार्ट करो, if I is equal to J तो फिर उसका वैल्यू होगा टू। तो आई इक्वल टू और थ्री क्रॉस थ्री का है। एक काम करता है, पहले जनरल मैट्रिक्स अज्यूम कर लिया मैंने। अगर जनरल मैट्रिक्स अज्यूम कर लिया तो अब ये कह रहा है कि जब आई और जे बराबर है तो जो आपका एलिमेंट आएगा उसका वैल्यू टू होगा। तो आई और जे बराबर कब है, ये ये तीनों है ना, one one two two three three. I equal to J का क्या मतलब, आई इक्वल टू जे का मतलब one one, A one one, A two two और ए थ्री थ्री, और इन सब का वैल्यू टू है, ठीक है। तो बेसिकली आपके जो डायगोनल एलिमेंट्स है वो टू है, that is given in the question. और क्वेश्चन में क्या गिवन है, और क्वेश्चन में गिवन है if I is less than J. अच्छा तो आई लेस देन जे कहां पे है, यहाँ पे है ना, आई का वैल्यू जे से कम है, इधर भी आई का वैल्यू जे से कम है और इधर भी। तो ये तीनों एलिमेंट्स ये तीनों एलिमेंट्स ऐसे हैं जहां पे आई का value is less than J, और ये तीनों एलिमेंट्स ऐसे हैं जहां पे आई का value is greater than J। चमक गया होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। तो जब आई का वैल्यू लेस देन जे है तो आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है, माइनस वन की पावर जे माइनस आई। तो यहां पे क्या आएगा बताओ, माइनस वन की पावर जे माइनस आई, ठीक है, इसका वैल्यू कितना आएगा ए वन टू, आप अलग से निकाल लो। इसमें आपको फॉर्मूला यूज करना है माइनस वन की power J minus I, ultimately minus one आएगा, यहाँ पे माइनस वन आएगा। फिर इसका वैल्यू निकालो ए वन थ्री का, तो इसमें भी आपको यूज करना है माइनस वन की पावर जे माइनस आई, तो ये आपका आ जाएगा वन, ठीक है, तो इधर वन आएगा। और इसका वैल्यू ए टू थ्री का, तो ये आएगा माइनस वन की पावर जे माइनस आई, तो ये भी माइनस वन आ रहा है, ठीक है ना, समझ गए मतलब इन तीनों का वैल्यू आप निकाल लो। सिमिलरली इन तीनों का वैल्यू भी निकाल लो। तो यहाँ पे डेफिनेशन क्या है, यहाँ पे डेफिनेशन है माइनस वन की पावर आई प्लस जे, तो इधर इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, ये ए टू, यहाँ पे निकालो, चलो ए टू वन का वैल्यू निकालो, फिर ए थ्री वन का वैल्यू निकालो और ए थ्री टू का, इन सब का वैल्यू निकाल दो। इसमें बेसिक डेफिनेशन है माइनस वन की पावर आई प्लस जे, तो टू प्लस वन यहाँ पे आ जाएगा माइनस वन की पावर थ्री प्लस वन और ये माइनस वन की पावर थ्री प्लस टू, तो ये माइनस वन है, ये प्लस वन है, ये माइनस वन है, ठीक है। तो minus one plus one minus one, तो ये आपको गिवन है। अगर डायरेक्टली दे देते तो इतनी मेहनत बच जाती, बट नहीं दिया है। jee main वाले कलाकारी <laughs> ठीक है, jee main वाले आजकल काफी कलाकार हो गए, ठीक है। तो ये डायरेक्टली गिवन नहीं है, ये आपको इतनी मेहनत करके तो केवल मैट्रिक्स पता चलेगा कि हाँ भाई ये मैट्रिक्स आपका है। अब आपको ये निकालना है, ठीक है। तो अब सिंपल है, बस ये पूरा आ गया, ए आ गया, अगर ए आ गया तो ये निकालना है, तो इसको हम अगले पेज पे करते हैं, determinant of, okay, determinant three adjoint, तो इसके अंदर है थ्री एडजॉइंट और फिर two A inverse, two A inverse. तो इसमें प्रॉपर्टीज लगाओ, सबसे पहले थ्री को बाहर निकालो, तो थ्री को बाहर निकालेंगे तो ये वाली प्रॉपर्टी लगेगी, ठीक है। ये प्रॉपर्टी क्या होती है, K raise to N into determinant of A, ठीक है। तो बाहर थ्री रेज टू एन और एन का वैल्यू थ्री क्रॉस थ्री है, तो थ्री रेज टू थ्री आएगा और अंदर केवल बचेगा adjoint of two A inverse, two ही है ना, हाँ टू ए इनवर्स, ठीक है। तो ये आ जाएगा। अब इसमें फिर इसके बाद प्रॉपर्टी लगेगी एडजॉइंट ऑफ डब्बा, that is equal to determinant of डब्बा की पावर एन माइनस वन, तो ये वाली प्रॉपर्टी यूज कर लो। तो ये प्रॉपर्टी लगाना जरा, इसमें कुछ नहीं है, तो बेसिकली एडजॉइंट ऑफ डब्बा, ये डब्बा है आपका, ओके। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा बताना, थ्री रेज टू थ्री और डब्बा मतलब टू ए इनवर्स, इसका डिटर्मिनेंट है ना, डिटर्मिनेंट ऑफ डब्बा, और पावर एन माइनस वन, तो पावर थ्री माइनस वन तो टू आ जाएगा, ठीक है। तो इसकी पावर टू। अब पावर में अगर आपको ज्यादा कंफ्यूजन होता है पावर में तो दो बार लिख दिया करो बस आप, ये टू ए इनवर्स और एक बार और है टू ए इनवर्स। अब टू को बाहर निकालना पड़ेगा ना दोनों में से, इधर से टू को बाहर निकालो, इधर से टू को बाहर निकालो, तो जब टू को बाहर निकालोगे तो फिर से ये वाली प्रॉपर्टी लगेगी, ठीक है। तो लगाओ प्रॉपर्टी, तो जब प्रॉपर्टी लगाएंगे तो थ्री रेस टू थ्री, ये टू बाहर निकला तो टू रेस टू थ्री आएगा इंटू ए इनवर्स, यहाँ पे भी टू रेस टू थ्री आएगा इंटू ए इनवर्स, तो ये आ गया, चमका, दोनों को बाहर निकाल दिया। बाहर निकालने के बाद ये क्या बन गया, तो ये अल्टीमेटली आ गया three raise to three into two raise to six into A inverse को हम लिख सकते हैं one upon determinant of A. याद आई कौन सी प्रॉपर्टी, ये वाली प्रॉपर्टी ना, determinant of A inverse is one upon determinant of A. चमक गया होगा मेरे ख्याल से, यस चमका, ओके। तो इसके बाद बस ये आ गया, और अब आप डिटर्मिनेंट ऑफ ए का वैल्यू निकाल दो यहाँ से। What is the value of determinant of A, निकालना एक बार फटाफट, डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालो और यहाँ पे पुट कर दो, तो फाइनल आंसर बताओ एक बार फटाफट, ठीक है। एक बार इसका फाइनल बताना कितना आ रहा है, फाइनल आंसर एक बार फटाफट चैट में बता दो, है ना, कितना आ रहा है। Yes one zero eight. Determinant of A कितना आ रहा है, डिटर्मिनेंट ऑफ ए सिक्स आ रहा है। अच्छा चलो निकाल ही देते हैं, टू इंटू यहाँ पे फोर माइनस वन तो थ्री, ठीक है, फिर प्लस वन और यहाँ पे आ जाएगा minus two plus one, minus two और प्लस वन तो माइनस वन ना, और फिर प्लस वन और इसके साथ आ जाएगा वन माइनस टू तो अगेन माइनस वन, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये है सिक्स माइनस टू तो फोर आ रहा है ये तो, यस और नो। डिटर्मिनेंट ऑफ ए का वैल्यू फोर आ रहा है, अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए का वैल्यू फोर आ रहा है तो अल्टीमेटली ये आपका आ गया थ्री का cube into two raise to six into four into four, तो फोर इंटू फोर मतलब नीचे सिक्सटीन है, ओके। तो टू की पावर फोर कर दो बेसिकली, तो ये आपका आ जाएगा ट्वेंटी सेवन इंटू फोर, तो ये कितना आएगा ट्वेंटी एट और वन जीरो एट आ रहा है फाइनली, है ना, one zero eight I think. हाँ कुछ कुछ लोग बोल रहे थे, है ना, जैसे लक्ष्यदीप ने बोला था one zero eight is the right answer. चमका कि नहीं? ये कितने लोगों को चमक गया? सिंपल। तो प्रॉपर्टीज लगानी है बस, और कुछ नहीं करना है। प्रॉपर्टीज आपको याद होनी चाहिए, उसका एप्लीकेशन आपको आना चाहिए, और प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन डेफिनेटली आता ही आता है, ठीक है। एक और क्वेश्चन ट्राई करो, ये वाला क्वेश्चन, ये आया था jee main 2021 में, ठीक है, तो इसको ट्राई करना। ये क्वेश्चन काफी चिंदी है, अगर आप ऑब्जेक्टिव अप्रोच को यूज कर लोगे तो। इसमें आप लगाओ ऑब्जेक्टिव अप्रोच, ऑब्जेक्टिव अप्रोच लगा सकते हैं क्या? देखो इस क्वेश्चन में ऑब्जेक्टिव अप्रोच लग जाएगा। क्यों? क्योंकि बेसिकली आपसे पूछा ये है, देखो ए मैट्रिक्स गिवन है, मैट्रिक्स ए गिवन है और इसका वैल्यू भी गिवन है समथिंग समथिंग, ठीक है, ये जो भी है उसका वैल्यू इधर गिवन है और निकालना ये है। और क्वेश्चन आया था न्यूमेरिकल में, मतलब जो भी आपका आंसर होगा फिक्स होगा ना, कोई एक नंबर होगा, मतलब वो थीटा या ए बी किसी पे भी डिपेंड कर रहा है क्या? आपका जो फाइनल आंसर है वो क्वेश्चन वाले खुद ही इन्होंने न्यूमेरिकल में पूछा था, तो जो भी आपका फाइनल आंसर होगा वो कोई ना कोई नंबर होगा, तभी तो आप वहां पे भर के आओगे, है ना। तो कोई अल्फाबेट वो थीटा ए बी किसी पे भी डिपेंड नहीं करता है, तो हम थीटा का वैल्यू कुछ भी ले सकते हैं, वो थीटा पे डिपेंड नहीं करता है। तो थीटा का वैल्यू आप यहाँ पे जीरो डिग्री ले लो, है ना। ऑब्जेक्टिव अप्रोच यही कहता है कि भाई सिंस अपना जो फाइनल आंसर है वो तो एक कांस्टेंट एक न्यूमेरिकल आंसर होगा, तो take theta equal to zero. अगर मैं थीटा को जीरो ले लूँ तो ये जीरो आ गया, ये भी जीरो आ गया, मतलब बेसिकली अपना जो ए है वो नल मैट्रिक्स आ गया, zero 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 zero, yes और नो। थीटा को जीरो पुट कर दो, अगर थीटा को जीरो पुट कर दोगे तो zero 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 null matrix आ गया। अगर नल मैट्रिक्स आ गया तो ये नल मैट्रिक्स है, ये भी नल मैट्रिक्स, मतलब ये ऐसा लिखा हुआ है आई प्लस नल मैट्रिक्स और यहाँ पे है आई माइनस नल मैट्रिक्स का इनवर्स, तो ये आई प्लस जीरो आई होता है और ये लिखा हुआ है आई का इनवर्स, तो अल्टीमेटली ये क्या आएगा, this is nothing but I into I का इनवर्स भी आई ही होता है। ओके, what is, या बेसिकली आप ऐसे देख लो ए इंटू ए इनवर्स, तो अल्टीमेटली क्या आई आ जाएगा इसमें, ठीक है। तो फाइनली कैसे भी करो बट इसका आंसर आएगा आई, और आई मतलब आई मतलब आइडेंटिटी मैट्रिक्स वन वन और जीरो जीरो। अब इसको कंपेयर कर लो, ये आपको ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है। क्वेश्चन में क्या गिवन है, ए माइनस बी और बी और ए, ठीक है। तो बस ए और बी का वैल्यू आ गया, कंपेयर करना जरा, तो ए का वैल्यू आ गया वन और बी का वैल्यू आ गया जीरो, है ना। Therefore A equal to one और बी इक्वल टू जीरो, आपको निकालना है ये, okay, thirteen into A square plus B square, तो फाइनल आंसर कितना आएगा, थर्टीन आएगा, ठीक है। तो thirteen is the final answer, ठीक है। ये कितने लोगों को चमक गया। तो इसमें क्योंकि इन्होंने क्वेश्चन में ऑलरेडी न्यूमेरिकल में पूछा है तो अपने को पता ही है कि भाई थीटा पे डिपेंड नहीं करेगा, तो थीटा का कुछ वैल्यू ले लिया करो आप। फाइनली आपको पता ही है ना कि कैलकुलेशन ज़्यादा नहीं करना अपने को, और थीटा पे डिपेंड कर नहीं रहा है, थीटा का वैल्यू पुट करो ना, क्यों फालतू कैलकुलेशन कर रहे हो। फाइन, अगर प्रॉपर मेथड से करोगे तो फिर आपको ए का वैल्यू इधर पुट करना पड़ेगा, फिर ये प्लस करना पड़ेगा, ये माइनस करना पड़ेगा, फिर उसका इन्वर्स निकालना पड़ेगा, फिर कंपेयर करोगे, फिर ए बी आएगा, उसमें भी थीटा में कुछ आ रहा होगा, फिर ट्रिग्नोमेट्रिक फॉर्मुलाज लगाओगे, फिर वो कांस्टेंट आएगा, उधर सब कैंसिल होके थर्टीन आ रहा होगा। तो उतना सब कुछ क्यों करना है, आप यहाँ पे थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव अप्रोच दिमाग में रखा करो ताकि ऐसे क्वेश्चन आए तो फटाक से कर दो, ठीक है। यही यही स्मार्टनेस है बेसिकली, ये जो स्मार्टनेस है वो होना चाहिए हर एक इंसान के अंदर, हर एक एटलीस्ट आईआईटीएन के अंदर। फाइन, यस, चलो आगे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, इसको ट्राई करो एक बार। ये कैसे करेंगे, ठीक है sir, I am fully dependent on your lectures. क्या बात है, ज़्यादा डिपेंडेंट मत रहो, इंडिपेंडेंट बनो और क्या, <laughs> किसी पे भी डिपेंडेंट नहीं रहना चाहिए। हालांकि हम यहाँ पे सब कुछ कवर कर रहे हैं, बट फिर भी मतलब डिपेंडेंट क्यों रहना है, ठीक है, तो इंडिपेंडेंट बनो थोड़ा सा। चलो हाँ, ये कैसे करेंगे? A is a three cross three, adjoint A आपको गिवन है और बी आपको ये एडजॉइंट ऑफ एडजॉइंट है, तो बेसिकली आपको निकालना है डिटर्मिनेंट ऑफ ए। ये कैसे होगा? अच्छा, determinant of A is equal to lambda और ए तो गिवन ही है। अरे यार ये तो चिंदी क्वेश्चन नहीं हो गया। तो ए गिवन है तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकाल लो, लैम्डा आ जाएगा और लैम्डा ही पूछा है तो अरे इसमें दो ऑप्शन तो वैसे ही रिजेक्ट हो जाएंगे, ये तो बहुत चिंदी क्वेश्चन निकला। डिटर्मिनेंट ऑफ ए निकालना जरा, तो कितना आएगा टू, और टू के साथ ये हो जाएगा फोर, ठीक है, फिर प्लस वन और यहाँ पे आ जाएगा one minus two, minus one ना, और प्लस वन के साथ ये आ जाएगा टू, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये आ रहा है एट माइनस वन सेवन, तो नाइन आ रहा है। ये नाइन आ रहा है कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए आपका आ गया नाइन। अगर डिटर्मिनेंट ऑफ ए नाइन आ गया तो basically nine equal to lambda आ गया, तो लैम्डा का वैल्यू नाइन है। नाइन मतलब इन दोनों में से कोई एक आंसर होगा आपका, या तो बी होगा या डी होगा। यस और नो सर? एडजॉइंट, ओ हो हो, ओ सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ एडजॉइंट ए है। अच्छा तो एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट आ गया ना, तो भी चिंदी है, तो रुक जाओ थोड़ा चेंजेस कर लेते हैं। ये एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट आया ना नाइन, है ना, आप ये एडजॉइंट ए है तो एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट आपने निकाला और ये आ गया, ये एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट ये आपका नाइन आ गया। अब एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट होता है डिटर्मिनेंट ऑफ ए का स्क्वायर, है ना, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए कितना आ जाएगा, प्लस माइनस थ्री आ जाएगा, तो ये लैम्डा आ गया, है ना। और, और आपको basically determinant of A equal to lambda बोला है, तो डिटर्मिनेंट ऑफ ए मतलब थ्री वाला होगा फिर, या तो ये होगा या ये होगा, ये रिजेक्ट कर दो फिर। ये चमका ना आपको बेसिकली एडजॉइंट है वो, अगर एडजॉइंट है तो एडजॉइंट ए का डिटर्मिनेंट हमने निकाला पहले तो नाइन आया, फिर प्रॉपर्टी यूज कर ली कि भाई डब्बे की पावर एन माइनस वन, यहाँ पे थ्री क्रॉस थ्री है ना, तो एन माइनस वन मतलब थ्री माइनस वन तो टू आएगा, तो ये प्लस माइनस थ्री आ गया। अगर प्लस माइनस थ्री आ गया तो फिर I think mod of lambda पूछा है ना, तो लैम्डा का वैल्यू है प्लस माइनस थ्री, और मॉड ऑफ लैम्डा पूछा तो मॉड लैम्डा थ्री आ जाएगा, थ्री या थ्री या तो इन दोनों में से कोई एक आंसर ए या सी में से बताओ आप। अब आपको ये निकालना है म्यू, तो देखो म्यू क्या है, तो म्यू आपके पास है डिटर्मिनेंट ऑफ बी इनवर्स का ट्रांसपोज, ठीक है, बी इनवर्स का ट्रांसपोज ये है। तो ये कैसे करेंगे, इसको करने के लिए मेरे ख्याल से, और बी आपका ये है ना एडजॉइंट ऑफ एडजॉइंट, ओके, तो B is basically adjoint of adjoint. तो पहले तो इसमें आप दोनों तरफ डिटर्मिनेंट ले लो, टेक डिटर्मिनेंट बोथ साइड, इधर डिटर्मिनेंट और इधर भी डिटर्मिनेंट। अब इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है, इसकी प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी कि यहाँ पे आ जाएगा डिटर्मिनेंट ऑफ ए की पावर एन माइनस वन, और जितनी बार एडजॉइंट है उतनी पावर। ये चमका कि नहीं, यहाँ पे दो बार एडजॉइंट है ना, अगर दो बार एडजॉइंट है तो एन माइनस वन की पावर टू, ठीक है। तो बस बेसिकली यहां से आपका डिटर्मिनेंट ऑफ बी निकल जाएगा। निकालना जरा determinant of B, determinant of A तो है प्लस माइनस थ्री, ठीक है, इसकी power n minus one, n minus one मतलब three minus one, three minus one two, और टू का स्क्वायर तो फोर आ जाएगा। तो एक्चुअली डिटर्मिनेंट ऑफ बी का जो वैल्यू है वो है एटी वन। ये चमका, डिटर्मिनेंट ऑफ बी का वैल्यू आ गया। अगर डिटर्मिनेंट ऑफ बी का वैल्यू आ गया तो ये कैसे निकालेंगे? अच्छा अगेन मतलब यहाँ पे एक प्रॉपर्टी आप ये लगा सकते हो कि डिटर्मिनेंट ऑफ ए और डिटर्मिनेंट ऑफ ए ट्रांसपोज दोनों बराबर ही होता है। मतलब अगेन ये एक डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टी है, एक एक ये ये भी एक प्रॉपर्टी होती है, ये हम पढ़ेंगे, बट डेफिनेटली ये आपको शायद पता भी होगा, मतलब ट्रांसपोज लेने से डिटर्मिनेंट का वैल्यू चेंज नहीं होता है, ठीक है। तो बी इनवर्स का ट्रांसपोज है ना बेसिकली डब्बे का ट्रांसपोज, तो ट्रांसपोज का डिटर्मिनेंट लो, ये डायरेक्टली डिटर्मिनेंट ले लो, सेम ही आएगा, यस और नो। तो यहाँ पे बेसिकली आप ट्रांसपोज को हटा दो, है ना, ट्रांसपोज का डिटर्मिनेंट लो या डायरेक्टली डिटर्मिनेंट ले लो, इट विल बी सेम। तो बस ये आ गया, और अगर ये आ गया तो वन बाई बी आ गया, है ना। इसकी इसकी प्रॉपर्टी होती है ना बी इनवर्स का डिटर्मिनेंट, तो one upon determinant of B, तो वन अपॉन एटी वन आ गया, वन अपॉन एटी वन मतलब ऑप्शन ए। ये चमका कि नहीं? यस, ये चमक गया होगा मेरे ख्याल से। फाइन, तो सिंपल। अगेन ये वाला क्वेश्चन भी काफी प्रॉपर्टी बेस्ड क्वेश्चन है, अगेन काफी सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, जेई एडवांस का क्वेश्चन ट्राई करते हैं, है ना। अभी तक तो jee main वाले कर रहे थे, जेई एडवांस का ट्राई करो। M N N are three cross three, non singular, skew symmetric. Non singular मतलब डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है, ठीक है, इसका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो है, और इसका ये नॉन सिंगुलर इसीलिए लिखते हैं क्योंकि उसका इनवर्स एग्जिस्ट करना चाहिए ना। तो क्वेश्चन में अगर आप देखोगे तो एम इनवर्स और एन इनवर्स और ये सब यूज कर रहे हैं, तो इनवर्स एग्जिस्ट भी तो करना चाहिए, और इनवर्स एग्जिस्ट तभी करता है जब नॉन सिंगुलर होता है, इसीलिए उनकी मजबूरी है नॉन सिंगुलर क्वेश्चन में देना पड़ता है, अदरवाइज फिर बोनस हो जाता है ना। <laughs> अगर नहीं लिखेंगे तो फिर बच्चे बाद में बोलते हैं ये सिंगुलर भी तो हो सकता है, तुमने क्वेश्चन गलत बनाया, बोनस बोनस। <laughs> तो इसीलिए मजबूरी लिखना पड़ता है, ठीक है। नॉन सिंगुलर होगा तभी इनवर्स और ये सब एग्जिस्ट करेगा, तो फिर ये इंफॉर्मेशन हमारे लिए तो फालतू ही है। बेसिकली क्वेश्चन में ये गिवन है कि M and N are skew symmetric, तो स्क्यू सिमेट्रिक है तो क्वेश्चन में ये गिवन है कि M transpose will be minus M और N transpose will be minus N, तो ये इंफॉर्मेशन हमारे काम की है, ठीक है। So this is given, this is also given, ये दोनों गिवन है।
ठीक है, यहां तक तो मेरे ख्याल से चमक गया होगा, ये दोनों गिवन है। और फिर ये बोल रहा है कि एम एन, अच्छा ये भी गिवन है, दूसरी इंफॉर्मेशन ये गिवन है कि m into n is equal to n into m, तो this information is also given, ठीक है। और ये बोल रहा है कि पी ट्रांस, ये पी टी डिनोट्स द, अच्छा मतलब एडवांस की पुरानी आदत है ना, है ना, तो पी और ऊपर लिखा है टी, तो ये समझाना चाहता है कि जहां पे भी पी टी है उसका मतलब होता है ट्रांसपोज, कहीं तुम और कुछ ना समझ लो, है ना, इसको टी को कुछ ट्रांसपोज के अलावा कुछ और ना समझ लो, इसीलिए स्पेसिफाई कर देते हैं। एडवांस वाले अच्छे हैं, <laughs> ठीक है, कि पी टी मीन्स ट्रांसपोज, तो जहां जहां पे टी दिख रहा है वो ट्रांसपोज है, ठीक है, कंफ्यूजन नहीं है ना किसी को, वो ट्रांसपोज है, ठीक है। जैसे हमें तो पता ही नहीं था कि ये ट्रांसपोज है। तो ये निकालना आपको, कैसे निकालेंगे बताओ। तो ये देखो बेसिकली आपको ये निकालना है एम स्क्वायर एन स्क्वायर, उसके बाद हमारे पास है एम ट्रांसपोज एन, ठीक है, ये है इसका इनवर्स, और फिर एम, पहले तो क्वेश्चन में जो पूछा है वही का वही छाप लो, तो ये पूछा है यस और नो, इसका वैल्यू अपने को निकालना है। Fine, this is the required quantity. इसका वैल्यू कैसे निकालेंगे, सबसे पहले तो आप प्रॉपर्टी यूज करो, ये m square n square as it is, यहां पे प्रॉपर्टी लगेगी तो सबसे पहले एन का, इसमें रिवर्सल प्रॉपर्टी लगाओ, रिवर्सल प्रॉपर्टी लगाओगे तो पहले एन का इनवर्स आएगा और फिर ये एम ट्रांसपोज का इनवर्स आएगा, यस और नो, तो ये आ जाएगा। अब यहां पे भी रिवर्सल प्रॉपर्टी लगेगी तो एन इनवर्स का ट्रांसपोज आएगा और फिर एम का ट्रांसपोज आएगा, ठीक है, ये आपको चमक गया होगा मेरे ख्याल से। अब यहां पे दूसरी प्रॉपर्टी देखो, अगले स्टेप में क्या करेंगे, अगले स्टेप में बाकी सब तो सेम है, ठीक है, ये भी सेम है। यहां पे आप देखो एम ट्रांसपोज, तो एम ट्रांसपोज कितना है, एम ट्रांसपोज है माइनस एम ना, या चलो आप इसको ऐसे ही रहने दो, एम ट्रांसपोज की पावर माइनस वन मतलब इनवर्स, और इसमें आप इंटरचेंज कर लो। हमने प्रॉपर्टी पढ़ी थी ना कि पहले इनवर्स करो या पहले ट्रांसपोज करो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो पहले ट्रांसपोज करो आप, ठीक है, पहले ट्रांसपोज करो फिर इनवर्स करो, ऐसा हमने चेंज कर दिया। ओके, यहाँ पे पहले इनवर्स फिर ट्रांसपोज, तो हम यहाँ पे पहले ट्रांसपोज फिर इनवर्स, तो ये भी एक प्रॉपर्टी है। अब देखो आप क्या कर सकते हो, इन दोनों को कंबाइन कर लो। अच्छा पहले तो एन और एन ट्रांसपोज क्या हो जाएगा, ये एन और एन इनवर्स क्या हो जाएगा, ये ऐसा लिखा हुआ है देखो, ये जो है ना basically m square, m square मतलब एम इंटू एम और एन स्क्वायर मतलब एन इंटू एन, तो ये क्या बन गया, ये तो बन गया I, n into n inverse क्या होता है, आई होता है ना, तो ये तो खत्म हो गया, आई बन गया। अगर आई बन गया तो उसको हटा दो, इसको हटा देंगे तो m into m into n, ये तो आई बन गया। अब इन दोनों को क्लब कर लो, इन दोनों को क्लब कर लो वापस, तो वापस क्लब करेंगे तो again reversal property, reversal property क्या कहती है कि ये जो बा, बाद वाला है वो पहले आएगा, उल्टा आएगा ना, मतलब बाद वाला पहले आएगा और पहले वाला बाद में आएगा। ये ऐसे लिख सकते हैं क्या, मतलब उल्टा सोचो आप, यहां पे अगर आप उल्टा सोचोगे तो ये आ जाएगा ना, ये चमका कि नहीं, मतलब इसमें प्रॉपर्टी लगाओगे तो ये आएगा, रिवर्सल प्रॉपर्टी है बेसिकली, है ना। तो पहले हम एम ट्रांसपोज का इन्वर्स करेंगे, मतलब उल्टा सोचो ना, ठीक है। तो ये आ गया। अब इन दोनों का वैल्यू पुट कर दो, तो इसका वैल्यू है माइनस एन, इसका वैल्यू है माइनस एम, तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। तो इसका वैल्यू मैं पुट कर दूं यहीं पे, यहीं पे वैल्यू पुट कर देता है, है ना। तो ये बेसिकली बन जाएगा एन ट्रांसपोज का वैल्यू माइनस एन और माइनस एम, तो यहाँ पे आ जाएगा एन एम, ठीक है, ये आ जाएगा माइनस माइनस प्लस। और यहां पे अगर आप देखोगे तो इधर लिखा हुआ है एम इंटू एन, ये जो एम इंटू एन है इसको हम लिख सकते हैं एन इंटू एम, तो उसको भी चेंज कर दो। तो अगले स्टेप में आप क्या करो, एम, इसका फॉर्मूला ये यूज कर लो एन इंटू एम। इससे फायदा क्या होगा देखो, इससे फायदा ये होगा कि ये पूरा क्या बन जाएगा, यहां पे देखो ये पूरा क्या बन जाएगा, ये है x और x का इनवर्स ना, ये पूरा बन गया i। ये कितने लोगों को दिख गया, ये लिखा हुआ है x और x का इनवर्स, तो x और x का इनवर्स क्या होता है, वो होता है i। तो ये खत्म हो गया ना, m इंटू आई, तो this will become m, तो m इंटू एम ट्रांसपोज आ गया बस, और m ट्रांसपोज का वैल्यू माइनस एम है, तो पुट कर दो, ठीक है। तो अल्टीमेटली ये आ जाएगा m इंटू माइनस एम, तो माइनस एम स्क्वायर आ गया, माइनस एम स्क्वायर मतलब option C is the answer. चमका। तो फाइनली इसका जो आंसर आएगा वो आएगा option C minus M square. तो बस प्रॉपर्टीज यूज करनी है बस, अगर आप प्रॉपर्टी यूज मतलब कोई ना कोई जो भी प्रॉपर्टी लग रही है वो लगा दिया करो, अल्टीमेटली वो सिंप्लीफाई हो ही जाएगा। ऐसा कोई फिक्स ऑर्डर नहीं है कि जैसे जैसे सर ने लगाई वैसे ही लगानी है, ऐसा कोई फिक्स ऑर्डर नहीं है। आपको जो भी चमक रही है वो प्रॉपर्टी लगा दिया करो, अल्टीमेटली आपका ये आ जाएगा सिंप्लीफाई होकर, ठीक है। जो भी आपको चमक रही है लगा दिया करो सिंपल, तो भी आपका आंसर आ जाएगा आराम से, फाइन। और आगे बढ़ते हैं, 2019 का क्वेश्चन ट्राई करो। तो अगेन ये भी काफ़ी सिंपल है लेकिन मल्टी करेक्ट है ये, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन भी है। तो इसमें सबसे पहले तो देखो आ, आपको m गिवन है, एडजॉइंट ऑफ m गिवन है, और जो m आपको गिवन है उसमें दो वेरिएबल है, यहाँ पे a वेरिएबल है और b वेरिएबल है, ठीक है। तो सबसे पहले तो ये a और b का वैल्यू निकालना पड़ेगा, तभी अपने को पता चलेगा कि ऑप्शन A जो है वो करेक्ट है कि नहीं। तो सबसे पहले आप ऐसा कुछ करो कि a और b का वैल्यू आ जाए। अगर a और b का वैल्यू आ गया तो फिर डिटर्मिनेंट भी आ जाएगा, सब कुछ आ जाएगा मतलब बेसिकली, ओके। तो ऐसा कुछ करो कि a और b का वैल्यू पता चल जाए, m आपको गिवन है, एडजॉइंट ऑफ m निकाल लो।
अगर m गिवन है तो एडजॉइंट ऑफ m कैसे निकालेंगे? एडजॉइंट ऑफ m निकालने के लिए सबसे पहले आप निकालोगे माइनर, फिर कोफैक्टर, यही वाली अपना जो प्रोसेस है वो फॉलो करेंगे ना। तो माइनर बताओ, चलो माइनर या सीधा कोफैक्टर बता दो आप तो, है ना, सीधा कोफैक्टर वाला लिख दूं मैं डायरेक्टली। कोफैक्टर वाला जो मैट्रिक्स होगा, कोफैक्टर मैट्रिक्स बता दो, ये आपका m है, तो find out cofactor of m, short में लिख लो कोफैक्टर ऑफ m। तो कोफैक्टर भी आपको पूरा निकालने की जरूरत नहीं है, है ना, सारा पूरा निकालने की जरूरत नहीं है, बस पहले ये बता दो कि ये वाला एलिमेंट क्या है। एम वन वन कितना आएगा बताना, M one one, M one one मतलब माइनर वन वन, तो माइनर वन वन के लिए इसको और इसको डिलीट करेंगे, इसको और इसको डिलीट करेंगे तो यहाँ पे एम वन वन का वैल्यू आ रहा है टू माइनस थ्री बी, ये आ रहा है, ठीक है, एम वन वन। और जो एम वन वन होगा वही सी वन वन होगा ना, C one one will be same as M one one, तो ये आ गया आपका, ठीक है। अब ये ये सारी वैल्यूज आपको निकालने की जरूरत नहीं है, ये सारी वैल्यूज भी आपको निकालने की जरूरत नहीं है, आप सीधा ये वाली वैल्यू निकालो। ये वाली वैल्यू मतलब this is C three one, तो सी थ्री वन क्या होगा, यहाँ पे करो, यहीं पे कर लो सी थ्री वन, तो this will be same as M three one, yes और नो, क्योंकि इसमें थ्री प्लस वन फोर है, थ्री प्लस वन फोर है मतलब पॉजिटिव ही आएगा, जो माइनर होगा वही कोफैक्टर होगा। वैसे भी ये वाला एलिमेंट है ना, तो ये तो पॉजिटिव ही होता है, ये चार नेगेटिव होता है, ये नेगेटिव होता है, ये नेगेटिव होता है, ये नेगेटिव और इधर वाला नेगेटिव, बाकी तो सारे पॉजिटिव ही होते हैं। तो एम थ्री वन निकालना जरा, तो मतलब थर्ड इसको डिलीट करना है, थ्री है ना, थर्ड रो और first column, third row first column को डिलीट करेंगे तो थ्री माइनस टू ए आ रहा है यहाँ पे, तो थ्री माइनस टू ए आ गया, ठीक है। तो इधर आपका आएगा थ्री माइनस टू ए, ठीक है, और बाकी ये सब निकालने की जरूरत आपको नहीं है। तो यहां तक समझ में आया क्या? हमने सिंपल कुछ नहीं किया है, बस कोफैक्टर मैट्रिक्स निकालने की कोशिश करिए, और कोफैक्टर मैट्रिक्स में भी हम सब कुछ नहीं निकाल रहे, बस ये पहला वाला एलिमेंट निकाला और ये वाला एलिमेंट निकाला। अब कोफैक्टर का ट्रांसपोज कर दो तो आपका एडजॉइंट आ जाएगा, ओके। तो कोफैक्टर का ट्रांसपोज, तो इसका ट्रांसपोज कर दो, इसका ट्रांसपोज करोगे तो ये जो वर्टिकल है वो हॉरिजॉन्टल बन जाएगा ना, तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल ही लिख लो बस आप, ओके। ये आएगा, फिर उसके बाद ये डैश आएगा, उसके बाद ये थ्री माइनस टू ए आएगा, और फिर बाकी सब ये ये पूरा डैश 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 है ना, तो वो इधर ऐसा आ जाएगा, और ये भी पूरा डैश डैश डैश, तो ये ऐसा आ जाएगा। अब इसको कंपेयर कर लो, आपको ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है एडजॉइंट, ये चमका कि नहीं? देखो सिंपल, ये समझ में आया। कोफैक्टर निकाला, कोफैक्टर में भी हमने केवल निकाला सी वन वन और सी three one, ठीक है। सी वन वन का वैल्यू यहाँ से एम वन वन के बराबर और सी थ्री वन का value M one M three one के बराबर, दोनों पॉजिटिव होंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो कोफैक्टर के बाद उसका ट्रांसपोज कर दिया। एडजॉइंट का बेसिक डेफिनेशन होता है कि कोफैक्टर का ट्रांसपोज, तो एडजॉइंट आ गया और एडजॉइंट आपको गिवन है तो कंपेयर कर लो बस आप, इसका वैल्यू इसके बराबर है बस। तो यहां से कंपेयर करोगे तो ये माइनस वन, तो कितना आ गया बी का वैल्यू, तो two minus three B equal to minus one, तो बेसिकली बी का वैल्यू आ गया वन, सही है, बी का वैल्यू वन आ गया। और इसको कंपेयर कर लो इसके साथ, अच्छा ये भी माइनस वन है क्या, तो three minus two A this is minus one, तो ए का वैल्यू टू आ गया, ठीक है, ए का वैल्यू टू आ गया, बी का वैल्यू वन आ गया, मतलब ये ऑप्शन सही है। यस और नो, ये चमका, तो एक ऑप्शन तो आपको पता चल गया, फाइन, एक ऑप्शन आपको पता चल गया कि भाई ये वाला तो करेक्ट है फॉर श्योर, आपको करेक्ट वाला ही बताना है। अब अगला वाला ऑप्शन चेक करो, determinant of adjoint of M square, तो ये सब कुछ आ जाएगा अगर डिटर्मिनेंट ऑफ एम आ गया। तो एक काम करो, डिटर्मिनेंट ऑफ एम निकाल दो आप, क्योंकि अब तो ए और बी आ गया ना, तो पहले तो आप ये जो एम वाला डिटर्मिनेंट है उसको यहाँ पे लिखो। एम क्या है हमारा, जो एम है वो है जीरो वन ए, जीरो वन, और ए का वैल्यू हमने निकाल दिया, ए का वैल्यू टू है, फिर वन टू थ्री, इधर वन टू थ्री, और फिर थ्री बी, बी का वैल्यू कितना वन, तो थ्री वन वन, ये आ जाएगा थ्री वन वन। तो find out determinant of M, determinant of M कितना आएगा ये निकालना जरा। यहाँ पे minus one, okay minus one के साथ वन माइनस नाइन, तो माइनस एट और प्लस टू के साथ यहाँ पे आ जाएगा वन माइनस सिक्स, तो माइनस फाइव, तो ये आ गया एट माइनस टेन, तो मतलब माइनस टू आ रहा है ये, ठीक है। डिटर्मिनेंट ऑफ एम आपका आ गया माइनस टू, यस और नो। अगर डिटर्मिनेंट ऑफ एम आ गया तो बस अब आप यहाँ पे प्रॉपर्टी लगा सकते हो, आपको निकालना है determinant of adjoint of M square, ठीक है ये। तो अब इसमें प्रॉपर्टी क्या होती है, इसमें प्रॉपर्टी होती है एडजॉइंट ऑफ डब्बा, एडजॉइंट ऑफ डब्बा is equal to determinant of डब्बा उसकी power n minus one, okay. तो यहाँ पे डब्बे में है एम स्क्वायर, डिटर्मिनेंट ऑफ डब्बा और पावर, पावर आ जाएगा एन, एन का वैल्यू थ्री है, मतलब थ्री क्रॉस थ्री है ना ये, अगर थ्री क्रॉस थ्री है तो थ्री माइनस वन, तो पावर आ जाएगा टू। तो अल्टीमेटली ये आ गया। अब इसमें भी बेसिकली ये लिखा हुआ है एम इंटू एम और एक बार और लिखा हुआ है एम इंटू एम, तो बेसिकली डिटर्मिनेंट ऑफ एम कितनी, चार बार आ जाएगा, इसमें प्रॉपर्टी लगाओ determinant of A into determinant of B, और ये भी वही है, तो डिटर्मिनेंट ऑफ एम की पावर फोर आ गया ये, तो डिटर्मिनेंट ऑफ एम का वैल्यू माइनस टू है ना, माइनस टू की पावर फोर, सिक्सटीन आ रहा है, अगर सिक्सटीन आ रहा है मतलब ये ऑप्शन गलत है, ठीक है। ऑप्शन बी क्या है, ऑप्शन बी गलत है, ठीक है, ये भी आपको क्लियर हो गया। और ऑप्शन सी में आपको पूछा है एडजॉइंट एम का इनवर्स और एडजॉइंट ऑफ एम इनवर्स।
ये इन दोनों की प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी। इन दोनों की प्रॉपर्टी क्या थी, यहाँ पे आप प्रॉपर्टी वाले पेज पे आ जाओ, अगर आप देखोगे प्रॉपर्टीज किधर है, यहाँ पे ना, ये एडजॉइंट वाली प्रॉपर्टी है तो इनवर्स की है। एडजॉइंट वाली प्रॉपर्टी में हमने पढ़ा था आ, ये ये वाली प्रॉपर्टी, इसमें मैंने बोला था ना 2019 में क्वेश्चन, तो ये एक बार देखो, एडजॉइंट ऑफ ए इनवर्स या एडजॉइंट ए का इनवर्स, दोनों का वैल्यू होता है A upon determinant of A. तो यहां पे भी वही लिखा हुआ है सिमिलर, आप ध्यान से देखो, अगर आप क्वेश्चन को देखोगे तो बस ए की जगह एम है, ठीक है ना, बाकी सब कुछ सेम है। एडजॉइंट ऑफ एम का इनवर्स या एडजॉइंट ऑफ एम इनवर्स, दोनों का वैल्यू सेम होता है। इसका वैल्यू क्या होता है, m upon determinant of m, और ये भी एम अपॉन, तो बेसिकली आपका जो सी वाला ऑप्शन है वो लिखा हुआ है m upon determinant of m plus m upon determinant of m। Basically ये आ जाएगा two times m upon determinant of m का वैल्यू कितना है, डिटर्मिनेंट ऑफ एम का वैल्यू माइनस टू है, तो अल्टीमेटली माइनस एम आएगा, सही बात है। यहाँ पे भी माइनस एम है, तो ये ऑप्शन सही है, ऑप्शन सी आपका सही है, ये चमका, ऑप्शन सी जो है वो बिल्कुल सही है। अब यहां पे आपको निकालना है ऑप्शन डी में। ऑप्शन डी में बोल रहा है कि m into alpha beta gamma, वो वन टू थ्री है, तो ये गिवन है अगेन, तो इसको यूज करो। देखो m इंटू यहाँ पे m into alpha beta gamma, this is given as one two three, है ना, यही है ना वन टू थ्री, हाँ। तो इसमें आप क्या कर सकते हो, इसमें बेसिकली आप क्या करो, दोनों तरफ प्री मल्टीप्लाई कर दो एम इनवर्स के साथ। इसको थोड़ा ऐसे लिख दो, है ना, यहाँ पे आप प्री मल्टीप्लाई कर दो एम इनवर्स, इधर भी प्री मल्टीप्लाई कर दो एम इनवर्स, ये चमका कि नहीं, तो दोनों तरफ प्री मल्टीप्लाई कर दिया, उससे फायदा ये होगा कि हट जाएगा, ये बन जाएगा आई, और I multiplied by this will be this matrix only, तो यही वाला मैट्रिक्स आ गया, ठीक है, क्योंकि वो तो आई बन जाएगा, आई को मल्टीप्लाई करोगे किसी भी मैट्रिक्स के साथ तो वो वही होता है, ठीक है, तो ये आ गया। और एम इनवर्स को हम क्या लिख सकते हैं, एम इनवर्स होता है adjoint of M divided by determinant of M, determinant of M, ठीक है, एडजॉइंट ऑफ एम डिवाइड, और डिटर्मिनेंट ऑफ एम का वैल्यू माइनस टू है, तो डायरेक्टली पुट ही कर देगा, ये माइनस टू है और मल्टीप्लाइड बाई वन टू थ्री, तो बस ये मल्टीप्लाई कर लो। एडजॉइंट ऑफ एम आपको ऑलरेडी गिवन है ना, ये माइनस वन बाई टू को बाहर निकाल लो, adjoint of M is given in the question, उसको यूज कर लो बस, तो माइनस वन वन माइनस वन, ठीक है, एट माइनस सिक्स और टू ये है, और minus five three minus one, minus five three minus one, अरे चमक गया ना, इसको मल्टीप्लाई कर दो वन टू थ्री के साथ, बस यहां से अल्फा बीटा गामा आ जाएगा। निकाल लो फटाफट अल्फा बीटा गामा, मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई ही तो करना है, रो बाई कॉलम, ठीक है, रो बाई कॉलम मल्टीप्लाई कर दो, तो अल्टीमेटली कितना आ रहा है ये, यहाँ पे फर्दर सिंप्लीफाई करोगे तो माइनस वन बाई टू और ये आएगा माइनस वन ना, लिखते जाओ यहाँ पे माइनस वन फिर प्लस टू और फिर माइनस थ्री, ठीक है, ये आ रहा है। अगले वाले में आएगा एट माइनस ट्वेल्व और प्लस सिक्स, ठीक है। फिर इधर आ जाएगा माइनस फाइव, फिर प्लस सिक्स और यहाँ पे माइनस थ्री, ठीक है। तो ये ऐसा कुछ आ रहा है। अगर आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो कितना सिंप्लीफाई करेंगे तो, तो माइनस टू आ रहा है यहाँ पे, फिर ये कितना है, ये है टू और ये कितना है, ये है माइनस टू, ठीक है। तो अल्टीमेटली इसको अंदर मल्टीप्लाई कर देना माइनस वन बाई टू को, माइनस वन बाई टू को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा वन माइनस वन वन, ये आ रहा है। तो बस अल्फा बीटा गामा आ गया ना। अल्फा और गामा का वैल्यू है वन और बीटा का वैल्यू माइनस वन है, तो ये सही होगा क्या? अल्फा का वैल्यू वन है, बीटा का वैल्यू माइनस वन है और गामा का वैल्यू भी वन है, हाँ तो थ्री आएगा, ये भी सही है। Option D is also correct. ये चमका, तो ये काफी भयंकर भयंकर क्वेश्चन है। एक बार इसको फिर से देख लेते हैं सॉल्यूशन। हमने सबसे पहले m given है तो m का कोफैक्टर निकाला, पूरा निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि केवल a और b निकालना है, तो कोई भी दो निकाल लो आप जिसमें a और b आता हो, उसमें a और b आना चाहिए, ऐसा नहीं कि कांस्टेंट सारे सारे, ठीक है। तो कोई भी दो निकाल लो, फिर एडजॉइंट के लिए उसका ट्रांसपोज कर दो, तो ये वर्टिकल को हॉरिजॉन्टल करके कंपेयर कर लिया दोनों को, तो ए बी आ गया। एक बार ए बी आ गया तो डिटर्मिनेंट ऑफ एम आ गया, डिटर्मिनेंट ऑफ एम आ गया तो बाकी सब प्रॉपर्टीज है, ये प्रॉपर्टी, ये प्रॉपर्टी, और डी वाले में हमने बेसिकली एम इनवर्स से मल्टीप्लाई कर दिया है ना, एम इनवर्स से मल्टीप्लाई करके अल्फा बीटा गामा निकाल लिया। यस और नो? यस, चमक गया होगा मेरे ख्याल से, ठीक है। एक और क्वेश्चन करेंगे और ये क्वेश्चन है जेई एडवांस 2020 का। ये क्वेश्चन आपसे हो जाना चाहिए, है ना, मतलब काफी सिंपल क्वेश्चन है। एडवांस 2020, अगर आपको प्रॉपर्टीज याद है तो ये क्वेश्चन आप बड़े आराम से कर सकते हो, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, बस एक बार क्वेश्चन पढ़ लो। तो ये बोल रहा है कि M is three cross three invertible matrix है, रियल एंट्रीज है, I is identity, M in, बस तो ये एक अच्छी इंफॉर्मेशन है जो क्वेश्चन में गिवन है, बाकी सब तो फालतू ही है। एडजॉइंट ऑफ एडजॉइंट ऑफ एम, अच्छा तो इसकी प्रॉपर्टी क्या थी आपको याद है? एडजॉइंट ऑफ एडजॉइंट जब होता है, इसकी प्रॉपर्टी ये थी, अगर आपको याद आ रहा हो तो, डिटर्मिनेंट ऑफ एम की power n minus two into M, याद आया? ये प्रॉपर्टी हमने पढ़ी थी, ये दिखा देता हूं मैं आपको। एडजॉइंट ऑफ एडजॉइंट इस तरफ थी, आपको याद आ रहा होगा शायद। एडजॉइंट की प्रॉपर्टीज पे आ जाओ, कहाँ गई ये वाली एडजॉइंट, ये वाली adjoint of adjoint A, adjoint of adjoint A को क्या लिख सकते हैं? ये बेसिकली ए की जगह एम है, तो एडजॉइंट ऑफ एडजॉइंट एम, तो डिटर्मिनेंट ऑफ एम की power n minus two, n is the order और इनटू एम आ जाएगा, ठीक है ना। तो बेसिकली ये आप यूज कर लो यहाँ पे, तो ये प्रॉपर्टी अगर आपको याद है तो बस अब तक तो यूज हो जानी चाहिए <laughs> ठीक है। तो बस बेसिकली ये आपको गिवन है, इसका वैल्यू हमने, तो एन का वैल्यू थ्री है, आप एन का वैल्यू भी पुट कर दो क्योंकि क्वेश्चन में बोला ही थ्री क्रॉस थ्री का है, ठीक है। तो थ्री क्रॉस थ्री का है तो इधर आप थ्री पुट कर दो, तो एम इनवर्स कितना आ गया, M inverse आपका आ गया determinant of m into m, ये आ गया। तो ये इक्वेशन आपको क्वेश्चन में गिवन है बेसिकली, ये जो इक्वेशन गिवन है ना उसको हमने इसमें कन्वर्ट कर दिया, ठीक है। तो किसी को कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें आप क्या करो, आपको देखो एक तो डिटर्मिनेंट ऑफ एम निकालना है, तो डिटर्मिनेंट ऑफ एम बड़े आराम से आ जाएगा अगर आप दोनों तरफ डिटर्मिनेंट ले लोगे तो। इसमें आप दोनों तरफ डिटर्मिनेंट ले लो सिंपल। तो देखो ये वाली जो इक्वेशन है इसमें दोनों तरफ डिटर्मिनेंट ले लो और determinant of determinant of m into m का डिटर्मिनेंट। अब देखो ये स्केलर है ना, डिटर्मिनेंट ऑफ एम तो कोई ना कोई वैल्यू होता है, डिटर्मिनेंट ऑफ एम क्या होता है, कोई ना कोई वैल्यू है, तो ये स्केलर को हम बाहर निकाल सकते हैं। स्केलर को लेकिन जब आप बाहर निकालोगे तो पावर आएगा एन और फिर डिटर्मिनेंट ऑफ एम, और ये होता है one upon determinant of m. Ultimately यहां से डिटर्मिनेंट ऑफ एम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो three plus one four plus one five आ जाएगा, ठीक है। तो यहां से आपका आ जाएगा one equal to determinant of m की पावर फाइव। तो यहां से डिटर्मिनेंट ऑफ एम आ गया वन, और अगर डिटर्मिनेंट ऑफ एम वन आ गया तो एक ऑप्शन तो आ गया, ठीक है। अगर डिटर्मिनेंट ऑफ एम का वैल्यू वन आ गया तो यहां पे पुट कर दो, इसमें पुट कर दोगे तो m inverse equal to m ये आ गया, ठीक है। यहाँ पे वन पुट कर दिया और आपको निकालना है एम स्क्वायर, तो दोनों तरफ एम से मल्टीप्लाई कर दो, प्री मल्टीप्लाई कर दो या पोस्ट मल्टीप्लाई कर दो, इधर एम और इधर भी एम, तो ये बन गया आई और ये बन गया एम स्क्वायर, तो ये भी सही है, ठीक है। और यहाँ पे m equal to I, m equal to I नहीं होगा क्योंकि m square equal to I है, तो ये नहीं होगा, ठीक है। और यहाँ पे एडजॉइंट ऑफ एम का स्क्वायर कैसे निकालोगे, adjoint of basically m square आपका आई है ना, देखो यहां से करो एम इंटू एम है ना, m square this is equal to I. अब इसमें आप क्या करो, एडजॉइंट ऑफ एम से मल्टीप्लाई कर दो, एडजॉइंट ऑफ एम इधर भी और इधर भी। इससे फायदा क्या होगा, देखो इससे फायदा ये होगा कि adjoint of m into m क्या होता है, ये वाली प्रॉपर्टी होती है ना, adjoint of A into A, ये वाली किंग वाली property, determinant of A into I. तो यहां पे बेसिकली आ जाएगा determinant of m, determinant of m तो वन है, ओके, तो determinant of m into I, तो केवल आई आएगा, ये वन इंटू आई, ठीक है। तो ये बेसिकली केवल आई बन जाएगा ये आपका, और अगर ये आई बन गया तो आई इंटू एम, तो वापस एम आ गया, this is equal to adjoint of m, और एक बार और मल्टीप्लाई कर दो एडजॉइंट ऑफ एम के साथ बोथ साइड्स, ठीक है। तो ये लिखा हुआ है m equal to adjoint of m, ये लिखा हुआ है। अब आप क्या करो, दोनों तरफ प्री मल्टीप्लाई कर दो एडजॉइंट ऑफ एम के साथ, इधर ये स्क्वायर बन जाएगा बेसिकली, ठीक है ना, स्क्वायर बन जाएगा। अब ये फिर से क्या बन गया, ये फिर से बन गया adjoint of m into m, determinant of m which is one, okay, determinant of m है वन, तो वन इंटू आई, तो ये फिर से बन गया वन इंटू आई, मतलब आई आ गया। और अगर आई आ गया तो बस हो गया ना क्वेश्चन।
ये भी आपको I think option में गिवन है, ठीक है, तो ये भी सही है। फाइनली इसका आंसर है बी सी डी। चमका कि नहीं? Final B C D is the answer. तो हो रहे इस तरह के क्वेश्चन, सिंपल सिंपल कर लोगे? यस, तो बस आपको प्रॉपर्टीज याद होनी चाहिए। अगर प्रॉपर्टीज याद है तो एडवांस में सिलेक्शन हो रहा है, नहीं तो नहीं हो रहा है। <laughs> सिंपल एज that, ठीक है। तो डेफिनेटली आप याद कर लेना प्रॉपर्टी सारी, और इस तरह मतलब इतना याद कर लो, इतना याद कर लो कि ऑब्वियसली आनी चाहिए। अगर आपको कहीं पे ये दिख जाए ना तो अगला स्टेप आपका ये ऑटोमेटिक आपके मतलब हाथ रुकने नहीं चाहिए, दिमाग नहीं लगाना है इसमें, सीधा प्रॉपर्टी लगाना है, ठीक है। यस, आपके हाथ रुकने नहीं चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि इसके बाद यही आता है, बस इसका एक ही प्रॉपर्टी, एक ही फॉर्मूला है। तो ये सारी प्रॉपर्टीज आप एकदम बाई हार्ट कर लो, मस्त तरीके से एकदम याद कर लो, जैसे ही आपको दिखे बस लगा देना, लगा दोगे तो आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। यस, ऑप्शन ए के लिए डिटर्मिनेंट ले लो, एडजॉइंट का, और प्रॉपर्टी भी लगा सकते हैं ना, लास्ट क्वेश्चन कर सकते हैं, बहुत सारे मेथड हो सकते हैं, मैथमेटिक्स है, कोई केमिस्ट्री थोड़ी है कि एक्सेप्शन है, तो मेथड इसमें बहुत सारे होते हैं, ठीक है। मेथड तो खैर बहुत सारे हो सकते हैं, मल्टीपल मेथड्स हो सकते हैं डेफिनेटली। ये मैंने आपको एक मेथड बताया, और भी बहुत सारी प्रॉपर्टीज है, और अल्टीमेटली जो सारी प्रॉपर्टीज है वो भी लिंक्ड ही है, एक प्रॉपर्टी से दूसरी प्रॉपर्टी डिराइव होती है। हो सकता है कि तुम वो ओरिजिनल वाला यूज कर रहे हो, मैं डिराइव्ड वाला यूज कर रहा हूँ, तो बात वही है घुमा फिरा के, है ना, ultimately it is one in the same thing, ठीक है। यस, चलो अब अगला चैप्टर हम करेंगे डिटर्मिनेंट्स। तो डिटर्मिनेंट्स में भी अभी क्रैमर्स रूल और काफी कुछ पढ़ना है, जिस पे से क्वेश्चन पक्का आता ही आता है, ठीक है। डिटर्मिनेंट की प्रॉपर्टीज, डिटर्मिनेंट में क्रैमर्स रूल का क्वेश्चन तो फॉर श्योर आता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हम डिटर्मिनेंट्स में अभी काफ़ी डिटेल में उसका वन शॉट बनाएंगे, ठीक है। अभी के लिए I hope कि सब लोगों ने matrices को अच्छे से समझ लिया होगा। इसके शॉर्ट नोट्स बना लेना, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना, यहाँ पे आपको पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। तो पीडीएफ को डाउनलोड करके शॉर्ट नोट्स ये कल ही कल में बन जाने चाहिए, ठीक है। शॉर्ट नोट्स कल तक डेफिनेटली सबके बन जाने चाहिए, इसमें कोई ढील नहीं चलेगी, ठीक है। उसके अलावा live daily dot me slash atoms को आप विजिट कर सकते हो, यहाँ पे सारे नोट्स और Lectures आपको मिल जाएंगे bounceback series के। तो अगर आपने पुराने वन शॉट मिस कर दिए तो डेफिनेटली आप इसको विजिट कर लो, यहाँ पे आपको सारे वन शॉट मिल रहे हैं, एक एक वन शॉट है ना, चाहे वो कोई भी चैप्टर हो, इलेवेंथ का हो चाहे ट्वेल्थ का हो, इवन पीवाईक्यू एक्सप्रेस भी आपका स्टार्ट हो गया, तो पीवाईक्यू एक्सप्रेस को फॉलो करके पीवाईक्यूज भी आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो डेफिनेटली Unacademy Atoms चैनल पे हर वो चीज़ प्रेजेंट है जो आपको चाहिए अपनी प्रिपरेशन के लिए, अपनी iit jee main और एडवांस दोनों के लिए, ठीक है। तो डेफिनेटली आप ये सारे रिसोर्सेज को यूज़ कर सकते हो, और सबसे अच्छी बात है कि सब कुछ यूट्यूब पे है तो सब कुछ फ्री है। इसके अलावा अगर आप अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन पे आना चाहते हो तो ऑब्वियसली आप यहाँ पे मल्टीपल एजुकेटर से पढ़ सकते हो। अनअकैडमी की सबसे अच्छी बात ही यही है कि आप यहाँ पे कभी भी एक सिंगल बैच को सब्सक्राइब नहीं करते हो, multiple batches are there, multiple educators होते हैं, है ना, अलग अलग टीचर्स की आप क्लासेस अटेंड कर सकते हो, लाइव क्लास भी है, रिकॉर्डिंग भी आप देख सकते हो, है ना, जितने भी पुराने कोर्सेज है उसकी रिकॉर्डिंग आपको मिल जाएगी, और जो भी नए ऑनगोइंग कोर्सेज है उसमें आप लाइव क्लास अटेंड कर सकते हो। बट सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पे आपको Vibrant classes, Bansal classes, Nucleus, even आपका चाइना बैच स्टार्ट हो गया है जिसमें चैतन्य और नारायणा के एजुकेटर्स है। तो नंबर वन एजुकेटर्स, जितने भी टॉप और द बेस्ट एजुकेटर्स है इंडिया के, वो सारे आपको यहाँ पे एक ही सिंगल प्लेटफॉर्म पे मिल जाएंगे, ठीक है। तो बेस्ट ऑफ द बेस्ट जो बैचेस है उसमें आप Enroll कर सकते हो। यस, मल्टीपल एजुकेटर्स को आप फॉलो कर सकते हो। Once you join the platform तो आप टेस्ट सीरीज दे सकते हो, है ना। यहाँ पे वीकली बेसिस पे दो या तीन आपकी टेस्ट सीरीज चल रही है तो उसमें आप पार्टिसिपेट कर सकते हो, ठीक है। एंड एंड डेफिनेटली आपको यहाँ पे पूरे प्लेटफॉर्म का एक्सेस मिल जाता है। तो once you come on the platform सब कुछ आप यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो। You will get unlimited access of everything, ठीक है। तो कैसे लेना सब्सक्रिप्शन? सबसे पहले अनअकैडमी का जो लर्निंग ऐप है उसको इंस्टॉल कर सकते हो या अनअकैडमी डॉट कॉम पे जा सकते हो। वहां पे जाने के बाद आपको iit jee अपना गोल सिलेक्ट करना है, iit jee या नीट, है ना, जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हो अपना गोल सिलेक्ट कर लो। प्लस पे जाना है, जैसे ही आप प्लस पे जाओगे यहाँ पे आप जो कोड है वो कोड है NVLIVE, ठीक है। NVLIVE आप जैसे ही एंटर करोगे आपको यहाँ पे मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा and definitely you will get maximum benefits also, ठीक है। NVLIVE use कर सकते हो, दिस इज द कोड. आप जैसे ही अप्लाई करोगे आपके प्राइजेस ऑटोमेटिकली यहाँ पे आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल रहा होगा, ठीक है। तो अगेन यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं, आप अपना जो ड्यूरेशन है वो अपने हिसाब से सिलेक्ट कर सकते हो, है ना। तीन महीने से लेके तीस महीने तक और बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल है। प्लस और आइकॉनिक में भी आपके पास ऑप्शन है। तो प्लस और आइकॉनिक में डिफरेंस क्या होता है? देखो, प्लस में आपको ये सारे फीचर्स मिलेंगे, लाइव क्लासेस है, वीकली टेस्ट सीरीज है, है ना। आपको यहाँ पे इनफैक्ट वॉइस चैट का फीचर भी है, पीडीएफ नोट्स मिल जाते हैं, है ना। तो प्लस का जो सब्सक्रिप्शन है वो अपने आप में बेस्ट है, क्योंकि आप यहाँ पे मल्टीपल एजुकेटर से पढ़ सकते हो, अलग अलग नोट्स डाउनलोड कर सकते हो, क्वेश्चंस आपको मिल जाते हैं डीपीपी के फॉर्म में, है ना। स्टडी मटेरियल पीडीएफ फॉर्मेट में आपको मिल जाता है। तो डेफिनेटली प्लस का जो सब्सक्रिप्शन है उसमें ये सारे फीचर्स है। बट आइकॉनिक में डिफरेंस क्या है? आइकॉनिक में आपको प्लस वाले फीचर्स तो मिलेंगे ही, साथ ही साथ आपको यहाँ पे पर्सनल गाइडेंस मिल जाता है, पर्सनल कोच आपको असाइन किया जाता है। ये जो पर्सनल कोच है वो आपको टाइम टू टाइम गाइड करेंगे, इंश्योर करेंगे कि आपकी जो ऑल इंडिया रैंक है वो काफी अच्छी आए। एंड डेफिनेटली अगर आप यहाँ पे पर्सनल कोच के साथ पढ़ रहे हो तो उसकी एक फीलिंग ही अलग होती है, ठीक है। एंड आपको स्टडी मटेरियल मिल जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट बात, स्टडी मटेरियल आपको हार्ड कॉपी में मिल जाएगा, तो आपको पीडीएफ पे रिलाई करने की जरूरत नहीं है। स्टडी मटेरियल जिसमें फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स सारी बुकलेट है, हर एक चैप्टर की एक बुकलेट होती है जिसमें बहुत सारे सॉल्ड एग्जाम्पल्स है, नोट्स है, है ना। तो हर एक चीज आपको लेवल वाइज क्वेश्चन सारे मिल जाएंगे। For each and every chapter there will be a booklet. Physics, chemistry, maths की इलेवेंथ और ट्वेल्थ की सारी बुकलेट आपके घर पे, आपके एड्रेस पे डिलीवर कर दी जाएगी और इसका कोई एक्स्ट्रा कॉस्ट भी नहीं है, आपको आइकॉनिक के साथ ये फ्री मिलता है, ठीक है। तो डेफिनेटली गो फॉर आइकॉनिक अगर आपको स्टडी मटेरियल हार्ड कॉपी में चाहिए तो, ठीक है। स्टडी प्लानर आपका बन जाता है प्रॉपर, आपका प्रॉपर टाइम टेबल बनेगा, उसके ऊपर भी आपको बाई वीकली रिव्यूज मिलेंगे कि आप कैसा कर रहे हो, अच्छा कर रहे हो, कैसे इंप्रूव करना है, ठीक है। तो एक, एक बेसिकली यहाँ पे आपको एक स्ट्रक्चर्ड तरीके से आप अपनी जो प्रिपरेशन है वो कर सकते हो। बीच बीच में आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। यहाँ पे मैंने देखा है कि बहुत सारे बच्चे बीच में थोड़े से डेविएट हो जाते हैं, तो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में कोई पर्सनल कोच, पर्सनल मेंटर होगा तो बीच में वो डेविएट आपको होने नहीं देंगे, ठीक है। बाकी एक्सपर्ट गाइडलाइंस आपको मिल जाती है, वर्कशॉप्स आप अटेंड कर सकते हो जहाँ पे ऑल इंडिया टॉपर्स और टॉप एजुकेटर्स आपको गाइड करते हैं कि किस तरह से आपको अपनी प्रिपरेशन करनी है, टाइम टेबल कैसे बनाना है, पूरा प्रॉपर गाइडेंस आपको यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। टेस्ट का एनालिसिस भी है, आप जब मॉक टेस्ट दोगे तो उसके बाद एनालाइज भी तो करना है कि कितने क्वेश्चन हुए, कैसे नहीं हुए, है ना, कौन कौन से आपके वीक टॉपिक है, तो वो सारी चीजें आपको टेस्ट का एनालिसिस भी आपको आइकॉनिक में मिलता है, ठीक है। यस, उसके अलावा मॉक टेस्ट सीरीज अपना आ रहा है, तो हर संडे को ये होता है, ठीक है। ये टेस्ट आप दे सकते हो, ये कंप्लीटली फ्री है, अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पे आप इसको दे सकते हो। हर संडे को दो से पाँच ऑल इंडिया मॉक टेस्ट है, आपको कम से कम एक हफ्ते में दो मॉक टेस्ट तो देने ही चाहिए इस लेवल पे। अगर आप मॉक टेस्ट अभी तक आपने स्टार्ट नहीं किया तो डेफिनेटली कर दो। इस वाले संडे को पहला है ना, श्री गणेश इसका कर दो, फर्स्ट मॉक टेस्ट आप दे दो। यस, फर्स्ट मॉक टेस्ट दो से पांच हर संडे को ये मॉक टेस्ट जो है वो होता है। उसके अलावा अनअकैडमी प्रोडिजी का टेस्ट आ रहा है, ये मेरे ख्याल से सब लोगों को डेफिनेटली देना चाहिए। अगर ये नहीं दे रहे हो तो इसमें काफी कुछ है जो आप मिस कर रहे हो, तो डेफिनेटली ये टेस्ट आपके स्टार्ट होंगे 23 जनवरी ऑनवर्ड्स, 10 बजे से ये आपका स्टार्ट होगा। अनअकैडमी प्रोडिजी में बेसिकली आपको बहुत सारे रिवॉर्ड्स है, स्कॉलरशिप्स है, है ना, तो ये सारी चीज़ें आपको मिल सकती है। ऑल इंडिया लेवल पे कॉम्पिटिशन होगा, अलग अलग ग्रेड के लिए अलग अलग कॉम्पिटिशन है, सेवेंथ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, IIT है ना, सबका अलग अलग एग्जाम है। एंड डेफिनेटली काफी अच्छे अच्छे प्राइजेस भी है, रिवॉर्ड्स भी है जिसको आप जीत सकते हो, है ना, यहाँ से आप देख सकते हो। स्कॉलरशिप भी है, हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप मिल सकती है, seventy five, fifty, twenty five, fifteen, ठीक है। तो अलग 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 स्कॉलरशिप और एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स इसमें आपको मिल जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा अनअकैडमी कॉम्बैट है, हर संडे को सुबह ग्यारह बजे आप इसको दे सकते हो, है ना। यहाँ पे डेफिनेटली आपको एक अच्छी फील आ जाएगी, iit jee में कंपटीशन किस तरह का होता है वो डेफिनेटली आपको यहाँ पे फील करने को मिलेगा। अलग अलग एग्जाम्स होते हैं, सबसे अच्छी बात है कि क्लास इलेवन, ट्वेल्थ और थर्टीन के अलग अलग एग्जाम है इसमें, आप अपने ग्रुप में पार्टिसिपेट करके उसमें कंपटीशन कर सकते हो, ठीक है। तो एक अच्छा आपको आइडिया लग जाएगा कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हो अपने पीयर्स में, अपने जो भी अपने और भी जो बाकी बच्चे हैं उसमें आप कहाँ पे स्टैंड करते हो, ठीक है। और भी अच्छी अच्छी मतलब इसमें आपको मेडल्स मिलते हैं, गोल्ड मेडल है, सिल्वर मेडल है, है ना, और, और सर्टिफिकेट्स आपको मिलते हैं, स्कॉलरशिप्स है, तो ये सारी चीज़ें बेसिकली आपको मिल जाती है, ठीक है। यस सर, एक दिन में पीसीएम कैसे मैनेज करेंगे, या डिवाइड कर लो ना, सब कुछ एक दिन में मैनेज करना तो आप टाइम को डिवाइड कर लो, that is the only method. आप अपना जो दिन का टाइम है, मान लो बारह घंटे आप पढ़ते हो, तो बारह घंटे को डिवाइड कर लो, दो घंटे का स्लॉट आप रख लो मैथमेटिक्स के लिए, मतलब जो आपका ये रिवीजन चल रहा है उसके लिए, है ना, दो घंटे मैथमेटिक्स का रिवीजन, दो केमिस्ट्री का और दो फिजिक्स का, तो छः घंटे आपके हो गए। और बाकी जो आपका चल रहा है उसमें आप रेगुलर क्लासेस करो।
तो दो घंटे दो घंटे दो घंटे आपका सेल्फ स्टडी वाला हो गया, और बाकी जो आपकी दो से तीन क्लास होती है दिन में, तो क्लासेस और सेल्फ स्टडी आप इस तरह से अपना स्लॉट डिवाइड करके टाइम टेबल बना सकते हो, ठीक है। आई थिंक वही बेस्ट मेथड है। चलो बाकी मिलते हैं फिर अगली क्लास में, है ना। डिटर्मिनेंट्स हम करेंगे स्टार्ट अगली क्लास में, डिटर्मिनेंट्स में मचाएंगे, प्रॉपर्टीज और बहुत सारी चीज़ें उसमें भी अपने को पढ़नी है। बट डेफिनेटली आप एक बार इसको शेयर कर देना with the hashtag of bounce back and channel को सब्सक्राइब कर लेना। चलो बाकी मिलते हैं अगले One Shot में। Bye, take care.